हां जी कैसे हैं आप सभी सौगत है आपका चाय और कोड में और सबसे खुशी की बात और सबसे बड़ी अनॉंसमेंट मैं क्या है कि इस चैनल पे जादा इतना तूफान मचा के अनॉंसमेंट नहीं करता बस सीधे कर देते हैं अनॉंसमेंट हां सोच रहा हूं फिनिशिंग का सेलिब्रेशन बनना चाहिए क्योंकि देखे अनॉंसमेंट का जोश तो सभी दिखा देते हैं हमें तो सीरीज के एंड का अनॉंसमेंट और उसका जोश मनाना चाहिए कैर उन सब पर कभी फुरसत में चाहे और कहानियों पे अभी के लिए स्वागत है आप सभी का हमारी बनाने में कोई दिकत नहीं होगी अगर आप ट्विटर का बैकेंड बनाना चाहते हैं इंस्टाग्राम का बैकेंड बनाना चाहते हैं या कोई LMS सिस्टम बनाना चाहते हैं कोई student management portal बनाना चाहते हैं आप almost सभी के बारे में कर लेंगे क्योंकि हम यहाँ पे जो काम करेंग है आपका चाहे और वेकेंड पे तो हाँ जी सबजे के अनॉंसमेंट कर दो सबजे के फैला दो कि हाँ जी पूरा complete web development सिखा के मानेंगे हम तो यहाँ पे तो यह वाली series है कुछ पहले एक दो चीज़ें आपको सामने बता दूँ कि इस series का जो pace है वो थोड़ा सा इशू नहीं आएगी क्योंकि अगर कोई इशू आता है तो री रिकॉर्डिंग होती है वैसे बट मुझे लगता है मेरे तरफ से तो हो गया है सारा काम अभी उसके अंदर पर शेयर करता रहता हूँ लिंक आपको description वगरा में मिल जाएगा वैसे बहुत इजी है हितेश.ai.ai.whatsapp यहाँ पर आप जोईन कर सकते हैं तो अब चलते हैं हमारे back end तो back end देखे अपने आप में complex चीज है इसको हलके में मत लीजेगा यहाँ पर बहुत सारे लोग है जो बीच में छोड़के भागते हैं क्योंकि यह actually में purely logic, purely programming, purely terminal based उस हिसाब से चलता है front end के अंदर क्या है काफी कुछ visualization देखने को मिल जाता है कि buttons आए है नहीं आए है वहाँ पर काफी देर तक आपको पता हैं लगता कि यह वाला logic काम ही नहीं कर रहा था क्योंकि हर एक छोटे phase पर आप testing नहीं कर सकते हैं कुछ एक concrete बनना चाहिए उसके बाद ही आप testing वगरा कर सकते हो tools वगरा काफी use होते हैं आपके कही software वगरा use करने पड़ते हैं कही नहीं नहीं libraries कही mechanism का face करते हो सामना postman वगरा यह सब बहुत कुछ होता है वहाँ पर बट मज़ा बहुत आता है और obviously बात है मैं आया हूं तो मज़ा तो आए गई तो इस वीडियो के अंदर मैं आपको एक series ही निपटा देते हैं है कि नहीं तो चलिए तो आपके साथ share करता हूं iPad कुछ notes हम लेके आए हैं आपके लिए तो यहां पर हम discuss करते हैं हमारे सबसे पहले backend development का यह जो backend development है ना देखिए बहुत सारे लोग शायद कुछ नए हो कुछ ने शायद पहली बार देखा हो तो backend actually म ऐसा नहीं है कि JavaScript की कोई proprietary है या फिर कोई PHP की कोई proprietary है backend अपने आप में एक technology है frontend जिस तरह से है उसी तरह से backend भी है backend के अंदर servers वगरा यह सब जाने जाते हैं और यह सब काम होता है अच्छा एक चीज़ और बता दूँ कहीं लोग सोचते है servers का मतलब बड़े computers हाँ यह common ब फोन में भी install हो सकता है तो server का मतलब जो serve कर रहा हूँ उससे देखिएगा ऐसे नहीं कि server मतलब बड़े computer AWS का computer ऐसा कुछ नहीं होता है आपका mobile भी एक server हो सकता है server सिर्फ एक software है comment section में लिख दो फटा फट server क्या है server सिर्फ एक software है बस जो serve कर रहा है इससे जादा कुछ भी नहीं है इससे जादा सारी बात है फालतू बात है बड़ी बड़ी बात है आपको नहीं जानी है वो तो जब भी आप backend development सीखेंगे ना तो सबसे पहले दो component पे आ node.js तो हमने सीखा ही नहीं node.js के अपने अलग काम है backend development से इतना जादा कोई खास लेना देना है नहीं जितना भी है वो मैं सीरीज के दौरान कवर कर दूंगा तो node.js अपने आप में एक mastery करने का एक field है कि मैं JavaScript के runtime को समझना चाता हूँ उसको in-depth देखना चाता हूँ कि कितना potential unlock कर सकता हूँ तो अक्सर लोग आपको दिखेंगे कि नहीं पहले node.js सीखो फिर backend सीखो नहीं ऐसा नहीं है जैसे कि हमने react देखा react में भी तो node.js यूज कर रहे थे बट हमने तो नहीं सीखा node.js तो यहाँ पे एक दम से क्या आजाएगा ऐसा हाँ यहाँ पे भी कुछ नहीं आएगा ऐसा तो node.js का individually as such कोई काम नहीं है हाँ जहां कहीं कुछ काम आएगा जैसे file system crypto वगरा तो मैं आपको वह साथ की साथ पढ़ा दूगा उस पे हम एक दो lecture ले ले लेंगे और अपना काम हो जाएगा तो चिंता मत कीजिए ऐसा कुछ नहीं कि आपको node.js नहीं आता तो आपको करीन सकते हैं नहीं आपको आता है अगर आपने javascript मुझसे पढ़ा है या फिर react सीखा तो जितना node.js चाहिए वह आपको आता है तो दिक्कत वाली बात ही नहीं है अच्छा अब आते ह होती है आपको एक programming language आनी चाहिए ठीक है और दूसरा होता है आपको एक database आना चाहिए अब जो programming language है आजकल जावस्क्रिप्ट होने लग गई है लेकिन इससे पहले नहीं होती थी क्योंकि जावस्क्रिप्ट कभी standalone चली नहीं सकती थी आजकल तो बहुत engines आ गये हैं वी 8 engines क आपी जगे आ गये हैं इनफेक्ट नोड है डीनो है बन भी आ गया है तो आजकल जावस्क्रिप्ट चलती है और इसी वज़े से हम इसको backend में यूज़ कर लेते हैं लेकिन पुराने जमाने में अगर आप देखेंगे जावा का काफे dominance है आप सीखेंगे या सुनेंगे भी क कि नहीं spring में होता है backend development हाँ वो भी एक framework है जावा का जिस तरह से हमारे पास जावस्क्रिप्ट के अंदर भी कई framework से जो आपको इसारे काम कर देते हैं तो वहां पर भी काम हो जाता है अच्छा सिर्फ जावा नहीं है जावस्क्रिप्ट पर भी backend development हो सकता है PHP में भी होता है GoLang में भी होता है C++ के अंदर भी होता है C++ में इन सभी में almost में कोई ना कोई framework या library का ही use होता है वैसे तो by default भी कर सकते हो बहुत जादा काम हो जाता है इतना काम किसी को करना नहीं है तो इसलिए इन सभी language में development होता है जैसे मैंने कई बार पढ़ाया है New York University में कई बार त देखा कि हमने C++ Crow एक framework आता उसके थुरू पढ़ा और back-end development किया था उसी तरह से Java में आप सुनेंगे Spring, Spring Boot के थुरू करते हैं कई लोग PHP में Laravel वगरा के थुरू करते हैं GoLang में भी frameworks हैं हम यहाँ पे JavaScript करेंगे क्योंकि वो ही हमने channel पर already complete कर रखी है तो उसी के तरह हम back-end देखे एक programming language का strong होना बहुत जरूरी है बिना इसके अगर back-end में घुस रहे हैं या सोच रहे हैं कि हां मैं कर लूँगा चलते में बहुत बड़ी गलती कर रहे हैं आगे जाके काफी फसेंगे ऐसा मत करो at least जो मैंने 50 वीडियोज हुआ डाल रखे हैं JavaScript चाहे और JavaScript वाली playlist म हैं वो complete कर लो वरना आपके concept वो यह spread कैसे हो गया यह dot map क्यों लग गया map के अंदर return value क्यों नहीं आरी यही सब करते रह जाओगे और हम आगे logic पे निकल जाएंगे तो यह सबसे important है दूसरी आपकी important जो चीज आती है back-end development है वो है database क्योंकि काम सिर्फ इतना है कि आपके प credit card है या नहीं हमारे पास में यह password सही है या नहीं है यह सारा होता business logic अब business logic का मतलब हमेशा यह नहीं होता कि इससे business का कोई फाइदा हो business logic एक common term है जो हर चीज के लिए use होती है जहां भी logic लगता है जैसे आपके business logic के लिए जरूरी है कि कोई बंदा है उसके पास में login करोगे और फिर उसको database में इंटर कर दोगे बस इतना ही काम है या फिर अगर किसी ने कोई query पूछी तो आप वापस से उसको process करोगे कि अच्छा query पूछी है database के पास जाओगे और उसको बोलगे data दे दो वो data आपको वापस दे देगा और आपस data को front end पे show कर दोगे काम सि तुना सही है back end लेकिन काफी complex है इसमें भी तो database में आपको जो चीजे दिखेगी हो दिखेगा एक तो सबसे important mongo, mongo database काफी popular है कई लोहों को मैं देखा है mango लिखते हैं इसको, मुझे नहीं लगता कि इससे जादा आप इसके साथ कोई bear hemi कर सकते हैं, एक mongo database को mango बोलना बूल जाओ, अगर आप अपनी terminologies यहां सही नहीं करोगे, 200% interview में failure होगे, तो कोई भी अपनी team में ऐसा member थोड़ना रखना चाहेगा, जो mongo को mango बोल रहा है, कैसे ही काम करोगे, zometo में काम कर पाऊगे ऐसे, या zoho में करोगे, नहीं कर पाऊगे, तो harsh है, बट सच्चा ही ह दूसरा आपका common database है, mysql, इसके लब आपको postgres भी मिलेगा, sqlite भी मिलेगा, कई और databases है, आजकल graph database होगरा, तो database का concept अपने आप में एक अलग है, लेकिन एक database आपको master करना है, अच्छा, आप देखे, सबसे important बात यहां पर क्या आती है, कि चलिए language की बात होगे, यह database क लेकिन, जिस तरह से आपने देखा कि हम core JavaScript में आचकल कम चीज़े बना रहे है, react, angular, view में जादा बना रहे है, ease of work है, तो उसी ease of work के लिए कोई language के साथ आप एक framework तो use करोगे, अब हो सकता है framework हो, हो सकता है library हो, जैसे JavaScript के अंदर libraries होगरा, use होती है, mongoose हो गया, या फिर और library libraries है, express हो गया, तो यह सब use करते हैं, इसी तरह से Java में आप देखोगे Spring, Spring Boot होता है, PHP में Laravel होता है, Cake PHP होता है, तो इसी तरह के कोई ना कोई framework तो आप use करोगे, इसी तरह से जब भी आप database से interact करोगे, तो database से आप या तो कोई ORM यूज़ करोगे, या फिर कोई ODM यूज़ ज्यादतर आपका interaction इस ORM, ODM से होगा, अच्छा, यह होते क्या है, ORM और ODM, क्या full form है, क्या काम करते हैं, इनको अभी discuss करना ना मुर्कता है, क्योंकि अभी आपको समझ में आएगा नहीं, और यह और ज्यादा चीज़ों को complex कर देगा, बट जहां पर मैं सिखाऊंगा इन आगे जाके देखेंगे किस तरह से होता है, तो अभी तक की कहानी क्लियर, कि एक programming language चाहिए, और एक database चाहिए, बस आएगा data, store कर देंगे, या फिर store हुआ अवा data दिखा देंगे, selectively दिखाएंगे, page in 8 में दिखाएंगे, वो सब आगे हम discuss कर लेंगे, इतना ही काम है, नहीं ऐसा नहीं होता है, आपके normal basic laptop पर ही होता है, जिस तरह से आप react चला पा रहे हैं, html css चला पा रहे हैं, javascript चला पा रहे हैं, बस उसी तरह से backend चलता है, कोई ऐस सच कोई hard and fast laptop वगरा की जरूत नहीं होती, basic laptop पर ही हम भी खाम करते हैं, आप भी उसी पर करोगे, javas सबसे core concept हमारे backend का होता है, कि हमारे पास क्या होता है, यह हमारे backend से, अब backend का है, code आप एक बार लेखता है, लेकिनको multiple machines पर deploy किया जा सकता है, इसी से तो load balancing वगरा वो सब concept आता है, तो सबसे पहली चीज़ आपके पास होता है एक database, आप database आपने MySQL लिया, MongoDB लिया, Amazon से लि अब एक concept जो आपके आगे जाके काम में आएगा, कि database हमेश्चा दूसरे continent में होता है, क्यों होता है, बस याद रख लो, आगे जाके जैसे problems आएगी, यही word है, जो आपको, मतलब 50 से 60% problem का reason, यही एक line होगी, कि database दूसरे continent में है, क्यों कैसे का, वो सब बाद में कि जैसे suppose करिए, जैसे आप function लिखते हो, कि इस function के अंदर अगर हमारे पास एक number आए, तो उसके अंदर to add कर दो, इतना ही काम है, तो उसी तरह से front end से आपके पास data आएगा, कि यह username में आपको दिया एक function में, एक function में password, अब database से पूछो कि यह यह सही है, तो अगर सही है, तो कुछ response बेज़ दो, अगर नहीं है, तो कुछ और response बेज़ दो, बस function काई तो ifls का काम है, हाँ, इतना ही है database, तो हमारे यह work कैसे करता है, कि हम लिखते है backend, इस तरह से आपने एक machine पे backend लिखा, अब वो machine continuously चालू है, ऐसे हमेशा नहीं रहती है, वो servers पे चालू रहती ह तो यह हमने backend लिखा, हमने काफी functions लिखे, आपने कोई एक URL विजिट करा, अब suppose करिया, आपने करा slash login, slash sign up, तो वो detect करना पड़ेगा, हम नहीं करते हैं, वो framework libraries हैं उसके लिए, जो networking में detect कर लेती है, और आप जो route पे आप गए हैं, जैसे slash login पे गए हैं, या sign up पे गए हैं तो कौन सा वाला function call कराना है, वो ही काम है बस हमारा, तो उसी का हम backend लिखते हैं, अलग अलग function से लिखोगे जादा तरह आप, और कुछ नहीं लिखने वाले हाँ पे, वो function database से interact करेगा, कैसे करेगा, वो हम देख लेंगे, उसके बाद हम जो response भेजते हैं वो response actually में API format में भ जाती है, बट जरूरी नहीं है, जेसन में array भी हो सकता है, एक number भी हो सकता है, true or false भी हो सकता है, तो इससे जादा कुछ है नहीं वहाँ पे, बस इतना ही हमारा काम रहता है, तो यह हमारा API का values होती है, तो हमारा यहां तक का का काम backend का होता है, कि आपने कुछ functions लिखे, native, android यह वहाँ से कुछ आई हो, तो वहाँ से भी आप कर सकते हैं, तो इतना ही काम होता है हमारे backend का, ठीक है जी, यह backend का आपका काम हो गया, अब चलते हैं हमारा थोड़ा सा specifically, JavaScript specifically, कि हम जब backend बनाते हैं, यह actually मैं आपका इतना सा ही road मैप है, कि अगर आपको backend सीखना है, तो तो JavaScript में आपको Express और Mongoose, यह दो packages हैं, लाइबरेरी बोल लीजे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है हम आप पे, एक है Express, एक है Mongoose, Express आपका mostly routing करने के काम आता है, जो server वगरा बनाता है, और जो Mongoose है वो जब जाए तर database के लिए काम आता है, तो यह दो हमारे पास major है, जो हम इ कर रहे हैं अभी, तो JavaScript based backend पर ही होंगे, अब देखें, जब भी आप database बनाएंगे या backend बनाएंगे, तो आप तीन ही चीजों से deal करने वाले हो, या तो आप deal करोगे data से, क्या आपके पास data आया, username, password, कोई file आई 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 आपके पास, यह कुछ इस तरह से, और दूसरी ची API से कैसे, जैसे suppose करिया, आपको Google login करना है, या फिर आपको file upload करनी AWS पर, तो वो भी आपको API से देते हैं, हम API API में आपस में बात करते हैं, तो यह तीन ही scenario है, इससे जादा बाहर कुछ भी नहीं है, या तो आप directly data handle करोगे, या फिर आप file handle करोगे, या फिर आप third party API से handle करो हैं, तो वो अगर email भेजने आ गए, files upload, download करने आ गए, तो third party से बात करना आ गया, अब file क्योंकि आपने upload करी है, खुद के server पर रखिये, तो file handle करना आ गया, और data तो obvious ही बात है, हर backend में handle करते ही करते हैं, अब आजकल देखिए JavaScript के अंदर का है, काफी runtime की choices आ गई है, पहले तो node.js ही था, इसलिए हर tutorial में, हर series में कहा जाता है, पहले node.js सीखो, फिर backend सीख पाओ गया, आजकल तो ऐसा नहीं है, हो सकता है, मैं पूरा backend Dino पे बनाओ, या हो सकता है, मैं बन पे बनाओ, या फिर मैं आदा node पे बनाओंगा, आदा बन पे बनाओंगा, ये runtime environment ही तो है, जावास्क्रिप्ट रहन ही तो कर रहे है, अब देखिए ये तो उसी बात है कि आपने OpenJD के Java में सीखा, अब OpenJD के आपने Oracle वाला लिया है, या फिर आपने किसी और website से लिया है, Microsoft का भी OpenJD के है आजकल, तो पहले OpenJD के सीखने थोड़ना बैठते हो आप, वैसी बात है न अब देखिए बहुत सारे content दीखेंगे तब ही तो course विकेगा, तो वहाँ पे हाँ इस तरह से बोला जाता है, हाँ हम भी बोलते हैं, इसमें क्या गलत बात है, अच्छा knowledge है, देना भी चाहिए, लेकिन इस series के लिए जरूरत नहीं है, अच्छा ये तो आगे आप समझ वे, अब मैं आपको थोड़ा सा file structure समझा देता हूँ, ये आगे हम practically भी करेंगे, लेकिन थोड़ा सा file structure का अगर आप notes बना के रख लोगे ना कहीं, तो बहुत काम आएगा आपके, तो जादा थर हम काम मैं prefer करता हूँ सारा का सारा source directory में, ठीक है, अब source directory में obviously बात है, बाहर हमा environment variables वगरा आपको काम में आएंगे, package.json वैसी बात है, libraries package करने के लिए, इसके लाबा कुछ और files हमार पास होती है, जैसे readme होती है, gits पे हम काम करती है, linting भी होती है, कुछ errors वगरा show करने के लिए हम इस पे जादा चर्चा नहीं करेंगे, prettier formatting वगरा करने के लिए, तो य कुछ अनतर आता है, लेकिन मोटा मोटा तोर पे इतना ही काम होता है, देखिए अब सबसे पहले क्या है, आपके पास हमेशा एक index file तो होगी होगी, आपको इसको index बोलता है, कोई main बोलता है, यहाँ पे क्या होता है, mainly आपके जो application उसका entry point होता है, उसके अलावा आपके प files का नाम अलग-अलग होता है, और काफी जगे अलग-अलग तरीके से रखा जाता है, मैं आपको basic-basic idea देता हूँ, कि एक file start कैसे होती है, देखिए, most of the backend लिखेंगे, उसमें कोई ना कोई backend के अंदर database तो हो गई होगा, तो database कब connect करना है, usually जैसे file start हुई है, या आपके application start होगी है, तब हम database connect कर देता है, तो usually index file के अंदर ही हम database connect कर देता है, उसके बाद देखिए, आपके अंदर कुछ configurations होती है, configuration कैसे, जैसे ऑविसी बात है backend की बात कर रहरो हो, तो आगे जाके कुछ cookies की भी बात करोगे, कुछ configuration की भी बात करोगे, तो वो सारा जो काम है, basic-basic configuration वाला वो हम app के अंदर कर लेते हैं app.js आप इसको app बोलो main.js बोलो कुछ भी बोलो बट एक ऐसी file होती है जहाँ पे इस तरह का काम होता है दूसरा होता है आपके constants लेखे बैकेंड में आप बहुत professional approach लेनी पड़ती है जैसे suppose करिए आप कोई air ticket booking का आप बना रहे है application अब उसमें तीनी टाइप की आपके seats होती है aisle होती है middle होती है और window seat होती है तो obviously बात है अब उसका enum बनाना चाओ गया कुछ constants बनाना चाओ गया इन तीन में से ही आप select कर सकते हैं क्योंकि चौति अगर select कर ली तो बंदा बैठेगा तो इसलिए ना constants की file एक बहुत जरूरी file होती है क्योंकि इस तरह के examples वगरा होते हैं जहां पर हर चीज को हम restrict करना चाहते हैं कि नहीं नहीं इसमें से जो option है वो ही लिए सब लोग उसी में से लिए तो इस तरह की files होती है अब जो major concern आता है वो आता है हमारे directory structures का directory structures मैं मानता हूँ काफी थोड़ा सा complex होता है आगे जाके होगा लेकिन अभी के लिए just as a fun देखो एक notes में इसको लिख लो इससे जादा कुछ नहीं करना है जैसे हम थोड़ा सा basic order देखेंगे जैसे हम काम करेंगे आपको पता लगेगा देखेंगे first जो directory हम बनाएंगे वो बनाएंगे अपनी dv database इसमें क्या होगा actual code जो database से connect करता है मैंने बताया था आपको कि index file में हम भिड़ते ही हम फटाक से database को connect कर लेते हैं starting से लेकिन वो database का code कहां से आता है वो आता है आपके dv folder से mostly अपको इसको dv बोलो database बोलो initialize database बोलो देखें कुछ भी हो एक ऐसा directory structure तो होगा आपके पास में दूसरी चीज होते हैं आपकी models अच्छा जब back end की बात करते हैं data रखना पड़ेगा अब data रखने के लिए data का structure तो बनाना पड़ेगा schema बनाना पड़ेगा किस तरह से आप data रखोगे जैसे libraries वगरा में होता है न कि bio की books यहां मिलेगी physics की book यहां मिलेगी तो structure तो बनाना ही पड़ेगा हर language के अंदर हर library के अंदर अलग तरह से structure बनता है जैसे की mongoose के अंदर अलग तरह से बनाया जाता है और prisma के अंदर अलग से बनाया जाता है यह से libraries है जैसे react library वैसे prisma एक library है जैसे react library है वैसे mongoose एक library है तो हर library के अंदर अलग तरह से structure बनाना बनता है तो उसी को हम models बोलते हैं कि data का model बना लो एक sample बना लो इस तरह से हम data रखेंगे जैसे user का data आया अब क्या guarantee कि user के data के अंदर आपने username लिया है name लिये age लिये कोई ना कोई तो उसको बताएगा कि हाँ age भी लेना है methods का या functions का कि functionality जित्ती भी है वो controllers में लिकी जाती है और इसी से कई बार नाम आपने सुनाओगा MVC models अब बहुत तरह के इस तरह से होते हैं तो जो C है MVC वगरा में वो controller ही है सब जगे कुछ ही नहीं functionality है इससे जादा कोई fanciness अगर आपको बता है तो बोलना देखो इससे जादा कुछ है नहीं यह जो controllers है वो functions है methods है जो data लेते हैं प्रोसेस करते हैं बस इतना ही कामन का अच्छा उसके बाद है routes नाम कभी एक folder आएगा जो मैंने भी बताया था ना कि slash login पर आओ तो यह function call हो जाए slash sign up पर आओ तो यह call हो जाए तो हाँ यह routes के अंदर हम बताते हैं कि हाँ slash sign up तो हम accept कर रहे है slash sign up s last time s लगा दिया sign ups वो हम accept नहीं कर रहे हैं उस पर हम error देंगे तो यह सब define होता है routes में उसके लावा कुछ middlewares भी होता है middlewares के बारे में अभी discuss नहीं करेंगे क्योंकि अभी confuse कर सकता है तो middlewares जब आएगा तब हम discuss करेंगे एक होता है आपका utils folder utils का utility जैसे mail करना है obviously बात है mail करना एक जगे तो use करोगे नहीं यह वाला जब function है 50 जगे use करोगे क्योंकि forgot password में भी mail भेजना है reset password में भी mail भेजना है congratulations sign up का भी mail भेजना है तो 75 तरह के mail भेजते हैं तो वो सारे काम हमारे utils में आते हैं और भी बहुत सारी ऐसी एक छोटी मूटी functionality की file upload करनी है तो obviously बात है file upload तो हर जगे ही होगी तो उसमें भी हम utils का use करते है utils कुछ नहीं है utilities है बस बेसी तो यह हमारा जो structure है यह थोड़ा सा लग सकता आपको अभी की complex है क्या है बट मैंने कहा back end ना इतना हलवा नहीं है कि कोई भी इसको कर ले ले back end का जो यह roadmap है किस तरह से चलेगा देखिए back end के roadmap के अंदर दो major component है एक आपको programming language चाहिए एक database चाहिए दोनों पर command होना almost compulsory है पर हम इस series में चाहते हैं कि सिर्फ आपके पास programming language पर command हो database की command मैं eventually आपको दे दूँगा इस series के अंदर ही तो आपको वहां चिंता नहीं करनी है अब ऐसा नहीं है कि हिठेश ने बुला कि जावास्कृइट में पढ़ाएंगे तो back end जावस्कृइट में बनता है नहीं ऐसा नहीं आपको हो सकता जावस्कृइट नहीं पसंदा है तो किसी और tutor से सीखना है किसी और YouTuber से सीखना है तो अलग-अलग language में सब back end हो सकता है Python में भी होता है, Java में भी होता है PHP होता है, किसी भी language को आप चूज कर लो बट कोई ना कोई इसके साथ आप framework चूज करोगे जैसे Python में Django चूज करोगे Flask उसना कूज करोगे, database में भी सेम इसी तरह से कोई ना कोई framework library चूज करोगे ORM, ODM, कुछ तो चूज करोगे फिर उसके बाद हमने देखा कि basic backend क्या होता है एक database है, जो किसी machine पर रखा है हो सकता हमारी machine पर रखा हो, और एक हम लिखते है backend का code, backend के code में क्या होता है बहुत सारे functions होते हैं, जो कि decide करते हैं कि slash sign up पे user आया तो क्या करो, login पर आया तो क्या करो और हम बाद बार में बात करते हैं अपनी APIs के through, APIs क्या है? अरे कुछ भी नहीं, response है और कुछ भी नहीं है response में हो सकता है, आपने true false भेजाओ हो सकता है एक object भेजाओ, हो सकता है आपने array भेजाओ, अब जो हमारा main है browser, या फिर हमारा phone वो response send भी करेगा और response receive भी करेगा, कैसे receive करना है वो सब उसको हम बता देते हैं, documentation में कि login में, अगर आपके आज false है तो मतलब नहीं हो है login, और अगर login के अंदर आपको एक object मिल जाए, जिसके अंदर username, password हो, तो login हो गया है तो इसी तरह से conversation करते हैं फिर अब हम आए, javascript based backend तो javascript में हमने देखा कि तीन ही तरह की situations हो सकती है, या तो आपके पास directly data है, या फिर आपके पास directly file है, या फिर आप third party API से बात करो, mail वेल करना यह सब तो यही सब हम सीखेंगे कि data से कैसे बात करते हैं, files से कैसे बात करते हैं, और third party API से कैसे बात करते हैं, देखिए, एक बार मैंने आपको 2-3 third party से बात करना सिखा दिया, तो चौथी तो अपने आप ही कर लोगे, एक बार backend कैसे सीखेंगे, अरे यह तो run time है जैसे openjd के अपना run time है तो अगर कहेंगे कि node.js सीखना है उसके बाद ही कर सकते हैं, तो आजकल तो dino से भी काम हो रहा है, आजकल तो bun से भी काम हो रहा है, exactly same काम हो रहा है तो पहले bun सीखो, फिर dino सीखो, फिर node.js, नहीं नहीं, ऐसे थोड़ी नहीं होता है जैसे react सीखने के लिए भी तो node.js लगता है लेकिन हमने नहीं सीखा वो, फिर भी काम हो गया जहां जरुत पड़ेगी, वो मैं बता दूँगा बाकि ऐसे ही चल जाएगा अपना काम उसके बाद हमने कुछ files के बारे में देखा जादा कुछ नहीं, यह हमें बाद में देखेंगे जैसे react के अंदर हमारे को पता है कि एक package.json file बनती है, जो कि आपके सारे packages को manage करती है, environment variable होते हैं कि database का URL, database के password से क्यों रखने न, तो वो सब यहां रखते हैं important जो बात थी, वो कुछ इन files की थी, कि एक तो हमरे पास index हो गई होगा app किस तरह से काम करती है, वो मैं आपको code में बताऊंगा तब आपको जादा समझ में आएगा, अभी नहीं आएगा constant याद रखने के लिए हमेशा aeroplane का example याद रखिए, तीन ही तरह की seats है अगर constant नहीं होगा वहाँ पे की तीन ही है, तो हो सकता है कोई pilot की seat book कर दे, वो तो नहीं करना है और इसके बाद कुछ folder structure का मैंने आपको idea दिया, ये actually में industry standard folder structure है कि DB के अंदर हम सिर्फ database का call लिखते हैं, models में किस तरह से हमारा data store होगा, database के अंदर उसका एक schema रखते हैं, structure रखते हैं, controllers में functions होते हैं, और कुछ भी नहीं होता है routes में हम handle करते हैं कि slash के बाद कहाँ पे जाए बंदा, slash login पे जाए, slash sign up पे जाए, slash logout पे जाए तो slash logout पे कौन सा controller call कराना है, ये भी हम decide करते हैं, ये सब routes में होता है middlewares के बारे में, अभी चर्चे हम करेंगे नहीं, क्योंकि middleware बहुत बात का concept है, वो वहीं पे समझ में आता है, बहुत आसानी से मक्खन से समझ में आ जाएगा, दिक्कत वाली बात नहीं है utils, utilities, mail करवाना है, utility है, file upload करानी है, utility है, कोई भी ऐसी चीज़ जो आप बार-बार use करेंगे ना, उसको हम utilities में डाल देते हैं, है कुछ नहीं, function ही है लेकिन अब suppose करिए कोई बंदा है, वो बार-बार mail करवाना चाहरा है, तो यार हर जगे mail का code लिखूँगा, तो कितना बड़ा code हो जाएगा बेटर है, इस method को में एक अलग file में रख देता हूँ, mail helper करके, जब भी जिसको चीए, mail helper से call कर लेना, तो ज़्यादा आसान रहता है और और भी files हो सकते है, depends क्या बना रहे हो, कितना complex है, क्या है, तो वहाँ से हमार पास में ये back end का पूरा structure होता है तो I think अभी आपको थोड़ा सा idea लग गया होगा, काफी detail है वैसे ये, बट ठीक है, ये road map के साथ हम चलेंगे चाह और back end पे note.js की भी बीच बीच में कुछ internal details वगरा मैं आपके साथ share करता रहूँगा, बहुत मज़ा आएगा आपको पढ़ने में, क्योंकि actually में न, back end ही सबसे जादा fun होता है, और बहुत मज़ा आता है, logics build होते हैं, नहीने tools के बारे में आप सीखते हो, बहुत engineering explore करते हो, आप engineering side obviously बात है, front end में भी करते हैं बहुत, लेकिन यहाँ पे तो न, next level मज़ा आता है, क्योंकि बहुत कुछ create करते हो, और ये एक बार समझ में आ गया न, उसके बात क्या twitter clone, क्या amazon clone, और क्या ही अपका stack overflow clone, जो भी चाहिए, जैसा भी चाहिए न, वो exactly खुद बना पाऊगे, और सा वीडियो जिसके अंदर थोड़े लेट आएंगे, इस तरह से आएंगे, क्योंकि काफी time लगता है इन वीडियो में, WhatsApp चैनल पे जुड़ जाएगा, वहाँ पे सारे updates आपको मिल जाएंगे, बाकी और कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है, तो चलिए, आज के लिए इता ह मिलते हैं आप से अगले वीडियो में, हाँ जी, कैसे हैं आप सभी, सुगत है आप सभी का चाय और कोड में, और हमारे इस नेक्स वीडियो में जो कि है चाय और बैकेंड, हाँ जी, इस चैनल पे हमने बैकेंड की सीरीज भी स्टार्ट कर ली है, लेकिन उस से पहले कुछ बाते करना चाहते हैं, सबसे पहली बात इस वीडियो में क्या करेंगे, इस वीडियो में हम सीधा एक app बनाएंगे, सीधा ही production में deploy कर देंगे, जैसे कि real world apps होती है, हाँ जी, second video में ही, अभी तो हमने कुछ basics ही नहीं सीखा हमें तो ये भी नहीं पता, हमें तो वो भी नहीं पता, सीधा एपलिक के deploy भी कर देंगे हाँ जी, सबसे पहले यही काम करेंगे, क्योंकि क्या होता है, अकसर जो मन के अंदर सबसे बड़ा डर है कि यार production में कैसे जाती है, चीज़े, deploy कैसे होती है थोड़ा सा कहीं पे, पैसा भी involved होता है कई भर वो भी लगता है, तो वो सब मैं आपको detail में हाँ पर बताऊंगा, जितना आप साथ में कर सकें, करिए, जो नहीं कर सकें, कोई बात नहीं, आप सिर्फ मेरे को देखिए, क्योंकि कुछ जगे कुछ pricing involved होती है, तो वो मैं आपको बता दूँगा, basic कहां पे लगेगी, चिंता मत कीज़े, ऐसे नहीं लगने दूँगा, अच्छा दूसरी चीज क्या है, कि देखिए, कई लोगों ने मुझे message करा, कि सर, back end के videos जल्दी बनाईए, मेरा placement आ रहा है, मेरे को ये करना है जल्दी, मेरे को internship करनी है, तो देखिए, एक चीज़ मैं आपको बता दूँ, ये back end की series कल बैट के मैंने analyze करी, college में खाकता हूं चल रहा था, तब analyze ये ही चल रहा तो मैंने analyze ये करा, कि ये series जल्दी नहीं हो सकती है, देखिए, अगर मेरे पे कोई obligation होते है, कि course है, जल्दी खतम करवाना है, टाइम पे खतम करवाना है, या कोई paid है, तो तो मैं जल्दी करता भी, लेकिन मैं चाहता हूं इस series को जितना आप enjoy कर रहे हैं, उत्ता मैं भी enjoy करूं, हर एक वीडियो के अंदर इतना essential, इतना in-depth हो, चर्चा हो, अच्छे से हो, इतने अच्छे से हो कि आप कोई भी back end आराम से बना सके, उसके errors को solve कर पाएं, उसका logic सोच पाएं, उसके लावा हमें database के बारे में भी काफी जानना है, तो Mongo database को मैं इस अच्छे तरीके से series में लेना चाहता हूँ, कि आपको aggregation pipeline से लेके, जितना भी कुछ modern possible है, कहीं पे भी आप काम करें, वो सारा में इसमें involve कर दूँ, अब हो सकता है आप में से कुछ को जल्दी है, कुछ लोग कहते हैं अगर आपको जादा जल्दी है, तो आप कोई भी paid course जो भी दे रहा है, वहां से ले लीजे, या फिर कोई जल्दी खतम कर रहा है YouTube पे series, तो आप वहां से देख लीजे, मैं यहाँ पर माफी चाहूँगा, मैं तो in-depth लूँगा, चीजों को enjoy करूँगा, आपको भी enjoy करवाँगा, और एक ऐसी series बननी चेहें, जो आने वाले 2-4-5 सालों तक लोग देखें, और एक benchmark हो quality का, कि हाँ यार, आज जैसे आप JavaScript की series काफी चैनल पर लोग appreciate कर रहे हैं, क्योंकि मैंने जल्दी बाज ही नहीं करी वहाँ पर, फुल enjoy करा, लोगों ने बहुत मुझे messages भी करें, जल्दी करो ये करो, नई, हम तो आराम से enjoy करके करेंगे, तो यही इस series के साथ भी होगा, back end को हम काफी enjoy करेंगे, काफी in-depth हम लेके जाएंगे, और जितना भी possibly हो सकता है back end के अंदर, मैं जितना भी मुझे पता है, at least, वो सारा का सारा यहाँ पर हम दे देंगे, ठीक है, तो चलिए, शुरू करते हैं हमारे second और हमारे सीधा practical वीडियो को, तो सीधे, अभी हम in-depth किसी भी topic पर बात नहीं करेंगे, just मैं आपको एक overview देना चाहता हूँ कि back end किस तरह से बनते हैं, साथ में हम code करेंगे, और local host तक हम साथ में code करेंगे सारा का सारा, जिससे आपको पता लगे किस तरह से servers बनते हैं, क्या applications होती है, कैसे क्या होता है, उसके बाद हम सीधा चलेंगे production में, हाँ जी, और वहां से सब कुछ deploy कर देंगे, सारा का सारा use कर लेंगे, तो बड़ा ही basic है, चिंता मत कीज़े, एक एक लाइन, एक एक चीज मीनिंग आपको समझ में आएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है, इस वीडियो का target है, मात्र 500 कमेंट, फटा फट कम्पलीट कर दो, और उसके बाद चलिए, आते हैं, टारगेट मत भूलना, 500 कमेंट का target है, करना ही है, और अभी तक अगर सबस्क्राइब नहीं कर रहा है, तो इंतजार किस बात का है, अभी कर दो, बाद में फिर करोगे, इस अच्छा अभी कर दो, तो चलिए, पहले शेयर करता हूँ आपके साथ में स्क्रीन, देखें, सबसे पहला और जो सिर्फ एक only major requirement जो हमारे पास रहेगा, वो रहेगा Node.js, तो Node.js आपके पास system में होना चाहिए, पूरा backend हमारा Node.js पे dependent है, हाँ, बन, दीनों ये सब आगे बात करेंगे, अभी हमारा सब कुछ Node.js पे dependent है, तो Node.js डाउनलोड कर लो, अब आप 18 भी कर सकते हो, 20 भी कर सकते हो, जो आपको ठीक लगे वो कर लीजे, इससे होता क्या है, कि जो भी आप डाउनलोड इंस्टॉल करेंगे, उसके बाद फिर क्या है, आप एक terminal पे command चला सकते हैं, तो जैसे कि ये हमारा terminal है basic, और इसके अंदर एक command चला सकते हो, जो कि है node-v, जो कि आपको version बता देगा, अब देखें, मेरा version 19 है, आपको हो सकता है, 20 हो, 21 हो, कोई खास इससे फरक पड़ता नहीं, बट इतना भी पुराना ना हो जाए version, कि आप 12, 30 ही यूज़ कर रहे हो, तो उतना तो पीछे मच जा तो यह तो चाहिएगा, install कैसे करना है, देखिए, depend करता है, mac पे है, windows पे है, कहां पे, windows पे है, तो बस download करके, next nest I agree, okay, yes, बस इतना ही काम करना है, और दूसरे के साथ भी इस तरह के packages मिलते हैं, जैसे यह आपका mac का binaries भी मिल जाता है, package, next nest I agree, okay ही होता है, mostly तो subject है, तो इस यह बनाना है हमें कि एक server है, जहां पे हमारा code लिखावा है, यह server का, और यहां पे अगर कोई भी request भेजे, तो यह request हम वापिस से इस request का reply कर दें, और इसके लिए हमारे पास दो technology है, दो package मान लीजे, जो use होते हैं, वोता है, एक होता है express, एक होता है mongoose, तो यह जो request आ र क्या है, जैके जैसे ही आप जाते हैं किसी भी URL पे, suppose करें मैं जाता हूँ एक postman.com पे, तो postman.com पे आप जाते हैं, तो एक server है, वहां जो listen कर रहा है, अब जो भी आपको यहां से response मिलेगा, तो इस server ने decide करा कि आपको यह response देना है, तो उस server ने हमें इस तरह का response दिया, त जैसे मैं गया postman.com पे या google.com पे तो उसको बोला जाता है slash, यानि कि home route, इसका सीधा सा नाम है slash का home, या फिर home route भी बोलते हैं, अलग-अलग लोग हैं, अलग-अलग बोलते हैं, basically slash बोलते हैं, इसी तरह से आपको अलग-अलग application पे अलग-अलग routes मिलेंगे, जैसे for example, हो सकते हैं, बट कोई ना कोई तो सुनना चाहिए वहाँ पे, ताकि हम यहाँ पे कर लें, यह जो सुनने वाला काम है ना, यह सारा का सारा express करता है, express क्या है, कुछ नहीं एक package है, अभी देख लेंग उसके बारे में, इतना कुछ खास नहीं है, अच्छा यह तो हो गया काम अब देखिए, जो आपके पास यह request आईए ना, यह अपने आप में एक पढ़ने का topic है, और हम पढ़ेंगे भी, इस पर पूरा का पूरा एक video dedicate करेंगे, पूरा copy pen लेके बैठेंगे अच्छे से, यह जो response जा रहा ना, यह भी अपने आप में एक पढ़ने वाला topic है, इस अब क्या है, यह जो request आपके पास आती है, यह भी काफी तरह की request होती है, जो basic सबसे basic होती है, जो आप URL में करते हो, ब्राउजर के थुरू, वो है आपकी get request, बट ऐसा नहीं कि get ही है, हमारे पास और भी तरह की request होती है, जैसे आपको कोई file delete करनी है, database में से कोई entry delete करनी है कोई entry update करनी है, कोई entry आपको database में save करनी है, तो अलग-अलग based categorization के साब से, इन request को नाम दिया जाता है, उन नाम के बारे में भी हम पूरा detail में पढ़ेंगे, इन depth पूरा देखेंगे, किस तरह से होता है, और इसका जो response मिलता है, उसके बारे में भी हम देखेंगे, तो एक बार summary कर लें, फटा-फट, हाँ जी, कर लेनी चाहिए, देखिए, यह है आपका basic, जहां से आप request भेज रहे हैं, browser है, mobile का browser हो सकता है, desktop का browser हो सकता है, यह हमें बनाना है, server, इसके लिए हमने basic चीज़ चाहिए कि express को use करके बनाएंगे, और हमें listen करना पड़ेगा, ठीक इतना हमने notes में लिख लिए हमारे, जो भी आप notes बना रहे हैं, और आपने पूरा कर दिया, अच्छा, by the way, इस videos के अंदर हमारे discord पर ये भी चलता है, कि ये videos के एक basic 5 ये 6 line के summary बना के भेजिए, ताकि आपका वाला summary उठा के मैं इन videos के description पर add कर दूँ, ताकि आपने जो code तो start करना पड़ेगा, वो तो हमने किया ही नहीं है, तो चलिए, ये हमारा basic vs code हो गया, इस vs code के अंदर में एक चाय और deploy नाम से एक empty folder है, इसको open कर लेता हूँ, काफी चीज़ें मेरी open भी हो जाती है, ठीक है, अब इसके अंदर basic application बनानी पड़ेगी, देखिए, अभी त node application बनानी पड़ेगी, ताकि मैं उसके अंदर बाकी express वगरा ये सब install कर लूँ, अब अभी तक हमने देखा था, react की application बन जाती है, tailwind की बन जाती है, बट ये empty node की application कैसे बनती है, ये भी बड़ा interesting topic है, तो हम इसको क्या करते हैं, कि empty node की application बनाने के लिए, एक terminal open करते हैं, और एक बड़ी basic सी command है, npm init, ये होता है, node package manager से एक application को initialize कर दो, बस इतना ही काम है, अब कई लोग इसको dash y करके भी करते हैं, बट मैं अभी नहीं चाहता है कि dash y से काम हो, मैं चाहता हूँ एक एक step आप देखो, dash y से करोगे मतलब है कि सबको yes बोल दो, जैसा है by default कर दो, एक बार step तो देखने पड़ेंगे न, तो initialize करते हैं, तो अब इसने क्या करा, देखो ये एक utility है, npm init, जैसे हमार पास create react app एक utility है, wheat भी एक utility है, वैसे init भी एक utility है, जो कि आपको एक पूरा process बदाती है, एक package.json file create करने का, हाँ जी, तो file एक ही create होती है इस पूरे process से, ब write and install.env, जो भी आपको install करना है, तो अभी package का नाम क्या है, chai deploy, अच्छा ही नाम है, chai deploy रख लेते हैं, आपको change करना है तो यहां लिख दीजे, chai backend, चली chai backend ही कर देते हैं इसको, ताकि change भी हो जाए, एक चोटा सा demo भी हो जाए, तो chai backend हमने लिख दिया है, version 1.0 ठीक है description, तो a basic app to deploy, जो भी आपको लिखना है, आप लिख दीजे, यह कोई search engine मगरा हमें जाता नहीं है, यह आपके personal reference के लिए, basic backend ऐसे होता है, backend का कुछ frontend में नहीं जाता है, नहीं कोई search में जाता है, entry point, अभ index.js मानो, app.js मानो, main.js मानो, यहां पे जाके आप जो chai लिख हां जी, जब होगी तब बताएंगे, अभी नहीं बता रहें, तो enter कर देते हैं, keywords, node एक keyword है, chai भी एक keyword है, अभी हमारे लिए, तो ठीक है, यह दो keyword है, author, हां जी, author तो लिखेंगे हम बिलकुल, यह लीजे, license, इस पे चर्चा नहीं करते हैं अभी जादा, basic पे use कर लेते है ठीक है जी, ओके है सब, हां जी, बिलकुल ओके, enter कर दो, तो इसने एक file बना दी, package.json, क्या क्या है उस file में, यह भी देख लेते हैं, नाम उसने दे दिया, version जो मैंने बोला दे दिया, description जो मैंने दे दिया, main के अंदर entry point कर दी, script में इसने कुछ नहीं लिखा, और इसके मैं एक मिनट के लिए अपना github copilot disable कर लेता हूं, ताकि suggestions ना आएं, बाद में फिर enable कर लेंगे, जब हम थोड़ा सा सीख जाएंगे, अब ही क्या करते हैं, script command, अब देखे, आपने बोला कि index.js एक file होगी, जो की main entry point होगी, बट उस file को run कैसे करूँगा, यह तो बड़ी interesting बात है, तो एक file तो बना ले पहले है, फिर देखेंगे, तो इसको बोल देते हैं, हम क्या बोलते हैं, index.js बोल देते हैं, और इसके अंदर एक console log हम लिख देते हैं, जिसके अंदर बोलते हैं, हम simpler, चाय और code, ठीक है जी, अब इस file को अगर मुझे run करना है, तो आपने बनाते हैं, actually में script commands, यह script command, जैसे अभी test command है यहाप, इसी तरह की और भी आप commands बना सकते हो, तो एक command हम भी बना लेते हैं, तो एक command हम क्या बनाते हैं, यह double quotes में हम command लिखते हैं, अब देखें कुछ commands by default सबको पता है, वो होती है, जैसे एक dev command होती है, एक build command होती है, यह commonly बना ही जाती है, बड़ा यह basic concept है, ऐसी एक start command भी होती है, कि start कैसे करना है, तो start application को हम जब भी करेंगे, तो हम करेंगे node, और index.js से हम इसको start करेंगे, तो अब हो गया क्या, मैं command चलाऊंगा, npm run start, और actually मैं command क्या चलेगी, node index.js, यह server पे deploy वगरा जब करते हैं, तब actually मैं जादा useful रहती है, अब हुआ कुछ भी नहीं है, npm run जैसे ही मैंने लिखूंगा, npm run start, तो command तो देखिए, वो ही चल रही है, node index.js, output भी वो ही आ रहा है, बट यह server पे जब आप लेके जाते हैं, तब यह सारे scripts वगरा आपको फाइदा देती है, तो इसलिए हम भी यह चला अब backend बनाते time मुझे पता है, कि सावी express जो है इसको पढ़ना पड़ेगा, इसी से हमारा majorly काम होगा, ठीक है जी, तो express पे जाते हैं, express के home page पे इसने लिख रखा है, पहले तो dark mode दिया नहीं, कोई बात नहीं, चलिए, पर इंदोंने क्या है कि इस तरह से पूरा देख ठीक है जी, ऐसे कर लेते हैं, copy किया, और गय अपने file पे और बोला कि ठीक है जी, उसने बोला है कि npm install express कर दो, package.json में भी देख लेते हैं, कि npm install हुआ क्या, हाँ जी, dependency में express तो आ गया, तो मतलब install तो हो गया, ठीक है जी, इतना भी ठीक है, अब getting started में installing वाला काम तो हो यह तो इसने बाहर ही दे दिया था, ठीक है, hello world पे चलते हैं, तो hello world पे चले, तो यहाँ पे इनोंने हमें इस तरह का काम दिया है, यह पूरा, ठीक है जी, npm install, अच्छा, मेरे copy और save एक्स्ट्रा आ रहा है, क्योंकि एक extension लगा रखा है, आप चिंता मत कीचे, आपके नही आएगा, तो यहाँ पे इनोंने पूरा दे रखा है मुझे, कि इस तरह से आपको काम मिलेना है, तो ले लीजे, ठीक है जी, हम इसको copy कर लेते हैं पूरा, यह इतना ही आपको मिलेगा, copy और share यह तो extra आ गया है, तो कोई बात नहीं, copy करते हैं, और हमारे index.js में इस बार इ ठीक है जी, अब basic क्या करते हैं इसको, पहले alignment ठीक कर लें, यह लीजे, आप देखें, सबसे पहले तो क्या करा है, इनोंने बोला, const express, require express, यह क्या है, require module syntax है, आप इसी तरह के और syntax भी देखेंगे, आगे जाके उनके बारे में बताऊंगा, थोड़ा सा old style, new style है, common js, और module js इस, उन पर देखेंगे, आप इस तरह का भी syntax काफी देखेंगे, कि जहां पर होता है, import express, from, और यह लीजे, express, तो यह भी syntax देखेंगे, अब हम यह line number 1 और 2 में difference क्या है, difference कुछ नहीं है, बस आप कौन सा style चूस कर रहे हैं, जावास्क्रिप्ट का, कि आप common js use कर रहे हैं, यह module js, मैं जादा तर यह import वाला statement जादा use करता हूं, बट हम वो second वाले video में देखेंगे, अभी हम basic चाहते हैं, जैसा दिया है, वैजा as it is काम में लेंगे, तो आपने जब express एक बार require कर लिया है, मतलब express जो आपने dependency install करी है, node module में उसकी सारी dependency आ गई है, वहां से आपने एक variable बना लिया, express, ठीक है, object बना लिया एक तरह से, अब उस object या उसको use करते हुए, आपने एक factory function है, क्या है, वो सब हम आगे हागे, डिक्लेयर करेंगे, जावस्क्रिप्ट के basics में, अभी मुझे क्या करना है, यह बड़ा ही basic syntax है, आप इस syntax को कई जगे use करोगे, express आपन के अंदर dot pi भी है, math के अंदर dot random भी है, तो काफी चीजे में use कर सकता हूँ, तो इसी तरह से almost, अब app के अंदर हमारे पास आ चुके हैं, तो app dot काफी चीजे में use कर पाऊंगा, फिर मैंने एक line number 5 के अंदर एक variable बनाया, जिसका नाम था port, ठीक है, port का value है 3000, अब हमारे पास के अंदर बहुत सारे ports होते हैं, जैसे आप USB लगाते हो, टाइप C लगाते हो, वैसे virtual port भी होते हैं, तकरीबन 65,000 होते हैं, वैसे 65,000 से जादा होते हैं, exact number तो मुझे भी याद नहीं अभी, पर शायद 65,535 port होते हैं, quote मत करिएगा, exact मुझे भी याद नहीं है, बढ़ हा port काफी free भी होते हैं, जिनको आप use कर सकते हो, क्योंकि देखिए, server हमारा listen करेगा, तो कहीं तो listen करेगा ना, ऐसा तो नहीं है, हवा में listen कर सकता है, computer का सारा काम port पे होता है, 0 versus 1 पे, तो अभी आपने काई, 3000 port पे listen कर लो, आपका मन करे, 4000 पे कर लो, कोई दिक्कत वाली बा बहुत तरह की request handle करता है, तो इसने कहा कि app, आप क्या करो, एक slash जो home route है, वहाँ पे, आप क्या करो, listen करो, ठीक है जी, अगर वहाँ पे कोई भी request आपके पास आती है, तो हम क्या करेंगे, एक callback ही तो है, उसके अंदर क्या होगा, आपके पास एक request होगा, एक होगा response, तो हम res.send, यानि response को use करते हुए, यह request है और यह response है, तो response में हम send कर देंगे, एक hello world, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, तो क्या मैं इस तरह से और भी request handle कर सकता हूँ, हाँ जी, कर तो सकते हैं, चलिए, करके देखते हैं, app. अब देखे, post वगरा सारे option है, बट मैं get use करता हूँ, क्योंकि अभी get में पढ़ रहे हैं, अब मैं चाहता हूँ कि यहाँ पे, suppose करिए, एक option है, मेरे पास Twitter, क्योंकि slash तो handle कर लिया, अब जैसे slash login होगा, slash होगा, इस तरह से तो अलग-लग करना पड़ेगा, तो मैं handle करना चाहता हूँ, slash, और slash के बाद Twitter, ठीक है ज उसके बाद ये तो मैंने string में दे दिया, अब दूसरा parameter क्या है, ये function ही तो है एक तरह से, code JavaScript ही है सबकुछ, जब तक JavaScript के नजरी से देख रहे हो, सब कुछ आसान लगेगा, दूसरा क्या है callback, तो ये लिजे callback, अब callback इस तरह से बनाए, function से बनाए, कोई फरक नहीं पड अब callback के अंदर मुझे पता है, दो मेरे पास parameter है, एक है request, एक है response, क्योंकि express यही तो काम करता है, express की आप documentation पर जाओगे, तो आपको सबस्यादा जो काम दिखेगा, इसके API reference में, 4, 5 किसी के में भी, तो आपको दो यहाँ पर keyword दिखेंगे, इनी पर हम सबस्यादा चर्च करेंगे, जो आपकी एक request, यह response, तो आपका जो रेक और रेज है ना, यही है, हाँ जी, request और response, तो response में आप देखोगे, किस्ते तरह के response सेंड कर सकते हैं, देखिए, आपको cookie सेंड करनी है, आपको format करना है, JSON करना है, render करना है, send करना है, file सेंड करनी है, status, तो बहुत string send कर देते हैं, जिसमें मेरा Twitter का URL है, यह username है, ठीक है जी, इतना काम तो हो गया, अब क्योंकि दूसरा जो step था हमारा, तो यह तो listen, get, कौन-कौन से route पे आप listen कर रहो, यह वाला काम हो गया, लेकिन listen भी तो करना पड़ेगा, तो listen की power भी आपको app से आती है, क्यों आती है, क्योंकि app express से बना हुआ है, तो express की सारी functionality उठा के हमने यहाँ पे ले लिया, ठीक है जी, अब app ने कहा, dot listen method को use करो, listen method भी क्या है, एक variable है, जो की port में है, और दूसरा क्या है, यह callback ही तो है, और ही क्या, तो अधिक तर back end में आप इस तरह के callback ही लिखने वाले हो, और हमने port लिया, as it is, ठीक है जी, चलिए, इतना तो लग रहा है, ठीक अभी, तो इसको save करके run करते हैं, अब देखे, run करने के तरीके आपके वही है, node से run कर लो, बट क्योंकि अब हम professional approach पे जा रहे हैं, तो हम क्या करेंगे, script से run करेंगे, तो npm run start, अब जैसे हमने कहा, तो application end हो गई थी, terminate हो गया था, और console आपको मिल गया था, यहां नहीं मिल रहा है, क्योंकि आपकी application constantly listen कर रही है, इसका मतलब है, congratulations, congratulations किस बात का, क्योंकि आपने एक server बना लिया है, यही server है, आप सोच रहे थे, कोई बड़ा computer बनेगा, नहीं, अब देखे, मुश्किल से कितन है, यह 4-10 line का code है, 15 line का माल लो, आपने एक server बना दिया, जो कि slash पे भी listen कर रहा है, slash twitter पे भी listen कर रहा है, और कोई अगर वहाँ पे जाता है, तो उसको response भी send करता है, यह तो बड़ी अच्छी बात है, चलिए, apply भी करके देख लेते हैं, अब क्योंकि यह 4000 पे listen कर रहा है, तो मेरे ही server पे चल रहा है, तो मेरे को localhost 4000 पे जाना चाहिए, ठीक है जी, 4000 पे गए, hello world बोल रहा है, ठीक है जी, अच्छी बात है, slash twitter पे जाके देखते हैं, क्या बोल रहा है, यह लिजे, slash twitter, twitter पे, .com जवाब दे रहा है, तो अच्छी बात है, हाँ जी, आपने बना लिय इश्यू है यह लोगों की mistake का, कि यह slash लगाना भूल जाते है, slash लगाना भूलोगे ना, तो पक्का problem आएगी, इसको मत भूलना, प्लीज, ठीक है, comments में भी लिख देना लोगों के, ओके, तो दूसरा क्या है, callback, तो यह लिजे, callback, गया आगा अपना callback, अब मुझे पता चाहते हो, h1 भेज रहे हो, json भेज रहे हो, cookie भेज रहे हो, क्योंकि अभी हमने देखा, बहुत सारी capabilities हमें मिली है, तो ठीक है, इसको भी भेज देते हैं, तो यहाँ पर हम बोलते है, please login at chai or code, आगे जाके user से data भी ले ले लेंगे, उसको भी process करना सीख जाएंगे, data लेन यह हुई है, कि जैसे मैं यहाँ पर जाके slash login पर जाता हूँ, तो यहाँ दिखेगा, cannot get login, अच्छा, यह क्यों, क्योंकि आप लोगों को ना, अगर आप react पढ़के आए हो, या फिर डिरेक्ट पढ़र हो, तो कोई दिक्कत नहीं है, बट अगर react पढ़के आए हो, तो वहा उससे processing करनी पड़ती है, अब कई लोग क्या करते हैं, यहाँ पर आके, अरे sir, node mall install कर लीजे, अरे आपको problem ही नहीं पता है, आप तो बस आँख बंद करके node mall install कर रहे हो, node mall का का काम क्या है, क्यों उससे problem होई, पहले ओ problem तो देखो, उसके बाद जाना हो, उन्हें applications को install करत यहाँ पर मिल गया है, और h1 मिल रहा है, देख भी रहा है साफ, तो बस यही काम है, अब क्या है कि कभी भी आपको application में है, कुछ भी code change करा तो आपको actually make restart करना पड़ेगा, अब restart बार बार करना कई बार annoying हो जाता है, इसलिए उसके कुछ solutions हम आगे जाने वाले videos में देखे यहाँ पर आया तो चाय का एक URL तो हम बलाएंगे, तो app.get और हम बलाएंगे एक URL जिसका नाम रखेंगे कि आप जाएए YouTube पे, अगर आप YouTube पे जाते हैं slash YouTube क्योंकि हमारी application है, हम जहां मर्जी है बेज़ें, हमारे उपर है, और हम यहाँ पर लेंगे request और यह लेंगे response और ना तो आपको भी पता लग गया है, और हम यहाँ पर इस बार H1 नहीं, हम H2 send करेंगे, ठीक है जी, H2 send करेंगे आपकी मर्जी, यह लीजे, H2 हो गया हमारे पास, और यहाँ पर हम दे देंगे अपना चाय और code, अब अब आप्लिकेशन रिस्टार्ट करनी पड़ेगी, ठ एक बार इसको stop करके वापिस से restart कर देते हैं, अब technically हमें YouTube पे मिलना चाहिए वो सब, तो देख लेते हैं, मिलता है कि नहीं मिलता, हाँ जी मिल रहा है चाय और code, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है चलिए, application का काम हो गया, अच्छा अब एक interesting बात है कि application हमें लिखन अब देखे, production grade application deploy जब करते हैं, वहाँ पे कुछ एक चीजों का हमें ध्यान रखना पड़ता है, especially कुछ special variables हमें मिलते हैं, जिनका हमें ध्यान रखना होता है, अब भी ये source code पूरा जा रहा है, अगर मैंने इसको पूरे code को GitHub पे पब्लिश कर दिया, तो जितना भी ये code है सबको available हो सकता है publicly, कुछ बहुत ही sensitive information होती है, जैसे आपके database का username, password, login, URL, ये सब sensitive issues हैं, ये सब directly available नहीं होने चाहिए, अब आपने तो कहा कि port number 4000 मेरे system पे free है, तो आप यहाँ पे application को load कर लो, हो सकता है 4000 किसी और के computer में busy हो, उसको 3000 यूज़ करना पड़े, तो जब आप server पे जा रहे हैं, यानि कि किसी और के computer पे जा रहे हैं, तो वहाँ पे कोई guarantee नहीं है कि आपको यही वाला exact port मिले free, तो हो सकता है कई बार वो अपना port आपको forcefully दे रहे हो, ये सब कर रहे हो, तो production application में कुछ एक छोटे चोटे package का रिस workflow का ही difference होता है, अब वहाँ पे क्या ह है कि अगर आपको इसको ही exact app को production में लेके जाना है, तो हमें सिर्फ और सिर्फ एक package के बारे में पढ़ना होता है, जो कि है mainly .env, अभी इस position पे, तो .env हमारे पास package है, कैसे होगा, कुछ भी नहीं, ये install करना है पहले तो, ठीक है जी install कर लेते हैं, install करने में तो हमें कोई दिखकत ही नहीं है, ये तो एक line का काम होता है, ये लिजे paste किया, npm install.env, ठीक है जी, ये भी कर लिया, अब क्या होता है, second step, आपको एक नई file बनानी होती है, जिसका नाम है .env, हाँ जी, . से start होता है, इसमें आप अपना variable लिख दो, ये लिजे, कुछ भी नहीं है, port ये आपको variable है, वगरा हो लिख दो, ठीक है, तो अभी हमारे पास सिर्फ एक variable है, port 3000 हमने लिख दिया है, ठीक है जी, अब इसको use कैसे करना है यहां पर, usage भी देखते हैं, तो usage इसने काफी दे रखे हैं, कि आप npm install कर लो, उसके बाद आपके जो भी application है आप यहां कर लो, ये हमारी तो यहां पर .env आ गई है, require हो गया है, ठीक है जी, हो गया, अच्छी बात है, अब use कैसे करना है, तो देखें, port तो आपके पास है, मैं इस port के variable को यहां change कर देता हूँ, क्या करना है, process.env, dot, जो भी आपने नाम लिखा है, मैंने नाम लिखा है, port, तो port कर देते है अब suppose करिए, मेरा environment variable क्या है, 3000 है, यहां पे तो हमने 4000 लिखा है, तो अब एक बार application को run करा है, और क्योंकि हम यहां पे console में भी port प्रिंट करा रहे हैं, तो idea लग जाएगा कि कहां से variable आ रहा है, ठीक है जी, कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है, sorry, दोबारा से इंस्टॉल ह हो गए है तो, कोई दिक्कत नहीं है, अब देखिए, automatically 4000 है, अब 4000 है, तो यही इस बात का proof है कि actually मैं आप environment variable से ले रहे हो, तो कुछ बड़ा काम किया है कि हमने, इतना बड़ा था नहीं कुछ, environment variable लिए, एक line यहां लिखी कि by .env package यूज करने वाले है, उसके बाद जहां भी यूज करना है, तो वहां process.env.port यूज कर रहे हैं, ठीक है, तो क्या करा, इस एक line को हमने उठा के यहां पे डाल दिया, को ज़्यादा rocket science है क्या, नहीं, अब यह application हो गई, production ready, हाँ जी, बस इतना ही major काम है, और भी छोट-छोटे issues होते हैं, जो मैं आगे जाके आपको बता दूगा, बट यही main reason है, production में चीजों को डालने का, ठीक है, तो सर इतना बता दिया, तो production में deploy भी करवा दो, comment तो हुए नहीं है, अभी तक पूरे के पूरे, अभी तक तो 500 comment हो जाने चीए थे, पर demand भढ़ती जा रही है आपकी, चलिए, यह भी करा देते हैं, अब को अलग-अलग चीजे देखनी पड़ेगी, कि कहां में deploy कर सकता हूँ, आप AWS पे भी कर सकते हो, देखे कोई ऐसा shortcut है नहीं कि इसी पर होता है, आप AWS पे करो, Digital Ocean पे करो, Azure पे करो, Digital Ocean पे करो, हजार चीजे हैं, और सब के अलग-अलग variables है, लेकिन यहां पे एक दिक्कत क्या पिछले कुछ दो-तीन साल में, especially COVID के बाद ही, कि बहुत सारे लोगों ने इन free applications का misuse करना यूज करा, क्योंकि यह देखिया रहे हैं, आपको compute power ही तो दे रहे हैं, computer में compute power ही तो होती है, लेकिन लोगों ने क्या करा, इनके free tier को use करके, crypto mining स्टार्ट कर दी, अब crypto mining से परिश crypto miners hunt करते रहते हैं इन applications को, तो आपने काफी सुनाओगा Hiroku के बारे में, और इन सब के बारे में, जो कि almost अभी paid हो गए हैं, तो अगर आपके पास debit card वगरा हैं, इनको देने के लिए, और applications को run करने के लिए, तो आप दीजे, नहीं है, तो कोई दिकर नहीं, आराम से बैठ यह, मुश्किल से 2 या 5 दिन में, या 1 महीने में, सब भी paid हो जाएंगे, वो बचे वे भी, तो देखिए, कुछ के नाम में आपको बता देता हूँ, जो है अभी भी, आपका मन करें, तो देखिए, नहीं देखिए, तो कोई बात नहीं, तो देखिए, यहां पर है हमारे प paid ही है, अभी भी, नहीं दिखा मुझे, इसके लावा एके render आपने सुना होगा, यह भी almost paid होने वाला है, अभी शायद हो चुका है, depend कर रहा है, आपका watch कर रहे हैं, इसके लावा आप एक और देखेंगे, cyclic.sh, यह almost free था, जब मैं last bootcamp ले रहा था, अब यह भी $3 लेने ल देखें, कि ताकि मैं आपको पूरा walkthrough देदू, सभी में ही process same है, AWS में थोड़ा सा अलग होता है, बट वहाँ पे इस तरह की apps है, वो भी मैं आपको कभी आप नो लेंगे, तो बता देगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, अभी तो क्या करना है, step 1 है कि यह पूरी application पहल आते हैं, और इसका नाम देते हैं, चाय backend, चाय backend ठीक है, अच्छा नाम है, और इसको मैं delete ही करूँगा, आपको repository जब हम जाएंगे, अच्छली में जब हम properly code लिखना सीखेंगे, यह तो fun है, यह तो आपको code मैं दूँगा नहीं, क्योंकि मैं भी delete ही करने वाला हूँ इसक जब properly application बनाएंगे, उसकी मैं अलग repository बनाके आपको दे दूँगा, मेरे github account पे आपको मिल जाएगी, तो अभी हम इसको लिखते हैं, a fun test app for backend, ठीक है जी, public ही रखते हैं इसको और इसको करते हैं create, ठीक है जी, अब create के बाद के steps बताइए जी, step के बाद इसने कहा कि आप अगर अपनी repository अपना code यहां push करना है, तो यहां पे कर लीजे, तो पहला step इसने हमें दिया है, वो है git init, ठीक है यह git init है, हम इसको use करेंगे, और अपना, अच्छा, by the way, मेरे पास github already configured है, अगर आपका configure नहीं हो, तो एक option आता है, git ssh setup for windows for mac, आप देख लीजेगा, क्यो तो यह इस तरह से आपको यह option दे रखे हैं, videos भी हैं काफी, तो आप देख लीजेगा, यह setup करना पड़ेगा, मेरा setup already हो रखा है, मैं git पे काम करता है रहता हूं, तो अपने पास है यहां पे मामला, ओके जी, तो अब आते हैं हमारे इस पे, तो इसने का git init, तो ठीक है, प अब ही यहां पे add करना चाहता हूं, तो उससे पहले क्या, सब कुछ add हो जाएगा, तो problem हो जाएगी, तो इसलिए क्या करो, एक file बना लो, जिसका नाम रखो, dot git ignore, ताकि अब क्या है, यह node modules वाली file, यह क्यों ही push करनी है, क्योंकि जहां पे मेरे पास package.json है, मैं एक command sources थोड़ना ही उसके कि वो ही पागल हो जाए, तो हम क्या करता है, यहां पे नाम लिख देते हैं, उसका बस, node underscore modules, ठीक है जी, एक सबसे important जो नाम आता है, जो यहां पे करना ही चाहिए, वो है dot env, ताकि हमारे पास क्या है, environment variables जो है, क्योंकि sensitive information है, तो यह भी public ना हो जाए, इसलिए dot env जाता है, वैसे तो आजकल git message वगरा देता है, कि आपके environment variables हैं, push हो रहे हैं, तो वैसे तो देता है, बट हम नहीं चाहते हैं, वो सब, हम चाहते हैं कि यह देखे, node modules और environment variables कभी जाए ही नहीं वाँपे, ठीक है जी, अब इसने कहा है कि git add readme करो, अब मुझे तो readme नहीं करना है, मुझे तो सब कुछ add करना है, तो मैं क्या करूँगा, git add और dot लिख दूँगा, dot का मतलब सब कुछ, अगर आपको एक एक file का नाम लिखना है, तो इस तरह से index.js file का नाम लिख दीजे, सब कुछ ही add करना है अब, तो सब कुछ add हो जाएगा, लेकिन git ignore आपकी git app है, तो ये बड़ा अच्छा है, मैं जातर ही इसे काम करता हूँ, ये हो गया, उसके बाद इसने कहा कि git commit कर दीजे, ये आपका commit का first message हो गया, तो ये जितने भी stages दिख रहे हैं, ये actually मैं commit हो जाएंगे, तो ठीक है जी, हमने first commit ही नाम दे दिया उसको, तो ये हमा आप इसका remote origin भी set करना पड़ेगा, ताकि मैं बात कर पाऊँ, और ये remote origin आप नहीं set कर पाएंगे, मैं ही कर पाऊँगो, क्योंकि मेरी ही repository है, मैंने SSC keys add कर रखी है, तो मैं बात कर पाऊँगा, मेरे सब नहीं कर पाएंगे, ठीक है, तो आपकी repository में आप बात करोगे, remote origin add हो गया और last command लगा के सारा code push कर दूँगा, हाँ थोड़ा सा step है, पर इतना भी complex नहीं है, बस git पर ही तो add करना है, git basic तो आना चाहिए, अब क्योंकि ये सारा चल गया है, अब मैं यहां refresh करके अगर देखता हूं, तो हुआ कुछ नहीं है, वो code उठके सारा यहां आ गया है ठीक है, अब जित्ता भी आपने index.js में जो कुछ भी लिखा है, वो actually मैं आपको यहां भी दिखेगा, बस इस जादा और कुछ हुआ नहीं है, ठीक है जी, इतना काम हो गया है, अब क्या है, ये जब काम हो गया है, तो अब आपको आना है digital ocean पे, अब digital ocean पे देखिए अलग करना है, वैसे तो droplet में भी हो जाता है, पर devops की class नहीं ले रहा हूँ अभी, कभी future में लोगा, अभी हम करते है app पे, अब app पे क्लिक करने के बाद ये पूछेगा, क्या क्या deploy करना है, कहां से लेना है, तो देखिए source code जो मेरा है वो github है, आपको हो सकता है, कोई और हो तो कोई और ले लीजे, मेरे पास github है, और repository कौन सी लेनी है, तो repository में हमें देखना पड़ेगा यहाँ पर कि कौन सी है, मेरे पास जो repository वो है, chai backend, तो यह यहाँ पर मुझे इसको देनी पड़ेगी, कि मेरे पास actually में chai backend है, यह वाली मेरी repository का नाम आ गया, यह मैं दे द सब कुछ ठीक है, auto deploy वगरा सब लगा दिया है, ताकि कोई भी अगर इस branch पे push हो, तो automatically refresh हो जाए, यह सब CICD वगरा बाद में देखेंगे, next करते हैं, next करने के बाद यह option देगा, कि भाई अब पैसे कित्ते लगें, तो यह तो हमारी web service है, लेकिन plan भी तो add करना पड़ेग pro, मैं basic पे चल जाता हूँ, क्योंकि इतना कुछ खास हम करनी रहे, क्यों ही फाल तो मेरे पैसे चिफ़वा रहे हो, तो basic पे जाते हैं, अब यहाँ पे मुझे एक 5 dollar की machine मिल जाएगी, तो 5 dollar का cost ठीक है, इतना हम bear कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ पे होने के तो add करना है, कौन सा वाला, यहाँ पे देखिए जी, आपके environment variable में क्या है, port 3000 है, तो port तो आपको add करना पड़ेगा, ठीक है जी, अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे environment variable global में set कर देता हूँ, कुछ नहीं, यहाँ पे आके आपको बोलना है कि port और value जो है, वो हमारी 3000 हम यह पे set कर देता है, ठीक है, अब देखिए, environment variables will not apply to service component on the app, तो देखिए, आपको कई बार यहाँ पे, अलग-अलग application से देखिए, यहाँ पे हमने set कर दिया है, लेकिन हो सकता है आपकी इस application को environment variable ना मिले, क्योंकि global ports का अलग तरीका है, यह अलग सा एक नाटक है इस digital ocean में, ब तो यह लीजे, यह override कर दिया, अब इस तरह से अगर आपके पास और environment variable है, तो आप यहाँ पे आके add कर दीजे, और कुछ नहीं करना, यह जो environment variable है, कभी भी आपकी application publicly यह किसी भी तरह से expose नहीं करती, यह system पही रहता है, और काफी secure रहता है, AWS में भी इसी तरह से secret manager होता है, digital ocean में भी है, render में भी है, railway में भी है, sub में है, और sub में ही होगा, production इसी तरह से होता है, ठीक है, environment variable दे दिया है, अब यह क्या करता है, behind the scene भी बताता हूँ, यह आपका port 3000 नहीं देगा इसको, इसके पास जो भी port free होगा, वो variable यहाँ पे automatically add कर देता है, कि देखे यह बोल भी रहा है, अब हर चीज को overwrite नहीं करता है, यहाँ पे तो देखे, port तो एक बड़ा special case है, क्योंकि वहाँ पे आपका system यूज हो रहा है, लेकिन आपके जैसे मान लीजे, आपने database का URL दिया, database का password दिया, उनको change नहीं करता है, यह वो as it is, suppose कर यह दिया हमने DB password करके, तो यह ल आपके जागे future में भी हम करेंगे, तो हो जाता है यह काम, कोई दिक्कत नहीं है, अब next चलते हैं, next इसने कहा कि देखें जी, environment variables वगर आपका सारा काम हो गया है, अब इसमें कुछ नहीं करना है, यहाँ पे आपका region है, next चलते हैं, अब review कर लीजे, कि आपको इस पूरी services क इंदर, pay plan मिलेगा, यह सारा काम होगा इस तरह से, तो अब कैसे कैसे करना है, just हो गया है, हमारा इतना ही, create resource कर दो, अब यहाँ पे थोड़ा सा वक्त तो लगता है, depend करता है, क्या service है, देखिए, build logs आपको यहाँ मिल जाएंगे, किस तरह से application build होगी, और कुछ कई बार हम कोई इतना नहीं देखना है, अभी तो हमने जितना code लिखा है, बस तीन button क्लिक करें, build complete हो गया है, ठीक है जी, building में इतना कोई issue आता नहीं है, usually, अब यह जो हमने scripts लिखे है, यह बड़ी common script है, जैसे npm run start वगरा, तो यह by default भी add हो जाती है, अगर नहीं होती तो हम add भी कर है, और देखे, आगया हमारा example app listening on port 4000, deployed successfully भी हो गया, जब deployed successfully हो जाएगा, तो आपको यहाँ पे apps में यह आपका URL मिल जाएगा, यह URL आप change भी कर सकते हो, हाँ, यह आपके पास अगर कोई custom domain है, तो custom domain add करने का हर एक provider आपको option देता है, इसी से तो business चल रहा है उनका, इसको click करेंगे, तो देखे, अब क्या आया, hello world, क्योंकि slash पे hello world था, अब देख लेते हमारे code पे और क्या क्या है, हमारे code पे और था हमारे index के अंदर कि आप जाओगे अगर slash twitter पे, तो hitash.com मिलना चाहिए, तो यहाँ पे गए slash हमने लिखा twitter और हमें मिल गया hitash.com, और क्या है जी slash youtube पे जाओगे, तो चाहिए और code मिलेगा, तो slash youtube पे चल जाते हैं जी, youtube पे चल गए, तो देखे, आपको यहाँ पे response मिला, अब इसी तरह से आप चाहें, तो json response भी बेश सकते थे, कि हमारा username, password, जैसे suppose करिए हमारे पास एक option है, जैसे हम जाते हैं github की API पे, तो आपने कभी देखा होगा, api.github.com slash user slash हितेश चौदरी, अब यह सारा गा सारा data आपके पास आ रहा है, actually में, कहां से आ रहा है, database से आ रहा है, बट अभी हमारे पास database नहीं है, तो suppose करिए इसका एक variable बना देते हैं, तो हम इसको बोलते हैं const, और इसको बोलते हैं github data, और यह हम पास करना चाहते हैं किसी user को, तो ठीक है, किस तरह से पास करेंगे, अब मुझे अगर पता है कि मैं JSON response वगरा send कर सकता हूँ, तो मैं इसको कर दूँगा, इतना कोई difficult काम है नहीं, थोड़े से errors भी देखते हैं चलिए, तो app.get, और बोल देते हैं कि अगर आप जाएंगे slash github पे, तो आपको मिलेगा एक callback, जहाँ पर आपको पता है कि callback के अंदर आपके पास request आती है, और आप response करते हो, यह लिजे callback, अब यहाँ पर आपका res.send, और मुझे पता है कि send के अंदर मैं data send कर सकता हूँ, लेकिन अभी send करूँगा तो basic response हो जाएगा, तो थोड़ res.json भी भेज सकते हैं, चले यह भी रेख लेते हैं, तो मैंने जाके थोड़ी सी पढ़ाई करी और बोला res.json और यहाँ पर मैं अपना वो data send कर सकता हूँ, तो object send करूँ यह उस object का variable send कर दूँ, github data, एक ही बात है, तो यह लिजे, github data, github data, यह लिजे send कर देते हैं, तो क्या अब मैं slash github पे जाओंगा तो मुझे values मिलेगी, पहले test कर लेते हैं local पे, फिर production में भी कर लेंगे, तो npm run start कर देते हैं, यह लिजे local host पे port start हो गया है, ओके जी, अब यहाँ पे github पे जाके देखते हैं, यह लिजे slash github पे गया, और example app listing on 4000, ओके तो हमारे 4000 प हो गया जी, आप क्यों नहीं चल रहे हैं, एक बार restart करके वापते से चला लेते हैं, example app listening on local host, दुबारा से नए URL पे जाते हैं जी, local host, oh 4000 पे चल रही है शायद actually में, यह 3000 पे चल रही है, देख लिते हैं जी, इसमें क्या बात है, हाँ जी 3000 पे चल रही है, वैसे था हम ENV मे जाके देख सकते थे, पर चलिए देखने हैं, कोई देखकत नहीं है, GitHub जाते हैं, GitHub पे सारा response मिल रहा है, हाँ जी इसी तरह से तो मिल रहा है, तो कई लोग जो आपको internal देते हैं कि देखिए, हमने आपके लिए URL बना रखा है, यहाँ पे आप जाईए, API data मिल जाएगा, अ तो इसी तरह से तो मिलता है, अब क्या इसको production में भी डाल सकते हैं, हाँ जी production में भी डाल सकते हैं, कैसे डालेंगे, यह जितना है आप git पे बस commit कर दीजे, ठीक है जी, अब यह हमने add करा और इसको बोला, GitHub data added, और इसको कर देते हैं commit, और इसको कर देते हैं सीधा push, तो अ हमारा सारा काम हो गया, तो हमने उस branch पे push कर दिया, और ने feature आपको मिल गया सबको, बस इतना ही तो काम है, इसे जादा कुछ rocket science थोड़ी ना है, बैक एंड भी देखें, लोगों ने हवा तो बहुत बड़ा-बड़ा बना रखा है, लेकिन इतना भी नहीं है, अब देखें है कि actually में behind the scene क्या हो रहा है, थोड़ा सा complex functionality कैसे बना सकता हूँ, database से कैसे पूछ सकता हूँ, database में कैसे values को add कर सकता हूँ, बाकि काम तो इतना ही है, इसे जादा कुछ rocket science हो नहीं रहा है, रिफ्रेश करके देखते हैं, इतना time क्यों लगा रहे हो, पांच डॉलर की machine लिए है, और फिर भी कह रहे है, time इतना क्यों लगा रहे हो, थोड़ी machine जादा लेनी चाहिए थी, इतने से मैं 15% RAM consume कर चुका हो, तो पैसे खर्च करिए तब मिलेगा, वो भी यही कह रहे है हमें, अब free courses में क्या ही पैसे खर्च करें, अच्छा, by the way, अगर आपको कभी चाहिए तो आप यहाँ पे और भी चीजें एड़ कर सकते हो, जैसे environment variables यहाँ हो गए, domains आप यहाँ से change कर सकते हो, plan कभी change करना तो वो भी कर सकते हो, build phases भी change होते है, in fact आपके जो starter है वो भी change करते है, यह select करिए, और आपको मिल जाएगा यहाँ पे यही commands, edit करके जैसे इसने npm start basic command इसने by default वो ही दे दी थी बड़ आपकी हो सकता है npm run dev हो, npm run कुछ और हो test हो, build command अभी build इसमें by default चली जाती है npm install, बट हो सकता है आपकी कोई दूसरी build command हो, तो वो build command यहाँ दे देते हैं, तो इस तरह से हर एक backend के अंदर यह सारी basic services होती है, console के अंदर आपको सारा मिल जाता है कि क्या क्या हो रहा है जी अभी, activities मिल जाती है, deployment वगरा की, insights मिल जाती है, हर एक application की किस तरह से, कितना usage है, कितने लोगों ने use करा है, CPU load time, memory, restart कितनी बार हुई है, crash कितनी बार हुई है, तो यह सब तो देखिए वाकी devops वगरा का काम है, यह लिजे होगे हमारा live, तो अब अब इस URL पर जाके, कोई भी अब इस URL पर जाएगा, और slash GitHub देखेगा, तो उसको वो data मिल जाएगा, तो वो अपनी API यही तो बस API का response है, अब इसको जाके आप react में handle करिये, कहीं पर भी करिये, तो basic data handle करना आगया आपको, ओके, अब जो लोग देखके follow कर रहे है वो क्या करो, फटा-फटाओ actions पे, और बोलो destroy app, वरना क्या होगा, होगा कुछ नहीं, उसके बाद बिलाएगा, बस और तो क्या, इसको हम कर देते हैं destroy, तो ठीक है, अब जितने पैसे अभी लगे हैं, वो लगे हैं, कुछ मेरा balance इसमें already रखावा है, तो उसमें काम हो जा अब हमें पता लग गया, कि ठीक है, इस तरह के sensitive चीज़े हैं, जो .env में डालनी है, use कैसे करनी है, top line पे लिखना है, और उसके बाद क्या बोलना है सीधा कि process.env, जो भी नाम है, उसके बाद port, dburl, जो भी है, बस इतना सा काम कर देंगे, और हमारा major काम हो गया है, तो देखिए, बात यह है अब, कि हमने जो यह सब करा है, यह कुछ इतना बड़ा भी नहीं है, हमने express पे गए, एक code copy करा, हमने उसको समझा अच्छे से, थोड़ा सा modify करा, और थोड़ा सा देख लिया कि digital ocean वगरा पर कैसे जाता है, तो इतना तो अभी आपको समझ में आ गया ह और हमारी application git से लेके चला देते हैं, और वहाँ पे कुछ triggers लगे होते हैं, ताकि इस branch में अगर कोई code वापिस से push हो, तो automatically redeploy कर दो application को, तो यह हमारा basic है production के अंदर, अब अगर मुझे यह आ जाए आगे जाके, कि ठीक है, database से इस तरह से connect करना है, securely environment variables के थुरू, और यह सम data send करे, files वगरा, वो ले सकता हूँ, उसको process करके, जहां-जहां मुझे उसको send करना है, AWS पे send करना है, database में send करना है, cloudnery पे send करना है, वो सारा मैं सीख जाऊंगा, तो बड़ा ही basic है, इतना जादा भी rocket science नहीं है, और deploy भी किया जा सकता है, जिस तरह से digital ocean पे जाता है, उसी शांत हो गई हमारी, कि नहीं भाई, इतना भी कोई जादा complex नहीं है, basic काम है, हो जाता है, और कुछ error आई, तो debugging कर देंगे, इसमें भी कोई दिक्कत नहीं है, तो यह जो पूरा वीडियो था, इसको बनाने के पीछे मेरा motive यही था, ताकि मैं आपके एक जिग्यासा शांत कर पाऊं, कि देखिए, backend कोई इतना बड़ा भी rocket नहीं है, इतना बड़ा भी हावा नहीं है, जस कुछ code है, वो ही JavaScript का code है, वो ही callbacks है, थोड़ा सा frameworks यहां नहीं आ जाते हैं, जैसे हमारा web framework express आया, एक ही तो package install करा है, बस express, और इतना कुछ functionality मिल गई, mongos यूज करूँग इस हमारे second video के अंदर, videos थोड़ा आराम से आएगी, थोड़ा delay होके आएगी, क्योंकि मैं चाहता हूँ best से best एक learning experience हो यहां पे आप लोगों का, तो अगर आप जल्दी में हैं, तो please जल्दी में मत रहिएगा, series तो time लगाएगी, लेकिन, मज़ा बहुत आएगा, confidence बहुत सारी applications बनाओगे, तो चलिए, बस आज के लिए इतना ही करते हैं, almost एक गंटी class हो गई आस तो आपकी, तो चलिए 500 comments का हमारा target है, वो पूरा कर दीजेगा, और फिर मिलते हैं आपसे अगले यह से एक वीडियो में, मज़ा आएगा, चलिए हां जी, कैसे हैं आप सभी, स्वागत है आपका, चाय और कोड में, और सबसे पहले ते एक बात बताएए मुझे, यह आपको productions इतना डराया किसने, जब आप अपनी खुद की app बना रहे हैं, एक भी उसके अंदर user नहीं है, कोई भी आपके उपर कोई manager नहीं है, जो यह कहे क्या, और production कोई अलग से कोई हवा तो है नहीं, जो हम सीख रहे हैं basically, उसी को deploy करके देख रहे हैं, और उसकी standard practices देख रहे हैं कि कैसे काम होता है, कैसे नहीं होता, चिंता मत कीजे, मैं आ गया हूँ, तो production से डढ़ने की ज़रूत नहीं है, आप बस आराम से बैठिए, enjoy करि और हम देखेंगे production के अंदर चीजे कैसे होती है, deploy कैसे होती है, चिंता मत कीजे, जाल साधा क्या होगा, 10, 15, 20 रुपए का bill आ जाएगा, अब इतना जब internet का data use कर रहे हैं, 1000 ओके course करीद रहे हैं, तो 20, 50 रुपए से क्या डढ़ना, अगर bill आ जाए तो भी, चीजों के आर अब फुल स्टैक का, अब फुल स्टैक में ऐसा नहीं कि हम कोई application बनाएंगे, हम एक big picture overview देखेंगे, कि कई बार चीजें जो होती है, तो क्या-क्या mindset उसके बारे में रखना होता है, कैसे उसके बारे में सोचना होता है, और हम एक backend का छोटा सा एक basic server भी बनाएंगे, जिस हमने क्या है कि आदत लग चुकी है क्योंकि सारे यूट्यूबर्स ने बना दिया कि front end react app बनाओ, वर्सल पे deploy कर दो, Netlify पे deploy कर दो, तो हमने क्या है कि उसका रटा मार लिया है, यहां ऐसे ही होता है, और बाकी सब काम तो अपने आप हो जाता है, नहीं ऐसा नहीं होता है, actually मैं आपको चीजों को कुछ और in-depth जाके समझना पड़ेगा, कि actually मैं क्या चीजें है, कैसे काम करती है, और कई बार industry में कुछ अलग practices भी यूज होती है, जो कि कहने को तो अच्छी practice नहीं है, बैट practice है, लेकि industry standard अलग होता है, वहाँ पे focus यह है कि हमारी application चलनी चाहिए सर्व होनी चाहिए, और best experience मिलना चाहिए, उसी को हम आगे जाके बोल देते हैं, कि हमारी standard practices है, best practices है, और कई ऐसी आपको companyya मिलेगी, जहाँ पे इस तरह की practice यूज होती है, वो भी चाह रहे हैं, कि हम थोड़ा सा इस practice से और हट के कुछ इंप्रूव करें, लेकिन अभी भ वहाँ पर ऐसी काम चल रहा है, तो घपराइए हमत, इस वीडियो के अंदर हम थोड़ा सा code लिखेंगे, back end का, थोड़ा सा code लिखेंगे, front end का, अब आप जो भी series follow कर रहे हैं, चाहिए back end की कर रहे हैं, चाहिए react की कर रहे हैं, ये video दोनों series के अंदर होगा, और थोड़ा हम basics देखेंगे, और basically हम mindset पर चर्चा करेंगे, कि किस big picture से हमें देखना है, कि हमारी application जब deploy होगी, हो सकता है digital ocean पे हो, हो सकता है AWS पे हो, हो सकता है front end हमारा varsal पे हो, netlify पे हो, या हो सकता हमारा front end भी react के जो server हमने बनाए उसी के साथ ही deploy अगर हो जाए, तो कैसे होता है, tool change क्या होती है, course क्या होता है, काफी चीज़े हैं इस वीडियो के अंदर, तो as such नाम देना ठीक नहीं है, क्यों होते हैं, क्या उनका reason है आने का, servers किस तरह से बनाए जाते है, deploy कैसे किये जाते है, front end application कैसे बनाए जाती है, tool chaining क्या होती है, तो काफी कुछ material है इस वीडियो जाते हैं, तो उस तरह के अभी कोई महमान तो नहीं आए इस चैनल पे, बट उमीद करते हैं, जल्दी आ जाएंगे, तो इस वीडियो का target है, सिर्फ और सिर्फ 500 comments, please support करिएगा, वैसे आप करी रहें काफी अच्छा, और अभी तक अगर आप मेरे WhatsApp चैनल पे नहीं सबसे पहले क्या करते हैं, कि एक हम लेके आते हैं, यहां पे VS Code, यह लीजे हमारा VS Code, और इसको expand कर देते हैं, अब देखे सबसे बड़ी problem क्या है, कि इसका जो source code है, वो कहां पे रखा जाए, react की सीरीज के साथ रखा जाए, back end के साथ रखा जाए, तो थोड़ी सी, यह यहां ले आता हूँ, तो यह है हमारा basic एक project, अब इस project के अंदर ही हम सारा का सारा काम यहां पे करेंगे, देखें, इतना जादा कोई बड़ा काम ने, बस मेरे साथ-साथ follow कीजे, अगर आपने मेरे पुरानी back end के वीडियो नहीं भी देखें, तो भी आप साथ में follow कीजे, कुछ चीजों का discussion चोटा सा करेंगे, और आपको काफी help मिलेगी उसके साथ में, तो प्लीज साथ में code करने के लिए, मैं यहां पे सब को recommend करता हूँ, तो हम क्या करते हैं, दो folder हमें लगेंगे, तो एक folder हम बना लेते हैं, यहां पे back end, और एक folder हम बना लेंगे front end, अच्छ यह folder साब अपने close कर दो, और यहां पे double click कर दो, तो अब आप file folder जो भी बनाएंगे, और root में बनेगे, फड़ा easy सा basic shortcut है, एक हम बना लेते हैं, यहां पे front end, अच्छा यह तो obviously बात है, file बन गई अच्छली में, file नहीं चाहिए, मुझे folder चाहिए, तो सिर्फ demo दिखाने के चकर में file बन गई, इसको अटाते हैं, हमें चाहिए folder, यह चाहिए हमें front end, ओके जी, तो front end हो गया है, back end हो गया है, अब पहले हम back end पे चर्चा कर लेते हैं, क्योंकि back end में as such कुछ ज़्यादा काम है नहीं, बड़ा ही basic करना चाहते हैं, थोड़ा से revision भी हो जाएगा, तो भी चलिए, दुबारा से start कर लेते हैं, npm init, back end इसका नाम, जी back end ही रख दीचे, version भी one ठीक है, description कुछ नहीं है, entry point, server.js, fun है, आप main.js रखी, index.js रखी, क्या ही फरक पड़ता है, test command, git repository, कुछ नहीं है, कोई keyword नहीं है, author नहीं है, कुछ नहीं है, बस आप तो बना दो यह फाइल, ठीक है जी, फाइल आपकी बन गई है, basic, अब इस फाइल के अंदर मुझे एक ही चीज़ चाहिए, express चाहिएगा, क्योंकि routing वगरा पर थोड़ा discussion करेंगे, तो एक express हमारे पास आजाए, तो काफी अच्छा काम हो जाएगा, इसके लावा एक फाइल भी चाहिएगी server.js, तो फाइल भी बना लेते हैं, touch server.js, आप manually create कर लीजेए, कोई ऐसी कोई बड़ा मुद्दा है नहीं, ठीक है जी, यह हमारी basic फाइल बन गई, अब क्या है, जैसे हमें फाइल के अंदर काम करेंगे, पहला error तो हमारे पास ही आजाएगा, और वो ही हमारा चर्चा का वि लेंगे, यहाँ पे सबसे पहला काम है कि express लेके आता हूं, तो express जैसे ही लाएंगे तो आपको कुछ इस तरह का मिलेगा, const, express, और यहाँ पे require express, यह लिखते हैं तब तक तो मामला ठीक है, लेकिन अब आपको लगा यार यह const वाला syntax अपने को जमता नहीं है, अपन statement वगरा वो सब लिखते हैं, तो हम वो यूज करेंगे, ठीक है जी, तो वो यूज कर लेते हैं, तो हमने कहा है, लास्ट वीडियो में जैसा आया था वैसे कर वैसे यूज करा, इस बार हम यह import express from express यह वाला यूज करेंगे, second step होता है, इस express से एक app बनाने का, या फिर एक variable बनाने का, तो हम ले लेते हैं app और यह बना दिया हमने express, ठीक है जी, अब express का main काम होता है, कोई ने एक route पे serve करना और listen करना, यह हम अरड़ी देख चुके हैं, तो app.get, तो यह हमारा हो गया get और basic, और इसके अंदर हमने कर दिया rest.send, server ready है हमारा, और यह basic हमारा एक server बन कुछ भी नहीं, जादा कुछ ऐसा काम किया नहीं हमने, एक जो slash route है, वहाँ पे एक callback fire किया है, request और response है, यहाँ पे एक response send कर दिया है, कि server is ready and serving, जो भी था, और उसके बाद में हम क्या करते हैं, एक port भी बना लेते हैं, अब port का हमारा discussion already हो चुका था, अगर आपको याद में दिखेगा आपको, तो वो कुछ इस तरह से दिखेगा process.env.port, अब इससे क्या होता है, कि अगर आपके पास environment variable file है, तो वहाँ से ले लो, अगर वहाँ से नहीं मिल रहा है data, तो और लगा के, आप यहाँ पे एक hardcoded port दे देते हैं, तो क्या होता है, अगर मानलो environment variable नही या किसी कारण से नहीं है, तो 3000 पे serve हो जाएगा, लेकिन production में जब जाती है, तो 100% necessary है कि process.env से ही port मिलेगा, अगर वहाँ से नहीं मिल रहा है, अप नहीं रन होगी, तो चाहे AWS पे हो, चाहे Digital Ocean पे हो, यह mistake काफी beginner लोग करते हैं, क्योंकि production पे गए नहीं है, गए नहीं है तो mistake करेंगे, ठीक है, तो यह हो गया basic, अब क्या करना है, अब क्या करना है, एप को बोलना है कि आप listen कर लो, जो port हमने दिया है, वहाँ पे console log message भी कर देते हैं, कि यहाँ पे port run हो रहा है, तो बस इतना ही काम है basic, और यह लीजे, हमारा काम हो गया है, इसको थोड़ा सा indent क करेंगे, तो आपके पास आएगी errors, errors के बारे में चर्चा करनी ज़रूरी है, तो इसको run करते हैं हम हमारे पास, कैसे run करेंगे, npm run start, क्योंकि start script run करनी है, तो सबसे पहला error हमारे पास आया है, cannot use import statement outside a module, अब होता क्या है, कि JavaScript के अंदर ना, दो तरीके है files को import कराने के, एक आपका basic है common js, एक है आपका module js, तो जो यह syntax हम देख रहे हैं, यहाँ पर import express वाला, यह है हमारा module js, हाजी, जब क्या है कि actually मैं react के अंदर, यह फिर react क्या, JavaScript के अंदर हमारे code क्या है, आजकल कई सारी files के अंदर है, अब कई बार क्या होता है, कि आपको उसको synchronously लाना होता है कई बार asynchronously लाना होता है, वैसे मैं इस पे एक video बताने की सोच रहा हूँ, बस अभी के लिए ता जान लो, कि अगर आपको common js use करना है, तो आपको require वाला statement लाना पड़ता है, और वहाँ पर code क्या सारा synchronously आता है, यह जो है, यह थोड़ा सा asynchronous काम करता है, यहाँ पर code आता है लेकिन अभी आपने देखा just error आ गई, तो यह error जो resolve होती है, most of the cases में, और भी तरीके हैं, वो इस तरह से होती है कि package.json में, क्योंकि यही आपका main manifesting file है, कि क्या क्या आप चीज़े use करेंगे, क्या version use करेंगे, कौन सा standard use करेंगे, वो यहीं पर बताया जाता है, तो कुछ इसे ही आपने लिखा, तो अब manifest को पता है, कि देखे है, मुझे जो चाहरी javascript files assemble करनी है, वो मुझे module की तरह assemble करनी है, ना कि common js की तरह, तो यह कई बार interviews में, पूचा जाता है, कि module js, यह कैसे बताएं, क्या करें, तो exact question तो देखे हैं, बट बात ही है, कि आपको पता होना modules की तरह, मतलब modules की तरह करो, अब actually में अगर आप इसको run करोगे दुबारा से, तो आपके पास सारा मामला ठीक है, तो यह एक basic errors आती है, अब इसको जाते है, localhost 3000 पे server ready है, ठीक है जी, यह basic काम थो हमारा हो रहा है, ठीक है जी, यह काम हो रहा है, अब actually में मुझे ना slash पे सच कोई interest ना है, कि slash पे क्या serve हो नहीं हो, मैं जाधा interested हूँ नहीं उस पे, मैं एक special route में interested हूँ, कि मैं एक route बनाऊंगा यहाँ पे, जहाँ पे actually में सारी की सारी values वगरा serve हूँ, तो five jokes को मैं serve करना चाहता हूँ, तो copilot हमारा help कर देगा, get a list of five jokes, ठीक है, तो हम क्या एक route बना लेते हैं, route हम जो बनाएंगे actually में, अभी हम बनाएंगे slash jokes, इसके बारे में भी चर्चा करेंगे, कि किस तरह से routes का standardization होता है, क्या काम होता है, तो अभी हम क्या करते हैं, कि data तो हमारे पास है ही नी, jokes हमें चाहिएंगे, तो मैं actually jokes मैंने लिख रखे हैं, वो jokes त एक array है, jokes नाम का, जिसके अंदर अलग-अलग objects हैं, और हर object के पास एक ID है, एक title है और एक content है, तो a joke का content है, this is a joke, another joke, third joke, fourth joke, fifth joke, कुछ ना कुछ content चीए था, content होगा तभी तो serve करेंगे, अब इस array को अगर मुझे किसी end point, जो कि यह हमारा jokes है, अच्छा, यहाँ पे एक error कर jokes का हमने array serve कर दिया, यहाँ पे, अब obviously बात है restart करना पड़ेगा, क्योंकि अभी तक हमने node mon वगरार यह सब नहीं पड़े हैं, कि किस तरह से कर सकते हैं, वैसे node में भी आप default कर सकते हूं, बट ठीक है, अब जाते हैं हम हमारे यहाँ पे, और इसको बोलते हैं कि आपका जो slash jokes हैं, यहाँ पे हमने सारे jokes दे रखे हैं, तो यह हमारे पास बन गई एक simple API जो की arrays हैं, और यह arrays सारे के सारे हमारे पास में आ रहे हैं, इस तरह के arrays जब भी आपके पास आया तो यहाँ जेसन response आया तो इसको copy कर लीजे, और फिर सबसे पहले recommendation मेरा होता है कि सबसे पहले आप जाएए, जेसन formatter एक website है, और भी बहुत सारी website है, तो यहाँ पे क्या करिए, सीधा सीधा आके और यहाँ पे paste कर दीजे, इसको जब आप format और beautify करेंगे तो actually मैं आप properly देख पाएंगे किस तरह से syntax है, क्योंकि अब भी तो चली हमने दिया है, लेकिन आगे जाके अच्छा रहता है, easily पता लग जाता है, just as a side note, comment में डाल देना, pin note पे कि हाँ यहाँ पे हमने थोड़ा से देखा, यह actually मैं professionally API को कैसे read करते हैं, ठीक है चली है, इतना काम तो हो गया, अब यहाँ पे हमने देखा कि इस server को तो run होने दीजे, कोई दिक्कत नहीं है, और यह स इस area के अंदर क्या है, उससे फरक नहीं पड़ता है, इसलिए मैंने इसको minimize कर दिया है, आप चाहें तो अपनी तरफ से लिख दिजेगा, कुछ नहीं, ID, title, content, आपका मन करें, और लिख दिजे इसमें क्या है, इतना तो पढ़के हैं, JavaScript की सीरीज में, और res.send में जोक अब मुद्दे की बात आती है, हमारी front end पे, कि ये data मुझे consume करना है front end में, यही तो हो रहा है, आपका backend किसी ने लिखा है, कहीं न कहीं आपके किसी और friend ने लिखा है, या फिर company के अंदर आपको backend इस तरह का मिलेगा, कि आप react के अंदर इस data को handle करो, ताकि user को website पर दिखा आप आप, तो यही होता है हमारे full stack application में, तो यह backend का काम हो चुका है, इसको कर देते हैं close, कि ठीक है जी इतना ही काम था backend में, बन गया है backend, एक simple application बना रहे हैं, जहापे हम जो jokes चाहें, वो jokes महाँ पर सर्व हो जाए, ठीक है जी, इतना काम तो हो गया, अब front end के अंदर आत कोई लोग create react app से बनाते हैं, कोई लोग parcel से बनाएंगे, कि देखे, अलग-अलग bundlers है, इनको बोलते है tool chain, tool chain का मतलब क्या होता है, कि react के अंदर जब आप application लिखते हैं, आपने app.js लिखा, main.js लिखा, यह js, वो js, लेकिन end of the day, जो web को समझ में आता है, वो तो HTML, CSS और JavaScript है अब यह जो tool chains है, यह आपको help करते हैं इन चीजों को bundle करने में, तो इसलिए इनको bundlers भी बोला जाता है, tool chain बोलते हैं, अलग-अलग नाम है, बट काम एक ही है, कि सारी JavaScript के file लो, और जो browser समझता है, HTML, CSS, JavaScript उसमें convert कर दो, अब ease of access हमने state वाले वीडियो में, जो react में देखा रहे हो, कोई और bundler, रोज ने bundler साते हैं, कोई ना कोई यूज कर रहे हो, तो इसी तरह से आप देखोगे, कि हम जो एक bundler यूज कर रहे हैं, उसका नाम है VEAT, बात इतनी सी है, कि सारी JavaScript के file लाओ, एकटा करके एक साथ दे दो, लेकिन क्योंकि हम यह जितनी भी application है, अधि कुछ सालों में आया है, तो कुछ कंपनी ऐसी है, जो अभी भी पुराना legacy system यूज कर रही है, आप तो migrate हो गया है most of the day, बट फिर भी एक overview आपको देते हैं, किस तरह से यह काम होता है, तो चलते हमारे back पे, front end के अंदर मुझे पता है, कि front end के अंदर मुझे वीट से एक application बना नहीं है, तो इसको open कर लेते हैं, integrated terminal पे, by the way, in terminals को colors भी दे सकते हो आप, और rename भी कर सकते हो, कि क्या है, तो मैं इसको rename कर लेता हूँ, इसको नाम देता हूँ, अपना front end, और इस जो इसको नाम देते हैं हमारा back end, इस तरह से rename कर लेना चाहिए, क्योंकि थोड़ा सा easy जाता है, जितनी सहुलियत मिले है, उत्ता ही अच्छा है, color भी देते हैं इसको तो इसको देते हैं, हम ये blue वाला color, देख तो नहीं राखास, और इसको भी change color कर देते हैं, तो यह है हमारा back end चल रहा है, चलने दीजे, यह हमारा front end है इसको, अब सबसे पहले काम है कि मैं इ dot लिख देता हूं, ताकि सारी files वगरा front end के अंदर ही बने, तो यह आपने दिया, और फिर मैंने, यह dot का ही काम होता है, कि current folder के अंदर ही पूरा project setup कर दो, नाम आम कुछ मत पूछो, react के application बनानी है, javascript में बनानी है, बस इतना ही काम है, अब यहाँ पे खोल के देखो कि त install, ठेक है जी, यह file हो गई हमारी install, एक मिनट और लेगी थोड़ा सा, सबर रखिए, और इसको run कर देते हैं, तो हमें पता ही है, npm run dev, ठेक है जी, यह हमारी dev file यहाँ पे serve हो रही है, यह तो मुझे बिलकुल पसंद नहीं है, तो हम इसके source में जाते हैं, app.jsx में जाते हैं और इसको change करते हैं, कि देखिए, आप ही जो serve कर रहा है, इतना सारा, इसकी जरूत है नहीं, यहाँ पे सर्फ मुद्दे की बात ही है, कि आप एक h1 लो, chai and full stack लिख दो इसका ना, chai तो जरूरी है, है कि नहीं, तो ठीक है, यह हो गया काम, ठीक है जी, इतना काम तो हो गय अब क्या है, यह काम तो हो गया, अब क्या चाहिए, कि मुझे चाहिए, कि मेरे को एक jokes दिखाना है, jokes मेरे पास आएगा back end से, अब हो सकता है back end से आपके बाद jokes आ रहा हो, कोई public API यूज़ कर रहा हो, जहां से restaurants की list आ रही है, कोई card आ रहा है, user की details आ रही है, बहुत applications है, इसको अगर सीख जाओगे, concept एक बार समझ जाओगे, क्योंकि यहां पर हमने advance काम किया, back end भी खुद बनाया, front end भी खुद बनाया, यह concept अगर सीख जाओगे, तो किसी भी API से data ले पाओगे, फिर कुछ भी बना पाओगे, तो अभी क्या है, देखे, यह तो हम हटा देते ह इसको, कुल मिला के बात यह कि data आएगा मेरे पास jokes का, ठीक है जी, तो एक बना लेते हम यहां पे jokes नाम से, और यह set jokes, initially empty array है, ठीक है जी, यहां पर क्या करते हैं, इसकी value भी लिख देते हैं, एक paragraph के अंदर कि कितने jokes हैं, तो यहां पर हम लिख देते हैं jokes, और इसकी value सीध आ गया, तो कैसे काम करोगे, यह भी तो देखना पड़ेगा, तो हम क्या करते हैं, यहां पर basically अपनी एक JavaScript open करते हैं, और इसके अंदर हम jokes को loop करा देते हैं, तो हम क्या बोलते हैं, यह लिजे jokes हैं, और jokes को map use करके हम ले लेते हैं, अब इस map के अंदर एक callback लगता है, यह अब आपको क्या मिलेगा, हर jokes कहरे में एक joke मिलेगा, और joke अपने आप में एक object है, जिसके अंदर ID है, title है, content है, यह तीन चीज़े है, आप चाहो तो यहां पर optionally index value भी ले सकते हो, बट कोई जरूत नहीं क्योंकि हर joke अपने आपको एक ID दे रहा है, तो हम उस ID को ही unique property बना तो जरूरी है, वरना क्या होगा, optimization नहीं आएगी, पता ही नहीं लगेगा, react को कि भाई, मैं एक element पर बार-बार repeat loop लगा रहा हूं, या फिर अलग-अलग elements से, उनको अलग-अलग बताने के लिए, optimize करने के लिए, वरना क्या होता है, वो tree जो बनता है उसमें problem हो जाती है, और कुछ नहीं है, तो इसको अंदर क्या करते हैं, एक simple सा basic div ले ले लेते हैं, इस div को ही loop करेंगे, पूरा का पूरा तो key लगा देते हैं, और मुझे पता है हर joke की एक ID है, तो ये लिजे, backhand से ID मिल गई है, अब क्या करते हैं, एक h3 लगा लेते हैं, और इस h3 के अंदर ये हमारा basic ही है, joke.title, और एक paragraph भी ले लेते हैं, इस paragraph के अंदर भी JavaScript डाल लेते हैं, और बोलेते हैं, joke.content, अब ये हम already पढ़के आए, कहां से पढ़के आए, यहां से पढ़के आए, कि अच्छा, आप add भी देते हैं क्या, ये रहे, तो मुझे पढ़के आए, तो इसमे मैंने यहाँ पर ID, title और content यूज़ कर लिया, ये API मेरी study हो गई, ठीक है जी, इतना काम तो ठीक है, अब इसको देखते हैं, backend में कैसा दिखाए दे रहा है, ये लिजे, आपके jokes है, 0, अच्छा जी, jokes 0 है, ठीक है, माल लिया, jokes 0 इसलिए क्योंकि आपने एक request भेजी ही नहीं अब तक, और कैसे काम में लेंगे, अब देखे, professional जो code जिता होगा, वहाँ पर ये जो API request आप कैसे भेज रहें, इसके पीछे चर्चा है, और आगे आले कुछ और react के, proper react के videos होंगे, जहां पर हम ये चर्चा करेंगे, अब कुछ लोग fetch यूज़ करना पसंद करते हैं, कु इसको हम stop करते हैं, और एक package install करते हैं, npm install axios, ये axios package कुछ लोग कहेंगे, सर हम तो fetch से भी काम कर सकते हैं, हाँ जी कर सकते हैं, लेकिन axios आपको कुछ over the top additional functionality और features देता है, जिसकी वज़े से हम करते हैं, fetch भी basic वही काम करता है, लेकिन ये library specially लिखी गई है, ये web request करने के तो data किस तरह से आ रहा है, कैसे handle हो रहा है, fail हो गया तो क्या situation होगी, loading हो रहा है तो क्या situation होगी, बीच में उस data को रोक के कुछ add करना है उसके अंदर, कई बर होता है कि API keys, request हम basically भेज रहे हैं, ये request जाए तो उसको बीच में रोको, उसके अंदर add कर दो API keys, तो वो सारे ज Axios बहुत ही popular है, NPM पे जाएंगे तो आपको सारा detail मिल जाएगा, कि हमारी Axios libraries है, in fact, install देखिए न, weekly install जिसके इतने हैं, obviously बात है, production में यूज हो रहा है, और पढ़ना चाहते हैं इसके बारे में, तो आपको GitHub पे मिल जाएगा, कि क्या-क्या functionality है, वैसे तो exact तो नहीं मिले slash id पे तो catch, console, finally, users, params, काफी कुछ है, आगाले videos में हम चर्चा करेंगे, अभी के लिए हम थोड़ी सी basic चर्चा करते हैं, तो Axios हमारे पास आगया है, अब Axios चाहिएगा, तो Axios use कैसे करेंगे, तो import कर लो Axios को, Axios आगया from Axios, ठीक है, अब Axios से request कैसे बोलते हैं, simple सा है, अब ही जस पढ़ा है, Axios.get करके आप request ले सकते हो, तो बड़ाई basic है, अब मैं चाहता हूँ कि जैसे ही मेरी application load हो, तब ही मेरे पास data आजाए, और मैं simply उसका ये सारा का सारा महाँ पे send कर दूँ, ठीक है जी, अब अब भी हम उस पर बात नहीं करेंगे कैसे loading वगरा है, मै use effect पे भी हमारी एक चर्चा बाकी है, उस पे भी चर्चा बहुत जल्दी upload होगी, अभी content प्यार हो रहा है, उसके बात करते है, तो यहाँ पे इस callback के अंदर मुझे क्या करना है, कुछ नहीं, simple सा एक Axios से get request करनी है, कैसे simple Axios लो, और उसको बोलो get करना है, post करना है जहाँ jokes हैं, अगर यहाँ पे सारा काम सही होता है, तो obviously बात है आपको dot then मिल जाएगा, then के अंदर हमारे पास क्या है, यहाँ पे सबसे अची बात यह है, कि अगर Axios से इस तरह से मिलता है, तो हम यहाँ पे callback fire कर सकते हैं, callback के अंदर हमें पता है, response मिल जाएगा, जो भी है, और मैं यह set jokes use कर सकता हूं, और response का data directly यहाँ पे append कर सकता हूं इस तरह से, यह हो गया हमारा basic, कि dot then हमारा हो गया है, और dot catch भी कर लेते हैं एक बार, suggestion दे दो please, copilot, नहीं देंगे, तो यह हमारा error हो गया, console log हो गया, और यह हमारा पास में basic काम हो गया है, और एक और parenthesis है, हाँ तो यह बड़ा ही basic है, एक बार God से फिर से देख लिजए इसको किस तरह से हो रहा है, बड़ा ही basic काम था, Axios से हमने get request करी, इस URL के उपर, और फिर हमने बोला कि अगर successful ही हो जाए, तो आपके पास जो response मिलेगा, तो इस response के अंदर जो भी data होता है, वो यह actually में data होता है, आ console log भी करके देख सकते है response को, अच्छी बात यह है, यहाँ पर आपको पहला use case समझ में आ रहा होगा, कि जो request, जो response से जो आया है data, उसको मुझे कोई JSON में, .json, parse यह वगरा नहीं करना पड़ रहा है, क्योंकि यह सब handle कर लेता है Axios, यह one of the reason is Axios use करने का और भी बहुत है, यह आपने first use case देखा है, अब मैंने क्या करा, set jokes use करा है, जिसने मेरे jokes data के अंदर, यह सारा का सारा data, response.data वहाँ पर send कर दिया है, तो at present jokes के अंदर एक array है, उस array के अंदर जितना भी data मेरे को receive वहा, वो सारा यहाँ पर मिल गया है, ठीक है, save करते हैं इसको, जाते हैं यहा जीरो और यह, अब actually में problem क्या आई, problem क्या आई है, कि किस तरह से, तो हम इसको एक console log करके देखते हैं, कि errors क्या आई है हमारे पास में, right click करते हैं, inspect करते हैं, तो पहली जो आपके पास error है, जो हमने यहाँ पर देखी, वो यह error है, जो आपको कई बार दिखेगी, कि HTTP request at, ज safety provide करता है, course का simple सा मतलब है, बड़ा basic सा example, देखिए, आपके घर में कोई भी आता है, तो उसको आप allow थोड़ना करते हैं, कोई भी आजाए, आपके कोई mom dad आये हैं, उनको आपको allow करना है, तो आप कर देते हैं, आपके कोई भाई-बैन आये हैं, उनको आप allow कर देते हैं, आपके कोई रिष्टेदा आ रहा हैं, तो आप सोचते हैं, कि allow करना है, नहीं करना है, लेकिन ऐसा नहीं न, कि भी salesman आ जाए, उसको भी allow कर देते हो, जिसका origin ये घर है, उसको आप allow करते हो, mom dad का origin यही है, भाई-बैन का origin यही है, तो उनको आप allow करते हो, बाकी कोई भी तो एक बार phone करते हो घर पे कि इनको allow करना है या नहीं करना है, इसी को ही course बोला जाता है, क्योंकि नेखिए, course का मतलब क्या है, cross origin, कि मान लिजे, आपका server चल रहा है किसी और website पे, या किसी और domain पे, किसी और port पे, यहाँ पे application कुछ और चल रही है, ऐसा थोड़ना है, को तो इसलिए वहाँ पे problem आती है, हमारे course केरर की, कि cross origin request, अब cross origin क्या होता है, कि आपका URL अलग है, तो भी उसको cross origin माना जाता है, अगर आपका port नमबर भी अलग है, तो भी उसको cross origin माना जाता है, कि एक application 3000 पे चल रही है, एक application 4000 पे चल रही है, तो यह भी cross origin है, इनका origin सेम origin सेम का मतलब है, कि URL भी सेम होना चाहिए, port भी सेम होना चाहिए, सब कुछ सेम होना चाहिए, तब ही तो उसेम मानेंगे, कई बार होता है, कि apartment में है, उन सब का plot नमबर सेम है, लेकिन flat तो अलग-अलग है सबके, तो origin सेम होना बहुत ज़रूरी है, और यही course की main कानी है, rabbit hole में जाने की ज़रूरी नहीं है, सिर्फ इतना से समझिए, कि origin अलग-अलग है, अब इस origin के ना कुछ solutions है हमारे पास में, depend करता है, इसलिए मैंने server खुद बनवाया, पहला तो यह कि आप अपने backend के जो developer है, उनको बोलिए, कि मेरा जो यह URL है, इसको whitelist कर दो, तो आपक है, depend use case क्या है, खराब कुछ भी नहीं है, use case क्या है, जैसे आपने देखा होगा, API.Github के अंदर कोई भी जाके request कर लो, और वहाँ पे data आपको मिल जाता है, तो खराब थोड़ी नहीं है, यूज हो रहा है इंडस्ट्री में, GitHub जैसे में use हो रहा है, तो खराब कुछ भी यह सिर्फ use cases basis पे हैं, ठीक है, तो अब आपको समझ में आ गया, cross origin क्या है, घर के अंदर सबको allow मत करो, सिर्फ जिनको allow किया है, उनको यह करो, तो या तो IP whitelist कर लो, या फिर आप IP whitelist कर लो, या फिर आप domain whitelist कर लो, या फिर कोई special नाम वहाँ पे डाल दो, तो यह काम ह हमारा backend का, अब backend पे हम काम तो कर लेंगे, लेकिन कुछ और भी इसके solutions होते हैं, वो भी आपको जानने जरूरी है, तो एक तो हो गया हमारा ये काम, कि ठीक है, अभी हमारे पास error आ रहा है, तो पहला तो मेरे पास जो solution है, वो क्या है, कहां गया हमारा VS code, तो पहला जो solution है, वो तो यह है कि मैं जाऊं अपने backend के अंदर, और server.js के अंदर, यहां पे अपना course का मैं package install करके, और course को allow कर दो, अच्छा, अगर आप जाके देखेंगे, तो actually मैं मैं आपको यहां पे दिखाता हूँ, course का भी NPM package आता है, course NPM, यह रहा, तो मैं चाहूं तो इसको भी install कर स अब क्या है कि इसके अंदर आप और भी variables वगरा add कर सकते हो कि नहीं, मुझे क्या क्या देखेंगे, यहां पे इन्होंने course के option भी डाल रखेंगे, कि origin इस URL को तो allow करो, और बाकी को मत करो, तो अलगल आपको इस तरह से मिलेंगे, देखें, यहां पे whitelist भी दे रखा है, प भी और use cases है, किस तरह से situation को handle किया जा सकता है, कि अभी तो आप हो सकता है, यहां पे whitelist डाल दो, कि मेरी जो application run हो रही है, wheat की, वो किस port पे हो रही है, यहां पे हम देख लेते हैं, कि हमारी application 5137 पे run हो रही है, लेकिन यह भी आपको दिमाग में रखना पड़ेगा, कि whitelist प्रोटिंग जो है, production के अंदर किस हिसाब से हो रही है, लोकल होस पे जब आप काम कर रहे हो, किस हिसाब से हो रही है, क्यों, क्योंकि जब आप production में डालोगे, तो आपका backend जरूरी नहीं, port 3000 पे चले, वो किसी और port पे चल सकता है, क्योंकि याद करो, process.env, हान जी, process.env port आपकी frontend application है, अभी तो हमने देख लिया, 5173 पे है, लेकिन जब production में डालोगे, वारसल कौन से port पे सर्व कर रहा है, netlify कौन से port पे सर्व कर रहा है, तो वो भी अपने आप में एक use case है, उसको भी ध्यान में रखते हुए, हम यह सारी configuration करते हैं, तो यह अपने आप में चर्चा का wish है, बट अभी मैं आपको थोड़ा सा pro बना रहा हूँ, ताकि आप यह सोचने पे मजबूर हो, कि हाँ ऐसा भी काम है, और production में जाएंगे, तब भी चीज का ध्यान रखेंगे, कि ऐसा नहीं कि बस ही as it is copy पे शिपका दिया, लेकिन production में डालते चीज़े फट जाएगी, क्यों फटेगी, अरे वहाँ पे चीज़े अलग port पे सर्व हो रही है, आपने कभी उसके बारे में सोचा ही नहीं, तो इसलिए ध्यान से सोच कैसे काम करने चाहिए, तो यहाँ पे सपोस करिए, अभी server पे हम काम नहीं कर रहे हैं, तो एक और चीज हमारे पास है जिससे हम इसको whitelisting को और इस तरह के course error को handle कर सकते हैं, अब देखिए, मैंने एक app right का भी video बनाया है, जहाँ पे course handle करा है, वहाँ पे आप इस तरह से handle नहीं कर सकते हो, क्योंकि वहाँ पे आपके पास यह सब चीज़े अलावी नहीं है, क्योंकि app right का package install किया था, वहाँ पे कोई public API को request नहीं कर रहे हो, तो इसलिए हम उसके cloud के अंदर गए थे, वहाँ पे आपने localhost add किया था, ताकि हम क्या कर रहे थे, white listing कर रहे थे, अपनी application की localhost से चल जाए, इसके बाद जब हम वार्सल वगरा पे जैसे उसको upload करते हैं, तो वहाँ पे वार्सल की white listing करनी प important है, हाँ जी, subscribe नहीं किया अभी तक, अभी तनी information आपको paid courses कहीं नहीं मिल रही है, फिर भी subscribe नहीं कर रहे है, share भी नहीं कर रहे है, क्या आप बात करते हैं, 500 comment तो कर दिया होगा अब तक, आरे वो भी नहीं किया, अरे कैसे काम चलेगा आपका, चलिए, आगे चलते हैं वो कभी भी इस तरह से नहीं होती है, एक standard practice follow की जाती है, जो कि कुछ इस तरह से होती है, कि जैसे slash API, slash API, slash V1, slash इस तरह के jokes वगरा, इस तरह से standardization follow किया जाता है, अभी के लिए हम standardization एक follow कर लेता है, कि हम slash API, slash jokes पे सब कुछ सर्व कर रहे हैं, तो पहला तो standardization back end पे होना च को था कि चीजें सर्व होती रहें, और एक बार जाके भी देख लेते हैं, लोकल होस्ट पे की चीजें सर्व तो होरी है, लोकल होस्ट पे यहां पे तो सही है, और जो हम यहां पे jokes दे रहे हैं, sorry jokes, हाँ जी jokes यहां पे सर्व नहीं होना चाहिए था, क्योंकि slash API पे सर्व हो नीचे ही है, क्या क्या होना चाहिए, वो सब ठीक है, तो एक चीज तो आप यहां note डाउन कर लीजे, अपने लिए कि ठीक है, अब क्या है कि मेरे पास यह जो app.js है, यह मेरा front end है, इस front end के अंदर मुझे भी यहां पे changes करने पड़ेंगे, slash API slash jokes, ठीक है, लेकिन क्या होता ह अकसर जब आप इस तरह की applications लिखेंगे, जहां पे आप कर रहे हैं, तो हर बार आप इतना बड़ा URL नहीं लिखेंगे, क्योंकि यह URL लिखना actually में sense बनाता भी नहीं है, हां जी, यह actually में sense नहीं बनाता, हम ज़्यादतर क्या करेंगे, इस तरह से request करेंगे, कि इसको कर यह cut, और slash API, अब इससे हुआ क्या फाइदा, कि हो सकता है, अभी तो आप localhost पे serve कर रहे हो, लेकिन eventually आप हो सकता है, server पे serve कर रहे हो, फिर आपकी application का नाम हो सकता है, hitash.ai हो, amazon.com हो, तो हमें यह पता है कि ठीक है, वहां तक तो ठीक है, लेकिन उसके बाद मुझे खा जान लेकिन इससे problem क्या आती है, यह URL तो exist ही नहीं करता, तो obviously बात है, URL exist नहीं करता, तो अब हमें मुझे error क्या आएगी, 404 not found, जो क्यानी भी चाहिए थी, क्योंकि exist नहीं करता, तो यहाँ पे concept आता है, हमारे पास में, proxies का concept, कि किस तरह से proxies लगाई जाती है, और यह proxies क काफी काम असान कर देती है, अच्छा, proxies लगाई कैसे जाती है, यह बड़ा interesting है, देखे, proxies का कोई standard way नहीं होता, कि ऐसे ही काम करता है, कुछ लोग सोच रहोंगे कि एक काम करो, एक variable बना दो यहाँ पे, और उसका नाम लिख दो, proxy, और उसको हर बार append कर दो, ठीक है, या फिर environment variable में डाल दो, नहीं नहीं, यह अच्छली में इतना common process है ना, कि इसका standardization already हो रखा है, तो हमें क्या करना है, अब simply जाना है Google के उपर, और देखना है, कि proxy, और proxy, create, react, app वगरा सब में है, तो create, react, app में proxies कैसे add करते हैं, तो उसके documentation पे जाके देखिए, तो यहाँ पे एक proxy के साथ यह URL add कर दो, लेकिन कब, जब आपने CRA से app बनाई हो, create, react, app से, तो क्या करेंगे, package.json में जाएंगे, अगर create, react, app से बनाई होती, तो मैं यहाँ पे खाईं पे भी module वगरा के बाद आऊंगा, क्योंकि यह manifesting file है, तो यहाँ पे आते हम basically, और सीदा बोलते हैं कि यह काम करो, अपने यह जो proxy है, यहाँ पे तो नहीं आएगा, proxy इस तरह से add कर दो, but क्योंकि मैंने यह create, react, app से बनाई है, तो यहाँ पे काम ही नहीं करेगा, तो इसको हटा देते हैं अभी के लिए, ठीक है जी, यह इसलिए बता रहा हूँ, क्योंकि आप भी बनाऊगे इस तरह से, अब हो सकता है, आपने कोई दूसरी toolchain use करी हो, मैंने अब यह toolchain CRA वाली use नहीं करी है, मैंने wheat वाली use करी है, तो wheat में कैसे लगता है, ठीक है जी, server options आप बता दीजे, अब पता है, क्योंकि proxy serve करना है, तो मैं वहाँ पे land कर जाओंगा, तो इसने proxy, बहुत सारे इसके अंदर आप लिख सकते हो, देखे, यह रही आपके target क्या है, JSON placeholder हो सकता है, या फिर कोई foo हो सकता है, API, कुछ भी हो सकता है, तो मैं क्या करता हूँ, आपको सीधे ही बता देता हूँ, कि wheat में किस तरह से होता है, wheat के अंदर बड़ा है, यह आपकी है configuration file मैंने open करिए wheat.config.js, जिसको हमने अभी तक छेडा ही नहीं था कभी, तो अब आते हैं यहाँ पे, आप किस तरह से add करनी है, इस config के अंदर जाएए, और यहाँ पे हम option add कर रहे हैं, सर्वर के, और भी options add होते हैं, बट यह server configuration हम कर रहे हैं, तो यह हमारा server configuration यह लिजे और क लगा दीजे, अब इसके अदर आप बहुत सारी चीज़े कर सकते हो, देखे, suggestion में दिखरा है आपको, कि आप port भी add कर सकते हो, proxy के अंदर, कि slash API तो क्या करूँ, किस तरह से handle करूँ, और किस तरह से यह append करूँ, यह subchange origin, in fact आप यहाँ पे, regex वगरा बहुत कुछ लगा स कि जब भी आप slash API के उपर कोई भी request करें, तो मैं चाहता हूँ कि अपने आप वहाँ पे append हो जाए localhost, 8000 नहीं, हमारा 3000, क्योंकि server वही पे चल रहा है न, तो अब होगा क्या, automatically इस tool chain से कोई भी request अगर जाएगी, जिस request के अंदर slash API है, यह automatically detect कर लेगा, तो यहाँ पे append हो जाएगा, यहाँ पे लोग गलती करते हैं, ना कि सिर्फ append हो जाएगा, append तो होगा ही होगा, लेकिन actually में, यह proxy लगा दी जाएगी, कि जो request आ रही है, वो इसी URL से आ रही है, हाँ यह बड़ा interesting line है, गौर से सुनियेगा, दबारा बताता हूँ, कि append तो होगा ही होगा, यहाँ पे जो final URL पे request जाएगी, वो किस पे जाएगी, http colon slash slash localhost वगरा, वो सब तो लगेगा यहाँ पे पीछे, और slash API slash jokes पे जाएगी, जाएगी, लेकिन क्योंकि इसका नाम proxy है, तो proxy में आपके server को लगेगा, कि यह जो URL request है, यह origin कहां से हुई है, यह origin हुई है, इसी URL से, slash 3000 से, अब मैंने आपको क्या बताया था, घर के अंदर अगर सेम आदमी आ रहा है, तो हम उसको allow कर देते हैं, तो अब हमारी जो wheat application है, वो चल कहीं पे रही हो, लेकिन क्योंकि proxy add कर दिये, तो server को क्या लगेगा, request किस से आ रही है, same server से, क्योंकि server भी 3000 पे चल रहा है, localhost प तरह से कर दी है, तो जब भी मेरी application में API होगी, request के अंदर, sorry, request के अंदर API होगा, अगर get request में, तो उसके पीछे append हो जाएगा, plus server को लगेगा, same origin से request आ रही है, क्योंकि server भी 3000 localhost पे हैं, हम भी 3000 पे localhost पे हैं, अगर मैं इसको production में डालूँगा, तो wheat की configuration में यहाँ पे change कर दूँगा, कि API आप कहां से आ रही है, जो भी आपका server का URL है, वो वहाँ पे change कर दीजे, आपका सब, जहां पे भी hosting हो रखिए cloud वगरा, digital ocean, तो वहाँ पे change करना है, अब इससे फायदा क्या हुआ, कि हम चलते हैं, अपनी wheat application पे, यह हमारी wheat application, तो अब देखिए हमारे सारे कि सारे जितने भी problems थी, वो सब हो गई है, अब यहाँ पे, अब यहाँ पे मैं इसको लाता हूँ, lead out, तो देखिए हमारे jokes जो है, वो हमारे पास 5 आ गए है, jokes का count, ठीक है, हमारी app.js में चलते हैं, तो अब हमारे पास app.js में जाके देखता हूँ, तो हमारे पास यह जो है basic jokes की length आ गई है, और यहाँ पे हमारे पास में jokes का पूरा map वगरा सब कुछ हो रहा है, अच्छा हमारे पास में इसका display क्यों नहीं आ रहा है, display भी आना चाहिए, empty state है, set jokes है, एक बार इसको भी मैं छोटा सा देखता हूँ, debug करके कि क्या problem है, अच्छा पहले हम debug करें, उसस start, अच्छा है, यह तो back end चल रहा था, यह हमारा front end है, तो एक बार इसको stop कर लेते हैं, और इसको भी npm run dev करते हैं, और इसको use करके देखते हैं, तो jokes तो हमारे पास आ रहे हैं, लेकिन जो issue आ रहा है, कि हमारे पास display नहीं हो रहा है, तो हाँ, छोटा सा को issue होगा, देखत हैं इसको भी, हाँ जी, बड़ी interesting error है, इसलिए मैंने resolve नहीं करी, सोचा आपको साथ में बताता हूँ, ऐसी mistake आप भी करेंगे, देखिए हमारे पास यहाँ पे jokes की length आ रही है, और यह वाला portion है, हमारा render नहीं कर रहा है, तो obviously बात है, पहला हमारा intention क्या होता है, कि अच्छा लिख देते हैं jokes, या फिर jokes इस तरह से, actually मगर आप यह करने का सोच रहे हैं, तो शायद आप use effect को अच्छे से समझे ही नहीं है, क्योंकि यहाँ पे dependency array की जरूत ही नहीं है, तो इसके बारे में भी हम चर्चा करेंगे कि किस तरह से यह चीज़ें होती है, लेकिन अभी हमें dependency array की जरूत नहीं है, हाँ, use effect पे एक proper वीडियो बनाएंगे, आपको समझाएंगे, क्योंकि अगर आप यह सोच रहे हैं, तो शायद use effect अभी हम अच्छे से नहीं समझे हैं, अच्छा, यहाँ पे जो issue आ रहा है, वो इस portion में है, अगर आपको याद हो तो मैंने बताया था कि यह jokes.map है, यहाँ पे जो यह चीज है, अगर curly braces use करने हैं, तो return करना पड़ेगा, हाँ जी, अब मुझे curly brace use नहीं करना है, तो मैं यहाँ पे क्या है, सीधा parenthesis use कर लेता हूं, तो multi cursor लगाएं, और parenthesis use कर लीजे, सीधा, यह लीजे, और यह हो गया हमारा काम, अच्छा, का curly brace को हटा देते हैं, और यह closing bracket, तो अब हमारे पास return करने की ज़रूद नहीं, क्योंकि मैंने एक parenthesis use करा है, तो अब चलते हमारे वापस हैं, तो यहाँ पे देखिए हमारे पास सारे jokes आ गए हैं, और सारा काम हो रहा है, तो अब यह मेरे पास jokes आ रहे हैं, कोई course की error नहीं क्योंकि हमने proxy का use करा है, अब ऐसा नहीं कि देखिए proxy ही एक solution है, course के और भी solutions है, लेकिन जाधा तर जो errors के साथ जो syntax आता है, या फिर suggestion आता है, वो तो काम नहीं करता है, महाँ पे कई बार आता है, कि आप headers origin policy लगा दो, यह लगा दो, वो policies लगाने से कुछ नहीं होगा, बात यही है, end of the day, जिनको समझ में आता है, उनको आता है, कि देखिए, दूसरे को घर के अंदर enter नहीं करने देना, और यह browser नहीं ही होने देगा, तो यह तो proxies करो, ताकि हम क्या करा है, हमने एक style करी, कि भाई, आप हमारे को घर का ही member मान लो, अब क्योंकि proxy लग गई है तो उसने आपको allow कर दिया, या फिर server के अंदर जाके आपको white listing करनी पड़ेगी, और ज्यादा option है नहीं आपके पास में, ठीक है, तो यह तो हो गया हमारा basic, अच्छा यहां तक तो ठीक है मामला, लेकिन अब हमारी application चल रही है, इस तरह से सारा काम हो रहा है, लेकिन अब मैंने कई companies में उसको बोला है कि यह allowed नहीं होगा और इस तरह से हम काम नहीं करेंगे, जहां पे भी मैंने consultancy दी है, तो वहां पे क्या होता है, in fact वो netlify वारसल कुछ यूज नहीं करते हैं, वो एक यह backend वाला फोल्ड रहना, इसी को सीधा push कर देते हैं अपने server पे, digital ocean वग एसी company में जिनका turnover करीबन भी नहीं तो yearly 20 करोड है, और कई clients को serve कर रहे हैं, वहां पे देखे बताता हूं किस तरह से हैं, अब क्योंकि tool chain है, tool chain का build process automatic होना चाहिए था, लेकिन लोग क्या करते हैं, यहां पे कुछ commands चलाते हैं build की, अब कैसी command है build की, यहां पे जाके देख build की command आपको देख जाएगी, build, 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 यह रही, wheat build, तो npm run build अगर मैं चलाओंगा, तो मुझे build मिल जाएगा, तो चला देते हैं, npm run build, अब build चलाने से क्या हुआ, कि wheat ने आपकी सारी application ली, देखें, modules को transform कर दिया, और end of the day आपको देदिया एक distribution folder, इस folder के अदर सारा code है, आपकी index.jsbc के अंदर सारी लिखी भी है, यही root वगरा, और asset के अंदर देखोगे तो आपकी JS file भी है, यह JS file के अंदर आपका जितना आपने code लिखा है, वो सारा का सारा code इसमें compile हो गया है, श्रिंक भी हो गया है, ठीक है जी, तो यह आपको JavaScript पूरी की पूरी मिल गई है जितनी CSS लिखी, वो CSS भी आपको यहाँ पे compile करके दे दी जी, यह काम है आपके build chain का, यह tool chain का, हमने wheat use करा, CRA भी यही काम करता है build में, in fact जैसे हमने वर्सल पे netlify पे करी, तो end of the day वो भी build ही command चलाता है, अब लोग क्या सोचते हैं कि वर्सल वगरने build command चला ही है, तो हम क् से उसको लगना चाहिए, same origin से request आ रही है, तो इसको अगर आप finally यहाँ से उठा के कहीं और deploy करेंगे तो problem होती है, लोग क्या करते हैं, इस folder को उठाते हैं और इसको डाल देते हैं back end के अंदर, हाँ जी literally ऐसा करते हैं, अब क्या है, आप distribution के अंदर हो, अब आपने सारा source code वहाँ दे दिया है, तो server.js के अंदर आप क्या कर सकते हो, एक middleware यूज़ कर सकते हो, जहां से आप static asset serve कर सकते हो, तो क्या है, लोग क्या करते हैं, यहाँ पे आते हैं अपने app.get के अंदर, और यह जो slash है यहाँ पे हम static asset serve कर सकते हैं, अच्छा, कैसे कर सकते हैं, वो भी ब यह होते हैं middleware middleware क्या होते हैं इनके बारे में आराम से detail में चर्चा करी जाएगी क्योंकि अभी समझ पाना middleware को बहुत difficult है जब हम थोड़ा सा authentication वगरा समझेंगे तब समझ मैं आगा middleware को अभी यह मान लिजे बीच में कोई रोकता है जैसे proxy में हमने बीच में किसी को रोक लिया न तो middleware भी बीच में किसी को रोक लेते हैं और कुछ भी उससे पूछ सकते हैं काम करवा सकते हैं तो हम क्या करते हैं app.use, use से ही सारे middleware start होते हैं ठीक है है आप जो get post लगाते हैं वो methods है, serve है app.use, middleware है तो यहां पर express का एक middleware आता है कि हम क्या कर सकते हैं, express को सीधा बोल सकते हैं कि आप क्या करो express आप हमें सीधा ही एक static files लगाने दो, और जो static files होगी हो, serve कहां से होगी, public तो suggestion गलत है, dist folder से suggest serve होगी, तो आपने क्या बोल दिया कि express से, कि हमें distribution folder से यही serve करना है तो हमारे पास में app.use है, distribution है express.static आना तो यहीं सही चाहिए एक semicolon भी लगा के दे, ओ, actually मैं यहां पर हम actually मैं थोड़ा सा हम गलत कर रहे हैं ओ, तो सब सही रहा है app बनाया है, उसके बाद app.use कर रहे हैं इसको क्यों issue हो रहा है app.use, सही तो है express.static, ओ, x यह miss है, ओके, होता है होता है जी, ऐसा भी होता है, ठीक है तो चलिए, अब हमने क्या बोला कि express क्या करो static folder सर्व कर दो distribution से करो, कि static file से तो बन गई HTML CSS को कहीं भी drag and drop करके, कहीं से भी कैसे भी रख दो अब actually मैं होता क्या है जैसे ही आप बोलते है, static, app, dist तो आपको actually मैं slash पे नहीं लिखना है क्यों नहीं लिखना है, यह भी बताते हैं आपको पहले इसको restart करते हैं और आपको बताते हैं हुआ क्या है यह एक line add करने से stop करिए, restart करिए, अब जैसे ही आप जाएंगे localhost 3000 पे हाँ जी, आपके static asset directly serve हो रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे actually मैं चल रही है आपकी react आप, अप technically मैं इसको react नहीं बोल सकता क्योंकि है क्या ही, HTML, CSS, JavaScript है बट servers की cost बच गई आपकी आपको अलग से कहीं एक CICD pipeline नहीं लगानी पड़ी, DevOps की cost बच गई आपने जो back end engineer है, front end engineer है सबका काम भी mix कर दिया, लेकिन लेकिन, लेकिन problem क्या है कि back end से जब तक कुछ भी change हो रहा है तब तक तो ठीक है, front end के अंदर अगर कुछ भी change हो गया ना, वो changes आपके propagate नहीं करते हैं front end के अंदर जाईए, अब जैसे मैं यहां पे गया और मैंने source के अंदर कहा किया, थोड़ा सा मुझे change करना था, यहां पे जो chai and full stack है यह YouTube पे available है, तो यहां पे YouTube लिख दो, अगर आप इस तरह से अपना code push करेंगे, तो इसी बात है, code push हो जाना चीए था, लेकिन यहां refresh करके देखो, कुछ भी करके देखो, यह नहीं होगा क्योंकि वापिस से मुझे एक bad practice है, इसलिए bad practice है कोई reason होता है bad practice के लिए अब मुझे क्या वापिस से build करना पड़ेगा, हाँ जी इस तरह से यह distribution folder जो है, backend में से पुराना distribution folder मुझे हटाना पड़ेगा, यह लीजे हटा लीजे, और यहां पर जाके जो distribution folder है यह वापिस से डालना पड़ेगा, तब जाके मेरा काम होगा, और फिर से server को restart तो हम करी देंगे, उसमें तो कोई दिक्कत नहीं है तो यह restart करा, local host पे गए तो अब उसने YouTube अड़ करा तो आप देख रहे हैं कितनी जादा bad practice है कि हर बार इससी तरह से काम करना होगा तो हाँ, इस तरह से तो नहीं करना चाहिए कभी भी, आपके front end और जो backend उनको segregate ही रखना चाहिए, मैं इसको remove ही कर देता हूँ, क्योंकि ऐसा नहीं करना चाहिए बढ़ ठीक है, code है हमारा अब इसको अगर आप कहीं host भी करोगे digital ocean वगरा पे, तो भी same ही काम मिलेगा क्योंकि देखिए, वहाँ पे क्या होगा, local host की जगे change हो जाएगा बस इतना ही काम है, तो याद रखेगा काफी चीज़े हमने इस वीडियो के अंदर देखिए है कि हाँ किस तरह से static files भी आप back end में सहरू कर देते हैं, अब यह सब चीज़े क्या back end front end की इत्ती mix है, इनके लिए dedicatedly back end में डालें के front end में डालें, यह थोड़ा सा difficult हो जाता है, बट आपने काफी कुछ सीख लिए, especially जो आपने main मेरा जो goal था कि आप proxies के बारे में सीखें, वो आप यहाँ से देख लिजे, और इसी तरह से create react app में भी proxies लगती है, इस तरह से लगती है इतनी बड़ी बड़ी कंपनियों में भी होते देखा है, तो हाँ जी होता है, production में भी ऐसा नहीं कि हम 100% एकदम optimize चलते हैं, खराब भी होता है, देखिए, सब सीखी रहे हैं, तो उमीद करता हूँ आपको यह वीडियो अच्छा आता है, डेटा आता है, बड़ा इतना भी जादा कोई difficult नहीं है, जो आप सोच रहे थे, क्योरे इसमें तो कुछ बताईए, कैसे connect करें हम front end, back end को, इतना भी कुछ जादा difficult था नहीं, चाय और code में हैं, तो कैसे कैसे हैं आप सभी, स्वागत है आप सभी का चाय और code में, और continue करते हैं हमारी series, चाय और back end, हम JavaScript के साथ अपनी back end की journey को start कर रहे हैं, काफी basics तो हमारा हो चुका है, just a general overview, formalities, ताकि आप लोग comfortable feel करें, कि हाँ, back end में जा रहे हम, उस तरफ हमारी journey है, तो वो सब हो चुका है, और मुझे काफी लोगों ने message करें, कि आप लोगों ने काफी miss करा, मुझे, मैंने भी आप लोगों को काफी miss करा, तो इसले फटा फट से आ गए हम, और इस वीडियो का हमारा target है, सिर्फ 500 comments, फटा फट से पहले फटा फट से अपने comments का target complete कर दीजे, और उसके बाद हम चलते हमारी journey पे, तो journey स्टार्ट करने से पहले आपको कुछ experience share करता हूँ, क्योंकि यही तो एक unique चीज है कि इतने जो 10-12 सालों को experience है, वो share करना भी तो जरूरी है, तो एक बार क्या हुआ कि एक corporate के लिए मैं consulting का काम कर रहा था, तो वहाँ पे कुछ नए fresher सी hire हुए थे, minor project था, ज्यादा बड़ा भी नहीं था उसको करने के लिए, और जैसे उनको कहा कि कि authentication, login, sign up page वोरा गरा पुरा बनाना है, तो जो fresher था हुए सबसे पहले start कर रहा और login को controllers वगरा लिखने लग गया, वहाँ पे कि email लूँगा, password लूँगा और login करा दूँगा ऐसे database में, और यही एक छोटा सा reason है जो मैं बोलता हूँ, कि fresher versus experience, fresher जो होते हैं फटा-फट क तो जब भी आप backend के project बनाएना, सबसे पहले यह login वगरा यह सब जरूरी नहीं है, सबसे पहला जो question है जो आपको करना चाहिए, वो यह होना चाहिए, कि data क्या store करने वाले हैं, कहां पे store होगा यह भी important नहीं है, अक्सर लोग इस debate में भी पढ़ जाते हैं कि MySQL में करेंगे कि Mongo में, कि Postgres में करेंगे, कि graph क्यों है, यह सब जरूरी नहीं है अभी, अभी इस point पे जब हम कोई भी project start कर रहे हैं, तो सबसे पहली जो जरूरी चीज है, वो यह है कि क्या store करने वाले हैं, क्योंकि data ही तो store होगा, तो कौन-कौन से ओ data point है, username है क्या, email है क्या, photos है क्या, password है क्या, उसके लावर date of birth है क्या, और भी कितने fields है जो हम store कर रहे हैं, जब तक आपको इन fields पे clarity नहीं आएगी, क्या-क्या fields हम store कर रहे है, क्या-क्या format है उन fields का, तब तक आपको project को आगे नहीं बढ़ाना चाहिए, तो यह जो पूरा video है, यह सिर्फ आपको इसी बात की clarity देने के लिए है, कि किस तरह से यह fields define होते हैं, और कैसे हमें fields को रखना चाहिए, अब इस जो series है, हम Mern की पूरी series यहाँ पर continue कर रहे हैं, जिनको नहीं पता उनके लिए introduce कर देते हैं, हाँ पूरा Mern का project है, लेकिन इसका नाम Mern हो, Mean हो, इस से कोई फरक नहीं पड़ता है backend में हमें, हमने choose करा कि JavaScript हम use करेंगे, database में MongoDB यूज करेंगे, और यह हमारा एक general है, अब इसी चीज़ को आगे जाके और MySQL में भी change कर सकते हैं, उसमें कोई फरक नहीं आएगा, कोई खास अंतर नहीं आएगा, उसके भी ORMs वगरा हैं, जो आगे जाके वीडियो में मैं वो क्वेशन करिए, बहुत बार क्वेशन करिए कि कैसे यह सब होता है, अब इसको जो data store करते हैं, इसके कुछ professional tools भी होते हैं, जो आपको बड़े corporates में use होते हैं, कुछ basic tools भी हैं, और कुछ directly भी काम होता है, वो भी मैं आपको बताता हूँ, तो सारे corporate के अंदर कैसे काम होता हैं, तो आपको पूरा professionally सब कुछ पता होना चाहिए, ठीक है, तो हम चोटी-चोटी बातों को और आगे लेके थोड़ा सा detailed description में देते हैं, और मैं आपको एक पूरा project का walkthrough बताता हूँ, कि जब एक project बनना start होता है, एक backend पूरा बनता है, तो किस तरह से हम क्या approach लेते हैं, क्योंकि approach पता होना सबसे ज़ादा ज़रूरी है, तो यह जो काम है, हम यहाँ पे जो choose कर रहे हैं, वहाँ पे एक tool यूज़ कर रहे है, मैं आपके साथ में screen share करता हूँ, जो कि है mongoose, यह mongoose हम यूज़ करने वाले हैं, left and right, पूरा का पूरा mongoose ही यूज़ होगा, लेकि database की बात नहीं है, database connection तो बहुत दूर की चीज़ है, उसको हम बात में देखेंगे, जब हम professionally एक product बनाएंगे, आगे वीडियो में, तब हम बात करेंगे, अभी बात यह है कि data कैसे store करूँ और क्या data store करूँ, ठीक है, तो कुछ मैं आपको tools बताता हूँ, कैसे कैसे काम में लेते हैं, तो आप भी चाहें, तो Google पर search कर सकते हैं इनको, एक जो सबसे famous tool है, आजकल जो की सबसे जादा use हो रहा है, वो है moon modeler, moon modeler आप देख सकते है data modeling के लिए use होता है, अब data modeling क्या होता है, data modeling का simple सा मतलब है, data का पूरा structure define करना, user है, तो उसके कौन-कौन से field ले रहे ह हॉस्पिटल होगा, हॉस्पिटल के कौन-कौन से field आप लेना चाहते है, patient जो आया है, उसकी medical history भी आप store करना चाहेंगे, तो medical history के क्या-क्या fields होंगे, उसके बाद ये field आपस में कैसे connected होंगे, इनी सब के उपर सबसे ज़्यादा चर्चा होती है, in fact मैं आपको बता दू, back-end developer कभी भी जादा बड़ी companyों में specially, अकेला back-end developer नहीं होता है, ये data modeling के लिए database specialist अलक से होते हैं, जो कि इस बात में specialty रखते हैं, कि किस तरह से data arrange होगा, organized होगा हमारे database में, इस पे बहस बात में होती है कि MySQL होगा कि Mongo होगा, लेकिन सबसे पहले क्या-क्या data रखा 99 दॉलर भी है, 151 भी है, तो जादा तर सब के अंदर आपको मिलता है, मैं आपको alternate भी बताऊंगा इसके किस तरह से है, as such कोई खास alternative नहीं है, इस टूल का बस फाइदा यही होता है कि इसमें आपको code इस तरह के आप fields बनाते हो, और उसके बाद आपको code automatically generate हो जाता है Mongoose का क्योंकि इसका compatibility बहुत अच्छा है Mongoose के साथ, तो easily draw diagram for MongoDB and Mongoose और वो simply उसका script भी आपको देता है कि यह लो आपका source code, क्योंकि source code में इतना कुछ होता नहीं, अभी हम लिखेंगे, इतना कुछ होता नहीं, तो यह generate करके देता है, तो एक काम तो यहां से होता है, अच्छा, at least database का diagram तो दो कि हम किस तरह से data store कर रहे हैं, क्या-क्या हमारे पास relation, entities, क्या-क्या है, तो उस सब के लिए, तो एक tool जो आजकल में use कर रहा हूँ, वो है काफी famous है, eraser.io, आप भी चाहें तो account बना सकते हैं, और भी बहुत सारे हैं, बट eraser पे मुझे अच्छा यह लगता है क यहाँ पे एक data modeling के लिए tool है, मेरे को उनके founder ने थोड़ा खुश हो के free में सारा subscription दे दिया था, बट free version भी इसका काफी अच्छा है, तो देखे, जैसे कि हम जाते हैं यहाँ पे, एक आपको दिखेगा, user data model का example आपको दिखेगा, मैं यहाँ पे एक नई file ही यहाँ पे create कर दिखेगा, और इस diagram as a code के अंदर आपको दिखेगा simply यहाँ पे, कि आप entity relations को आप देख सकते हों यहाँ पे, तो entity relation पे जैसे click करोगे, तो आपको एक यह diagram type से यहाँ पे दिख जाएगा, यह है हमारा diagram, यह तो बना बना है, लेकिन यह diagram बना कैसे, उसके लिए आपको यहा लंगूस जैसा काम करता है, तो आपको कुछ नया syntax नहीं सीखना पड़ता है, eraser थोड़ा सा अलग चलता है, तो यहाँ पे syntax थोड़ा सा अलग आ जाता है, जैसे आप देख रहे हैं यहाँ यहाँ पे users हैं, users के अंदर फिर यह icon कौन सा दिखाना है, उसके अंदर कौन कौन स साब से properties हैं, bottom में यहाँ पे क्या relation है, तो relation अलग से define करना पड़ता है, तो यह थोड़ा सा कई लोग का अलग मिलता है, मैसूस होता है, लेकिन आप भी अपना बना सकते हैं साब से diagrams वगरा, इसमें change कर सकते हैं, as such कोई field नहीं होते हैं, बट जब आप professionally काम करेंगे, तो आ professionally काम हो पाए, क्योंकि यह हाथ से बना के ऐसे तो काम होगा नहीं, अच्छा यह तो हो गया basic हमारा कि इस तरह के diagrams होकर आते हैं, लेकिन सबसे best काम है, pen और paper उठाओ, और सबसे पहले एक screen बनाने की कोशिश करो, screen कैसी है, इस से फरक नहीं पड़ता है, एक हम example भी करते हैं यह लीजे हमारा यह है, अब सबसे पहले login screen बनाओ कि register, हमेशा दिहान रखिए, सबसे पहले उस screen के चिंता करिए कि data save कैसे होगा, देखे, login जो होता है वो data का validation है, कि आपने जो data दिया, क्या वो database के data से same है कि नहीं, login में यहीं तो होता है, क्या आपने मुझे email दिया, करते हैं, usually, वो करते हैं हमारे register form पे, यह हमारा register, तो आप एक copy और pen लीजे और उस पे इस तरह का registration form field बनाने की कोशिश करिए, अब सबसे पहली चीज हम बनाएंगे कि मुझे क्या-क्या user से store कराना है, तो suppose करिए मुझे username store कराना है, मुझे उसका email करवाना है, मुझे उसक बन गया, अब actually मैं यह मैं आपसे इसलिए बन वा रहा हूँ पहले, क्योंकि इसमें एक भी field और होगा, और आपका पूरा structure चेंज हो जाएगा, आपका पूरा logic चेंज हो जाएगा, कैसे बताता हूँ, यह register यहाँ पे, कोई फरक नहीं है, यह कहीं पे भी हो, लेकिन जैसे इसके अंदर एक और field आता है यहाँ पे, जो की है photo, बस, सब कुछ चेंज हो गया, अब कैसे store करोगे, कैसे उसका logic लिखोगे, वो सब कुछ बदल जाएगा, हाँ जी, इसलिए सबसे पहले गयता हूँ, कि सबसे पहले यह ध्यान में रखो, कि user से क्या क्या information लेके data में store कर करने वाले हो, और उसी की basis पे सारा काम करो, अब यह तो सिर्फ आपको लग रहा है कि photo, एक नया field एड हो गया, इसलिए change हो गया, नहीं नहीं, ऐसा नहीं है, अगर आपने username, email, password लिया है, और यहाँ पे अगर आपने सिर्फ एक DOB भी और ले लिया, उससे की date of birth भी जा जाते हैं, तो इसलिए सबसे पहले चिंता कीजिए, कि आपके पास कौन सा field है, कितने fields हैं, और क्या-क्या आप data लेने वाले हो user से, सबसे पहली चिंता इसी बात की कीजिए, क्योंकि इसके बाद जो आपका दूसरा आप सोच रहे हो, कि मेरे को, यहाँ पे जैसे suppose करी, पारे में ही पूछता है, उनको validate करता है, जैसे कि आपने suppose करो email based login करा है, तो आप email और password ले रहे हो, तो कोई नई entries थोड़ी ना आई है, यह सारा material है, वो already database में store है हमारे पास में, तो इसलिए जब भी आपको इस तरह का कोई भी project बनाना हो, पहले pen और pencil उठाओ, और सबस से data points लिए जाएंगे, किस तरह से store किये जाएंगे, कैसे रखा जाएगा, क्या उसका सारा काम होगा, ठेक है, छोटी से exercise और करते हैं इसके साथ में, फिर code पे भी आएंगे हम, code exercise करनी तो जरूरी है, practical तो करना जरूरी है, अब suppose करिए एक user से आपने उसका नाम, email, password, जो भी था, वो आप सबने ले लिया, अब suppose करिए आप कुछ Google keep type बनाना का कोशिश कर रहे हैं, या फिर एक Trello बनाने की कोशिश कर रहे हैं, तो कैसे कैसे fields होंगे, क्या क्या होंगे, suppose करिए आप एक to do ही बनाना चाहरे हैं, लेकिन इस बार to do को हम थोड़ा सा complex बना रहे हैं, कि to do क्या होगा मेरा, कुछ इस तरह से होगा, suppose करिए, कि ये मेरा screen होगा, obvious ही बात है, इसके अंदर हमारे पास छोटे-छोटे to do's होंगे, ठीक हैं, ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया, और यहाँ पे इस तरह के to do's हैं, इससे फरक नहीं पड़ता है, कभी भी ध्यान तो हमारे ये हो गया, आपके to do's, अब इससे बात क्या है, कि ये है हमारे major to do's, यानि कि ये सिर्फ है title, जैसे suppose करिए, ये है आपका, कि मैं YouTube के लिए जो भी काम कर रहा हूँ, वो मैं इस to do's के अंदर रखूँगा, तो ये हो गया YouTube का, और यहाँ पे ये हो गया मेरा job का, क ये to do's के अंदर कोई content नहीं है, ये सिर्फ headliners है, कि एक box है, जहाँ पे to do's रखे जाएंगे, further इसके अंदर कैसे होगा, तो इसके अंदर कुछ इस तरह से हम रखेंगे, कि suppose करिए जो YouTube वाला है, तो यहाँ पे YouTube के अंदर further आपके to do's आएंगे, तो एक box बना लेते हैं य marked as done, तो ये भी field रखना चाहूंगा, इसके अलावा कब इस to do को मैंने create करा, तो मैं creation date भी रखना चाहूंगा, creation date, और suppose करिये मैं colors वगर रखना चाहरा हूं, तो colors भी रख सकता हूं, तो at least आपको एक idea लगने लगेगा, कि अच्छा मेरा data model इस तरह से होगा, अभी आप सा तो इसके अंदर हम क्या करते हैं, अब इसको बना लेते हैं, as it is कि हम एक इस to do के अंदर किस तरह का क्या-क्या content रख रहे हैं, तो यहाँ पर आके हम लख लेते हैं, कि suppose करिये इस to do के अंदर हमें क्या चाहिए, content चाहिए, लेकिन क्योंकि यह outer to do है, तो इतनी कोई मुझे जरूत नहीं इसके अंदर की mark is done वगरा, क्योंकि वहाँ तो हम करी नहीं रहे हैं, उसके अंदर जाके फिर हमें सब to do's दिखेंगे, तो जिस तरह से भी आप project बनाएं, पहले आपके mind में picture clear होनी चाहिए, कि मैं क्या बनाने जा रहा हूँ और कैसे वो relate होगा सब के अंदर अब आपने content रखाए, आप suppose करिए आप इसको colorful card बनाना चाहते हैं, तो हो सकता है आप हर एक जो major to do है, उसका color भी आप store रखना चाहरे है ताकि card का color भी define हो वहाँ पे, तो content define हो गया और color define हो गया, अब हो सकता है आप इसको content नहीं बोलना चाहें, आप इसको title बोलना चाह कि यह किस ने बनाया, तो मैं इसको रखूँगा created by, और created by के अंदर मैं यहाँ पे अपने खुद के पैचान के लिए में रख लेता हूँ, कि user रखूँगा मैं इसके अंदर, कि किस user ने बनाया, ठीक है, अब हर एक आप सोचिए, थोड़ा सा और अगर आप depth में इसके जा चलेगा, यहाँ पर आके आपको एक और field भी रखना पड़ेगा, कि मेरे पास sub to do's होंगे, आप समझ में आरा थोड़ा सा click हो रहा है आपको, कि sub to do's होंगे, sub to do's क्या होंगे, एक array होगा, और ऐसी बात है, इस array के अंदर क्या होगा, object होगा, क्योंकि यहाँ पर तीन properties है, तो best क्या रहेगा, कि object रख लेते हैं, तो यह लिजे एक object, यह आपका दूसरा object, यह आपका तीसरा object, तो at least मेरे को एक overview हो गया, एक broader idea हो गया, कि किस तरह से चीजे होगी, और किस तरह से रखी जाएगी, तो हाला कि मैं मानता हूँ कि 100% हमें clarity नहीं आई है, बट एक major to do's होगा, उसके अंदर sub to do's होगे हमारे, तो हमने क्या करा, एक YouTube बना लिया, job बना लिया, gym बना लिया, एक rough हमने paper पर बना लिया, उसके बाद हमने पहले देखा कि पहले हम बनाते हैं, कि इसके अंदर क्या क्या होगा, तो YouTube के अंदर multiple list होगी, कि YouTube का first video, second video, third video इस बारे इसके बारे में तो मुझे कुछ रखना पड़ेगा, कि इसका structure कैसा होगा, इसके अंदर क्या क्या data मैं store करूँगा, तो मैं देखा कि इसका title भी रख लेते हैं, color भी रख लेते हैं, ताकि कार्ड का color भी अपने पास store हो जाए, या फिर random legend rate कर लेंगे, इच्छुक है, और ये sub to do's, ये भी हम रखेंगे, sub to do's क्यों, क्योंकि हर एक main to do के अंदर कई to do's होंगे, तो array के अंदर एक object रख लेते हैं, आप चाहें तो object के अंदर object भी रख सकते थे, या आपके उपर है कि आप कैसे data organize और structure करना चाहते हैं, तो I think अब आपको काफी clarity आई होगी कि क structure कैसे होगी, यही एक backend engineer का सबसे major role होता है, कि क्या data store करना है, फिर उसको retrieve कैसे करेंगे, उसको validate कैसे करेंगे, यह सब बाद की चीज़े होते हैं, और यह सब बाद में ही देखा जाता है, चल यह, आप चलते हैं हम हमारे, कि यह सब actually में achieve करने के लिए हमें help कैसे लगेगी अब देखे, helper आपके पास काफी है, आपने helper के लिए सुनाओगा Prisma, Prisma भी इसी तरह का एक helper है, जो आपको यह सारा data store करने में help करता है, इसी तरह का एक और helper है आपके पास, जिसका नाम है Mongoose, helper है और कुछ भी नहीं है, क्या करता है, Elegant MongoDB Object Modeling, यह जो हमने पूरा काम किय यह इसको ही Object Modeling या Data Modeling बोलता है, Model तो बनाना पड़ेगा न एक, तो वो ही हमने करा, और Mongoose क्या करता है, यह इसी तरह के Object या फिर Data Modeling में हमारी help करता है, तो Mongoose को हम देखेंगे, अब अभी आपको यह सब नहीं देखना है, क्या होता है, यह सब हमें जानने की जूरुत न In fact, Mongoose का Database पढ़ने का एक Style होता है, अगर आप इसको Line by Line पढ़ने लोगोगे या जिस तरह से Documentation दिया गया, इस तरह से पढ़ने लोगोगे तो नहीं समझ पाओगे, यह तो Guarantee है, अगर आप सोचों कि मैं यहाँ पर आके Defining Your Schema, Creating a Model यह सब पढ़ लूँ, आपको कुछ नहीं समझ में आने वाला है, Mongoose Database बहुत अच्छा Documentation लिखावा है, लेकिन इसको पढ़ने का एक तरीका है, एक Structure है, अगर यहाँ पर आप आके सोचों कि मैं अच्छा Data Types पढ़ लेता हूं, तो मैं पढ़ लेता हूं यहाँ पर कि, अच्छा Mongoose के अंदर में String, Number, Date, Buffer, Boolean, Mixed, यह सब रख सकता हूं, आपको नहीं समझ में आएगा, कुछ भी नहीं समझ में आएगा, कैसे इनको रखा जाता है, अच्छा अगर आप Model देखोगे, कि Model किस तरह से बनता है, तो इन्हों तो एक Line में बता दिया, कि Models ऐसे बनता है, कि Blog है, यह Blog है, यह Blog Schema है, नही समझ में आएगा, लेकिन एक बार जब आप यह Tutorial देखोगे, उसके बाद आपको काफी चीज़े समझ में लगेगी, अच्छा, इस तरह से हमारा काम होता है, तो चलिए आपको यह भी बताते है, अब यह जो Project है ना, इस Project के अंदर, specially इस वाले के अंदर, मैं क्या कर रहा ह कि एक और service यूज़ कर रहा हूँ, एक और tool यूज़ कर रहा हूँ, क्योंकि अभी मैं GitHub repository इस वीडियो के अंदर create नहीं करूँगा, मैं next वीडियो के अंदर create करूँगा, यह repository क्या होगी, काफी बड़ी होने वाली है, इसके अंदर बहुत सारा code जाने वाला है, इसलिए अ basic चीजों की कोई repository नहीं बना रहा हूँ, बट मैं आपको code file सारी दूँगा, तो अब हम क्या करते हैं, यहां से start होता है हमारे इस वीडियो का phase 2, तो please comment section में एक बार डाल दीजेगा, कि इस time stamp से हमारा phase 2 start हो रहा है, phase 2 क्या है, phase 2 में हम हमारे से code लिखेंगे, अभी theory हमारी complete हो गई, कि अच्छा ठीक है, थोड़ा थोड़ा idea लग गया, पूरा नहीं लगा, थोड़ा थोड़ा idea लग गया, कि अच्छा एक diagram बनाना है, जहां पे लिखना है, क्या-क्या field रखने है, यह भी हमने बात नहीं करी अभी, कि वो field string होगा, date होगा, वो सब बात में बात कर करेंगे, अभी सिर्फ हम देख रहे हैं, कि मेर को basic basic idea हो गया है, अब चलेंगे हम practical की तरफ, अब practical कैसे करेंगे, वो भी देखे, थोड़ा साम different करेंगे यहां पे, अब practical किस तरह से करेंगे, देखे, आपके पास बहुत सारे options से practical करने के लिए, मैं आपको बताता हूँ, आजकल क्या है, वैसे तो आप चाहें, तो git पे या फिर आप अपने local में भी program बना के सब कर सकते हैं, लेकिन आजकल बहुत सारे options हैं, जैसे एक option आपके पास code sandbox, यह क्या करता है, आपको सारा का सारा node बगरा जो environment ची यह आपको online ही दे देता है, तो आप code sandbox यूज कर सकते ह इसको भी हम use कर सकते हैं, तो यह सारे क्या करते हैं, आपको local कुछ नहीं install करना है, सब कुछ आपके cloud में, browser में, वहीं पे सारा काम हो जाता है, तो इसको भी हम use करेंगे आगे जाके, अभी नहीं करेंगे, और इसी तरह की एक और service है, जो आपको काफी जगे दिखेगी, व मतलब simple सा है, कि आपको कोई भी environment चाहिए, वह आपको easily यहाँ पर मिल जाता है, node.js का environment चाहिए, जावस्क्रिप्ट, तो installation का थोड़ा सा पंगा हट जाता है, इस वीडियो के लिए especially हमें एक ऐसा tool चाहिए, जहाँ पर हम directly discuss कर माएं, क्योंकि हम professionally अभी नहीं लिख रहे हैं वो हम next वीडियो से लिखेंगे, तो इसलिए मैंने stack bullets को choose करा, तो account बना लेना, उसके बाद, आप चाहो तो replet वगरा भी use कर सकते हो, कोई बड़ी बात नहीं, same ही काम है, यहाँ पे मुझे easily इसका link में description में आपको दे दूँगा, चिंता मत कीजिए, सारा code आपको मिल बड़ चले ठीक है, express ले लेते हैं, यह कहरे हैं तो, express का हमने यहाँ पे एक starter package ले लिया है, एक ही minute में सारा generate कर देगा, तो एक minute रुखते हैं, ताकि यह सारा जितना generation, अब मुझे यह इसलिए पसंद है, क्योंकि यहाँ पे एक दो चीज मुझे अच्छी लगती है, यह server क्या कर रहा है, इससे मुझे कोई मतलब नहीं, इनफाक्ट, यहाँ पे हम देखेंगे भी नहीं, तो इसको एकदम side में कर दीजे, अब मुझे क्या करना है, मुझे जाना है सबसे पहले settings के अंदर, workspace settings के अंदर, और यहाँ पे कुछ changes करने हैं, आपको वो changes करने की ज़रू नहीं है, यहाँ पे आपको दिखेंगा यह editor font size, यह मुझे change करना है, वरना आप लोगों को कुछ नहीं दिखेंगा, तो actually मैं यहाँ पे इसको 24 कर देते हैं, 24, 26, अभी तो देख रहा है आराम से, 28 कर दे, 28 कर देते हैं, तो यह हमारे पास 28 है, और इसको मैं कर देता हूँ अब क्या है कि actually मैं code आपको easily दिख जाएगा, इसलिए बसी settings, तो मुझे इसलिए पसंद है, अब हम आ गए यहाँ पे files के अंदर, अब हम क्या करेंगे, सिर्फ यहाँ पे नई files create करेंगे, और कैसे वो सारा काम होता है, वो सब देखेंगे, अब सबसे पहली चीज मुझे यहाँ पे वो चाहिए एक नया टर्मिनल, अब इस टर्मिनल के अंदर मैं क्या करूँगा, अब यह टर्मिनल के है, ज्यादा जूम नहीं होता है, कोशिश करूँगा मैं, थोड़ा जूम तो हो गया, तो मैं यहाँ पे मुझे एक ही package चाहिए सिर्फ जिस पे मैं जो हमारा focus है उस पे हम काम कर सकते हैं, वरना क्या होता, NPM इनिट करना पड़ता, फिर install यह वो 50 चीज़ें, इसलिए मैंने service डिरेक्ली यूज कर लिए यहाँ पे, ठीक है जी, Mongoose आ गया, अब हमें ना run करना है, ना कुछ काम करना है, हमें इन में से किसी चीज की भी जरू जरूत नहीं है, हाँ जी, किसी चीज की जरूत नहीं है, ओके, तो अब हम क्या करते हैं सीधा सा, आप आजाईए, एक नया यहाँ पे एक folder बनाईए, और हम करेंगे सिर्फ और सिर्फ प्राक्टिस इस वीडियो के अंदर, तो इसका नाम रख देते हैं, हम models, और अलग- models की practice करेंगे, अलग-लग models की practice क्यों करेंगे, क्योंकि यही वो models है, जो आगे जाके आपको अपका assignment भी देंगे, तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, इस model के अंदर आते हैं, और इस model के अंदर एक नया folder बनाते हैं फिर से, और इसका नाम रखते हैं to do's, क्योंकि हम सबसे पह अंदर जितना भी data होगा, वो data मैं कैसे store करूँगा, तो सबसे पहले क्या करते हैं, इसके अंदर कुछ files बनाते हैं, जो files define करेगी हमारा characters, जैसे movies में characters होते हैं, कि यह hero है, यह hero है, यह villain है, यह villain के चाचा है, यह बतीजे है, यह जो भी है, तो सबका एक structure होता है, तो उसी नहाँ पर क्या करते हैं, user.models.js, है अभी भी यह JavaScript फाइल, लेकिन आपने क्योंकि उसके end में .models लगा दिया, तो इससे बस यह हो गया है, कि हाँ यह model denote करती है, तो इसका as such कोई significance नहीं है, file structure में यह file की readability में कोई change नहीं करती है, यह अभी भी code JavaScript फाइल ही है, लेकिन यह company का अलग एक लिखने का style है, एक structure है, आपको company में जाके ही पता लगेगा, अभी हम यह वाला standard structure फालो कर लेते हैं, काफी बड़ी companyों में यही use होता है, user.models.js, यह सिर्फ नाम रखने का standard practice है, क्योंकि आप channel पर आए हो, तो standard practice भी बतानी है, वरना आप नहीं चाहो तो user.js लिख दो, तो भी क्या ही है, ओके, तो यह हो गया हमारा user.models.js, यह तो हो गया कि to do के लिए हमारा user define होगा, अब हम क्या करेंगे, इसके अंदर एक और नया हमारा character जो introduce करेंगे, वो होगा हमारा to do, यही तो मेन है, इसके लिए तो बना रहे हैं सब, to do.models.js, अब यह model.js रखना है, models.js, यह आपके उपर है, एकी structure फॉलो करेहेगा, एकी pattern फॉलो करेहेगा, code के अंदर सबसे important है, आप consistency रखे, अगर आप model बोल रहे हैं, वो गलत नहीं है, एक जगे model, एक जगे models बोल रहे हैं, वो inconsistent होता है, वो गलत है, भलत तो नहीं है, तो नहीं अच्छी practice का अगर हम कभी भी प्रोजेक्ट बनाएंगे हम अभी नहीं बनाने वाले तो हम किस तरह से इसका data load करेंगे कैसे structure करेंगे तो सबसे पहले तो mongoose का आपको basic पता होना चाहिए कि mongoose अगर हम बात कर रहे हैं तो mongoose model बनाता कैसे export कैसे करता है उसको ठीक है वो सिर्फ तीन लाइन का काम है तो वो आपको बताते हैं सबसे पहले क्या करो import कर लो mongoose को कहा से import करोगे हम import करेंगे mongoose से ठीक है जी एक काम तो हो गया ठीक है चलिए इतना काम तो हो गया दूसरा step 2 क्या होता है mongoose जो है आपको help करता है schema बनाने के लिए तो कैसे बनाते है schema new keyword से ही बनाते है हमेशा और simple साब क्या करो mongoose mongoose और इसके अंदर एक method आपको मिलता है जो की बोलता है schema schema क्या है एक method है जो की लेता है एक object बस अब ये तो बन गया मेरा schema इसको store करा लेते हैं एक variable के अंदर तो इसको बोल देते हैं const user schema आपका जो मन करें वो बोल दीजे इसको कोई इसी दिक्कत वाली बात नहीं variable ही तो है तो ये बन गे हमारा schema आप इस schema को सबसे important है export किया जाता है जब तक export नहीं होगा तब तक ये schema नहीं बनाएगा अच्छा schema बनाएगा कहां पर MongoDB के अंदर पर सर हमने MongoDB तो connect नहीं किया हाँ जी नहीं किया करेंगे भी नहीं इस वीडियो के अंदर क्योंकि अभी practice database connection की नहीं हो रही है अभी जो practice हो रही है वो सिर्फ data modeling की practice हम कर रहे हैं कि कि किस तरह से data model क्योंकि इस वीडियो में थोड़ा सा लंबा होगा वीडियो बट मैं आपसे 3-4 model practice करवाऊंगा और एक बार आपने 3-4 model practice कर लिए उसके बाद आप बड़े easily हो जाएंगे comfortable कि हाँ हाँ आब हमें आता है तो step 2 भी हो गया तीनी line का का मैंने बताया था first, second, अब third line क्या है आपको export करना है क्या export करना है एक const export करना है user पर sir, line number 3 में भी तो एक const बनावा है सीधा उसी को export कर देते हैं नहीं, यह schema है यह mongoose का schema है तो इसको export करने का एक तरीका होता है वो भी बताता हूँ तो हमेशा इसी तरह से format करेंगे हम const, export, const, user user का u मैंने capital रखा है गौर से देखिए और क्या करा है मैंने वापिस से mongoose use करता हूँ oops mongoose और उसके बाद बोला mongoose, please एक model बना दो क्योंकि यह data model ही तो है यह model क्या है एक method है यह method दो parameter लेता है कि क्या model बनाओ और किसके based पे बनाओ तो यह दो question हमेशा बोलता है क्या model बनाओ और किसके basis पे बनाओ तो model जो आप बना चाहते है उसको मैं नाम देता हूँ string में नाम देते हूँ उसका वो देता हूँ मैं इसको user ठीक है और किसके basis पे बनाओ, तो line number 3 में मैंने basis define कर रखा, यह user schema, हाँ जी, तो उसके basis पे एक model बनाओ, तो यहाँ पे हम अभी और थोड़ा code लिखेंगे, बट यह 3 line का code आप हमेशा exactly same लिखोगे, सबसे पहले mongoose import कराओगे, उसके बाद आप यह user schema, to do schema, sub to do schema, hospital schema, कोई ना कोई schema बनाओगे, data structure का, वो schema बनेगा, new keyword हमेशा use करना, जावस्कृट में मैंने बहुत detail में समझाया था, यह new schema, उसके बाद mongoose.schema से हम schema बनाते हैं, और उसके बाद क्या करते हैं, कुछ नहीं, export const user, यह export const user इसलिए करते हैं, क्योंकि यह जो schema आप बनाते हो, यह आप आगे ज बनाते हैं, और यह model जब finally connect हो जाएगा database से, तो यह files automatically सबसे पहले run हो जाती है, और आपके MongoDB में एक structure तयार हो जाता है, कि यह मेरी headline fields है, जैसे Excel में हो जाता है, और इनके अंदर अब data आना शुरू होगा, अब मैंने यहाँ पर बोला है, मैं इस model को नाम देना चाहता हू यह user, यह users जो based होगा schema, वो user schema पर based होगा, अच्छा एक और important चीज़ बताता हूँ आपको, यहाँ पर मैंने इस user का नाम आपको हमेशा इस तरह से दिखेगा user, या फिर कोई to do का बना रहा है, तो to do इस तरह से, लेकिन जैसे यह database में नाम जाता है, Mongoose के अंदर मैं आपको इस तरह का model दोगे, तो model convert हो जाता है, plural में और हर कोई lower case में हो जाता है, interviews में पूछा जाता है, कि मैंने यह नाम दिया, यहाँ पर तो database में किस तरह से दिखाई देगा, आप जिन्नोंने actually में काम किया है, कुछ project बना है, उनको तो पता है, जो project इदर उदर से github से या कि to do और s, अब कई लोग इसमें कहते है, to do s होना चाहिए, to do वो सब अलग है, वो standard practice follow करता है, बस plural कर देता है उसको, वो depend करता है, जाता है, सब के पीछे s लगा देता है, तो plural हो जाता है, तो वो सब अलग बात है, ठीक है, तो यह हो गया हमारा काम, ठीक है जी, अब क्या क रखा है कि कैसे काम होता है, अब model तो बन गया user का, लेकिन एक बात बताईए, कहां गए हम, हाँ ये रहे, कि एक बात बताईए, data तो कुछ गया ही नहीं, ये तो आपने structure बताया, mongos का data भी तो चाहिए, हाँ, अब data कैसे रखा जाता है, ये जो schema है ना, इसके अंदर हमने fields लिखिए, क्या field है मेरे, field है मेरा पहला field में लेना चाहता हूँ username, अब username आपको जो documentation में दिखेगा न, वो कुछ इस तरह से दिखेगा, और ये गलत नहीं है, exactly सही है, कि username मेरा string होगा, तो अगर आप documentation पढ़ोगे तो आपको इस तरह का दिखेगा, जैसे देखिए, यहा तो नहीं है, पर मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पे कि किस तरह से documents, schema type और documents में देख लेता है, शायद कोई होगा, यह देखे हैं यहाँ पे, इन्होंने कहा name और ये string, यह exactly हमारा भी same है, तो ऐसे ही exactly आपको दिखेगा, कि आप data field ऐसे लिख सकते हो, username और string, तो इसी तर कि email पे click करो password, उसके बाद यह आपका account activate करूँगा, तो इसके अंदर आप लेख सकते हो, कि मुझे यह वाला field चाहिए, boolean, तो यह लीजे, boolean, कौमा लगाना भूल गया हम वहाँ पे, तो यह लीजे, तो यह आपका exactly same structure है, इस तरह कि आपको कई database structures या models दिखेंगे, यह string लिख दीजे, उसको string लिखने की बजाए, आप यहाँ पे एक object define कर सकते हैं, अब जैसे आप object define करते हैं, तो आप यहाँ पे mongoose की super power को call करते हैं, अब आप बहुत कुछ define कर सकते हैं, क्या क्या define कर सकते हैं, यह जो object है इसकी properties पढ़ना ही mongoose के documentation पढ़ना है, तो सबसे उसका आप type define करते हैं हमेशा, तो type क्या हुआ, string, अभी पहले मैं क्या कर रहा था, directly string लिख रहा था, तो automatically first property वहाँ पे बन रहीती, string, लेकिन अब मैं क्या बोल सकता हूँ, कि यहाँ पे required भी बोल सकता हूँ, कि true, required true बोलते क्या हुआ, यह field होना ही चाहिए, अब automatically mongoose यह कोई instagram clone बना रहे हैं या कुछ बना रहे हैं, तो वहाँ पे unique username का भी concept होता है, तो आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ पे आगे लिखना है, सिर्फ unique और true, तो देगा, हम सिर्फ enjoy करते वे किते field, अभी यह field में अगर आपको mongoose के documentation में जाके पढ़ाता ना, तो काफी difficult हो ज दिखना है और काम हो जाता है, अच्छा इतना ही नहीं, आप चाहते हैं कि सारे username lowercase होने चाहिए, तो आप सीधा जाके यहाँ पे उसको बोल सकते हैं, lowercase और यह true, अच्छा और किती properties हैं, और किती fields हो सकते हैं यह, बहुत सारे हो सकते हैं, और इनको कैसे कैसे use करना है, इस के लिए यह series है, आप चाहें तो documentation में जाके खुद भी पढ़ सकते हैं, बट मेरा यह मानना है कि आप series देखते रहिए, इन में से almost जित्ते mostly used चीजे हैं इस object के अंदर, वो मैं आपको eventually discuss करता जाओंगा, और mostly मैंने 80-90% cover भी कर दिये, इस से जाद आपको ज़रूत नहीं पड़ेगी, ठीक है, तो एक field तो हम यहाँ पर बनाना सीख गए, अब एक ही field थोड़ना store करना username, और भी तो store करना है, तो चलिए, अब इसकी practice करते हैं दुबारा से, तो आप comma करिए, next field के आप store करेंगे, email store करना चाहता हूँ मैं इस user का, तो वापस से, चाहे तो आप यह कि अगर आप देखेंगे, Mongoose की जो main headline है, उसमें वो यही चीज़ बोलते हैं, कि हमारा काम क्या है, यहाँ पर, let's face it, writing, MongoDB, validation, casting, business logic, boilerplate is a drag, तो यह जो validation वाला काम है, यही हम यहाँ पर सीख रहे हैं अभी, तो अब हो गया next field हमारा email, तो यह लीजे, email का भी एक object बना दिया हमने, अब क्या है, सबसे पहली चीज़ हमेशना याद रखे, type ही लिखना होता है, तो email कैसे store करेंगे, type में, number में कैसे, string में store करेंगे, obviously बात है, email required होना चाहिए, तो हम यहाँ पर बोल देते है, required, और इसको बोल देते है true, यह लीजे, required हो गया true, और इसके बाद क्या क् case में होना, एक अच्छी practice है, lower case, और यह हो गया हमारा true, तो देखा कितने असाने से यह field हमने बना दिया, अच्छा है, एक और field हम यहाँ पर लिखते हैं, जो लिखेंगे हम password field, तो comma करके और password भी लिख लेते हैं, password, अब password को आप चाहें, तो directly यहाँ पर string लिख सकते हैं, यह लिखें, string हो गया, और वैसे तो आप चाहें, तो एक भी लिखके छोड़ सकते हैं, यह भी ठीक है, और मैं क्या चाहता हूँ, यह भी required होना चाहिए, तो अभी मैं जितनी field define करी है, वो required है सब, यह लिखें required, और यहाँ पर लिख दिया true, ओके ची, अच्छा एक और च custom error messages भी है, इसको भी पढ़ लेते हैं, तो देखें, यह क्या बोल रहा है, कि आप क्या कर सकते हो, कि आपको कभी भी ऐसा लगे ना, कि कोई चीज, min, max आपको लिखनी है, या फिर आपको लिखनी है, तो आप array भी पास कर सकते हो, उस array के अंदर आप minimum number पास कर सकते हो, और custom messages भी पास कर सकते हो, कि अगर वो field नहीं मिला, तो क्या messages पास करना है, तो यह बड़ी अच्छी चीज है, मुझे back end में कम आपको देखना पड़ेगा, तो इसी तरह से देखें, मैं यहाँ पर और चीज कर सकता हूँ, unique, यह सब जो भी है, तो मैं custom validators भी पास कर सकता हूँ इन पर हम आगे जाके और discuss करेंगे, और चर्चा करेंगे, बट ऐसा हो सकता है, यह से required field है यह भी अपने आप में एक array accept करता है, और यहाँ पर आप लेख सकते हो कि true, और अगर यह true ना हो, तो मेरे custom messages भी पास कर दो, कि password must be, password is required, तो इस तरह से मैं custom messages भी दे सकता हूँ, इ क्योंकि इतनी सारी out of the field powers आपके पास नहीं होती है MongoDB में directly, वहाँ आपको बहुत कुछ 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 खुद define करना पड़ता है, अभी हम जाते हैं back पे, हमारे basic पे, अभी हम सिर्फ true लिख देता हैं यहाँ पे, क्योंकि इन सब के बारे में और आगे जाक common है कि MongoDB आपको यह सारी चीजे store करने के बहुत सारे तरीके देता है, इन में से एक तरीका है कि आप किस तरह से अपने timestamps को uphold कर सकते हो, आप देखोगे, तो एक easy तरीका है, मैं यहाँ पे search कर लेता है हम यहाँ पे इस पे, जादा easy रहेगा, timestamp, तो timestamp यही हमारी timestamp की API, Mongoose timestamp यहाँ पे पढ़ लेता है, तो Mongoose आपको क्या कहता है, यह दो field देता है आपको, created at and updated at, तो यह इतनी common चीज है ना database के अंदर यह back end के काम करते time, कि almost हर जो model आप define करोगे, user, to do, sub to do, hospital management, तो सब में आप यह चीजे तो रखोगे कि यह जो entry है, यह document के अंदर यह जो field में add कर रहा हूँ इस user का, यह इस to do का, वो कब वो create हुआ था और कब वो last update हुआ था, यह बड़े ही common चीज है, तो इनी common चीजों के लिए MongoDB क्या करता है, कि जब आपका यह schema define हो जाए ना, तो उसके बाद एक और object मुझे pass कर दो यहाँ पे, जिसका है timestamp true, तो मैं automatically दो field add कर created add, updated add, जितना आप documentation पढ़ेंगे, जितना आप इस तरह से experience के साथ सीखेंगे, उतना आपको, तो यह बड़ी common चीज है, तो इसको हम add करी देते हैं, अब इसको add करना बहुत important है, कैसे add करना यह भी, तो देखे, MongoDB के, Mongoose की documentation है, वो कहता है, कि इसको आप, जब आपके पास पूरा schema define हो जाए, तब मुझे एक secondary object पास कर देना, तो first object तो आपका जो जो fields है, second जो object आप पास करते हो, उसके अंदर आपको लिखना पड़ता है, यहाँ पे timestamp, तो यहाँ पे timestamp, S है end में, याद रखिएगा, सबसे common mistake है, timestamp नहीं, timestamps है, created add, updated add, दो हैं, तो timestamps, और कु बोलने ना है, true, हो गया पका काम, बस that's it, इतना सही काम है, तो देखा, यह पहला जो हमारा object है, वो तो define करता है, क्या-क्या data आप लोगे, और दूसरा जो field है, वो define करता है, कि आप क्या-क्या timestamps ले रहे हो, तो देखा, define हो गया, तो देखे, बातों यह बातों में, कुछ करना हमें पढ़ा नहीं, हमने mongoose के कितने सारे features भी पढ़ लिये, और साथ ही साथ हमने यह भी पढ़ लिया, कि किस तरह से easily, एक हमने model बना लिया, देखा, तो data modeling इतना भी difficult नहीं है, जितना लोग बोलते हैं, ओके, और ऐसी करते करते हम जैसे से और models बनाएंगे तो आपको मैं और ऐसे सी fields के साथ, इन सब के साथ introduce करता जाओंगा, तो चलें आगे, यह कहानी तो हो गई हमारी complete, हाँ जी, बस इतना ही है, और कुछ भी नहीं है, लिटरली इतना ही है, यही है model बनाना, अब यहाँ प है, दूसरा जो मेरे पास है, वो है to-do model, हमने to-do card बना है, और उसके इनर सब to-do card बनाएंगे, तो चलिए जी, आप to-do schema भी बना लेते हैं, तो यह to-do model के अंदर जाते हैं, काफी practice होगी हमारी इस तरह से, तो सबसे पहला काम क्या करते हैं, बताएए, आपको बताना है, मुझे थोड़ी बताना है, तो हमने क्या करा सबसे पहले, mongoose को import करा, कि यह लिजे हमारे पास mongoose कहां से आएगा, mongoose से आएगा, दूसरी चीज क्या करते हैं, यह लिजे to-do schema, lower case में ले लेते हैं, ज्यादा ठीक रहेगा to-do schema, to-do schema कैसे बनेगा, new mongoose ही बनाने देगा और तो कौन, mongoose.schema, schema एक method है, जो कि accept करता है, एक object, obviously बात है, time stamps होगर हमें लेने ही वाला हूँ, तो क्यो ना, यही पे comma लगा के, पुरानी knowledge से, time stamp यहाँ पे add कर दू, time stamp, और इसको बोल दू, true, पकड़ ली न गलती, हाँ, क्योंकि आपको पता है, क्यों आता है, क्यों आपने पगड़ लिया है, ठीक है, हो गया काम, और last में क्या करना है, इसको export करना है, तो export कैसे करो, अब export आपके उपर है, क्या करना चाहते हो, तो मैं करना चाहता हूँ, export, const, to do, और कैसे export करूँगा, mongoose.model, model आपसे दो सवाल पूछता है, जी बताईए, इसका नाम क् करो, to do, और इसको base कर दो अपने to do schema पे, बस हो गया, बन गया, अपना model कोई दिखकत है नी, quick question, ये database में, जब mongo db में store होगा, इसका नाम क्या होगा, बताईए, comment section में, इसका नाम होगा, हाँ जी, काफी लोगों ने सही comment करा है, उमीद है, उमीद तो है, तो इसका जो न काम होगा, वो होगा, to do's, all lowercase, और capital में, sorry, capital में नी, lowercase में, चलिए, अब क्या करते हैं हम, यहाँ पर इतना तो हमार पास बन गया है, इसके अंदर आके और चीजे हम देखेंगे, लेकिन अभी हम इसको save कर लेते हैं, इतना काम, अभी हम चलते हमारे sub to do's के अंदर, क्यों हमारे sub to do's, अच्छा, sub to do's में था क्या मैं, यह to do है, ओ, मैंने user का सारा code, sub to do में लिख दिया, कोई ने, यहाँ से उठाते हैं, cut करते हैं, और user के अंदर डाल देते हैं इसको, समझाते हैं, समझाते हो गई, गडबर, क्या कर सकते हैं, तो यह हो गया हमारा user schema, to do वाला सह यह एकदम, और यहाँ पर हमारा sub to do, एक बार और लिख लेते हैं, ताकि practice हो जाए हमारी sub to do के लिए भी, तो हम लिखते हैं, import mongoose from, और यह mongoose ले लिया, ठीक है जी, schema बनाना एक, तो ठीक है जी, const क्या नाम देश को, sub to do, schema, और कैसे बनेगा यह, new keyword तो use करना ही करना है, JavaScript से हमें पता है, new keyword बहुत important है, mongoose, और इसके बाद हमें देदिया यह schema, schema एक method है, जो कि क्या expect करता है, एक object expect करता है, अगर आपको timestamps भी चाहिए, तो यहीं की यहीं, निप्टा दो उसको, timestamps, और यह लिजे, इसको कर दिया true, तो यह इसके साथ बाद में करेंगे अब, और export भी कर दो, const, const नहीं, पहले export, export, const, और इसको बोलेते हैं, sub to do, sub to do, ठीक है, sub to do ही चलेगा, और कैसे export करें, mongoose ही help करेगा, तो mongoose.model, और model दो question आपसे पूछता है, आपसे पूछता है, तो इसका नाम रख दो, sub to do, और किस पे base रखूं इस schema को, तो sub to do schema पे base रख लेकिन, अब क्या है, कि मैं किस तरह से इस data को organize करना चाता हूं, structure करना चाता हूं, उस पे भी हमें थोड़ी सी चर्चा करनी पड़ेगी, क्योंकि अब जो हमारे पास में एक मुद्दा आ रहा है, मेन मुद्दा आ रहा है, कि हमारे जो to do है, उसके अदर कई sub to do's आएंगे तो हमने अभी तक इन documents को बताना सीखा है, लेकिन इन documents को आपस में relate करना नहीं सीखा है, MongoDB के अंदर जो database या models का relation होता है या आपके MySQL जैसा नहीं होता है, MySQL में तो many to many, one to many, वो सब नहीं होता है, यहाँ पे थोड़ा सा अलग होता है, easy भी होता है, तो चली, इसके बार यहाँ पे आते हमारे schema में, और करते हैं कि देखे क्या-क्या store करना चाहते हो, सबसे पहले मैं यहाँ पे content store करना चाहता हूँ, यह मेरा to do है, इसको मैं content बोलूँगा, ठीक है, अब content क्या होगा, content के अंदर एक object है, अब यसी बात है, type होता है सबसे पहले तो, यह भी हमने सब to do's आने वाले हैं, तो उसका नाम होना चाहिए, gym, youtube, कुछ ना कुछ नाम, आपको लगता है कि उसके अंदर color होने चाहिए, नहीं होने चाहिए, वो सब आप देख लीजे, अच्छा मैं चाहता हूँ कि इसके अंदर एक complete वाला tag भी हम लगाएं, ताकि अगर हम ऐसा logic देंगे बाद में, कि सारे to do's अगर mark हो गए हैं, तो यह automatically check mark हो जाए, लिख सकते हैं ऐसा logic, हाँ जी लिख सकते हैं, तो एक और field अगर add करना है तो कर सकते हैं, क्या, हाँ जी बिलकुल कर सकते हैं, कोई दिक्कत ही नहीं है, तो हम यहाँ पर data के बारे में सिर्फ discuss करना है, तो इसको बोल देते हैं complete, और complete पी एक object है, यह type क्या होगा इसका, type होगा इसका boolean, true-false, obviously बात है, हम इसको default value भी दे सकते हैं, कि default क्या होना चाहिए, अब default जो field है सब के साथ लग सकता है, आपके content के साथ भी लग सकता है, यहाँ पर default makes sense, क्योंकि by default false होनी चाहिए value, त काफी users use कर रहे हो, तो किसने आके बनाया है, वो भी तो मुझे रखना पड़ेगा हिसाब, तो यहाँ पर मैं एक और entry करना चाहता हूँ, जिसका नाम है मेरे पास created by, ठीक है, अब created by के अंदर, obviously बात है, मैं यहाँ पर जाके type string तो नहीं डाल सकता, type email भी नहीं डाल सकता, क्योंकि इसका relation होना चाहिए हमारे user के साथ में, तो जब आपको कोई इस तरह से database यहाँ पे है model आपने कर रखा है, और इसके साथ आपको उसका relation चाहिए, तब कैसे करते हैं, तब आपको दो चीजों का ध्यान रखना है सिर्फ, एक कि आपका एक special type है यह, दूसरा reference, reference से म मेरा मतलब है, user का reference दे रहे हो कि sub to do का reference दे रहे हो, बताना पड़ेगा ना उसको, तो यहाँ पे created by के अंदर मैं क्या कह रहा हूँ, कि मैं store करूँगा इसके अंदर, पहली बात तो type store करूँगा, ठीक है, अब type कैसे लिखते है, type लिखने का एक तरीका है, आप क्या बोलत एक type है, यह एक type है, जैसे ही mongoose को यह type दिखता है, इसका मतलब है कि अब आप मुझे कोई ना कोई reference देने वाले हो, या तो user का, या sub to do का, किस ना किसी और model का, आप reference देने वाले हो, तो जैसे ही आप यह लिखो, next line के अंदर हमें लिखना compulsory होता है, कि आप reference दो, अब reference क के लिए दे रहे हैं, ठीक है, तो यही वाला नाम है, यही दीजेगा हमेशा, वैसे तो हम कोशिश करते हैं, standard practice में कि ये वाला नाम और ये वाला नाम exactly same हो, बट फिर भी अगर आपको कोई confusion लगे कभी, तो model के अंदर जो आपने नाम दिया है, वो ही नाम हमेशा यहाँ प sub-todos, क्योंकि एक बड़े box के अंदर है, तो sub-todos रहेंगे, तो वो कैसे रहेंगे, arrays के अंदर रहेंगे, हाँ जी, तो वो कैसे define करते हैं, वो भी सीख लेते हैं, वो भी कोई इतना difficult नहीं है, अब मैंने बोला कि मुझे sub-todos भी इसके अंदर hold करना है, sub-todos, इसका type define करने चाहरे हैं, तो सबसे easy है, अगर array हो, तो सीधा ही square brackets लगा दो, यह लो जी, हो गए आपके array, ठीक है, अहां यहां पर आप type लिखके भी array लिख सकते हो, लेकिन सबसे easy common practice आपको यही दिखेगी, professional code में भी यही दिखेगी, यह लिखा हमने, ओके, अब इस array के अंदर आ ऐसे थोड़ना है कि इस object के अंदर 1000 चीजे store कर सकते हो, हर एक object का भी तो structure होना चाहिए, कि array के अंदर यह object इसी तरह से दिखाई देता है हमेशा, तो यहां पर आके आप इस object के अंदर आके, आप define कर दो, कि यह क्या है, कैसा दिखेगा, अगर आपको लगता है, यह लिखे और एक string लिख दो बस, काम हो जाता है, लेकिन हमारा यह वाला जो object है थोड़ा सा tricky है, क्योंकि इसके अंदर क्या आएगा, एक दूसरे model का reference, दूसरे model का reference, जस्ट अभी सीख लिया है उपर हमने, तो उसी तरह से हम काम करेंगे, तो क्या करो सबसे पहले, दो चीज टाइप चाहिए मुझे, types, s दियान रखेगा, तो कौन सा टाइप चाहिए, object id, इनके बारे में और चर्चा करेंगे हमें, कि यह Mongoose क्या होता है, bson, json, इन पर चर्चा करेंगे, अभी हम यहाँ पर रहते हैं, practical approach में, और फिर next line पर तो ref देना ही पड़ता है, हमेशा यह compulsory है, अब reference किसका देना है मुझे, reference आपको देना है, जो भी आपने यहाँ define करा है, मैंने यहाँ पर sub to do define करा है, तो मैं इसको copy कर रहा हूँ, copy इस ले कर रहा हूँ, ताकि आपको याद रहे कि हाम यहाँ से यह value ले के आ रहे हैं, ओके, यह हो गया हमारा काम, अब हमने ए ठेक है, तो बड़ा ही easy था, basic था, इतना भी कोई खास difficult नहीं था, सारा काम हो गया हमारा, और हमने इसको export भी कर दिया, तो अब आप actually मैं एक दिमाग के अंदर model बना पा रहे हो, कि चीज़े किस तरह से चलती है, कैसे होती है, और कैसे काम करती है, अब final note पे आते हमारे, क चलिए sub to do भी बना लेते हैं, अब आपको पता है कि अब आपको बस ये सोचना है कि क्या-क्या data चाहिए, data point एक बार समझ में आ गया ना, उसके बाद तो ये सब तो syntax है, देखे इस boiler plate में कोई code में change आया क्या, नहीं आया, ये तो हमेशे ऐसे ही रहने वाला है, ये time stamp भी वाला है, ये schema वगरा सब ऐसे रहना आला है, यहाँ पर आके हम सिर्फ चर्चा करते हैं बैठके, कि क्या-क्या entries अब होनी चाहिए, ठीक है चलिए और चर्चा करते हैं इस पर, सबसे पहली चीज़ यहाँ क्या होनी चाहिए, content होना चाहिए, अब आप इसको content बोलिए, title ब और ये बोल दिया, true, ठीक है जी, अब यहाँ पर मुझे चाहिए, कि ये वाला जो है, इसको मैं check mark करूँगा, complete, incomplete, यही तो काम करते हैं, to do's में हम, तो दूसरा भी एक field लियाते हैं, इसको भी हम complete बोल सकते हैं, हाँ, same नाम हो सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, different models है, same ना अब इसके अंदर default भी डालना, आपकी मर्जी है, आप चाहे तो डाली है, अचाहे तो मत डाली है, मैं डाल देता हूँ यहाँ पर, default, false, तो यह हो गया हमारा basic, अच्छा, आप एक बात बताईए, क्या इसमें भी track करना चाहोगे, कि यह किसने बनाया है, आपके उपर है, totally आपके पर, आप चाहो तो मत करो, मैं कर लेता हूँ track, हो सकता है कुछ ऐसी application बना रहे हैं, जहाँ पर एक के अंदर multiple users हाके अपने to do's डाल रहे हैं, तो अगर आपको करना है वो track, तो एक ही minute लगेगा track करने के लिए अब तो आपको, कि ठीक है, एक नया field हम यहाँ पर बन schema दो, schema किसे मुझे चाहिए types, s, ठीक है, और क्या चाहिए object id, object id, याद रखेगा, यह object id के अंदर ob capital है, ib capital है, in case मैंने कहीं अगर गलती कर दी हो, तो please उसे ignore कर दीजेगा, ob capital चाहिए होता है, ib capital चाहिए होता है, structure है, मैं नहीं define कर रहा है, एक बार मैं check कर लेता हूँ, व लिखना पड़ेगा comments में, लिखोगे नहीं, तो आप engaged नहीं रहोगे lectures के अंदर, आपका नुकसान है, अगर थोड़ सी typing करते रहोगे, थोड़ी activities करते रहोगे, तो आपको जादा समझ में आएगा, तो engagement activities आपके लिए important है, okay, अब next चलते है, next हमें क्या देना पड़ेगा reference, reference के अंदर model का नाम दे दीजे, जो भी आपने define करा user, तो हमने दे दिया, कौमा लगाना भूल गए बस, यह लीजे, तो अच्छी practice होगे एक to do's से सिर्फ, सिर्फ एक to do's से, कितनी अच्छी practice हो गई हमारे पास में, कि किस तरह से models और यह सब हमें define करे जाते हैं, और किस सोचा कि break लेने की बजाए, continue करने की बजाए हम क्या करते हैं, कि यह वाला तो आपको पूरा का पूरा basic समझ में आ चुका है, तो इसको हम यही पे करते हैं, और इसके बाद next video के अंदर में आपको थोड़ा सा इसी को continue करेंगे हम, और आपको थोड़ा सा और hospital management या e-commerce, उन आपको समझ में आ गए हैं, किस तरह से basic relations बगरा होते हैं, next video के अंदर हम क्या देखेंगे, इसी को यह continue करेंगे, बट हम हमारा e-commerce का data modeling कैसे होता है, hospital management का data modeling कैसे होता है, यह एक दो हमने और practice कर लिए, तो उसके बाद आपको library का करना है, library management system, या फिर आपको को society management system, LMS, नेक्स वीडियो में मिलते हैं, और हम practice करते हैं थोड़ी सी, और data modeling के उपर, हां जी, कैसे हैं आप सभी, स्वागय थे आप सभी का, चाय और code में, और सबसे पहली और important बात तो यह, कि इस वीडियो का target है, वो है 200 comments पर 2 hours के अंदर, देखते हैं हम कर पाते हैं या नहीं कर सिर्फ 2 hours के अंदर 200 comments, अपने दोस्तों उसतों को फटाफट send करिए, और फटाफट बुलाइए कि एक comment तो करी जाओ, वीडियो चाय बाद में देख ले ना, पर comment तो अभी बनता है, तो इस वीडियो के अंदर हम continue करेंगे हमारी journey को, data modeling को और strong करेंगे, लेकि data modeling आपका ज नहीं सोचते हैं कि क्या data points मुझे user से लेने हैं और store करने हैं, तो हमने देखा कि to do's के अंदर काफी हमारा basic practice हो गया था, mongoose के साथ थोड़ा comfort zone में हम आ गए थे, तो इसके साथ ही मैं चाहता हूं कि अब मैं इसको और next level पे लेके जाओ, ताकि जब ये series हमारी पूरी complete हो हमें modeling भी आ जाए, controllers भी आ जाए, पूरी application बनाने आ जाए, तब हम इन models को दुबारा से लेके और अपने आप से practice कर पाएं, जब आप एक पूरी series ये देख लेंगे, उसके बाद ये to do's पे वापिस आईएगा, अभी जो हम बनाने जा रहे हैं, इस पे भी वापिस से आई फेस होगा हमारा e-commerce का data modeling, second phase में हम ले लेते हैं, एक hospital management system का data modeling कैसे होगा, अब ये कोई एकदम perfect guide तो है नहीं, कि ऐसे ही होता है हमेशा, ऐसे ही होना चाहिए, नहीं ऐसा नहीं है, डिपेंड करता है आपके application बना रहे हैं, कितनी complexity है, आपको कितने data की requirement है, तो एक sample आपके असाने रखना चाहता हूँ, इन samples के दोरान हम काफी mongoose की भी intricacies को discuss कर लेते हैं, क्या कि उसके features हो सकते हैं, कुछ और चीज़े भी उसके बारे में हम discuss कर लेते हैं, चलते हैं, तो काफी एक practical approach, real world experience approach हमें मिल जाता है, तो इसलिए मैंने ये specially add किया है, तो ठीक है, target या दे क्लोस क्योंकि ये वाला काम तो हमारा हो चुका है, एक टुडूस वाला तो complete है, next हम एक और यहां पर folder बना लेते हैं, इस model के अंदर, इसका नाम हम रख लेते हैं, यहां पर simply, क्या नाम रखें, इसका e-commerce रख लेते हैं, e-commerce, जो भी आपका रखना चाहें, तो इसमें हम स models.js, ठीक है, यह तो हो गए होगा, user तो चाहिए ही ना, बेना user के तो क्या ही करेंगे हम, दूसरा क्या चाहिएगा, हर product की categories होती है, सबसे पहले, तो category या categories आपके उपर जो ठीक लगए आपको, category.model.js, तो इस पे भी हम चर्चा करेंगे, और इसके बाद, product तो चाहिएग विडियो में already हो चुकी है चर्चा, दुबारा से चर्चा करने में कोई sense है नहीं यहापे, और एक जो final हमारे पास होगा यहापे, जो की काफी important होता है, जो है हमारे पास में order, ठीक है, तो यह order.model.js, इसको रख लेते है, model.js, ओके, अब यह model रखिये, models रखिये, यह जो इसको भी rename कर देते हैं, ताकि consistency बनी रहा है, consistency बहुत जरूरी है, product के अंदर भी model ही रहा गया, इसको भी rename कर देते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, models, कोई दिक्कत वाली बात, नहीं, कोई दिक्कत नहीं अभी तक, ठीक है, अब चलते है user पे, अब इससे हमारी हो जाएगी practice, स schema हम एक एक करके सब का बनाएंगे, सबसे पहले हम user पे बात कर रहे हैं, तो user का schema बना लेते हैं, ठीक है, तो user का schema बनाने के लिए क्लिए क्या चाहिएगा, new और mongoose.schema, schema एक method है, जो कि अपने साथ लेता है, एक object, और second object हमें पता है कि हम timestamps दे सकने हैं, अगर चाहें तो, तो हम दे ही देते हैं, time stamps और इसको बोलेते हैं, true, कौन से दो field है, जो time stamps हमें देता है, comment section में बताओ, फटा फट, अपना individual contribution दो, activity बढ़ेगी, तो जादा समझ में आएगा, वरना dull बैठे रह जाओगे, और कब क्या बात मैंने बोली, वो दिमाग से निकल जाएगी, उप schema, और ये लिजे, schema हमारा तयार, schema को export भी करना पड़ेगा, तो ये लिजे, हम कर देते हैं, export, const, और इसको बोलेते हैं, user, देखे, आपके उपर अब आप इसको user बोलिए, इसको मैं client बोलूँ, user बोलूँ, customer बोलूँ, ये अपने उपर है, मैं user ही बोल लेता हूँ, और इ पर base रखना है, तो user schema पर base रखना है, ठीक है जी, दो काम तो हो गए हमारे, अब चलते हैं हमारे schema के उपर, कि schema में आपको user के अंदर क्या क्या रखना चाहते हो, जब आप एक e-commerce store बना रहे हो, ठीक है, मैं चाहता हूँ कि मेरे user के पास username हो, ठीक है जी, कोई देकत नहीं ह उसके पास हो एक type, जो की string हो गई, तो ये तो चाहिए चाहिए, इसके बगर तो काम नहीं होता, username required है कि नहीं है, मेरे वाले e-commerce store में तो है जी, तो मैं तो true दूँँगा, उसके बाद username unique होना चाहिए क्या, हाँ होना चाहिए, username unique रखेंगा, तो ये लिजे, unique true रख दिया, lower case रखना अच्छी practice है, अगर आप इस तरह का username बना रहे हैं, unique भी बना रहे हैं, तो lower case रखेंगे तो ज़्यादा better होगा, lower case, ओके, और alphabets वगरा होंगे, वो तो उसी तरह से रखे जाएंगे, email चाहिएगा, हाँ जी, email भी चाहिएगा, अब आपको एक interesting चीज बताता ह इस तरह कि जब भी चीजे होती है, तो यह बड़ी ही duplicatable होती है, तो इसको copy करके, आप इसको है पेस्ट कर दीजे, क्योंकि username के बाद जो हमारा email है, वो भी almost same ही है, तो मैं यहाँ पे सिर्फ कर देता हूँ, email, इसको पूरे को select करके email, तो देखे, email की भी same ही properties है, type string है, required true ह unique भी true है, lower case भी true है, तो इस तरह से copy paste करने में कोई हर्ज नहीं है, अगर आपको पता है, आप क्या copy paste कर रहे हूँ, password, password feed कैसा रखेंगे, type रखेंगे हम string, और क्या रखेंगे, required भी रख देते हैं, required, तो यह बन गया मेरा पहला model, जिसके अंदर user चाहिए था, अगर आपक discussion करेंगे, चोटा-चोटा सा कि कैसे photos रखी जाती है, क्या होता है, क्या तरीके है, वो भी हम रखेंगे, बट अभी के लिए मैं खुश हूँ, इससे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, user अपना एकदम define है, next चाहिएगा मुझे, तो किस तरह से आप सोचेंगे, वो सबसे जादे important है, अभी कई लोग क्या करेंगे, भग के जाके फटा-फट products के अंदर data डालने ही कोश्च करेंगे, लेकिन फिर क्या product में आदा लिखते time आप सोचोगे, कि product हर एक category को भी belong कर रहा है, तो पहले category बना लेते हैं, तो पहले बैट के आराम से सोचिए, क्या-क्या fields है जो अपने आप में unique है, जो किसी पे भी dependent नहीं है, वो तो होने ही चाहिए, उसके बाद कौन से field है, जो एक पे dependent है, कौन से field है, जो दो पे dependent है, ऐसे करके हमें सोचना होता है, तो मुझे पता दे कि categories तो रखनी रखनी पड़ेगी, क्योंकि हर एक category होगी, category के अंदर products summer category, winter category, phones के अंदर android category, iOS category, laptops के अंदर 8GB category, 16GB category, तो categories तो लगेगी, लगेगी, तो categories भी लिख लेते हैं, वही अपना simple boiler plate code, अभी तो आपको लग रहा होगा रहे, यह सब तो हमें आता है, अब तो बहुत easily pro हो गए हम उसमें, बस यही तो चाहिए, आप pro हो जाए, और क्या च schema, यह लिजए, schema कहां से आएगा, mongoose से आएगा, mongoose.schema, और schema क्या है, एक method है, जो कि दो सवाल आप से कर, दो options देता है आपको, पहला कि भाई क्या data रखोगे, दूसरा कि भाई time stamp चाहिए कि नहीं चाहिए, तो time stamps तो चाहिए, time stamps तो सब जगे ही चाहिए होते हैं, time stamps और इसको बोल दीजए, true, यह बन गया आपका schema, ओके, कोई दिक्कत, नहीं, कोई दिक्कत ही नहीं इसमें, अब इसको export भी कर देते हैं, export, const, और इसको बोल देते हैं, category, और category कैसे आएगी, mongoose देगा, mongoose model मनाएगा, और फिर मुझे देगा, model दो question करता है, पहला कि भाई, क इसके category का नाम क्या दूँ, category, अच्छा, एक बड़ा interesting question कई बार interviews में पूछा जाता है, कि ए category की जगे, अगर मैं categories दूँ, और या फिर यहाँ पे भी lowercase लिख दूँ, तब भी अपना काम हो जाएगा, क्या, और database में किस नाम से save होगा, और भी S लगेगा, क्या आगे, नह है, वो काफी intelligent है वहाँ पे, बट यह इस तरह से रखना जरूरी क्यों है यहाँ पे, क्योंकि हम references देते रहते हैं, तो references जब हम देते हैं दूसरे model में, तो वो categories वगरा, वो standard approach नहीं है, standard practice नहीं है, सिर्फ इसी कारण से हम यहाँ पे इसको singular ही देते है, with the upper case letter, तो यह बड आप errors को भी face करोगे, तो थोड़ा सा ध्यान रखिएगा यहाँ पे, कुछ चंद experience भरी बातें, अगर आपको पसंद आईए तो comments में बताईएगा, इस तरह के experience भरी बातें पसंद आतीएगा, और किस पे basis पे बनाना है, तो category schema पे based बना दो, ठीक है जी, अब category क्या है, और क्या ची, required भी रख लेते हैं इसको, required इसको बोल लेते हैं, true, बस that's it, जी बस इतना ही है, और कुछ काम है इसके अंदर, अगर आपको लगे और कुछ करना है, तो आप और add कर दीजे, क्या आपको लगता है category के साथ, color भी store करना चाहते हैं, कब category बनाई खर, वो तो करी बनेगा, product model के अंदर सबसे एक जो जरूरी चीज है, वो यही है कि product की category होगी, तो categories में हमें reference देना पड़ेगा एक दूसरे model का, और चली product के अंदर ये भी दे लेते हैं, कि किस user ने उस product को create करा, ठीक है, तो या फिर owner कौन है उसका, जैसे भी आप देना चाहें, तो चली काम करते हैं product के उपर, तो थोड़ा सा boiler plate code तो लिखना पड़ता है, उसमें कोई option है नहीं, mongoose और product, product schema, और product schema दे देते हैं हम, कहां से आएगा, new mongoose, mongoose dot schema, schema वो ही दो हमारे पुराने questions और क्या ही है, अब तो आपको लगा होगा, कहां इतना सारा लिखने के बाद तो अच्छी practice होई गई है, अब तो कोई दिक्कत वाली बात है नहीं, बस यही है, आपकी practice हो जाए अच्छे से, और last में क्या करना है, export, const, product, और product कैसे मिलेगा, mongoose ही देगा, model बनाने के बाद, model, और model कैसे बनेगा, एक तो बोलना पड कीमा जो है, इस पर basis पर बना दो, तो बस, इसमें कोई दिक्कत है, मुझे लगता नहीं, इसमें कोई दिक्कत होगी, या होनी चाहिए, क्योंकि इससे easy तो कुछ हो नहीं सकता है, वैसे, पठीगा, कुछ हो तो बताईए, comment section में, उसको भी दूर कर देंगे, अब एक product जब है, कि सबसे पहले एक description तो लगे गई, तो हर product का एक description होना ही होना चाहिए, तो ठीक है, description के अंदर required रख देते हैं, कि description तो देखे होना ही चाहिए, product के बारे में पता तो होना ही चाहिए, और हम इसका type देना भूल गए, वैसे जब आप ये object बनाते हैं, तो इसका order matter नहीं करता है, required पहले हो, बाद में हो कोई फरक नहीं है, type पहले हो, बाद में हो कोई फरक नहीं है, बट कुछ fields है, जो compulsory होना ही चाहिए, जैसे type जो है, वो compulsory field है, वो होना ही चाहिए, otherwise error आती है, बट उनका order तो आप कोई पता है, object है, okay, description हो गया, उसके बाद name, नेम तो लग अब एक important जो चीज आती है, कई बार यूजर्स यहाँ पर confused हो जाता है, specially student, कि product की एक image भी होगी, अब product की image ना, बड़ा ही interesting question है अपने आप में, कि product की image कैसे रखनी चाहिए, देखिए, जो MongoDB है ना, बड़ा ही strong database है, और आप चाहो तो अपनी products की images database के अंदर भी रख सकत हो buffer format में, बट रखनी नहीं चाहिए, क्योंकि database को काफी heavy कर देती है, और database ना उस काम के लिए बना नहीं है, कि आपकी images या फिर buffer type की values को store करे, buffer मतलब है images हो गई, PDF हो गई, तो इनको ना usually रखा जाता है, या तो आपके खुदी के server पे, एक अलग folder के अंदर रखा जाता है और उस folder का जो public URL है, वो आपके पास लिया जाता है, या फिर कई बार होता है, हम third party services use करते हैं, third party services जैसे की AWS bucket के अंदर आपने वो image upload कर दी, और आपको response में उसका जो SDK होता है, उनकी जो API से हम बात करते हैं, वो आपको एक URL दे देता है public, तो आप URL database के अंदर store रखते हो, एक काफी popular service है market के अंदर, इसके अंदर cloudinary, तो cloudinary पे आप videos, photos ये सब upload करते हो, और वो response में आपको एक URL दे देता है, तो हम क्या करते हो, उस URL को store कराते हैं, जो URL है वो string है, तो जब भी कोई front end में हम से पोलता है कि product की सारी information दो, तो हम directly उसको URL दे देते हैं, वारना buffer से उ काफी कुछ process करना पड़ता है, तो इसलिए आप देखेंगे, जो images, videos इस तरह के होते हैं, तो यहाँ पे आपको directly मिलेगा एक, कि हमार पा string है, या फिर हो सकता है, कि cloudinary से आप कई multiple variant उस images के यूज़ कर रहे हैं, जैसे कि आपने देखा होगा YouTube की API है, वो आपको thumbnail काफी formats मे देती है, 1X, 2X, 3X में, तो वहाँ पे क्या है, हमें क्या करना है, इस type को, array बनाना है, array के अंदर क्या होगा, एक object होगा, object के अंदर सिर्फ एक type string, या फिर उसका नाम भी हो सकता है, तो इस तरह के अलग-अलग formats हो सकने हैं, उस type पे आप define कर सकने हैं, अभी के लिए मैं क थोड़ा thought process यहाँ पे चलता है, इस तरह से, back end जब भी आप design करोगे, तो thought process तो चलाना पड़ेगा, okay, तो product हो गया, price भी तो रखते हो, पड़ेगी, हाँ जी चलिए, price रख लेते हैं, यही चीज़े मैं कहता हूँ कि पहले कागच पे बैठिये, आराम से सब को define करिए कि क क्या होगा, कैसे model बनेगा, एक product के अंदर क्या क्या चीज़े जाएगी, आँख बन करके इस phase पे आके हम उसको नहीं लिख सकते हैं, अभी तो हम practice कर रहे हैं, इसलिए लिख सकते हैं, लेकिन usually यह सब diagram बन जाते हैं, moon modeler पे भी मैं भी आऊँगा, तो वहाँ पे यह सब का नहीं करोगे तो zero होगा, उसका price ठीक है, अगर आपको product रख रख रहे हो तो उसका stock भी तो रखना पड़ेगा आपको, ठीक है यह हो गया हमारा stock, stock कैसे है, number है बस तो और तो कुछ है नहीं, वह हमारी default value डाल लेते हैं, कि अगर कुछ नहीं दोगे तो stock मान दोगा कि default zero है और उसके बाद type, तो यह हो गया हमारा stock, अब एक important चीज़ आती है, अब मैं क्या चाता हूँ कि मेरा हर एक product एक category को belong करे, तो किस तरह से करूँगा, तो यहाँ पर इसके अंदर एक field मुझे add करना पड़ेगा, जिसका नाम होगा category, तो यह category कैसे आएगी, आपको पता है category क मुझे एक दूसरा model refer करना पड़ेगा, तो इसके लिए सबसे पहले तो type define करता हूँ मैं, अब type क्या होगा, mongoose से आएगा, mongoose मुझे एक schema देना, schema के अंदर मुझे type चाहिए, types ठीक है, याद है मुझे, और object id दे दो, object, object id, अब जैसे ही मैंने object id बोला, तो next line पे मुझ reference देना ही पड़ेगा, अब reference क्या होगा, वो आप दे दीजे, इसके अंदर category, जो भी आपने नाम हाँ पे दिया है, अब देखे, ये मुझे पता है कि object है, object में order matter नहीं करता, बट क्या होता है, कुछ चीजों को पढ़ाने का तरीका होता है, ताकि student के दमाग में वो चीज tidy चाहिए, और जैसे मैंने लिखा तो next line पे मुझे compulsory है लिखना reference, वैसे ऐसे कोई compulsory नहीं है, आप चाहे तो उसके बीच में कुछ और भी लिख सकता है, क्योंकि object है, order matter नहीं करता है, बट अच्छी practice है कि ये दोनों साथ में ही लिखे जाए, तो अब आप अपने आप standard practice follow करोगे, अब जैसे कि अगर आपको कुछ और चाहिए, तो मैं यहाँ पे required इसको भी true कर सकता हूँ, तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, required और इसको true, अभी जो required true है यहाँ पे भी जा सकता था, कोई issue नहीं है, बट क्या है कि अच्छी practices ये है कि actually में ये end में ही आए, क् कि दोनों साथ में आना अच्छी practice और कुछ नहीं, अब मैं ये चाहता हूँ कि ठीक है, category भी हो गई product की, लेकिन ये product को own कौन करता है, ये भी मैं user का define करूँ वहाँ पे, तो suppose करिए मैं यहाँ पे एक और field add करना चाहता हूँ, मेरे तरफ से कि मैं product का owner भी ownership भी define करना चाहत कि types दो और मुझे चाहिए object id, ये लिजे, अब ये लिखती है क्योंकि तो reference दो देना ही पड़ेगा, next line में तो कंपल सरी है, अब reference के लिदर मैंने बोला user, और कहां से user लेकिया हूँ, ये already last video में discuss कर चुके है, तो हमने दे दिया user, तो इतना काम हो गया, अब आपको लगत करिए pricing के अंदर, ये IND pricing, USD pricing, दो field add कर दीजे, आपके उपर depend करता है कि किस तरह से आप product बनाएंगे, किस तरह से आपको और store करकर रखना है, बट अभी ये product हमारा पूरा complete है, और as it is काम कर रहा है, अब आते हैं थोड़ा से interesting काम पे, अब जो order बनेगा ना, ये थोड़ा महसूस होगी, तब हम वो काम करेंगे, तो सबसे पहले तो आईए अपने mongoose पे, और import कर लीजे, कि ठीक है जी, mongoose, और उसके बाद अपने को order schema चाहिए, तो order schema, और order schema कहां से आएगा, mongoose ही देगा, और कौन देगा, mongoose.schema, और यहां पे हमारे पास में ये दे दिया, ये लीजे, time stamps, और true, इतना काम तो हमें पता है, और इसके बाद, export, const, order, और order कहां से आएगे, mongoose ही देगा, model बना के, mongoose.model, दो question ये पूछता है, कि क्या नाम देना है उसका जी, अनाम दे दीजे, order, और किस पे basis बनाऊ, order schema पे, ठीक है जी, यहां तक तो कोई दिक्कत नहीं है, अभी तक तो exactly same काम हमारा चल रहा है, जैसे चलता आया था, ठीक है, यहां पे जाते है, schema के अंदर जाते है, अब schema में, अब सोची ज़रा सा order किस तरह से define होगा, कैसे आप order को रखोगे, किस तरह से order का काम होगा, तो उसके बारे में सोची यह थोड़ा सा, तो च price कितना है, तो price के अंदर obviously बात है, type number, यह लिजे number हमने दे दिया यहां पे, required हाँ, जी order देते time, यह तो required field है, इसके बगड़ तो order लेंगे ही नहीं, तो required होगा है, true, ठीक है, जी order price होगा, customer भी तो लगएगा, किसने order place करा है, वरना पता क्या लगएगा, किसको ship करना है, कहां से details, क्योंकि अब भी तो हमने क्या है, कि user को बड़ा basic सा बना है, कि इसके अंदर हमने सिर्फ username, email, password लिया है, but actually मैं जब e-commerce store बना होगे, तो user का model थोड़ा सा और detail लोगे, क्योंकि वहाँ पे आप या तो order देते time, यह सब details लोगे, order के अंदर push करोगे, या user के अंद कि यह लिजे customer कहां से आएगा, type देना पड़ेगा, क्योंकि reference कर रहा हूँ ना दूसरे model को, हाँ जी mongoose, मुझे क्या करो, एक schema देना, इसने schema दिया, और मुझे क्या चाहिए, types चाहिए उसमें से, और उसमें से एक object id देना, object id, अब जैसे ही मैंने यह लिखा, तो obviously बात ह कि order तो place करा, but suppose करिए मेरे e-commerce store में multiple categories, multiple products है, iPhones भी है, bottles भी है, यह काच के glass भी हम बेच रहे हैं किसी तरह से, तो हो सकते है किसी ने यह glass 5 मंगाए हो, iPhone 2 मंगाए हो, तो order का मुझे item का value भी तो पता होना चाहिए, कि क्या item मंगा है, तो next चीज हमें order items भी चाहिएगा, order items हों अब सबसे जादा problem की बात पता है कि मुझे पता है कि जो type है ना, type यहाँ पर आप देख सकते है, array में डाल सकता हूँ, कोई issue नहीं है, but array के अंधर भी तो कुछ डालना पड़ेगा ना, यह array तो मैं ऐसे भी लिख दूँगा, but इस array के अंधर क्या डालू, product डाल दीजे, ह product डाल दूँगा, पर product की quantity भी तो देखनी पड़ेगी, कि कितने product मंगाया है, उस चीज का तो हिसाब है नहीं मेरे पास, तो order का जो एक individual item है यह, इसका भी तो कोई ना, कोई schema होना चाहिए, कि कौन सा product मंगाया है, और कितना product मंगाया है, तो ऐसे cases में आप कई बार यह schema जादा खही जाएगा नहीं, खही export भी नहीं होगा, खही काम भी नहीं आएगा, बट इस order का structure define करने में हमें help करेगा, तो इस तरह से mini models भी बनाया जाते हैं, तो देखिए, यहाँ पर हम बना लते हैं फटा-फट से, एक order item schema, ठीक है, और यह भी कैसे बनेगा, वही अ timestamps store करने जरूत नहीं, क्योंकि यहाँ पर timestamps sense ही नहीं बना रहा है, order schema के अंदर timestamps है, तो यहाँ पर और क्यों रखने के जरूत है, जबरदस्ती का data flood कर रहो हैं यहाँ पर, अब इस schema के अंदर मुझे दो ही मेरे थे, एक तो मुझे चाहिए product का ID, क्योंकि product, पूरे तरह स product store करने में भी कोई sense नहीं है, क्योंकि product ID से में reference कर लूँगा, यह जितना भी आप schema बनाते हो ना, सब का हर एक individual product का एक unique ID generate होता है, हम वो ID generate नहीं करते, MongoDB अपने आप करता है, और वो मैं आपको बता हूँगा कैसे करता है, उसको underscore ID से reference किया जाता है, उसमें हम अलग से च यह ID रख लेते हैं, अपन, यह product ID है, product ID कैसा दिखेगा, product ID जो दिखेगा ना, उसका reference होगा, उस model से, तो reference वाली बात आगई, तो अप तो फिर कुछ सोचना है ही नहीं, उसके बाद तो Mongoose से बोलो, schema देना, और उसमें से types निकाल लेते हैं, और उसको बोल देते हैं कि object ID और जैसे यह लिखा तो reference देना पड़ेगा, ठीक है जी, तो reference के अंदर हमने बोला, यह लो जी product, ठीक है, तो product ID तो वहाँ से मिल जाएगी मुझे उस model से, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है, लेकिन quantity भी तो store करनी है, main दिक्कत तो quantity किया रही थी, product तो चलो एक item हम रख लेते हैं, पर एक object है हमार पास में, पूरा schema है, यह structure है एक, हर order का, तो यहाँ पर हम डोल लेते है, quantity, यह लिजे quantity, जो user ने अपने को बोली है, अब इस quantity के अंदर क्या चाहिए, यह type चाहिए, number, यही तो main काम था, यह लिजे number आ गया, required हाँ जी, कंपल सरी है, इसके बगर आगे बढ़ेंगे ही नहीं, required और इसको बोल लेते हैं, true, अब देखें, मैंने फटा फट से भागके, और अपना यह यह order item schema बना लिया, ठीक है, उसके अंदर क्या चीज़ होती है, दो ही चीज़े हम add करते हैं, एक तो अपने product का ID डाल देते हैं, उसमें हम, और एक उसकी quantity डाल देते हैं, अब मैं यहाँ पर वापस आऊंगा, तो अब मुझे पता है, यह जो order items हैं, यह array होगा, क्योंकि इसमें multiple products भी order कर सकता है, और हर product का एक quantity हो सकता है, तो यहाँ पर आने के बाद मुझे क्या करना है, कुछ नहीं array है, किसका array है, order items schemas का, बस, इस तर schema को है, कोई और use नहीं करने वाला, इस schema को सिर्फ यह order schema ही use कर रहा है, और कोई use ही नहीं कर रहा है, तो ना तो इसको कहीं export की जरूत है, ना कुछ है, बट अगर आप एक separate file में इसको लिखना चाहो, तो लिख सकते हो, future uses की तरफ से कि मैं शायद कुछ और काम में लूँग आप चाहें, तो आपको लगता है कि नहीं इस तरह से नहीं करना था मुझे, मैं तो यहाँ पर आता और उसको बोलता कि आप एक काम करो, यह type दो, यह अपना एक array लो, और उस array के अंदर में क्या करूँगा, इस array के अंदर में एक object लोँगा, इस object को define करूँगा product, यह भी approach भी लेते हैं, अगर आपको थोड़ा सा memory jog नहीं हो रही है, तो मैं आपको to do's में दिखाता हूँ, कि हमने जो हमारे, I think, sub to do's के अंदर, या to do's के अंदर, यह देखिए, to do's के अंदर भी हमने यह काम किया था, बट अब क्या है कि हमने इस काम को करने के बज़ा, उसको ए अब address भी तो लेना पड़ेगा, order देते time, तो हम क्या करते हैं, address ही ले लेते हैं, सीधा का सीधा, यह हर एक यह लीजे, address ले लिया, address किस तरह से होगा, string में डाल दीजे, आप चाहें तो address का भी अलग एक schema बना सकते हैं, कि मुझे address के अंदर, यह यह field चाहिए further down, या फिर अलग अलग depend करता है, कौन किस तरह से data structure करता है, organize करता है, सब requirement basis पे है, required इसको भी हम true कर सकते हैं, अब एक interesting चीज़ आपको बताते हैं, कि यहाँ पे क्या है, कि जब आपका order हो जाएगा, तो order के अंदर कुछ states होगी, order process हो रहा है, हमने accept कर लिया, ship हो गया, delivered हो गया, तो लिख रहा है, कोई delivered की spelling, क्या लिख रहा है, तो हमें एक restrictive field बनाना पड़ेगा, ताकि order का status यही हो सकता है, और उनकी spelling भी यही है, आपको इसी तरह से देना है, जैसे aeroplane का, अगर आप मान लीजे कोई aeroplane booking system बना रहे हैं, तो वहाँ पे तीनी तरह किते seat है, aisle, middle और window, status के अंदर क्या बोलेंगे, कि type तो string है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन string आप कहां से choose कर सकते हो, वो मैं आपको बताऊंगा, तो वो क्या करते हैं, उसको enum बोलते हैं, enumerations, आपने पढ़े होंगे programming में, C वगरा में, तो enum क्या करता है, कि आपको यह enumeration देता है, enum का मतलब है choices, कि आपको क्या क्या choices दे रहा हूँ, तो suppose करिए पहली जो आपके पास choice है, वो है pending, कि आपका order का जो status है, वो pending, और दूसरा वाला जो status है, suppose करिए cancelled, और तीसरा जो status है, वो मैं आपको देता हूँ, delivered, ठीक है, साही लिखा है क्या, delivered, delivered, हाँ, spelling में mistake हो जाते हैं इसी लिए, और मैं क्या कर रहा हूँ, इसका default भी बना रहा हूँ, default, और default के अंदर मैं डाल देता हूँ, यहाँ पे, pending, अब क्या होगा, जब भी यह order create होगा ना, तो आप इसी में से ही choose कर सकते हो, अगर इसके अलावा यहाँ पे एक भी spelling mistake हु तो उस status के अंदर वो value जाएगी ही नहीं, हाँ, यह एक तरह से required field की तरह ही है, लेकिन एक mix है, कि required तो है ही है यह field, लेकिन जो options आप choose कर सकते हो, वो सिर्फ इन ही enumerations में ही choose कर सकते हो, तो देखिए, जितना आप applications बनाएंगे न, उस हिसाब से आपको और knowledge भढ़ती जाए है, तो इसलिए मैं बोलता हूँ कि Mongoose का जो database है यह requirement basis पर पढ़ा जाता है, कि मुझे किस तरह से data का schema रखना है, किस तरह से उसके अंदर modeling करनी है, आप आग बन करके इसको पूरे को नहीं पढ़ सकते हो, कि मुझे सब कुछ कैसे पढ़ लूँ में एक बार में, ऐसा नहीं हम save कर लेते हैं, तो अब देखे हमने order भी कर लिया, product भी कर लिया, category भी कर लिया, user, models, यह सारे हमने काम कर लिया, एक और practice कर ले, एक और practice करेंगे हम यहाँ पर, इसके बाद क्या होगा कि आपको इतना ज़ादा confidence आ जाएगा कि हाँ, उसके बाद मैं किसी भी applications का model लिखू करेंगे, तो चलिए, एक और model बनाते हैं, और इस बार जो हम model बनाएंगे, वो बनाएंगे एक hospital management system का, hospital management, ठीक है, अब हमारे पास है hospital management, अब हॉस्पिटल management के अंदर हमारे पास में, कितने हमारे characters हो सकते हैं, कितने हमारे heroes हो सकते हैं, जो कि यहाँ पे रखेंगे, तो चल models.js ये लिजे hospital management के अंदर हमार पास में doctor आ गया, एक और क्या आएगा, patient आएगा, patient तो चाहिए चाहिए भी न, patient के, hospital कैसे चलेगा, तो models.js, ठीक है जी, doctor आ गये, patient आ गया, पर कहां पर आएंगे, hospital में आएंगे, तो hospital भी तो चाहिएगा, ठीक है जी, तो hospital भी ले ले लेते hospital.js, models.js, ओके जी, अब क्या है, इतना सब तो आगया, लेकिन medical record भी तो चाहिएगा, जी, वरना doctors कर क्या रहे हैं वहाँ पर, medical record.models.js, ओके जी, तो अब हमारे पास में सारे characters आ चुके हैं, ओके, तो हम क्या करते हैं, सबसे पहले basic boiler plate code सब के अंदर लगा देते हैं, bangoos from, bangoos, और ये हम बना रहे हैं किसका, medical records का, ठीक है जी, तो medical records का, तो एक एक करके हम क्या करते हैं, doctors का भी, hospitals का भी, medical records, patient, जितना भी है, सब का बना लेते हैं, और export कर लेते हैं, वैसे तो हम copy paste कर सकते हैं, बट, field काफी change होते हैं, medical record schema, ठीक है, ये तो boiler plate code, अब आपको भी पता ही है, इसमें कुछ खास discussion की जरूत है, नहीं, ओके जी, schema, ये लिजे, एक object यह आ गया, एक object यह आ गया, आपको भी पता है, time stamps, हम true कर देंगे, ताकि हमें दो field मिल जाएंगे, कौन से दो field आपको पता ही है, created at, updated at, और इसके बाद export कर देते हैं, export, const, medical record, और medical record कौन देगा हमें, mongoose देगा, model बनाने के बाद, और model बनाने टे टाइम, दो question आप से करेगा, कि क्या नाम रखूँ, तो हम रखेंगे medical record, और medical record का नाम हम रखेंगे यहां पर, किसके basis पर बनाऊ, तो medical record schema, ठीक है जी, यह हो गया हमारा, तो इसको हम क्या करते हैं, copy क लेते हैं, और इसको paste करेंगे, लग लग जगे, medical record हो गया, doctor में क्या होगा, इसको doctor schema बोल देंगे, तो इसको हम बोल देते हैं, doctor schema, और यहां पर अब हमारे पास आजाएगा doctor, यह वाला इसको हम बोल देंगे, doctor, और schema based होगा हमारा, doctor schema पर, यह लीजे, doctor schema अपना तयार, hospital, ठीक है जी, hospital के अंदर भी ही खाम कर देते हैं, यह लीजे, hospital schema, same है, और यहां पर इसको बोलेंगे, hospital, और इसको भी बोलेंगे, hospital, और किसके basis पे होगा यह, hospital schema, ठीक है जी, यह भी save कर दिया, आपके बचा, medical record हो गया है, और patient हो गया है, तो patient को भी ले आते है, यह आजाएगा हमारा patient schema, patient schema, ठीक है जी, और इसको बोलेंगे, पूरे कोई patient, किस basis पे आएगा, patient schema पे, ओके, तो hopefully एक बार चेक कर लेते हैं, क्योंकि काफी copy pasting करी है हमने, तो ठीक है, medical record schema, medical record schema, सब जगे same है, okay, hopefully good है, doctor schema भी ठीक ही लग रहा है, doctor, doctor, सब चेक है, hospital schema, और यह hospital schema है, hospital है, hospital है, ठीक लग रहा है, patient के अंदर patient schema है, patient, patient, patient schema है, ठीक है, अभी तक तो मामला ठीक ही लग रहा है, okay, अब यहां पर हमारा patient है, वो क्या है, actually हमारा एक तरह से user ही है, तो उसके basis पर patient के अंदर थोड़ा सा मामला change हो जाएगा, सिर्फ username, password नहीं लेना है, क्योंकि patient आया है, किस hospital में आया है, यह भी रखना जरूरी है, क्या बिमारी हुई, उसको diagnose, किस तरह से हुआ है, कौन से hospital में admitted है, तो काफी चीज़े, आपको depend करता है, आप किस तरह का application बना रहे है, तो हम भी कुछ करके देख लेता है, सबसे पहले तो name लेंगे लेंगे user का, तो मतलब जो भी patient है हमारा, patient में लिख रहा है, हाँ जी patient में लिख रहे है, तो type तो हम ले लेता है, इसकी string, और required भी ले लेता है, required ले ले लेता है इसका true, तो चलिए, ये patient का पहला काम हो गया आप और भी detail ले सकते हैं, लेंगे अभी सबसे पहले एक चीज चाहिए मुझे diagnosed with diagnosed with उसको actually में medical problem क्या है तो ये diagnosed with हमारा एक important field है तो ये doctorry field करेगा, हमें तो नहीं पता हम इसको string करना है और ये required होना जरूरी है बिना उसके तो actually में patient कर क्या रहा है हमारे यापे, तो ये तो होना कमपल सरी है वैसे ये fields आप अपने हिसाब से बना सकते हो as a fun application बट जब professional industry में आते हैं तो हमें actually मेडिकल fields की reports वगरा सब कुछ study करनी पड़ती है अभी कैसे records रख रहे हैं या फिर कोई नया hospital बन रहा है उसके लिए application रहा है, क्या क्या से रिखना पड़ता है consulting होती है, बहुत ज़्यादा detailed discussion होता है, ये सब चीज़े चाहिए होती है address भी चाहिएगा तो हम address को भी लेते हैं copy और इसको paste कर लेते हैं तो हम क्या बोल देते हैं उसको कि user का address भी चाहिए, patient का में address भी चाहिएगा इसको भी हम string रख लेते हैं और required रख लेते हैं age भी लगेगी उसकी, तो हम क्या करते हैं इसको copy paste कर लेते हैं और यहाँ पे हम comma देते हैं इसी तरह से ये copy pasting होती है आपको copy दिखेगी age के अंदर हम यहाँ पे लिख लेते हैं number ठीक है जी, यह हो गया हमारा number और उसके बाद क्या चाहिएगा required है number है blood group हाँ, blood group hospitals के लिए बहुत ही ज़ादा critical और important होता है हर patient का लिया जाता है before operation वगरा कुछ भी हो तो यह तो रखा ही जाता है तो यहाँ पे हम ले आते हैं उसका blood group blood group string के अंदर ठीक है आप चाहें तो यहाँ पे एक enum भी दे सकते हैं और कर सकते हैं अगर आपको blood group सारे पता है कि यही होते हैं exactly तो आप यहाँ पे enum भी दे सकते हैं और उसके बाद type string तो अच्छा use case वहाँ पे बनता है gender भी हम store करना चाहेंगे तो gender के अंदर यहाँ पे हम enum का use कर सकते हैं gender के अंदर तो हम इसको type देते हैं यहाँ पे कि type तो string लीजे लेकिन जो आप values लोगे वो आप enum से लोगे तो यह हो गया हमारा enum enum के अंदर यही हमारी fields array के अंदर ही दी जाती है तो हम यहाँ पे लिख देते हैं m और यहाँ पे लिख देते हैं f और एक लिख देते हैं others ठीक है तो सारे हमारी almost सारी categories cover हो गई है almost और इसके बाद हमें चाहिएगा एक कॉमा और यह भी required field है आप चाहें तो यहाँ पे default डालना ठीक नहीं रहेगा but required तो डालना ठीक रहेगा क्योंकि यह तो होना ही चाहिए अच्छा इसके बाद हमें यह चाहिएगा कि user किस hospital में admitted है तो admitted in के अंदर हम यहाँ पे डालेंगे admitted in तो किस hospital के अंदर आप admitted हो तो ओविसी बात है hospital का reference देना पड़ेगा hospital का reference कैसे देंगे एक दूसरे model के थुरू तो ओविसी आप बात आपको पता है अब तो type हमें पता क्या है mongoose.schema और उसमें से types देना और मुझे पता है कि मुझे object ID चाहिए तो object ID यह जैसे लिख दिया तो next line में तो obviously बात है मुझे reference ही देना पड़ेगा तो reference मैं यहाँ पे hospital का दूँगा और कहां से लेके आना है hospital obviously बात है आपको यह यहाँ से hospital as it is लेके आना है तो यह हो गया हमारा basic के किस तरह से देखे यह भी user है और हमारा e-commerce में भी user था और यह भी patient भी एक user ही है यहाँ पे बट यहाँ पे देखे field किस तरह से change हो गए अब हो सकता है यहाँ पे photos वगरा भी store करें तो एक line में आप photo add कर सकते हैं schema पे अब हमे confidence आ रहा है कि किस तरह से हम काम करते हैं चलिए अब करते हैं doctors के schema बना लेते हैं तो doctor पे चलते हैं doctor का model किस तरह से होगा तो doctor के field के बारे में भी discuss कर लेते हैं doctor का नाम तो अविश्य ही होगा हो तो होता ही है सभी का तो ये तो हम रख लेते हैं एक string, और रख लेते हैं कि required, और ये होगा true, ओके, तो ये हो गया हमारे पास required true, अब obviously बात है, एक doctor work कर रहा है, तो salary तो लगेगी लगेगी, बिना salary के तो कौन ही काम करता है, तो ये लीजे, doctor की salary, अब salary के अंदर हमें क्या चाहिए, यहाँ पर ह कि अगर आपको लगता है, नहीं मैं salaries, number में ही store करूँगा, या number यहाँ पर दोनों हो जाते हैं, आपके booleans, decimal, दोनों सब कवर हो जाते हैं, तो numbers आपके पर है, मैं string में रख लेता हूँ, debate की कोई जरूत नहीं है, आपको जैसा ठीक लगे, आपकी application है, आप जैसा बनाना रहे हैं, वैसे बना लीजें, मैं numbers में comfortable हूँ, तो ठीक है, qualification भी लगेगी, qualifications, अच्छा, अगर लिख पाए तो जादा ठीक रहेगा, qualification, हाँ जी, qualification, अब qualification doctors की degree है, तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, copy paste करते हैं, ठीक है, तो यह हो गया हमारा copy, और यह हो गया paste, usually मैं देखा है doctors जो है, qualification, एक string में long line में लिख देते हैं, MBBS, MD, जितना भी उनका है, masters वगरा हो सब एक लाइन में लिख देते हैं, बड़ आपको लगता है कि नहीं, मैं array format में लूँगा, array में strings होनी चाहिए, तो आप वो भी ले सकते हैं, कोई समे issue नहीं है, qualification होगी, doctors, एक बात और नहीं सकते हैं, type हम लिख लेते हैं, इसको number में, और required भी रखते हैं, default रख देते हैं इसको, default 0, कि अगर कोई नहीं बता रहा है कि कितना experience है तो माल लेते हैं, 0 ही है, अब क्या है कि हमारे जो doctors है ना, वो एक hospital में नहीं, multiple hospitals में work करते हैं, और वैसी बात है, doctors की shortage भी है, करन hospital, hospital, hospitals, ठीक है, अब मुझे पता है, ये field multiple field है, तो multiple hospitals यहाँ पर add होंगे, तो hospital का तो मैं reference दे दूँगा, ठीक है, लेकिन multiple है तो array लगेगा, तो ये लिजे array दे दिया मैंने यहाँ पर, अब इस array के अंदर क्या लगेगा, एक object लगेगा, ठीक है, तो यहाँ पर मैं सीधा ही type लिख देता हूं, क्योंकि और कुछ जरूत नहीं है, तो type कैसे आएगा, mongoose एक schema देना, और उसमें से types देना, ये लिजे, और उसमें से मुझे पता है कि object ID में ले लूँगा, जैसे ये line लिखी तो obviously भात है reference देना पड़ेगा, तो reference के अंदर मैं यहाँ पर hospitals दे देत तो इस cases में recommend करता हूं, कि आप यहाँ पर आके एक second में copy करके और paste करिये, मुझे आप कई बार करते देखें है tutorials में, हाला कि मुझे पता है, मैं भी लिख सकता हूं, लेकिन मैं mistake चाहता ही नहीं, इसलिए मैं हमेशा यहाँ आके इसको copy करके और यहां से लेके जाता हूं, यह मुझे better approach लगती है, तो यह हमारा हो गया system, एकदम define, अब अगर आपको चाहिए कि यार, नहीं मैं तो इस तरह से नहीं रखूंगा मेरा model, मैं चाहता हूं कि doctors किस hospital में कितनी देर रहते हैं, number of hours भी देना चाहता हूं, तो अब फस गया ना वापिस हैं मुझे situation में, तो hospital hours करके, और उसमें फिर मैं यहाँ पे array के अंदर सिर्फ उस schema का नाम दे दूँगा, उस schema के अंदर यह object अपने आप define है, तो उस तरह से भी काम हो जाएगा, तो देखे, मैं आपको यह बताना चाहरा हूं कि multiple तरीके से कैसे काम होता है, ताकि आपकी सोच develop हो, यह जो brain.exe यह काम करना शुरू करे, वरना क्या है, वो रटे-रटाई उसमें फस जाओगे, कि यार इतना ही होता है, इतना ही बताया था, हम अपनी तरफ से कुछ नहीं कर पा रहें, और जब तक programming में अपनी तरफ से कुछ नहीं करोगे ना, कुछ नहीं आएगा, चलिया, अब एक final का काम भी करी लेते हैं, वैसे तो मुझे पता है, आपका हो गया है, आपको आ गया हो इसकी मा अच्छे से, और बचा कुछा जो हम YouTube का इसकी मा भी define करेंगे, उसमें भी आपको आ जाएगा, बट फिर भी एक for the sake of completion हम यह hospital का इसकी मा भी complete कर लेते हैं, तो hospital का name तो होता ही है, और इसके अंदर type, वो सबता आपको पता ही है, यह string हो गया, और इसके बाद required true, ओके जी, यह काम भी हो गया, अब addresses भी चाहिएंगे, व्योंकि hospital का address तो बहुत important चीज है, तो हम क्या करते हैं, actually मैं इसको copy करते हैं, actually मैं duplicate ही करते हैं इसको, और इसको बोलते हैं address, address, यह भ कि line 1 हमारी required है, string है, और इसको भी हम copy paste कर देते हैं, usually आपने देखा होगा, कई applications में ऐसा कि line 2 उसमें भी string होता है, बट वो required नहीं होती, line 2 दो नहीं दो, ठीक है, तो इस तरह कि अगर आप application मना रहे हो, यह भी आपको पता लग गया, एक ही minute का काम था, उसके बाद अगर कुछ चाहिए, तो इसको हम copy कर लेते हैं, और paste कर देते हैं, इसके अंदर हम लिख लेते हैं, कि city लिख लेते हैं, कि कौन सी city में है हमारा hospital, city के अंदर string है, required है, ठीक है जी, pin code भी ले लेते हैं, चलिए जी, pin code भी अगर आप लेना चाहें, pin code वैसे तो numbers होते हैं, बट string मे रखना पसंद करता हूं, मैं ज्यादतर past experience है, और आपको भी recommend करूंगा, pin codes में problem आती है, क्योंकि कई countries, बाहर की जो countries हो, उसमें pin code में numbers हो, numbers और alphabets भी हो सकते हैं, तो internationalization का ध्यान रखते हैं, मैं recommend आपको यह करता हूं, अपने experience है, कि pin code को string में रखो, numbers में मत रखो, problem हो अच्छा, hospitals क्या होता है, specialized भी होता है, कि कौन से चीज में specialized है, तो हम क्या करते हैं, उसका specialization में लिख लेता है, जैसे कई hospital heart के होते हैं, eyes के होते हैं, ENT specialist हैं, तो इस तरह के होते हैं, specialized in, तो specialized in, जो है na, obviously बात है, array है, तो यह भी हमारे एक अच्छा field हो जाएगा, तो array है अब array के अंदर हम strings रखना चाते हैं, तो यह लिजे, object define करें, क्यों कि array के अंदर object ही आएंगे, अब हर एक object कैसा दिखता है, उसके अंदर हम type लिख देते हैं, और हम object string, बस और कुछ नहीं होता है, तो यह भी हमारा एक portion cover हो गया, कि ठीक है, इस तरह से लिखना है, तो strings लिख सकते हैं, और कुछ इसी तरह से हमारे बागी की चीज़े भी बनती है, यह सपोस करें, आपको specialize की जगे likes का array रखना है, तो likes का array क्या होगा, likes क्या होता है, एक user आक बटनी तो दबाता है, तो अपना object ID तो यह अपना unique ID है, जैसे इसको database में store करा है, तो अपना underscore ID तो भी मैं save कर देता हूँ, इस पूरे का मैं आपको यहां से share करके और इसका यह public URL आपको दे दूँगा, ताकि आप publicly देख पाऊ, वैसे मैंने public ही रखा है सारा का सारा यहां पे, अच्छा मैंने इसका buy भी नहीं कर रखा है premium, तो मैं public ही रख सकता हूँ, private रख ही नहीं सकता इसमें, ठीक है, तो यह सारा मैंने आपको बता दिया, इससे जादा बाहर आपको और कुछ खास देखने की सुरत नहीं, मैंने mostly सारा cover कर दिया है, और जो चीजे cover होगी, वो आपके next जो हम project बनाएंगे, actually मैं जो git repository initiate करेंगे, पूरा करेंगे, वहां पे आपको और जादा काफी देखने को मिलेगी, अगर आपको पढ़ना है थोड़ा बहुत और, तो मैं आपको आगे जाके और भी यहाँ पर चीजे बताऊंगा कि किस तरह से validations होते हैं, किस तरह से custom mongoose के validations लिखे जाते हैं, documents को आप पढ़ सकते हैं, models को आप पढ़ सकते हैं, कि किस तरह से और models लिखे जाते हैं, models define करते हैं, वैसे मैंने mostly सारा almost cover कर दिया है, इसके अंदर आपको शायद जरूत नहीं पढ़ेगी, यह document, sub-document का भी concept मैंने आपको introduce कर दिया है, आप पढ़ेंगे तो आपको और पता लग जाएगा, कि हाँ यह वाला तो हमने पढ़ रखा है, यह चोटा से एक schema बना के गए थे हम उपर, वो सब वो cover हो गया हमारा, तो काफी कुछ है, वैसे तो पढ़ने के लिए इसके अंदर अभी और भी बहुत कुछ है, आप जितना चाहे पढ़ सकते हैं, बट मेरा यह मानना है कि अभी आपको confidence डवलप हो गया है, याद करिए, इस connection हो रहा है, नहीं हो रहा है, वो अभी हमेंने सीखा ही नहीं, तो कैसे कर दूँगा, controllers नहीं लिखने आते, routes नहीं लिखने आते, बट हाँ, basic route कहोगे ना, कि यहाँ पर जाके आपको एक message receive हो जाए, तो वो मैं इस back end की series में सीख चुका हूँ, तो अगर आप कहोगे slash twitter, त इतना confidence तो अच्छे अच्छे लोगों को paid courses में भी नहीं आता, दो दो डाइडाइ लाक रुपे देखे भी, तो इसी बात पर comments का target फटाफट से करिए, और एक छोटी सी request है, आप लोग LinkedIn पे share बहुत कम कर रहे हैं, आप जितना LinkedIn पे share करेंगे, उतना लोग को पता लगेगा कि हाँ एक quality series आ रही है, हमें भी अच्छा लगेगा कि थोड़ी और मेहनत करी जाए, क्योंकि मेहनत इतनी होती है, और LinkedIn पे share आते हैं, दो, तीन, तो मजाई नहीं आता है, कम से कम 100-200 share तो आने चाहिए, इतने लोग आते हैं, इतने लोग comment करते हैं, तो ऐसा भीड भर जान हने वाले हमारा Mega Massive Project, चलिए, मिलते हैं आप से अगले वीडियो के अंदर, हन जी, कैसे हैं आप सभी, स्वागत है आप सभी का चाय और कोड में, और ये वीडियो है हमारी प्लेइलिस्ट का पार्ट, जो की है backend के regarding, बट हाला कि इस वीडियो को मैं final जब एक बड़ी प्लेइलिस्ट होगी, तो उस वीडियो में add नहीं करूंगा, क्योंकि ये वाला जस्ट एक introduction है, कि हम क्या करने वाले हैं और कैसे चीज़े आने वाली है, तो देखिए, सबसे पहली बात तो, मुझे पता है, आप लोग काफी excited है, backend की playlist को लेके, आप जितने excited है, उससे जादा excited मैं हूँ, क्योंकि मैं इस backend की playlist के अंदर चाहता हूँ, कि हम कैसे ना कैसे क करके, बार को और raise करें, इतनी quality तो अभी तक हमने देखी है, production quality भी देखी है, code quality भी देखी है, पर इसको और कैसे बहतर बनाया जा सकता है, यह हमेशा दिमाग में चलता रहता है, तो इस backend को playlist को और extraordinary बनाने के लिए दो portion है, पहला portion है, क्या final mega project हम बनाएंगे, जितना complex होगी, उतना जादा, obviously बात है, बार raise होगा, दूसरा इसका portion जो है, कैसे हम उस project तक पहुँचे, in between जो journey रहेगी, वहाँ पे किस तरह के आप examples लेते हैं, किन चीजों को हम बार-बार practice करते हैं, मैंने चाहता कि directly आपके सामने mongoose express खोल के सीधा code लिखना start कर दूँ, किस त ordinary बनाएं, ताकि एक बार raise हो, कि हाँ, content इस तरह का होता है, तो इसी के दौरान, आप में से कुछ लोगों को लग रहा होगा, कि कहां पे गायव हैं, आज कल back end के अंदर वीडियो नहीं आ रहे हैं, यह सर, तो हम इसी चीज के अंदर लगे वे हैं, कि किस तरह से मैं इसको और बार raise करूं, और final project का काम almost हमारा हो गया है, तो मैं आपको एक छोटा सा introduction देना चाहता हूं, कि किस तरह का, हाला कि मैं बाद में भी दूंगा इसको introduction, लेकिन जस्ट आपको बताना चाहता हूं, कि हम किस चीज पे काम कर रहे हैं, और almost काम खतम हो गया हमारा back end का, तो ए देख सकते हैं, यहाँ पे इस पे 29 screens है हमारे पास में, जिन पे हम काम करने वाले हैं, यह भी eventually free होई जाएगा, भी भी free है, यह सब को publicly एक announcement में हम properly देंगे, तो यहाँ पे आप जाएंगे, तो हम यह बना रहे हैं, पूरा final project में हम इसका back end लिकेंगे, यह क्या है, यह है ए इसी बात है, हम कुछ चीज़ों पे तो काफी जादा in-depth लेंगे, जैसे अपना registration page, अभी बहुत simple लग रहा है, login page बहुत simple लग रहा है, but I think almost 25 to 30% हमारा back end का इनी दोनों pages की बीच में होने वाला है, क्योंकि यहाँ पे बहुत कुछ होता है, आपके tokens होते हैं, bearer tokens होते हैं sessions होते हैं, cookies होती है, password protection mechanism होता है, emails होते हैं, बहुत कुछ होता है, तो उन सभी पर discussion हमारा obviously बात है रहे गई वो तो, उस पे तो हम करेंगी, बट उसके लाब आप देखें कि कितने सारे pages हैं और कितने pages पे हमें काम करना है, तो यह हमारा कुछ इस तरह का list आएगा कि आप कै playlist पूरी बना सकते हैं, तो playlist के regarding भी हमारा पास हैं कि किस तरह से आपकी playlist page दिखेगा यहाँ पे, यह आपका playlist पेज़ जहां पे आप playlist बना सकते हैं, वीडियो को यहाँ पे add कर सकते हैं, आपके numbers भी शोंगे, जितनी चाहें उतनी playlist बना सकते हैं, तो इस काम को भी हम करेंग पूरा backend इसके लिए भी लिखेंगे, उसके लावा सिर्फ इतना ही नहीं, आपको यहाँ पे एक tweet नाम से भी दिख रहा होगा, तो channel tweet page तो हम एक integrated twitter भी बनाएंगे इसके अंदर, और twitter के अंदर हम देखेंगे किस तरह से आप likes कर सकते हैं, dislike कर सकते हैं, तो YouTube के अंदर ही हमन एक video वाला page दिखेगा यहाँ पे, video वाला page भी लेके आते हैं यहाँ पे, तो my channel, एक second, थोड़े जादे page हो गए, okay, channel tweets, video models, तो यहाँ पे video models के अंदर हम देखेंगे किस तरह से videos आपके upload होते हैं, सिर्फ यह नहीं, video upload नहीं, यह तो सिर्फ एक pop-up है, इसके लावा आप तो, हाँ जी, यह वाला page, तो इस वाले page के अंदर आप देखेंगे, तो अपने हाँ यहाँ पे videos भी drag and drop कर सकते हैं, उसके बाद thumbnail भी choose कर सकते हैं, title, description सब add कर सकते हैं, तो हाँ, यह just एक overview है, हम UI पे काम अभी नहीं करेंगे, हम actually, purely, purely back end में काम करेंगे, यह सिर्फ एक just overview है, कैसे designing होती है, कैसे models होता है, data collection क्या क्या करना है, क्या strategy रहती है, कैसे बड़े project को बनाने के पीछे, वो सब भी हम obviously बात है, discuss करेंगे, बट मुझे लगा कि एक बार raise हम कर रहे हैं, तो आपको थोड़ा सा information बताई दें, उसके अलावा आप देखेंगे, यहाँ पे बह video detail page, तो video detail page देखेंगे, तो यहाँ पे आपका video play होगा, obviously बात है, जो भी आपका video है, side में आपको suggestion video list मिली जाएंगे, इसका भी API अपने को लिखना है, उसके लावा like, dislike भी होंगे, videos को आप save भी कर सकते हैं, जो भी playlist होगी उसके अंदर, आप चाहें तो subscribe भी कर सकते हैं, इस channel को कर देना वैसे, अभी तक नहीं किया है तो, और उसके लावा आप देख सकते हैं, comments भी हैं यहाँ पे, तो आप comments भी कर पाओगे, videos के अंदर, comments की भी listing कैसे किस तरह से होती है, हर video का कैसे comments हम लेके आएंगे, तो उसका भी पूरा का पूरा detail करेंगे, तो obviously बात है, अभी से आप देख सकते हैं कि actually में हम UI वगरा पे जादा focus नहीं करेंगे इसमें भी, लेकिन complexities आप देख सकते हो अभी से कि किस complexity level पे हम काम करेंगे, videos हैं, thumbnails हैं, title, description, text data तो obviously बात है हम save करेंगे, करेंगे back end में, बट कितना सारा back end लिखना है, अच्छा यहीं नहीं, जादा complex कर रहे हैं, तो हमने सोचा कि एक दो चीजे और क्यों छोड़ दी जाए, तो वहाँ पे भी आप देखेंगे कि admin का भी dashboard है, तो आपका जो channel है, उस channel के अंदर आपके videos के अंदर कितने total views हैं, कितने subscribers हैं, total कितने आज तक सारे videos को मिला के likes आएंगे, तो यहाँ पे क किस तरह से date publishing है, delete कर सकते हो, videos को edit कर सकते हो, तो एक admin का भी हमें पूरा मिलेगा यहाँ पे overview कि किस तरह से admin का और इन सब का होता है, तो हन जी, इसी सारी चीज में विजीत हैं, एक summary आपको दे दूँ, कि final जो project बनेगा, अभी नहीं बनेगा, हो सकता है, दो महीने लगे, चार भी लग सकते हैं, साल भी लग सकता है, पता नहीं कितना time लगेगा, बट जब भी बनेगा, यह हमारा final project होगा, जहां पर हम एक पूरा का पूरा YouTube का centralized platform बना रहे हैं, videos upload होंगे, thumbnail upload होंगे, उसके लावा title, description, videos को कैसे show करना है, display करना है, उसके लिए भी APIs होगी, search होते ह like, dislike, history कैसे maintain की जाती है, playlist कैसे बनाया जाता है, उसके लावा हमने एक tweet section भी इसमें रखा है, ताकि अगर आपको इनके text based social media कुछ बनाना हो, तो वो segment भी हम यहां पर cover कर लें, तो आप tweets कर पाएंगे, आपके जैसे community post होते हैं, वैसे tweeters के पूरे section यहां पर हो जाएंगे, tweets को आप like कर सकते हैं, dislike कर सकते हैं, बस इतना है, और कुछ assignments भी होंगे यहां पर, कि किस तरह से, और tweets के अंदर भी आप comments कर सकते हैं, जैसे आपने videos के अंदर सीखोगे, कि videos पर comment कैसे की जा सकते हैं, वैसे आपके tweets पर भी comment कैसे किये जा सकते हैं, यह आपका assignment होगा, तो इस इस वीक से वीडियो आ जाएंगे, इस वीक से आ जाएंगे, नहीं ऐसा नहीं होगा, मैं एक कम्मुनिटी पोस्ट भी डाल दूगा, एक्चली मैं ये सब बनाते बनाते वक्त हो गया, एक और कंट्री विजिट करने का, तो ये मेरी 39th कंट्री है, लेकि सब के अपने परसनल क में से एक काम ये भी है कि थोड़ा वर्ड एक्स्लोरेशन किया जाए, तो इस बीच हमारी 39th कंट्री का समय आ गया है, आपको मैं Instagram पे और WhatsApp जो हमारा चैनल है, उस पे भी मैं अपडेट करता रहूँगा, तो पहले जाएंगे, थोड़ा से रिफ्रेश होएंगे, क्योंकि जो पुराने वीडियो बनाये, वो सब काफी consuming थे, अब ऑविसी बाते इन सब में करते करते, एक breakout हो जाता है कि नहीं इतना काम नहीं हो पाएगा भी, थोड़ा refreshment जरूर है, जितना refresh होंगे, उतनी जादा स्पीड से अच्छे से आते हैं, fresh minds आते हैं, मजा आता है, क्योंक पिर क्या आता है, boring काम हो जाता है, monotonous की बस बनाने हैं, वीडियो बनाओने नहीं, enjoy करके बनाने हैं, तो इसलिए एक हफते के एक छोटे से break पर मैं जा रहा हूँ, जितने वीडियो बन गए वो तो obvious सी बात है, publishing पर मैं लगाई दूँगा, but next पूरा एक week, एक week तो नहीं को, कुछ ऐसा जो अभी तक आपने नहीं देखा, और step by step करेंगे, हर चीज़ को अच्छे से समझेंगे, एक एक छोटे छोटे पार्ट में break करके पूरा देखेंगे, बट एक break के बाद, break ज़रूरी है, तो काफी लंबा एक break ले रहा हूं, मैं 10-12 दिन का, बने रहिएगा आपको updates Instagram वगरा पर मिलती रहेगी, बट एक यही छोटा सा एक शोटा आपके साथ share करने, और ठीक है, comments कर दीजेगा इस वीडियो पर, कोई comment का as such कोई target नहीं है, बस enjoy करिए इसमें, देखिए कि क्या हम बनाने वाले हैं, अगर आपको लगता है, अच्छा final project है, तो please comment section मे एक hurt छोड़ते जाईएगा, और comment, अगर चैनल को अभी तक subscribe नहीं करा है, तो कर दीजे, और अगर अभी तक नहीं करने का मन है, तो कोई बात नहीं, आगे कर देना, हम यहीं पर है, कहीं नहीं जा रहे हैं, चलिए मिलते हैं आप से अगले वीडियो के अंदर, हाँ जी, कैसे हैं आप सभी, स्वागत है आपका चाय और कोड में, हमारा एक यूनीक YouTube चैनल, जिस पर आप लोगोंने काफी प्यार दिखाया, और इस वीडियो से हम continue कर रहे हैं हमारी सीरीज बाक एंड की, अभी तक हमने जितना भी बाक एंड सीरीज के अंदर पढ़ा है वो सब है basics, हाँ जी, अभी तक सिर्फ मैंने आपको एक introduction दिया है कि backend किस तरह से होता है, इतना भी जादा कोई बड़ी बात नहीं है, backend आप लिख सकते हो, express का हमने थोड़ा से introduction लिया, थोड़ा से mongoose का introduction लिया, लेकिन ये सब था basics, अब इस point onwards से जो भी हम start करने जा रहे लेकिन इसके लिए लगेगा आपका बहुत सारा dedication, ये series सिर्फ मैं अकेले पूरी नहीं कर सकता, क्योंकि हम जिस तरफ जा रहे हैं वो भी मैं आपको दिखाऊंगा, वो है बहुत ही जादा professional approach, जितना भी हम code लिखेंगे वो है 100% production grade code, यानि कि जितनी भी बड़ी कंपनिया वो सारा का सारा ये code standard follow कर रही है, और यही code standard आप भी जब किसी बड़ी company में जाएंगे तो follow करेंगे, यहां से जो हम series स्टार्ट कर रहे हैं, यहां से आपको थोड़ा सा अपना दिल थाम के बैटना पड़ेगा, क्योंकि ये सब loop function variables नहीं है, अब हम जा रहे हैं आगे कि software development कैसे होता है, एक application कैसे build होती है, उसके basics जानने के लिए और उसका सबसे बड़ा role backend के अंदर होता है, यकीन मानिए आपको backend में इतना मज़ा आएगा कि आप frontend भूल जाएंगे इसके बाद में, हाला कि frontend के अपने अलग मज़े हैं, लेकिन backend के अदर जितना code लिखने में problem solving में और जो code लिखने का असली मज़ा है, वो आपको यहाँ पर आएगा, इस video का target है 500 comments जो आप मुझे पता है फटा फट पूरा कर देंगे, कोशिश करेंगे हम day 1 के अंदर ही हम 500 comments पूरे कर लें, और यहाँ से मैं आपको overview देना शुरू करूंगा कि एक production grade application कैसे बनती है कैसे वो production grade tools है, क्या क्या आप use करेंगे और कैसे environment वगरा सब setup करना है, इस point onwards से मैं एक fresh git repository बना रहा हूं ताकि आप भी सारा code github पे देख पाएं और उसको समझ पाएं, अभी तक आप में से कई लोग सोच रहेते हैं कि इतेश अभी तक भी क्यों git का आपने repository नहीं अकेला अपने आप में एक ऐसा project है, जो आपको ना कि सिर्फ JavaScript के अंदर professional बनाएगा, बलकि अगर आपको कहीं college के अंदर resume में submit करना है, तो ये एक project more than enough है, इतना complexities के अंदर included है, ना ही ये सब चीजे किसी paid course में है, ना ही किसी free course में है, और ना ही आस तक YouTube पे ऐसा कुछ आय तो चलिए, पहले मैं आपको introduce करता हूँ, comments याद रखेगा, 500 comments का हमारा target है, पहले मैं आपको एक overview देता हूँ कि अब हम क्या mega project बनाने वाले हैं, और उसके बाद ही हम project setup का start करता है, screen share करता हूँ आपके साथ में, ये हमारा project है, जो designer ने हमें बना के दिया है, हमारे personal designers है तो ये हम project बना रहे हैं, अब आप सोच रहे होंगे, अच्छा है, ये एक page बनाएंगे, नहीं जी, ये एक page नहीं है, अगर आप खोल के देखें तो ये project इतना complex है, हाँ जी, इसी तरह से project बनाया जाते हैं, जब professionally होता है, पहले projects का design finalize होता है, ताकि हमें ये तो पता developers होते हैं, sorry, designers नहीं, developers जो होते हैं, उनका role होता है majorly इस look को achieve करना, जैसे ये button है, sign up button, तो किस तरह है के हमारे पास buttons हैं, login लिखा रहा है, किस text में लिखा रहा है, कितना font में लिखा रहा है, usually Figma files ये XD files में उनको ये सारे instructions दिये जाते हैं, कि इनके बीच में spacing कितनी रखन रखना है, क्या images है, क्या assets है, ये सब हमें रखा जाता है, तो ये काम है आपके UI developers का ताकि ये look achieve करें, उसके बाद आपके जो front end engineers है, वो इस project के सारे UIs को लेते हैं, buttons को, left navigation bar को, cards को, और इन सब को connect करते हैं हमारे back end से, जो की काम है आपके front end developers का, जो की APIs call करते हैं, data receive करते तो हम उस चीज के लिए interested नहीं है, ये button यहाँ पर purple दिखे या red दिखे मुझे इससे मतलब नहीं है, मैं एक back end developer हूँ, तो back end developer usually इन सारी files को देखके pick करता है, कि अब इस application को बनाया कैसे जाएगा, कैसे data points collect किये जाएंगे, क्योंकि सबसे important as a back end developer हमारे लिए क्या है, data, व obviously बनेगा है, उसका username भी आएगा, लेकिन और भी कितनी चीज़े हैं, मेरे liked videos भी store किये जा रहे हैं, मेरी history भी store की जा रही है, तो अगर आप general एक overview देखे हैं, तो हाँ, videos का शायद कोई model होगा, और users के अंदर मेरे पास एक array होगा, जहाँ पर मैं सारे videos की ID डाल दूँ, ज लेकिन ये पूरे models किस तरह से बनाये जाते हैं, या आप अपने first year, second year या third year में भी नहीं सीखते हैं, third year से मेरा मतलब है, जब आप industry के अंदर है, वो मैं आपको first year मान रहा हूँ, college का नहीं, तो वहाँ पे भी आप 2, 3 साल, 5 साल देते हैं, तब आपको data modeling अच्छे से समझ ये जो हमारा eraser tool है, यहाँ पे मैं इसको use कर रहा हूँ, और आगे जाके मैं आपको ये पूरा बता भी दूगा किस तरह से ये सब use होता है, कैसे इसको access होता है, but by the way, a big shout out to the eraser team, कि उन्होंने मुझे पूरा free access दे रखा है, इसका link में description में डाल दूगा, ताकि आप ये सार model थोड़ा सा डरावना लगे कि और इतना बड़ा काम करेंगे, but आपको appreciate क्या करना है, कि अगर इतना complex project handle कर लिया, तो इसके बाद क्या to do's और क्या basic project आप कहोगे जो बना देंगे, इसलिए मैंने कहा कि इतना complex structure YouTube पे पढ़ाना या किसी paid course में भी पढ़ाना possible नहीं है, हमे आपर बात करेंगे, अभी जो हम basic हम जो start करेंगे, वो करेंगे हमारे सिर्फ इस user model से, कि हम user को कैसे store रखने है, user की IDs कैसे रखी जाती है MongoDB में, user name, email, full name, avatar, जो की एक image होगा, cover image, password, refresh tokens, refresh tokens, JWT, ये सब क्या होते हैं, ये सब भी हमें देखना है, सारा पढ़ेंगे, कैसे sessions create ह होते हैं, कैसे tokens बाटे जाते हैं, created add, updated add, इनको manipulation कैसे होगा, तो हम काफी कुछ सीखेंगे, इसका मैं आपको description में link दे दूगा, अब यहाँ पे एक common question आता है, वो common question क्या है, कि सर ये जो आपने model बनाया है, क्या मुझे भी exact SI model बनाना है, अभी के लिए तो हाँ, अभी पे रहेंगे, एक ही model को follow करेंगे, लेकिन जरूरी नहीं कि model इसी तरह से बने, ये project इसी तरह से handle हो जरूरी नहीं है, सबका अलग-अलग future scope है, तो हो सकता है, जिस तरह से हमने ये model बनाया, आप किसी अलग तरह से बनाते हैं, और वो भी सही है, अगर given functionality achieved हो रही है, जो भ है कि application बना रहे है, उस पे depend होता है, हमने काफी चर्चा इसकी करिए, हमारे hospital management system में भी और कई जगे भी करिए, तो अमीद करता हूँ, आप अभी समझ गया होंगे इसको, चलिए, अब वापे से चलते हैं, तो ये हो गया हमारा basic कि ठीक है, हमारे projects इस तरह से होंगे, और का चोटा मोटा नहीं खेल रहे हैं, हम काफी बड़ा और काफी in-depth में खेल रहे हैं, इसका link आपको description में मिल जाएगा, मैं दे दूगा, और नहीं हो तो मुझे याद दिला देना, मैं add कर दूगा, वैसे मैंने कर दिया है share इसको, अच्छा यहाँ पे एक easy तरीका ये भी है share screen वगरा पे तो इसको scan कर लीजेगा, वैसे मैं link भी डाल दूगा, copy करके, description में बट अगर याद नहीं रहे हैं, तो at least आपके पास एक scannable code तो है, तो आप share ले सकते हैं सारा, ओके जी चलिए, इतना काम तो हमारा हो गया है, और हमें समझ में भी आ गया है, कि ठीक है, काफ यूजर को save रखना चाहते हैं, अब user को save रखने के लिए सिर्फ उसका email password नहीं, यहाँ पर हम देखने हैं कि हम images भी handle कर रहे हैं, हां जी, तो यह एक सबसे बड़ी चीज है इस project के अंदर, कि यहाँ पर जितना भी काम हो रहा है, मैं आपको कुछ भी basics से नहीं ले रहा हू मैं सब कुछ advanced level पे लेके जा रहा हूँ, basics के लिए हमने video already कर लिए हैं, ऐसा नहीं कि मैं आपको basics पढ़ाऊंगा नहीं, पढ़ाऊंगा, लेकिन हम चीजों को advanced लेके जा रहे हैं, day one से हम file handling, third party APIs, third party services कैसे use करते हैं, क्योंकि professional life में यह सब use होता है, तो उनको कैसे use करना है कैसे save करना, in fact project structure भी किस तरह से professionally create होता है, वो सब हम देखेंगे, ठीक है, तो काफी बाते हो गई, comment भी आपने कर दिया होंगे, अब तक target achieve, तो चलिए जी, शुरू करते हैं अब इस project को, हम कैसे start करें और कैसे इसके बारे में हम चर्चा करें, तो सबसे पहले क्या करता कि मैं एक vs code open करता हूँ, क्योंकि सारा काम हम करने तो वहीं वाले है, तो ये लीजे हमारा vs code यहाँ पर आ गया है, और मैंने एक नया blank folder बना लिया था, जिसका नाम है chai और backend, हाँ इसी नाम से हम करेंगे सारा का सारा काम, तो chai और backend का ही हमारा folder है, इसके अदर एक project repository initialize कर लेते हैं और उसके बाद git paste को setup कर लेते हैं, तो उसी से हमारा सारा almost आदा काम तो होई जाएगा, उमीद करता हूँ, आपको भी मेरे git के note मिल गए होंगे, community post के अंदर मैंने डाल रखा है, जितने भी git के basics थे notes थे, वो मैंने add कर दी है, कभी फुरसत मिलेगी, तो video crash course, crash course तो क्या full course ही होगा, वो भी ले आएंगे, बट अभी के लिए ठीक है, अब सबसे पहले हमारा पास काम है कि हमारा पास node install है, आप भी चाहें तो node dash V करके देख सकते हैं, कि node हमारा पास version 19 हो 20 हो, कोई खास फरक पड़ेगा नी, जो भी version है आप ले लीजे और काम कर लीजे, NPM init करके देखते हैं, तो उससे क्या होगा, एक node package manager हमारा एक initialize कर देगा, रेपोजिटर को वैसे कई लोग NPM को node package manager नहीं बोलते हैं, बट उनकी अपनी कहानी है, तो NPM init करते हैं, package name हमारा chai और backend ठीक है, version भी ठीक है, description a backend in at chai और code channel, YouTube पे है जी, ठीक है जी, entry point index.js, entry point हम काफी change करने वाले हैं, उस पे भी हम बात करेंगे, अभी के लिए हमारी entry point ठीक है, index.js, test command कुछ है नहीं, git repositories बाद में देंगे, keywords हमारे है, javascript है, और backend है, और chai तो है है, chai तो keyword लिखना ही पड़ेगा न, author, मेरा नाम यहाँ पे add कर देता हूँ, आपका मन क करिए, isc license ठीक है, यह हमारा package initialize हो गया, तो package.json हमारे पास में है, अब package.json तो है हमारे पास में, लेकिन अभी और भी काफी काम हमें करना है, ओके, तो इतने पर काम हम चला लेते हैं, वैसे तो हमारे अभी कई folders, कई files बहुत कुछ बनेगा, लेकिन क्या, अभी उन files को, folders को मैं बना के, actually मैं आपको बताऊंगा reason क्यों क्यों नहीं बना रहा हूं, क्योंकि git के अंदर वो push नहीं होंगे, तो कैसे git के अंदर भी push होंगे, कैसे काम होगा, उन सब के बारे में बात करेंगे, अभी के लिए हमारी इस repository को initialize करके, हम actually एक git पे तो add करी देते हैं, और यहां पे add कर देते हैं, this is a video series on chai on backend, backend with javascript, इसको मैं और add कर दूँगा, ताकि आपको और easy रहे, सारे links वगरा भी यहीं add कर देंगे, ताकि easy रहे, in fact, वो link भी add करी देते हैं, यहां पे, ज्यादा easy रहेगा, तो इसको हम share करके, copy link back जाते हैं, और इसको यहां पे add कर दे models link, तो यह हमारा हो गया, model link, okay, आप चाहें तो इसको यहां पे इस button को click करके और देख भी सकते हैं, कि कैसा हमारा output आया, इस तरह का output है, तो at least हमारा काम हो गया है, अब इसको हम git repository को initialize करके और push भी कर देते हैं, तो सबसे easy काम है, git init, यह हो गई git repository initialized, अब हम सारी files वगर सबको track कर रहे हैं, उसके बाद हम कर देते हैं, यहां पे git add, सभी files को add कर दो, तो यह लिजे, और commit message भी डाल देते हैं, git commit, और message देंगे हम, start add initial files for backend, यह लिजे add भी कर दे, अब हमारे पास अभी जो branch actually में चल रही है, वो है हमारी master branch, vs code वैसे ही काफी friendly है इन सब चीज़ो के लिए, master branch हमारी चल रही है, हम इस branch को rename कर लेते हैं, ताकि github के standards के साथ हम match कर लें, तो इसको हम change कर लेते हैं, actually मैं सारा github पे देख लेते हैं बाकी का, वैसे हम branch भी change कर सकते हैं, बट वो भी करते हैं, सबसे पहले आईए create new repository, हम एक new repository create करना चाहरे हैं, जिसका नाम हमारे पास में chai backend, और chai backend के बाद public ही रखेंगे इसको, a video series on chai और code youtube channel, ये लिजे, public repository है, git ignore वगरा मैं आपको manually add करना सिखाऊंगा, वो हम बाद में करेंगे, अभी इसको create repository कर लेते हैं, सिर्फ हमारा एक ही काम है majorly, कि हमें branch change करने हैं, तो आप git branch dash m से main change कर सकते हैं, हमें जो चाहिए majorly, वो last की दो commands, या फिर आप इससे भी काम चला सकते हैं, सिर्फ एक link से भी, तो अभी सबसे पहले तो branch में change कर देता हूं, ताकि हमारा standard सेम रहे, तो branch dash m से आप जो existing current branch है, उस branch को आप rename कर देते हूं, मैं इसको main कर देता हूं, ताकि master की जगे main हो जाए left corner में आप देख भी सकते हैं, वैसे तो नहीं दिख रहा होगा आपको, दिखाते हैं अभी, यहाँ पे, अभी यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, zoom करने से भी नहीं दिख रहा होगा, काफी difficult है, बट 4K में videos है, देख लीजेगा, तो यहाँ से हम आव गए है main branch में, अब remote यहाँ पे apply कर देते हैं, तो remote हमारा यह add हो गया है, अब हमारी git repository को यह भी पता है कि push उसको remotely कहाँ पे करना है, उसके बाद हम आते है push पे और upstream भी set करेंगे, dash you जो option है, यह upstream set करता है, मेरे notes के अंदर यह सारा सब कुछ mention है, तो यह हमारा हो गया, upstream भी mention और प्लस इसी same time पे इसने push भी कर दिया, सारा का सारा code, तो obviously बात है, अब हम refresh करके देखेंगे, तो हमें सारा का सारा code मिल जाना चाहिए, और आपको भी मिली जाएगा, आईएगा github.com slash iteshaudary पे और आपको चाहे back and easily मिल जाएगा, ठीक है, तो at least अभी हमने जितना code push किया है, वो सारा का स अब मैं आपको थोड़ी सी और चीज़े बताता हूँ याँ पे, कि किस तरह से हम professionally इसको handle करेंगे, और ये सारा का सारा काम किस तरह से करेंगे, तो ये काम तो हो गया है, repository वगरा सब कुछ set है, इतना तो बड़ा basics है, लेकिन अब आते हैं कि किस तरह से हम files, folders ये सब manage करें कि कोई भी third party service आप use कर रहे हैं, AWS यूज़ कर रहे हैं, Azure यूज़ कर रहे हैं, Cloudinary यूज़ कर रहे हैं, जो भी आप use कर रहे हैं, सबसे पहले आप photos अप्लोड करवाते हैं user से, उसको temporarily आप अपने server पे रखते हो, ताकि in case कोई connection lost हो user का, तो at least हमारे पास server के अंदर हमारी वो photos या videos upload हो गई है, और उसके बाद एक third process से Cloudinary पे आप डाल देते हो, अब depend करता है आपके processes क्या है, क्या standard आप company में follow कर रहे हैं, कही company है direct Cloudinary पे upload कर देती है, बट मैं आपको सारे scenarios बताना चाहता हूँ, ताकि आप professionally काम कर पाएं, तो कुछ files और folders हम यहाँ पे बनाते है तो एक file तो मैं बनाता हूँ, public, अब इस public के अंदर एक और मैं यहाँ पे file बनाऊंगा, जिसका नाम है यहाँ पे, temp, file तो नहीं actually मैं मुझे folder बनाना है यहाँ जिसका नाम मैं रख देता हूँ, temp, अब क्या होगा, आपने एक file भी बना ली और एक folder भी बना लिया, लेकिन अगर आप देखेंगे, git मैं अगर status देखता हूँ यहाँ पे, तो आप इस file को actually मैं push नहीं कर सकते हो, क्योंकि git status देखोगे तो उसने कहाँ आपने folders बनाए हैं, मैं file को track करता हूँ, folder के अंदर folder वो अभी empty है, तो उसको push करना, मतलब कोई sense नहीं बनाता है git के लिए, यह scenario आपके साथ भी आएगा, काफी बार आएगा, तो इसलिए हम यहाँ पे अपना git का brush up करेंगे कि और क्या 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 हम git के अंदर सीख सकते हैं, साथ की साथ में, ताकि professionally आप इस तरह के काम करो, तो इस तरह की जब files आती है, तो सब से पहले हम क्या करते हैं, महाँ पे एक न भी रखना है, तो किस तरह से रखे empty folder, तो इसलिए हम एक वहाँ पे empty file बहा रहते हैं, dot git keep, वैसे तो इस file के नाम कुछ भी हो सकता था, बट यह एक standard procedure है, जो follow करते हैं, अब अगर मैं यहाँ पे देखूं git status, तो actually मैं ओ फाइल यहाँ पे बोल रहा है, कि ठीक है, public के और temp के अंदर, ठीक है, ठीक है, सारी files हमारी एकदम सही जगया है, ठीक है जी, इतना काम दो हो गया, अब obvious ही बात है, यहाँ पे एक नई file भी हमें, दो ती नई files लगेगी, लगेगी, सबसे फैली file तो हमें लगेगी, एक dot git ignore, क्योंकि obvious ही बात है, अब हम professionally काम कर रहे हैं तो professionally जब काम कर रहे हो, तो काफी APIs भी यूज़ करोगे, काफी Keys भी यूज़ करोगे, काफी Secrets भी यूज़ करोगे, लेकिन वो सारी चीज़े तो git पे push नहीं करनी है, अच्छी बात भी नहीं होती है, तो इसलिए यहाँ पे git ignore हम फाइल बनाएंगे, ताकि जो जो files हमें पुछ नहीं कर रही है, sensitive files है, उन सबको हम यहाँ पे हम रख पाया, एक सबसे interesting चीज़ है, कि आपके पास git ignore generators भी है market में, git ignore generators, तो यह क्या करता है, जिस तरह का आपका project है, उस पे based आपको project files वगरा सब generate करके दे देते हैं, मैं usually यह वाला use करता हूँ, वैसे ता आपको य JS का पूरा का पूरा मिल जाता है, तो यह create करता हूँ, तो यह देखे, node की जित्ती भी files है, जो सब ideally होनी चाहिए थी, वहाँ पे git ignore में तो वो होती है, तो यहाँ पे usually जब भी professional code लिखते हैं सरेगा, तो copy करते हैं, और यहाँ पे लाके paste कर देते हैं, अब आपकी जित्ती भी files है, जो नहीं जानी चाहिए, वो यहाँ पे है, बट अगर आपको लगता है कि कुछ और भी होनी चाहिए, तो आप add कर सकते हो, जैसे node modules हो गया, Jspm packages हो गया, web modules हो गया, यह usually git पे recreate करी जा सकते हैं, तो नहीं करते हैं, environment variables भी देखे, .env, .test, .production, जितने भी environment variables हैं, वो होती है, environment variable file, जब भी हम चीजों को production में push करेंगे, मैंने front end में भी इसका discuss किया था, तो यह environment variables system से उठाये जाते हैं, ताकि यह secure रहें, यह files से नहीं उठाये जाते हैं, तो environment variable जैसे ही आपको यह backend का source code production में जाएगा, AWS पे जाए, चाहिए, Digital Ocean पे जाए, वहाँ पे उन services प प्लीज ऐसा मत करो, तो इसलिए आप से हटाने के लिए मैं क्या करता हूँ, एक .env.sample बना देता हूँ, जो भी काम मैं env में करूँगा, सिर्फ आपको देने के लिए मैं उसको sample में रखूँगा, अब क्योंकि यह file मैंने .gitignore में नहीं add कर रखी .sample भी, तो वो अविस पुश होई जाएगी, तो इतना काम तो हमारा हो गया, और हमें समझ में भी आ गया कि एक एक चीज हम क्यों कर रहे हैं, क्या इसके लिए जरूरी है, और कैसे सारा काम होगा, ठीक है, इतना काम तो हो गया, package.json भी आ गया, readme भी आ गया, लेकिन अब हमारी index file कहा है, क्यों का नाम है src, अब ये totally totally आप पे depend करता है, कि आप सारा का सारा directory files यही रख लो, या source के अंदर रख लो, सिर्फ एक folder structure है, मुझे ऐसा लगता है, source के अंदर हम थोड़ा सा और organize रहेंगे, तो इसे साब से हम source के अंदर सारा का सारा रख लेते हैं, जितना भी हमारे पास में work रहेगा, या जो भी हमारी files रहेगी, उसी के अंदर हम रखेंगे, अब source के अंदर हम जाते हैं, तो हमें 2-3 files लगेगी, अब सबसे easy मुझे क्या लगता है इन files को create करने के लिए, कि आप कर सकते है, right click करके वगरा, लेकिन काफी time आपका save हो जाता है, अगर आप command line से करें क्योंकि मैं Linux पे हूँ, Mac पे हूँ वैसे तो, बट Linux जैसा यह, आप भी अगर Windows git bash यूज़ कर रहे हैं, करी रहे होंगे, उमीद करता हूँ git पे हैं और git bash यूज़ कर रहे होंगे, जो की एक shell आता है, तो आप भी क्या कर सकते है, touch file से अलग-लग files create कर सकते हैं, मुझे चाह इसी बात है, एक मेरी file index.js, अब touch command से यह file create करने का मुझे फाइदा यह है, कि मैं जैसे एंटर करता हूँ, तो source के अंदर यह सारी files create हो गई, और यह बाहर चल जाए, अंदर चल जाए, इन सबसे मुझे कोई मतलब नहीं है, easily सारा काम हो जाता है, ठीक है, एक काम तो यह हो जैसे से files आएगी, वो सारा काम होता जाएगा, लेकिन अभी के लिए हमारे पास काफी काम हो गया है, तो इसको हम git पे push कर देते हैं, कि किस तरह से सारा काम होगा, लेकिन अभी हमारे package.json को नहीं पता है, कि आप किस तरह से काम में लोगे, क्या सारी चीज़े होगी, तो ह करना है, import वाला syntax, require वाला syntax नहीं, JavaScript के अंदर दो तरह से importing होती है, common.js से, एक module से, मैं पूरे के पूरे प्रोजेक्ट में module रखूंगा, ताकि consistency वनी रखे, इसके लिए मुझे क्या करना है, कुछ नहीं, यहाँ पर आके लिखना है type, और मुझे suggestion में आ जाता है, common या module, मैं इस तरह से चलने वाले हैं, ठीक है जी, इतना काम तो हो गया, लेकिन, अब मुझे यह भी पता है कि, past में मैंने कुछ जब पढ़ाई करी थी, तो मुझे पता है कि, जब भी server की file reload होती है, कुछ भी आप change करते हो, तो server start और stop करना पड़ता है, अब इसके कई options है, आप किस watch करके option आया है latest, जहां से आप काम कर सकते हैं, लेकिन production grade में अभी इतना नहीं गया है वो, अभी भी लोग एक utility use करते हैं, जिसका नाम है nodemon, तो nodemon हम यहाँ पर introduce करेंगे और उसको use करेंगे, nodemon है कुछ भी नहीं, बस यह आपकी file जैसे save होती है, server को restart कर देता है, बस, इत development की दोरान हम use करेंगे, production में इसको नहीं लेके जाते हैं, उससे कोई file भारी हलकी होने से कोई फरक नहीं पड़ता है, क्योंकि इस सिर्फ development में काम आएगा, जैसे production में जाएगा तो इसको काम में नहीं लेते हैं, बट आप यहाँ देखेंगे npm i nodemon, इस तरह से install करोगे त और आप nodemon install कर लीजे, इसके अधर options भी आपको मिल जाएंगे, कि npm install dash capital D करके भी आप install कर सकते हैं, कुल मला के बात है कि dev dependency install करनी है, तो यह हमारा nodemon रहा, अब इसको install करने का सबसे easy तरीका है आपको जो दिखेगा, वो दिखेगा, कि npm install dash D से development dependency या फिर dash dash save dash development भी कर सकते और nodemon, अभी जैसे मैं install कर रहा हूँ, तो आप सबसे पर दिखेंगे node modules आया, लेकिन क्योंकि git ignore में node modules अलरेडी है, तो git मेरा track नहीं कर रहा है इसको, प्लस मेरे पास यह dev dependencies नाम से अलग से आया, dependencies तो ही नहीं अभी मेरे पास, वो तो हम आगे जाके बात करेंगे, पर dev dependency हम तो जैसे हमार पास test command होती है, script होती है, मैं क्या, dev command यहां पर बना लेता हूँ, और nodemon से बोलूँगा, कि nodemon आप प्लीज इस file को reload कर दीजेगा, जब भी मैं कुछ काम करूँ, तो बढ़ा easy है, उसको बोलीजे कि इस से क्या run होगा, nodemon run होगा, अब nodemon को करना क्या है, src क इसा भी आप लिखना चाहें, बस जैसे ही मैं npm run dev करूँ, तो इसको install कर दीजे, start कर दीजे, कुछ difficult था, नहीं, इतना तो difficult नहीं था, तो हमार पास में package.json में भी कुछ changes आ गये हैं, और हमने इस files को भी modify कर दिया, अभी थोड़ी सी और चीजों के बारे हम बात करेंगे especially environment variables है यह और इसका module जो है, इनका थोड़ा सा पंगा चलता है, तो इसको कैसे हम resolve करते हैं, उसको भी देखेंगे, क्योंकि आप एक file के अंदर चीज देखेंगे, अगर आप .env search करेंगे, environment variables की, तो अभी भी यहाँ पे थोड़ा सा issue यह है, कि इनको जब भी आपको use करना है, तो आप actually में इस तरह से easily ES6 import नहीं कर सकते हैं, आपको require वाला syntax यूज करना पड़ता है, require.tnv, तो इसका भी solution है, वो भी हम देखेंगे, बट अभी नहीं आए आने वीडियो में देखेंगे, अभी के लिए हमारे पास में काफी काम हो गया है, कि किस तरह से आपना project setup वगरा सब कुछ हो चुका है, उसके बाद भी मैं आपको एक और काम भी बताऊंगा अभी, काम काफी बताऊंगा, 500 कमेंट के लावा भी काम बताएंगे, तो अभी हम git status देखते हैं एक बार अपना, कि ठीक चल रहा है का सब, तो ठीक है, काफी files वगरा आ चुकी है, और obviously इन सब को track भी हो चुका है, तो सब को add कर देते हैं, सभी add कर देते हैं, सच कोई दिकत वाली बात नहीं है, git add कर देते हैं, और git commit message डाल देते हैं, project setup project files, files part 1, part 1 ही तो हुआ है, क्योंकि अभी part 2 वाकी है, commit हो गया है, और क्योंकि हमने stream set कर दिया है, तो मैं directly git push कर सकता git push कर सकता हूँ, not push, push, तो git push करेंगे, तो हमारे almost सारे files वहाँ पर चल जानी चाहिए, एक बार देख लेते हैं, ताकि आपको भी मिल रही है, नहीं मिल रही है file, तो at least इतना हमारा project structure आ जाना चाहिए, ठीक है जी, आ गया है काफी package.json, source के अंदर हमारी काफी files वगरा सब बाद चुकिए, जितनी भी हमें basic चाहिए थी, अब हम चलते हैं, एक और दूसरी तरफ, कि किस तरह से projects वगरा पाएंगे, अब मुझे यहाँ पे ना कुछ folders भी चाहिए, अभी LS करके देखता हूँ, तो app है, constant है, एक बार CD करके बाहर आ जाते हैं, LS, तो हमारे पास readme, module, source वगरा है, तो अब मुझे source के अंदर जाके कुछ folders create करना है, और यह folders मेरे आगे काम आएंगे, और यही होता है actually मैं proper professional production grade project का structure setup, उसको भी हम करी लेते हैं, तो सबसे पहले हम चलते हैं SRC के अंदर, अब यहाँ पे देखते हैं, अभी तक 3 files है, लेकिन मुझे कुछ folders भी तो mkdir से मैं folder बना सकता हूँ, अब folders मुझे क्या क्या चाहिए, एक तो चाहिए मुझे controllers, अब controller लिखिए, controllers लिखिए, यह मैं आपके उपर छोड़ता हूँ, मैं controllers पर जाओंगा, यहाँ पे होगी मेरी majorly functionality, इसके लावा एक और folder मुझे लगेगा db, यहाँ पे मैं लिख कुछ नहीं, कोई जो code आपको in between run कराना है, आपके पास एक request आई, वो request server fulfill करे, उससे पहले ही मैं बीच में अगर कुछ checking लगाना चाहता हूँ, तो वो middleware के अंदर करता हूँ, जैसे कि suppose करिए, कि आपके पास एक request आई, और आप server से कुछ information पूछ रहे हो, बट मैं एक middleware लगा दूँगा बीच में, कि आपकी cookies मुझे दो, ताकि मैं पता करूँ पहले ही, कि आप उस information को लेने के लिए योग्य हो या नहीं हो, तो ये सारा काम हम middleware के अंदर करते हैं, अब middleware, middleware बहुत तरह के होते हैं, इसको भी हम लिखेंगे, एक folder मुझे लगेगा models के लिए वो तो सबसे जरूरी है, models पे तो हम काफी चर्चा कर चुके हैं, तो अभी आपको इसके discussion की जरूरत नहीं है, एक हम रखेंगे routes, अभी तक हमने जो भी project किया, उसके अंदर हमने routes क्या करा, index file में लिख दिये, याद है आपको app.get, slash instagram, slash twitter, जो भी हमने किया, पर क्या है, professionally ऐसे नहीं चलता है, क्योंकि routes काफी complex हो जाते हैं, बहुत सारे होते हैं, तो उनका कैसे standard approach रखते हैं, तो एक folder में हम अलग से रखेंगे, और काफी detail में चर्चा करेंगे, कि किस तरह से ये काम किया जा सकता है, अच्छा, ये routes हो गया, अब एक चाही होती है, utils, अब ये ut utilities लगेगी, जैसे कि file upload एक utility है, तो file upload आप अपने user से profile में भी करवाओगे, videos में भी कराओगे, तो क्यों ना उसके utility बना के रख दी जाए, कई जगे आप mailing का भी use करोगे, तो क्यों ना एक mail की utility बना के रख दी जाए, कई जगे आप और भी काम करोगे, जैसे कि suppose करिए दिया जाए और उसको utilities बोल दिया जाए, जब भी काम में होगा, वहाँ से file ले ले लेंगे, तो सिर्फ अपनी सुईधा के लिए ये काम किया जाता है, अकसर रखा जाता है ये folder, आपको हर professional grade project में ये मिलेगा, ये मिलेगा, तो ये हमारा हो गया professional structure project का, अब हर company में ये structure थ प्लीज, क्या चल रहा है अभी, तो बोलेगा ठीक है, आपकी package.json वगरा तो modify हुई है, वैसे तो नहीं होनी चाहिए थी, but actually मैं, not staged, अच्छा हमने stage नहीं करा है, अभी कर देते है, stage भी सारा सब कुछ, लेकिन आप देखेंगे, ये जो controllers वगरा, इन folders को ये कुछ भी track न रहेगा, but आप भी please, यहाँ पर ये structure इस तरह से बना लीजएगा, अब धिरदर हम एक एक करके files के बारे में बात करेंगे, database connectivity के बारे में बात करेंगे, कैसे हम database setup करेंगे, क्या-क्या हमारी और utilities है, क्या-क्या हमारे काम होंगे, सब के बारे में बात करेंगे, सबसे easy है, यहाँ पर जाये source control में, जो भी आपको changes वगरा लगते हैं कि करने चाहिए commit वो कर दीजे, वैसे तो commit changes आज आने चाहिए थे, बट देखते हैं, commits में आये की नहीं आये, setup projects file 1, आने तो चाहिए थे, यहाँ पर changes, app, constant, जादा कुछ आये नहीं, आने तो चाहिए थे, बट ठ ठीक है कोई बात नहीं, जितने भी यह सब packages है, public temporary इन सब को हम commit कर देता है, command line से करिए, यहाँ से करिए, क्या ही फरक पड़ता है, add structure changes, अब obvious सी बात है, यह सारे changes propagate तो होंगे नहीं, पर फिर भी करी देते हैं एक बार तो, वही same file है, same problem है, कि git आपके empty folders का track नहीं रखता ह है, बट ठीक है, git की अपनी problem है, अपने issues है, हम उसके issues में क्यों ही problem ले, अभी आप इसका code का structure देखेंगे, तो source तो देखेगा, लेकिन source के अंदर आपको यह folders नहीं मिलेंगे, folders तब मिलेंगे, जब धीर देर हम काम करेंगे, but at least यह structure बना लीजएगा, तो यह हो गया हमा एक और मैं आपको एक personal suggestion देना चाहता हूं, कि एक और आपके पास plugin होता है prettier, अब लेकिए prettier आपने देखा होगा, अकसर लोग आपको बुलेंगे कि VS code का extension होता है, अब उसको select कर लीजए, लेकिन problem क्या है, जब आप professional grade code लिखेंगे, तो अकेले तो लिखेंगे नहीं, आप लिखेंगे code साथ में, तीन लोग और लिखेंगे, चार लोग और लिखेंगे, अब suppose करिए, किसी ने हर जगे comma लगा, semi-colon add कर रखा है, जावस्कृट में, किसी ने नहीं कर रखा, तो जैसे git में, जब सब चीजों को merge करोगे, तो इतने conflicts आते हैं, जिसकी कोई हद नहीं, तो इसलिए team का same page पे होना जरूरी है, कि किस तरह की formatting रखी जा रही है, हम two spaces यूज़ कर रहे हैं, या four space यूज़ कर रहे हैं, तो ये सारा communication होना बहुत जरूरी है, अकसर अगर आपकी team में कुछ professionals हैं, जिनको 15 साल का experience है या कुछ है, वो इस तरह की communication advance में करता हैं, ताकि सब लोग अच्छे से काम करें, अब suppose करिए एक branch आपने लिए, आपका editor क्या करता है, सब जगे four spaces add कर लेता है, एक किसी की branch में सब जगे two space है, अब same file इतने हजार conflicts कैसे change करोगे, तो इसलिए prettier extension का होना important है, सिर्फ extension नहीं VS code का, prettier की settings भी add करनी पड़ती है, per project basis पे, तो इस इसको इस तरह से install कमी किया जाता है, पर ठीक है, हम भी करी लेते हैं इसको install, तो prettier को copy कर लेते हैं, आते हैं यहाँ पे, और prettier को install करते हैं, तो यह लीजे, लेकिन obviously बात है dev dependency है, तो dash d के साथ यह prettier install कर दो, अब क्यों ज़रूर ही है, यह आपको पता लग गया है, ऐस सच हैं, दो-तीन फाइल हैं, आपको अपनी तरफ से add करनी पड़ती है, इसका कोई और option नहीं है, आपके पास में, manually ही add करनी पड़ती है, कई बार VS Code कुछ extension आते हैं, जो help कर देते हैं, बर ठीक है, हम अभी नहीं जा रहे हैं, उसमें हम अभी basic करते हैं, तो एक हमारा जो extension है, sorry, जो file है, वो है dot prettier और RC, at the end of the day, आपको क्या करना है, dot prettier RC, यह क्या होती है, यह सारे के सारे prettier की configurations है, कि किस तरह के prettier के आपकी, क्या क्या चीज़े कर रहे हैं, मैं आपको बताता हूँ कुछ चीज़े, वैसे तो आपको यहाँ पर documentation वगरा जब आप पढ़ोगे, इसकी GitHub व आपको add करना है, तो यह सारे options मिलते हैं, एक बार मैं आपको options लिखके दिखाऊंगा, तो आपको भी समझ में आ जाएगा, कि किस तरह से करते हैं, ignoring codes, यह भी हम सारे देखेंगे, किन-किन code को ignore करना है, और integrating with linters, किस तरह से linting वगर लगानी है, तो अभी मैं basic आपको बता करना चाहते हो, एक और option होता है, यहां पर bracket spacing, कितने bracket की spacing, कि bracket लगने के बाद space आना चाहिए नहीं, तो हम उसको भी true कर देते हैं, आपकी team के उपर है, आप कैसा पसंद करते हैं, कैसा रखना चाहते हैं, सबसे important जो मैं बात कर रहा था, tab width, ताकि पूरे project में tabs same रहें, मैं 2 آगया है, next क्या चाहिए, semi's चाहिए कि नहीं चाहिए, मतलब semi colon चाहिए नहीं चाहिए, तो ठीक है जी, यह भी हमें चाहिए, और क्या लगात सकते हैं, तो और हम लगा लेते हैं, यहां पर एक और option होता है, trailing comma, trailing comma, मतलब जैसे हमने यहां पर लिखा, यहां परने कोम न प्रोजेक्ट का सेट अप और यह सब रखूँगा, अब अटोमेटिकली क्या होगा, प्रिटियर यहाँ पे आप जब लेफ्ट बॉटम में क्लिक करोगे, तो प्रिटियर को अपने आप मिल जाएगा, कि अच्छा ठीक है, प्रिटियर है, कई बार प्रोजेक्ट रिस्टार् इसके लावा एक और फाइल बनती है, लास्ट लास्ट, यह लास्ट है, एक और फाइल हमको बनानी पड़ते है, जिसका नाम है प्रिटियर इगनोर, जैसे गिट इगनोर होता है, वैसे प्रिटियर इगनोर भी होता है, प्रिटियर इगनोर, अभी प्रिटियर इगनोर क्य करता है हमेशा कबाड़ा करता है तो मुझे पसंद नहीं है तो किसी भी तरह की ENV file को मत देना है specifically भी mention कर देता हूँ .env भी मत करना और .env related जो भी और file है .sample या जो भी मैं कर रहा हूँ तो वो सब मत करना प्लीज तो मुझे वहाँ पर शांती दो थोड़ी सी तो यह हो गया basic अब आपको चाहिए कि नहीं यार मुझे और भी चाहिए तो आप और भी अपनी files add कर सकते हो जैसे मैं कुछ अपनी vs code की settings भी रखता हूँ ताकि आपको easily पढ़ने में आसानी हो सारा का सारा तो vs code की settings को मत छेड़ना node modules के अंदर तो बिलकुल भी भूल के भी मत गुसना जैसे वो लिखेवे है node modules को कभी नहीं छेड़ा जाता है तो node modules यहाँ पर दिख दीजे और मैं कुछ भी अगर distribution related कर रहा हूँ तो distribution related भी मत करना अब इसकी भी files generator मिल जाते हैं ऐसा कुछ नहीं है जो मैं आपको unique बता रहा हूँ सब जगे होता है बट यह होगे हमारा basic configuration कि किस तरह से prettier और यह सब setup किया जाता है अब आप देख रहे हैं code लिखना तो start नहीं करा है setup बट यह एक बार ही लगता है time कि हमने package.json में dev dependencies तो करी development की setting तो करी अभी तक लेकिन हमने कोई dependency तो install नहीं करी ना हमार पास express है ना mongoose है आएगा आएगा बहुत कुछ आएगा सिर्फ वही नहीं वैसे जादा नहीं हम कोई 7-8 dependencies के साथ ही काम करेंगे ऐसे आँक बन करके dependencies नहीं भरेंगे बट अभी हमार पास prettier setting हो गई है पूरी तो अब हमार पास बनता है कि prettiers का सारा का सारा code push कर दे तो हम इसको stage कर देते हैं add prettier config configuration ठीक है इतना message भी ठीक है commit कर देते हैं और changes को push कर देते हैं यह सारे changes मैं highly highly recommend करता हूँ आप भी अपने local पर या जहां पर भी आप इस settings कर रहे हैं please इनको करके देखेगा इनको करने से आपको बहुत कुछ professionally पता लगेगा किस तरह से चीजे होती है क्या क्या काम होता है तो हमने उमीद है हमारी prettier settings वगरा सब कुछ यहां पर add कर दिये तो अभी तक हमारी repository के अंदर काफी काम हो गया और ठीक ठाक चल रहा है मामला अभी ठीक है अब next video में क्या करेंगे code लिखेंगे models का नहीं जी अभी नहीं लिखेंगे अभी professionally जवाब आ रहे है तो अभी आपको और सिखाना पड़ेगा कि professionally किस तरह से errors handle होती है API response क्या होता है उन पे क्या क्या चर्चा होती है तो वो सब भी तो बाते करनी पड़ेगी ना इतनी जल्दी थोड़ी ना होगा अब देखें पता भी नहीं लगा और almost हमारा 40 minute का वीडियो हो गया है काफी बड़ा हो गया है तो अभी के लिए हम इतना ही करते है ताकि आपको एक पता लगे कि basics इस तरह से था ये सारा काम हो गया है काफी idea आपको लग गया है कि अच्छा प्रोफेशनली इसलिए time लगता है इसलिए professional approach बोलते है professional approach कुछ नहीं जी आगे हमें problem ना हो आगे team में काम कर पाएं इसलिए सारी settings है और कुछ भी नहीं है तो चलिए मिलते हैं आपसे next video के अंदर इंतजार रहेगा आपसे मिलने का next video में हम देखेंगे कि और किस तरह से production grade settings होती है reusability का जो concept है कि modular code लिखो और reusable लिखो वो concept मैं आपको अच्छे से समझाऊंगा backend में और उसको real world में कैसे use करते हैं वो भी मैं आपको दिखाऊंगा उमीद करता हूँ comment का target आपने complete कर दिया होगा और अगर आपको इस professional grade series को push करना है तो please please एक humble request है linkedin पे share करिए videos को क्योंकि जितना आप linkedin पे share करेंगे उतना लोग इसके बारे में जानेंगे उतना और जादा मैं in depth जा पाऊंगा वरना क्या है देखिए चार लोग अगर से देखने आ रहे तो उतना मज़ा नहीं आता लेकिन उसी के जगे अगर 4,000, 4,000,000 लोग देखने आ रहे तो बड़ा मज़ा आता है कि यार और in depth जाओ और लोग को सिखाओ demand है इस चीज़ की तो please share करिएगा और डरिएगा मत कि बाकी लोग सीख जाएंगे वो तो सीखेंगे पर आप already better सीखें और share करिए, community में share करने से कभी नहीं डरना चाहिए, चलिए मिलते हैं आपसे अगले वीडियो के अंदर हाँ जी ओके, फिर से एक शुरुआत करते हैं, देखिए हिम्मत का काम यह नहीं है कि वीडियो बनाना है वीडियो तो बना ही देंगे, वो तो बना नहीं है हिम्मत का काम यह है कि आपने आदा वीडियो हिंदी में बना दिया आदा वीडियो इंग्लिश में बना दिया है और फिर आप वीडियो देखे कहते हैं आप कुछ नहीं हो सकता, इसको डिलीट करो, फिर से रिकॉर्डिंग करेंगे, तो फिर से फाइल्स रिसेट करी है, फिर से रिकॉर्डिंग कर रहे हैं, लेकिन पढ़ाएंगे उतनी ही मन से, उतनी ही श्रद्दा से, और बस थोड़ा सा ये कहेंगे आप से कि कमेंट्स में जरूत होती है तो इस वीडियो का टार्गेट है हमारा 500 कमेंट्स चलिए शुरू करते हैं यह सब छोड़के है हां जी कैसे हैं आप सभी स्वागत है आप सभी का चाय और कोड में और इस वीडियो के अंदर हम जानेंगे डेटा बेस कनेक्शन के बारे में लेगे डेटा बेस कनेक्शन एक बहुत important चीज़ है जब भी आप कोई भी project बना रहे हैं और किस तरह से डेटा बेस कनेक्शन कर सकते हैं क्या क्या problems आती है क्या क्या issues आते हैं और उनको कैसे कैसे handle करना है यह सारी चीज़े जब आप देखेंगे जानेंगे तब एक production level पे डेटा बेस कैसे connect हो था बट मैं आपको फुल एक walkthrough देना चाहता हूं ताकि आप भी professionally database connect कर पाएं यह project अगर आपके 2,5,000,000 लोग भी use कर पारें तब भी आप उसके अंदर सेम तरह से database को connect कर पाएं securely अच्छे से ठीक है तो सारा हम सीखेंगे तो इसके लिए हम जो database use कर रहे हैं वो है mongodb औ और आपको mongodb install करने के लिए नहीं कहूंगा वैसे आप चाहें तो कर सकते हैं उसको भी docker से भी install कर सकते हैं fullfledged भी install कर सकते हैं हम जो database use करेंगे वो online रखावा है website पे mongodb के और जाहतर professional grade जो databases है वो वहीं पर रखे होते हैं वहीं से काम हम लेते हैं तो उसी के साथ हम क तो comment target मत भूलेगा इस वीडियो के लिए especially काफी जरूरत है इस वीडियो में और हां thank you इस बात के लिए भी हमारे 1 lakh subscriber हो गए है 100,000 तो thank you so much उसके लिए भी आप सभी को चलिए अब screen share करते हैं और journey start करते हैं हमारे 2 lakh subscriber की तो उस journey के लिए first video है यह तो सबसे पहले तो हमें क् है कुछ नहीं MongoDB की एक sub service है जहां पर यह online database देते हैं और sign up वगरा बहुत easy है इसके अंदर pricing बहुत अच्छी है इनकी pricing बढ़ी interesting है इननने इसलिए market dominate कर रखा है यह MongoDB Atlas क्या देता है आपको shared database देता है completely free और इसी same database को आप upgrade कर सकते हैं professional usage के लिए यानिकी $57 per month और भी plans pricing है इनकी जिसमें और भी देख सकते हैं आपके आपको backup भी चाहिए यह बीचे वो भी चाहिए हमारे जो भी काम आएगा वो हाएगा share database हम $0 per month से start करेंगे और उमीद करता है eventually आप CK57 पे भी जाए क्योंकि सिर्फ free use करने से कोई progress नहीं आती है मैं चाहूंगा कि किसी दिन ताकि आपको आपका code अपग्रेड हो आपका project अपग्रेड हो ओके तो sign in करने के लिए बस sign in पे क्लिक करिए और Google GitHub जिससे आपका मन करें जिसमें आपका account है उससे आप कर लीजे मेरे पास एक demo account है जो मैं almost सभी में use करता हूं उसको मैंने फिर से refresh कर लिया है completely deleted है आपको य आपको यूट्यूब के लिए ही majorly use करता हूं तो इसको यूट्यूब पर क्लिक कर दीजे next पर क्लिक करिए अब यहाँ पर project owner हाँ जी हम ही है project owner click create project पर क्लिक कर दीजे कई account जो है MongoDB Atlas के वो यहीं से start होते उनके अदर by default वो एक project बना के देते हैं बट आपका हो तो भी अच नेक्स नेक्स ही करना है बस यहाँ पर क्लिक करते हैं create और उसके बाद यह बोलेगा कि आपका database कहां deploy करूँ अब देखे कई options हैं obviously बात है हम free वाला ही choose करने वाले है AWS provider हम use करेंगे आपको AWS के account की जरूत नहीं है इसके लिए MongoDB खुद handle करता है वो सब मैं चाहूंगा कि मेर बनाम दीजे और क्लिक कर लेते हैं create पे अब यह क्या करेगा MongoDB behind the scene जा रहा है AWS के पास और आपका database वहाँ पर पूरे जितने इसके software से जो requirement है connection strings जो बनानी है वो सारी आपके लिए automatically create कर देगा अब हम क्या करेंगे यहाँ पे कि यह सब तो हो गया create अब हमें चाहिए connection तो create हो गया MongoDB ने तो कर दिया मुझे भी तो इस database से connect होना है तो उसके लिए username password तो लगेगा तो यहाँ पे username अभी इसने दे रखा है कि आपके पास username हितेश है password मैं क्या करता हूँ हितेश 123 यूज कर लेता हूँ क्योंकि जब तक आप देखोगे तब तक obvious ही बात है मैंने delete कर द होना है यह मैं आपको दुबारा से भी बताऊंगा कि अगर यह मिस हो गया तो कहां से add करिए अभी हमें क्या करना है 0.0.0.0.0 slash 0 पे हम database अतना पूरा यहां पे allow करेंगे कि इसको allow करो आप add करना तो हम इसको entry को add कर देते हैं तो यह वाली add हो गई अब यह जो IP address है यह obviously ब close कर दीजे अब यहां पे congratulations तो go to overview अब क्या है कि मेरा database से connect हो गया है अब हो सकता है आप में से कुछ ने यह कुछ step miss कर दी हो तो मैं आपको यह भी बताना चाहूंगा कि इन steps को आप दुबारा से कैसे कर सकते हो क्योंकि हो सकता है आपका यहां पे आया हो cluster 0 और यह सब आप delete हो गया हो सब कुछ तो हो सकता है delete हो गया हो हो जाता है कोई दिक्कत नहीं है आप क्या करिए सबसे पहले तो allow करिए देखिए mongodb में enter करने के लिए specially atlas से दो चीजे चाहिए कि आपके ip address allow होना चाहिए कि आप access कर पाओ और आपके पास correct id password होना चाहिए और आपके पास of digital ocean की कोई machine चलाई हो तो production grade जो settings होती है उसमें कभी भी हम फिर से बोल रहा हूं दियान से सुनियेगा कभी भी हम allow access from anywhere नहीं करते हैं कुछ cases में testing वगरा के लिए करना हो या कुछ देखना हो तो temporarily कुछ IP allow कर देते हैं 6 और 10 hours के लिए but most of the cases आप देखोगे अभी मैं allow access from anywhere करत दिया उसके अंदर और इसके अंदर बोल देता हूं मैं allow all access और इसके बार लिख देता हूं caution क्योंकि यह नहीं करना चाहिए था बट जब आप deployment में हो personal account हो तब चलता देखिए तब इतना तो allow है इतनी liberty तो दी जाती है इस access को complete status को होने में जादा time नहीं लगता है hardly 60 seconds 90 seconds बस इतना ही लगता है तब तक हम चलते हैं हमारे database access पे यहाँ पर obvious ही बात है एक user मैंने बना लिया है अगर आपने miss कर दिया हो तो वापिस से आप दुबार से add new user करके अपना password लिखेगा id username और password जो भी आपको लिखना है उसके बाद मुझे built-in role के अंदर select करना है एक role ज जो कि सारे database का access ले सकता है तो इसी से काम चला लेंगे network access हमारे पास हो चुका है सारा active है अब जाना है आपको database के अंदर अब database से जब आप connect करेंगे तो आपको एक मैंने बताया था IP address अला हो गया username password मिल गया है लेकिन एक string भी चाहिए होती है तो आप connect पे जैसे click करेंगे तो आप database कैसे connect करना चाहते है अलग-अलग options है मोटी-मोटी बात ही है कि सब में आपको string ही मिलती है most of the cases और वो ही हमें चाहिए जैसे for example compass पे click कर लो जिस मैं भी मन करें और यहाँ पे आपको जो इस string दिखाई दे रही है यह string ही है जो मुझे चाहिए और जिससे मैं connect कर प database तो obviously बात है सब कुछ uninstall हमने कर दिया है क्योंकि हमारे second attempt है बट अब मैं आपको बताता हूं कि किस तरह से database connect किया जाता है लेकि database connect करने के लिए सबसे पहले तो environment variable में जाईए और जो जो आपको environment variable लगेंगे वो हमें use करना ही पड़ेंगे जैसे कि obviously बात है हमने देखा थ तो हमें port हम access देते थे तो मैं भी चाहता हूं कि port 8000 पर हमारी application चलेगी तो port लिख दीजे अब मुझे next चाहिए mongodb का uri तो mongodb underscore uri अब देखे लिखना ज़रूरी नहीं कि uri हो अगर आपका मन करता है मैं url लिखूंगा url लिख दो कुछ problem नहीं होने वाली variable का नाम है superman हितेश जो रखना है रखो कोई problem नहीं आएगी अभी के लिए मैं url लिख देता हूं जो जादा better name है उसके बाद मैं जाता हूं यहां पर और इसको करते है copy यह हो गया है copy और यहां पर आके इसको कर दो paste अब obviously बात है अभी मैं मेरा password यहां पर add कर रहा हूं जो कि है हित हितेश 123 जो आप देखोगे जब तक तो change हो चुका होगा और आप अपना use करिएगा मैं आपको क्या करता हूं इसको save कर लेता हूं और copy करके यह सारी की सारी चीज़े मैं आपको sample में भी देता हूं ताकि आपको भी करना हो तो कर लेना अब obviously बात है हितेश 123 तो आप नहीं लिख सकते हो इसकी जगे आप क्या use करो your password तो अपना password use करना अब कई बार यहां पर मैंने देखा है problem हो जाती है अगर password के अंदर special characters होते हैं तो कई बार मैंने देखे हैं वो issues होते हैं कई आपके stack overflow वगरा वहां पे भी इस तरह के देखे जाते हैं अच्छा एक चीज़ ध पता हूँगा ओके दो काम तो हमारे हो गए है कि हमाने यह database setup वगरा कर लिया है online और यह environment variables को भी पता है अच्छा इतना तो ठीक है अब क्या चाहिए अब source open करिए सबसे पहले तो मैं क्या करूँगा मेरे एक database का नाम होना चाहिए और वैसी बात है नाम होना तो अच्छी तो मैं क्या करूँगा इस constants file में जाके database का नाम लिख लेता हूं और इसको export कर देता हूं ज्यादा कुछ खास है नहीं बस एक नाम ही लिखना है क्योंकि मैं इन चीजों को constants में रखना चाहता हूं थाकि कभी future में change करना हो तो ऐसे नहीं कि 50 जगे जाके change कर रहे हैं एक ही तो इसका नाम video tube रख देते हैं आप चाहो तो youtube रख देना आपका चाहो मन करे तो खुद का नाम रख देना या फिर चाय और code रख देना यह मैंने कर दिया save ठीक है अब मेरे constants देखे इसको environment variable में इसले नहीं डाला क्योंकि ये कोई system specific variable नहीं है ये मेरी सिर्फ application के database का नाम है इसले मैंने इसको constant में रखा है अब ये totally आप पे depend करता है आप इसको environment variable में रखना चाहते है ये constant में रखना चाहते है मुझे लगता है ये कोई इतना sensitive नहीं है मैं इसको रख सकता हूँ या पे मैं चाहूं तो अपने ports को भी ही रख सकता हूँ तो भी ठीक रहेगा बट अबी के लिए इतना ही करते है कि इतना ही discussion ठीक है कि हमारे पास इतने variables के नाम है अब देखे अब सबसे एक और जरूरी चीज़ जिसका हम पहले कर लेते हैं discussion कि कैसे हम इसको approach करने वाले हैं तो database connection जो होता है वो दो-तीन तरीके से हो सकता है दो ही major तरीके हैं और हम दोनों index file के अंदर रख दूँ और जैसे ही वो function मतलब index file मेरी load हो जो function में मैंने database connection का code लिखा है उसको तुरंती execute करा दूँ एक approach तो यह है और दूसरी approach है कि मैं कोई db नाम का folder बनाऊ उसके अंदर एक connection का जो भी मेरा function है उसमें लिखूँ और फिर मैं मेरे index file में उस function को import कर वा और वहां execute करा हूँ अगर कहीं separately सारा code लिखोगे तो code clean होगा distributed रहेगा modular code रहेगा जो की better professional approach है अगर आप चाहो तो आप यह भी कर सकते हो कि simply सारा index में रख देते हैं और वहीं execute करा लेते हैं तो दोना approaches में आपको बताऊंगा इससे क्या थोड़ा सा हमारा code practice भी होगा कु सबसे पहली चीज हम जो करेंगे कि database का connection यहाँ पे कैसे करना है ओके तो इस first approach का हम use नहीं करने वाले हैं बट फिर भी मैं आपको बता देता हूँ किस तरह से होगा अच्छा एक चीज और यहाँ पे हम क्या करेंगे कि app भी use करेंगे इसको हम थोड़ा सा बाद में लेके आ आते हैं तो एक हमारे पास में actually में NPM package है जिसको हमें use करना ही करना पड़ेगा जिसका नाम है .env क्योंकि देखिए ओवेसी बात है अब सारी चीज आप environment variable से load कराने वाले हो तो .env तो चाहिएगा चाहिएगा यह तो must have package है weekly downloads इतने जादा है कि ओवेसी बात है आप भी impress ह कि काफी लोग use करते हैं इसका भी एक problem है कि require syntax को कैसे handle करना है क्या करना है वो भी आपको बताऊंगा बट मोटी मोटी बात यह है भी कि हमें .env तो लगेगा इसके अलावा mongoose लगेगा ही लगेगा उसमें कोई option ही नहीं और express भी लगेगा आपको यह तीन package हमें लगेंग तो तीनो package लेके आते npm install mongoose express और .env तो यह लीजे तीनो package हम लेके आये एक बार package.json में देख लेते हैं पैकेज आये की नहीं आये जरूरी है देखना ठीक है जी dependencies में हमारे पास आ गये है .env mongoose express सब आ गये है ठीक है अभी के लिए हमारा काम चल गया .env पे मैं सबसे end में बात करूँगा अभी के लिए हमारे पास आते है index.js पे अब देखे सबसे जरूरी काम मेरे लिए जो है वो है सबसे पहले mongoose क्योंकि mongoose ही है जो database से connect करेगा अब mongoose किस तरह से database से connect करता है तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो आपको एक ही line में मिल जाएगा mongo goose.connect और यह database का URL दे दो अब इसने यहाँ पे localhost वाला URL दे रखा है हम इसकी जगे अपना atlas वाला URL दे देंगे बस इतना ही तो काम है लेकिन अभी actually में कहानी complete नहीं हुई है इस कहानी को complete करने के लिए पहले आपको और हमें बात करनी पड़ेगी थोड़ी सी देखें डे database से जब भी आप बात करने की कोशिश करेंगे तो problems आ सकती है problem आ सकती है इसका मतलब try catch में wrap करो बहुत ही better approach है ठीक है देखो try catch लोगे या फिर क्या लोगे या फिर promises भी ले सकते हो क्योंकि error आई तो हहाँ पे भी handle हो जाती resolve rejects है तो दोना मैसी एक तो लेना ही लेना यानि की database दूसरे continent में रखा है पर सर हमने तो अभी Mumbai में रखा है अपना database हा लेकिन हो सकता है आपका code base US के अंदर रखा हो या फिर हो सकता है internally कुछ time के लिए आपका database Mumbai की जगे हो सकता है Bangalore चला गया हो दूर तो वो भी है तो database से जब भी बात करोगे time लगता है मोटी ब इहान रखो समझ गए ठीक है तो अब इतनी बात अगर आप समझ गए हैं तो हम चलते हमारे यहां पर और बात करते हैं अब देखिए Mongoose ने तो जो सिर्फ documentation पढ़ेंगे तो कहेंगे सर एक line में database connect हो जाता है बट यह professional approach नहीं है कभी भी database एक line में connect नहीं करना चाहिए तो क् पहली approach में हम क्या करेंगे कि हम क्या करते हैं एक function बनाते हैं तो इसको बोल देते हैं connect db या फिर directly बना लेते हैं सपोस करी इस तरह से कि यह function connect db और यह हमारा function बन गया और यह बन गया और थोड़ा सा professional बनाया जा सकता है कैसे अगर आप में से कुछ लोगों को पता हो तो हमने concept पढ़ा था JavaScript में जिसका नाम था ify यह आपका function है इसको immediately execute कर दो अब हमारा function कहा है यहाँ पे है तो यह लीजे यह हमारा arrow function और यह लीजे arrow function अब arrow function तो immediately execute हो गया है लेकिन हमें क् इसको async कैसे बनाया कुछ भी नहीं यह लीजे async बन गया async इतना सा काम है है कुछ भी नहीं यह बस थोड़ा सा बहतर approach है थोड़ा सा बहतर code है आपको इस तरह के ifys के अंदर एक और professional code में यह दिखेगा कि ifys जातर लोग जब start करते हैं तो उससे पहले एक semicolon लगा देते है तो कई बार problem हो सकती है अब यह जो problem है इतनी common approach है कि लोग क्या करते प्रोफेशनल लोग इफी जब भी start करते हैं semicolon से ही करते हैं तो ध्यान रखेगा कि अगर कोई professional code पढ़ रहे हो तो इस तरह के लोग लिखते हैं अच्छी practices है हमें अभी जरूत नहीं है क्योंकि हमें पता है इससे पहले कुछ भी नहीं लिखाया ओके असिंग का वेट आ गया अब किस तरह से database को connect करोगे वही simple try catch हमेशना ही लगाना है database से जब भी बात करो try catch लगाना ही लगाना है catch part easy है तो catch part पहले handle कर लेते हैं तो हम क्या करते हैं सीधा console.error console.log भी करोगे तब भी कोई तिकत नहीं है एक ही बात है तो हम इसको बोल देते हैं कि साब आपका तो आगया है error ये लिजे क्या error आए है वो भी बता दो तो ये लिजे error बता दिया उसके बाद आप चाहो तो throw भी कर सकते हो error को process exit भी कर सकते हो दोनों तरीके बताऊंगा अभी आपको अभी के लिए ठ process से ले सकते हैं तो back ticks लगाओ variable low और सीधा बोलो इसको process.env और dot जो भी आपने नाम लखा है अब नाम जो रखा है वो तो यहां से देखना पड़ेगा copy paste कर लेते हैं ज्यादा बैटर रहेगा वरना पका है कि मैं गड़बड करूँगा अब ये तो हो गया आपका database connect लेकि के अंदर ये नाम भी तो export किया है तो इसको भी import करा लेते हैं तो इसको import कैसे कराएंगे इसको import करा लेते हैं नाम हमने जी दिया है कैसे भूल रहा है हाज db name ये लीजे नाम आ गया है हमारे पास में तो हम क्या करते हैं इसको simply यहाँ पर जाने के बाद एक slash रखा देते ह एक और variable start कर देते हैं, जिसके अंदर हम लिख देते हैं, db name, यह लिजे, बस हो गया आपका, लेकिन यह तो हो गया database connect, अब database connect हो गया है, तो इसको store भी कर सकते हो, आप चाहो तो किसी variable में, बट एक काम तो 100% करना पड़ेगा, वो है await, अगर await नहीं लगाया, तो कोई फाइ आपको भी initialize कर लेते हैं, जो express से बनती है, तो आप देखोगे, जैसे import express, from express, अभी तो हम नहीं लेंगे उसको, बत मैं आपको approach बता देता हूं, और उसके बाद हम बनाते हैं, const app, जो की बनती है आपकी express से, यह लिजे, तो आपको क्या देखेगा कई बार, कि database जैसे connect हो चुका है, उसकी next line में आपको कई बार listeners भी दिखते हैं, listeners होते हैं app के पास, तो app क्या कर सकती है, on लगा के, बहुत सारे listeners हैं, इसके बारे में भी हम पढ़ेंगे, यह express का part है, तो कई events को listen कर सकती है, उनमें से एक event है, error का event, कि database तो connect हो गया है, बट क्या पता हमारी जो express क कि app है, वो बात नहीं कर पा रही है, बहुत सारे reason हो सकते हैं उसके पीछे, बट इस तरह का कई बर scenarios handle किया जाता है, professional codes में, तो यह लिजे आपने callback लगा दिया, और उसके बाद आपने console lock लिख दिया, कि हमारी application not able to talk to the database, या जो भी error आया है, तो इसको भी error ऐसी लिख दे नहीं है, ठीक है, आप थोड़ा साच्छे से लिख लीजेगा, बस और तो क्या है, यह लिजे error, और इसके बाद आप चाहो तो इसको throw भी कर सकते हो, कि ठीक है, जब बात ही नहीं कर पारें, तो यह लिजे, ठीक है, तो यह काम होगे हमारे पास में इतना, और obviously बात है, यह receive भी तो करना पड़ेगा, यह लिजे, तो यह हमारा हो गया code तयार, और इसके बाद क्या करते हैं, इसी portion के अंदर अक्सर लोग, कि जब ठीक है बात करी पा रहे हैं, तो हम क्या कर देते हैं, app.listen, यह वाला part तो आपको पता ही है, यह तो हमने अपनी backend की series start होते ही app is listening on port, और उसके बाद variable inject कर देते हैं, यह लिजे, process.env.port, तो यह तो होगे हमारा basic basic काम, बट यह अच्छी अप्रोच है, कि आपने अपना पूरा database का connection है, वो एक दम, एक module में लिख रखा है, एक if में लिख रखा है, बढ़ा अच्छा अप्रोच है, कोई दिक्कत वाली इसमें, बट थोड़ा सा क्या है, हमने हमने index file को थोड़ा सा जादा pollute कर लिया, काफी चीज़े इसमें भर गई है, तो यह अप्रोच है, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, बट ठीक है, अभी के लिए हम काम चला लेंगे, अब यह वाला जो code है पूरा, यह code हम करे लेते हैं, और यह लिजे, अब यह code इसलिए comment करा है, क्योंकि यह code भी आपके पास जाए, आप भी इसको पढ़ पाए, अच्छे से देख पाए, क्या यह भी चलता है, नहीं चलता, नहीं चलता, तो कैसे debug होगा, क्या होगा, वो सारा भी आप देख पाए, ठीक है, इतना क continent में है, तो async await भी यूज करा है, तो यह तो हो गई first approach, second approach, जो मुझे जादा पसंद है, उसके अंदर क्या है, कि हम एक अलग से file ले, db folder में, database folder में, connection folder में, कहीं पे भी, वहाँ पे सारा code लिखे, वहाँ से function export करा है, और index file में सिर्फ उस function को import करा है, और उसको execute करने, जा अप्रोच से कर रहे है, professionally कर रहे हैं इसको, बस यह अंतर होता है, experience में और basic code लिखने में साधा कुछ नहीं होता है, ठीक है, चलिए, db के अंदर चलते हैं, तो db के अंदर शायद आपकी एक भी file नहीं बनी होगी, क्योंकि मेरी re-recording है, इसलिए index.js नाम से मैंने file बनाई तो यह लिजे ले आते हैं, mongoose, और इसके लाबा मुझे वो db का नाम भी चाहिएगा, तो भी लाना पड़ेगा, तो इसको import कर लेते हैं, db name को, यह लिजे db name भी हम ले आए, अब यहाँ पे कुछ errors है, जो मैं आपको solve करके अभी दिखाऊंगा, आएगी तब db is in another continent, सबको पता लगना चाहिए, कि जितने भी लोग मुझसे जहाँ पे भी पढ़ते हैं, उनको एक line तो favorite है, कि db is in another continent, दिवाली आ गई है, बहुत फटा के चल रहे हैं बार, ओके, तो चलिए, यहाँ पे चलते है, db connect, अब क्या करना है, database connect होगा, तो problem आ सकती है, त db gb, mongodb connection error, और error भी देख लेते हैं, कि क्या error आई है, तो यहाँ पे हम इसको error कर देते हैं, अच्छा पिछले वाले में हमने throw कर दिया था error, obviously बात है throw कर दिया, तब भी हमारा process exit हो जाएगा, but node.js आपको access देता है process का, तो process आप कहीं पे भी use कर सकते हो, यह node.js के interesting हैं, तो आप क्या process को exit भी करवा सकते हो, जो कि एक method है, अब exit जो है अलग-लग तरीके से हो सकता है, यह आपको पढ़ना है कि exit में और क्या-क्या है, मैं भी exit कराना चाहता हूँ 1 से, अलग-लग process के exit codes हैं, आप चाहो तो यहाँ पे देख सकते हो कि और क्या-क्या code है यहा करोगे तो आप देखोगे कि overload से exit हुआ है, कि आप को number codes वगरा, तो आप इनके बारे में और पढ़ सकते हो कि node process failure से हमने exit करा, इसलिए 1 लिया है, तो इसके बारे में पढ़िएगा थोड़ा सा, आपको अच्छा लगेगा और पढ़के, exit 1 भी है, exit 0 भी है, और भी numbers है, ज connect क्या करना है, वो ही अपने back text लगाओ, और आजाओ अपने first variable पर, कि variable कहां से लाएंगे, process, process, हाँ जी, process.env.copy-paste करेंगे, जी हम तो, copy-paste करने के लिए हमें जाना पड़ेगा environment पर, हाँ जी पक्का, copy-paste करने में कोई शरम नहीं, infect करना ही चाहिए, यहां तो मैं recommend करत हो, क्योंकि अकसर ही देखा गया है, कि environment variables के इन में छोटी सी mistake होने से, कई बार problems आ जाती है, 15-20 minutes लग जाते हैं, resolve करने में, debug में, तो यह तो हो गया हमारा basic, database का नाम भी देना पड़ेगा, तो ठीक है, यह लिजे, एक और variable inject कर दिया, और इसके अंदर दे दिया, dvName, व उस object को आप जो नाम दीजे, दे सकते हैं, यही एक JavaScript के अच्छी बात है, कि आप जो चाहिए नाम दे सकते हैं उसको, और वो उसको handle कर लेगा, तो यह connection instance के अंदर हमारे पास में response आ रहा है, कि connection होने के बाद, जो भी responses को हम hold कर सकते हैं, अब आपके उपर है, अभी हम यहा देते हैं, back text यूज करते हैं पहले तो, एक नई line पर हम लिखते हैं, mongodb connected, और उसके बाद एक दो exclamation लगा देते हैं, just for fun, और उसके बाद db host, और db host कहां पर है, यहां पर, अब आप variable inject कर सकते हो, तो यह लिजे हमने variable inject कर दिया, उपस, ऐसे नहीं, कर ली braces, यह लिजे अब inject करने के बाद क्या करा, हमने लिया एक connection instance, इस connection instance को एक बार console log करा के देखेगा, आपको बहुत अच्छी knowledge मिलेगी किसके अंदर क्या-क्या है, क्या नहीं है, यह जो चुट-चुट assignment देता हूं, उनको comment section में लिखते दिया करो, ताकि जो कोई और भी देखे तो इसको इसके अंदर बहुत सारे आपको object मिल जाएंगे फर्दर, एक मिलता आपको connection और यहां से host, तो आपका जो पूरा MongoDB का URL है, जहां पे connection हो रहा है, वो ले ले, अकसर ही इसलिए कराया जाता है, ताकि अगर गलती से मैं कहीं production की जगे किसी और server पे connect हो जाऊं, क्योंकि database जो ह हो गया हमारा database का connection, ठीक है, सारा काम अभी तक तो ठीक ही लग रहा है, अब क्या करो आप simply, यहां पे जाके इसको बोलो, कि इसको export कर देते हैं, export default ही कर लेते हैं इसको तो, क्योंकि और कुछ है भी नहीं इस फाइल में, और connect DB गे लिजे, तो database बन गया है, और connection भी import हो गय नहीं है, अभी मुझे na app से और उन सबसे कोई मतलब नहीं, अभी मुझे सिर्फ और सिर्फ database connection चाहिए, तो मैं क्या कर सकता हूँ, सीधा यहां पे आके इसको बोल सकता हूँ, कि मुझे क्या करो, यह connect DB है इसको import करा दो, और इसको execute कर दो, अब ना technically तो हमारा काम हो जाना था, बट आपने notice किया होगा, कि हमने सब की बात करी यहां पे, express की हल किसी बात करी, काम में नहीं ले रहे अभी, mongoose की तो खूब बात करी हमने, कि किस तरह से database connection होना चाहिए, बट यह .env की बात नहीं करी, तो .env क्या है, कि हम क्या चाहते हैं, यह जो file है ना, इसकी यह सबसे important line है, as early as possible in your application, import and configure.env, क्योंकि यह environment variables हैं, तो हम क्या चाहते हैं, कि जितनी जल्दी हमारी application load हो, उतनी जल्दी सारे environment variable हर जगे available हो जाने चाहिए, ताकि अगर main file में available हो गए, तो उसके बात क्या है, आपने db के अंदर index file लिखी है, कहीं और भी use करें, तो सब को उ उसी में हम कोशिश करते हैं, कि वहीं पर हमारे environment variable load हो जाए, अब किस तरह से यह बोल रहा है, कि आप क्या करो, यहाँ पर एक use करो, यह require.env config, और इसको आप use कर लो, तो copy करो, और सबसे पहले आओ आओ यहाँ पर index file के अंदर, क्योंकि इसी को तो run करने वाले हो, और सबस तो यह .config है न, इसके अंदर भी एक object लगता है इस तरह से, और आप यहाँ पर लिख सकते हो path, और उस path के बाद आप एक path दे सकते हो, कि मेरा path क्या है, कि मेरे home directory के अंदर ही env है, यह proper syntax है, बट जिस बारे में मैं चर्चा कर रहा था, कि दिक्कत क्या है, कि यह require statement, यहाँ hopefully उमीद है कि जो नए node के versions आएंगे, dotenv package के version आएंगे, उसमें permanently solve हो जाएगा, बट अभी के लिए कैसे resolve करते हैं, देखे फिर से बोल रहा हूँ, यहाँ तक होने के बाद आप इसको run कर सकते हो, completely run होगा, कोई issue नहीं है, okay, समझ मैं आया, बट अगर आपको और improved version लिखन इस code का, तो इसको कर दो comment, comment इसलिए छोड़ रहा हूँ, ताकि आपको मिले, आप क्या कर सकते हो, import और इस .env को import करा सकते हो, .env from .env, लेकिन अभी चलेगा नहीं, अभी कैसे नहीं चलेगा, क्योंकि इस .env को config भी करना पड़ता है, तो .env को लेके हम इसको config भी कर देत ठीक है, इतना काम हो गया, आप देखें, mongoose यूज नहीं कर रहे है, db name यूज नहीं कर रहे है, तो हटा दो ना इसको, जब यूज ही नहीं कर रहे है, और ये same line में ले आते हैं, ठीक है, अभी तक इतना काम हो गया, लेकिन क्योंकि ये जो चीज है ना, ये बड़ी ही recently introduced की गई है, कि आप .env को भी इस तरह से, in fact अगर आप इसके documentation में जाओगे ना, तो आपको कहीं ऐसा option नहीं दिखेगा, हर जगे या तो ये import syntax दिखेगा, ये जो import syntax है, अभी तक इनके documentation से लेके कहीं पे भी available नहीं है, ये वाला, but आप, sorry, import वाला syntax, require वाला तो है, पर आप क्या कर सकते हो, इनको हम एक experimental feature के थुरू हम इसको use कर सकते हैं, कैसे करेंगे, देखे, package.json में जाईए, और जहां पे भी आपने ये dev script लिख रखे, यहां पे आप क्या बोल सकते हो इसको एक, कि एक experimental feature यूज करना है, please करने दो, तो dash r flag लगा के, आप यहां पे अपने environment variable directly load करा सकते हो, environment variable slash config, तो आपकी सारी configuration load हो जाएगी, लेकिन, क्योंकि eventually future में तो यह काम यही हो जाएगा, ताकि आपको हर जगे नहीं करना पड़े, और यह ध्यान रखेगा इस बात का, कि config environment load हो रहा है, लेकिन problem यह कि अब भी इसको हम ऐसे use नहीं कर सकते हैं, तो क्या करना पड़ेगा, एक experimental feature use करना पड़ेगा, तो dash dash, experimental, और json dash modules, अब इसकी spelling उम्मीद है, मैंने सही लिखियो, दिख तो सही रही है, ठेक है, तो यह हमने लिखा experimental feature, काम वही हो रहा है, और सारी मोटी मोटी बात वही है, बस इतना सा है कि यह चीज हो जानी चाहती, अब यह सारी हम कहानी से लिए कर रहे है, क्योंकि मुझे यह जादा पसंद है, कि यह क्या है कि consistency बनाता है code के अंदर, और अपना काम हो रहा है, अभी सिर्फ हम database connect कर रहे है, ना हमारे पास कोई express की app है, ना कुछ है, हमारा काम चल रहा है, अब मैं आपको दिखाता हूं कुछ छोटे मो देखें, प्रॉब्लम को पढ़ते हैं, इसने कहा कि यह जो DB है, इसको मैं import नहीं करवा पा रहा हूं, ES modules के import statement में, अच्छा ठीक है, DB को import नहीं करा पा रहे हैं, DB कहा import कर रहे थे हम, इसको भी देख लेते हैं, DB हम import कर रहे हैं, यह हमारे DB है, इसको हम index file में import कर रहे हैं, तो import तो हो जाना चीए था, यह एक common issues आता है, कई बार आप backend के projects वगरा में, किस तरह से आपकी configurations हैं, कई बार JavaScript configurations भी add होती है, ताकि automatic यह काम हो जाए, बट अभी नहीं हो पा रहे हैं, तो यह इस तरह कि अगर कभी problem आये, तो क्या करो, सबसे पहले अपने import statements चेक करो, अब अभी भी problem वहीं है, db slash index, index तो आगया है, यहाँ पे, देखे, errors को read करना सबसे important है, अकसर लोग यहीं भाग जाते हैं, मेरे तो error आगई, मैं तो जा रहा हूँ, अरे error को पढ़ोगे नहीं, तो solve कैसे करोगे, errors को पढ़ो, अच्छी तरह से देखो, क्या problem आ रही है, ऐसा common issue जो आप सब जगे देखोगे, कि कई बार extension important होता है, तो जैसे आप index.js देखोगे, इसको हमने save करा, अब मैंने load करा, तो देखो मेरे पास next error क्या है, कि इस बार file का नाम change हो गया, constant, तो technically मेरी यह problem solve हो गई है, अब problem क्या है next, यह नहीं problem आई है, कि आपकी db तो मैंने load क yes मैंने जैसे लिखा, तो hopefully अब यहाँ पर हमार पास आजान चीए, तो जैसे मैंने यहाँ पर देखा, क्योंकि node-mon है, auto-reload कर रहा है, तो मैंने देखा, अब मेरे सारे errors resolve हो गए है, और मेरे पास जो node है, वो अपने experimental flag में भी चल रहा है, by the way, मेरा node version 19.3 है, अगर आपका 20 है, तो शायद आपको experimental flag हटाना पड़े है, या कुछ देखना पड़े, मैं देख लूँगा अगले वीडियो से पहले, बट इतना काम हमार पास है, तो हमें जो message मिला, वो यह मिला, कि dbmongo connected, तो technically हमने successfully database connect कर लिया है, अब database failure भी तो करा के देखें, कि क्या क्या errors आती है, वरना कैसे समझ में आगा, तो environment variable में जाओ, और हितेश 123 की जगे, या जो भी आपने password लिका है, उसकी जगे 1234 कर देते हैं, save कराते हैं, और देखते हैं क्या हुआ, तो obviously बात है, environment variables में जब भी कुछ change करोगे, तो आपको manually restart करना ही पड़ेगा, mongodb कुछ नहीं कर पाएग तो कितना important है उन errors का भी लिखना, तो mongodb connection error, या फिर आप में लिख सकते है, mongodb connection failed, तो अब मुझे पता है कि इस तरह की language मैंने इस वाली file में लिखी थी, तो यहाँ पर कोई issue है, एक बार इसको वापिस से हम देखते हैं, कि अपकी बार क्या error आया हमारे पास में, mongodb connection failed, तो आपकी जो language है, error की language, हम अक्सर क्या करते है, try catch का, यह जो catch वाला part, इसको कुछ भी लिख देते है, फटा फट, बट professional codes में, ध्यान रखा जाता है, कि अच्छा, इस तरह की error मैंने यहा लिखी थी, तो अच्छा, यहाँ प्रॉब्लम आ रही है, तो यहाँ पर मैं debugging debugging करूँ, इस code को देखने के बाद, अब मैं क्या-क्या import कर रहा हूँ, यहाँ पर उस पर debugging करता हूँ, तो दो चीज़े import हो रही है, यहाँ पर एक तो db, और एक process.env, पहले मैं देखूंगा db properly आ रहा है, db तक तो हम पहुँचे ही नहीं है, तो मैं एक step back लोगा, फिर जाँगा मैं mongodb uri पे, क्या यह सही है, फिर obviously बात है environment variables पर जाँगा, ओ मेरे id password क्या properly है, क्या यहाँ पर मैंने कहीं additional slash तो नहीं लगा रखा, कहीं मैंने कुछ और तो add नहीं कर दिया, तो फिर इस तरह से debugging की जाती है, तो debugging के क्या tutorials नहीं होते है, वहाँ पर सिर्फ एक बहुत rare चीज लगती है, जिसका नाम है common sense, और इतना असान नहीं है, हर आदमी को time लगता है, मुझे भी 2-3 दिन दिर लगते है, उस common sense पे पहुँचने में, तो बहुत easy नहीं है, बढ़ हाँ, याद रखेगा environment variable जब भी होंगे, तो आपका कुछ नहीं कर सकते हैं, आपक यहाँ पे नहीं, एक बार यहाँ देख लेते हैं, कि sample में कुछ रखा तो नहीं है, मैंने sensitive, your password है, ठीक है, चलेगा, आप चाहें तो यहाँ पे यह भी रखवा सकते हैं, कि app कहां run हो रही है, वो सब भी हम करेंगे, क्योंकि अभी हमने express तो use ही नहीं करा है, तो इसको हम changes क stage करा देते हैं, और इसको बोल देते हैं, connect to Mongo Atlas, और यह हमने करा दिया commit, और इसको कर दिया push, और अब एक छोट इसी हम यहाँ पे चर्चा कर लेते हैं, जो कि जरूरी हमें, ओके यह तो हो गया push, सारा काम, देखें हमने बड़ी आसानी से यह सीख लिया, कि MongoDB को connect कैसे किया जाता है, अब किसी भी application में connect करें, यह जो knowledge है, यह transferable knowledge है, आप चाहिए Django में काम करें, चाहिए PHP में, चाहिए Ruby on Rails में, यही एक फरक होता है, प्रोफेशनली चीजों को handle करना, जो लोग कहते हैं कि एक बार experience आ गया, तो सब जगे experience आ जाता है, अब आपको पता है कि जब प्रोफेशनली डेटावेस को कैसे handle करना है, और क्या-क्या multiple तरीके हो सकते हैं, जिससे आप multiple code base पढ़ पाऊगे, तो अगर कभी आप open source project में कभी contribute कर रहे हो, या फिर आप किसी और का project पढ़ रहे हो, जो आपके colleagues हैं, किसी नहीं कंपनी में गए हो, तो आपको इतनी problem नह होगी अब उनका source code या code base समझने में, क्योंकि हमें एक-एक line का in-depth meaning पता है, हमें पता है, एक-एक inch हमारे project की code की कि किस तरह से work करता है, किस तरह से नहीं करता है, वो भी हमें पता है, तो काफी हमारा अच्छा session रहा ये, almost 40 minute हो गया, पता हैं लगा कब, बात एक बात हमें कमेंट साते रहते हैं, आजकल मेरा part-time real scroll करना नहीं है, कमेंट स्क्रॉल करना है, क्योंकि बड़ी motivation मिलती है उससे, तो आज के लिए बस इतना है, चलिए मिलते हैं आपसे अगले वीडियो के अंदर, और तब तक के लिए चाय पीते रहिए, code लिखते रहिए, और बिलेग इस वीडियो का हमारा target बहुत ही छोटा सा है, सिर्फ 200 comments का target दे रहा हूँ, ये वीडियो comparatively बाके वीडियो से थोड़ा सा छोटा भी होगा, बट इन topics का separate होना जरूरी है, ताकि आप एक बार में एक चीज़ पे focus करके थोड़ा सा documentation पड़ पाएं, अभी भी हम full-fledged coding zone में नहीं जा रहे हैं, अभी भी हम setup zone के अंदर ही है, कुछ और चीज़े होती है, जो professional code base में setup की जाती है, और जितने भी आप professionally code देखेंगे, चाहे GitHub पे देखेंगे, या company में जाके जब आप काम करेंगे, तब भी आपको इसी तरह का code base setup देखेगा, तो हम उसको एक step further लेके जा रहे हैं, कि किस तरह से custom error के लिए classes define की जाती है, किस तरह से और क्यों custom API responses के लिए classes define की जाती है, और ये सारा काम कैसा होता है, थोड़ा बहुत हम middleware को भी touch करेंगे इस वीडियो के अंदर, जादा नहीं, थोड़ा सा ही करेंगे, और थोड़े से और packages install करेंगे, ताकि और हमें सहूलियत रहे काम करने के अंदर, बस इतना ही हमारा इस वीडियो का task है, तो बिना किसी देरी के फटाफट से चलते हैं, अपने code base पे और comment का target मत भूलेगा, वो बहुत important है, आजकल थोड़ा सा target लेट पूरा करवा रहे हो आप लोग, शायद आपके exam चल रहे हैं जैसे ऐसे मैं code कर रहा हूं, इसके अंदर वो सारा का सारा available कराता भी जा रहा हूं मैं साथ की साथ, तो अब एक एक करके steps पे चलते हैं कि कैसे कैसे काम होगा, क्या क्या होगा और क्या क्या हम करने की कोशिश कर रहे हैं, तो देगे सबसे पहले ताब हम क्या करेंगे, source को open करते हैं, अभी तक हमने थोड़ा बहुत काम index में किया है, हमारा database connect हो रहा है, तो ठीक है, उससे तो हम खुश हैं काफी, लेकिन app.js अभी तक empty है, तो obviously बात है, app.js के अंदर भी हम express वगरा को include कराना चाहते हैं, तो express तो आपने already, जो मैंने starting के वीडियो बनाया थे, उसमे एक app बना लेते हैं, अब इस variable का नाम app काफी common है, इसलिए रखा जाता है, वैसे तो इसका नाम आप कुछ भी रखिए, कोई ऐसी दिक्कत वाली बात है नहीं, बट common नाम है, तो हम भी ओ common चीज़े को follow कर लेते हैं, और ये बनेगा अपने express से, एक methods के through सारी properties उसमें transfer होती है, और उसके बाद आप export कर देते हैं इस app को, तो मैं इसको export कुछ इस तरह से कर देता हूँ, आपका जैसे मन करें कई लोग default express को export करते हैं, कोई इस तरह से करते हैं, कोई खास इसमें अंतर वाली बात है नहीं, आपको जैसा ठीक लगए आप कर दीजे, ठीक है, इतना काम तो हो गया हमारे app का, कि हमने app बनाई और हमने यहाँ पे इसको export कर ली, लेकिन एक छोटी सी चीज और होती है, कि आपने जैसे यह app export कर ली, क्योंकि अब इस app के पास super power है, तो आपको index के अंदर यहाँ आके, जैसे db connect होंगे, तो actually मैं यह जो हमने db जिस तरह से file लिखी है, हाँ जी, यह आपको common चीज दिखेगी, काफी professional code bases में, तो जैसे हमारा database connect हो जाए, तो उसके बाद आप यहाँ पे dot then कुछ लग सकते हैं, और dot catch भी रख सकते हैं, कि ठीक है database connect हो गया है, अब dot then में कुछ successful रख लेते हैं, catch में कुछ errors handle कर लेते हैं, तो यह तो हो गया ह हमारा error, कि ठीक है, अगर error आ रहा है, तो इस तरह से handle करो, और यह लिजए हमारा code base, तो इसके अंदर console log कर देते हैं, db connection error ही है, यह obviously, तो mongo db connect failed, connection failed, जादा ठीक रहेगा, और उसके बाद एक दो exclamation भी लगा देते हैं, और उसके बाद error भी display करा देते हैं, ठीक है, यह त then के अंदर भी आपको एक callback मिलेगा, यह लिजए then के अंदर भी callback मिल गया, अब यहाँ पे क्या है, हम इस app का use करेंगे, और इस app के अंदर हम क्या करेंगे, listen करेंगे, तभी तो हमारा server start होगा, अभी तक server start का हुआ, अभी तो mongo db connected हुआ, बट हमारी application ने उस database का use करते ह शुरू नहीं किया था, तो उसके लिए हम क्या करते है, app.listen, और obviously बात है, कौन से port पे listen करेंगे, उसके लिए process.env.port हम use कर लेते हैं, और अगर port नहीं मिला है, तो हम को ए default port भी देते हैं, कि 8000 पे run करो, यह चीज़े हमने पहले भी discuss करी थे, आपको यहाँ दो, तो first हमा आप production पे code डालेंगे, वहाँ पे आपका code crash होने से, उसके बाद हमें चाहिए callback, यह लिजे callback, अब इस callback में क्या करना है, एक console.log message करना है, बस इतना सही है, अब आप backtix के अंदर करते हैं, यह जैसे भी आप करते हैं, यह आपके उपर है, backtix use करके, मैं यह आपे simple लि port, अब यहाँ पे आप चाहें, तो इस port को यह सारी चीज नहीं, एक variable में भी डाल के hold कर सकते थे, कि या तो 8000 प्रिंट हो जाए, यह process environment, आप समझी गए है, मैं क्या कहना चाहरा हूँ, तो अब इतना कोई खास जरूरी है नहीं, इस बात का महत्व की, आप यहाँ पे क्या लिख रहे हैं, कैसे variable लिख रहे हैं, आपको समझ में आना जरूरी है, line by line, copy paste थोड़ना करना है, अब यहाँ पे जो मैंने एक last वीडियो में एक छोटी सी चीज डिसकस करी थी, कि app.listen से पहले कई बार errors के लिए भी listen करना चाहते हैं, तो यह काम मैं आप पे छोड़ता कि आप अपनी app के अंदर यह वाला code मुझे पता है, आप खुद से ही लिख पाएंगे, इतने छोट-छोटे assignments में देता रहूंगा आपको, ताकि आप अपना code base और improve करो, यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, एक event के लिए listen कर रहे हैं, error और simply इसका message print कर रहे हैं, तो आपको अग documentation पे भी जाएंगे, और API reference में mostly आप रहेंगे, 5 में, 4 में, जिसमें भी आप रहें, mostly same ही है database के यह पूरे API calls, तो आप जादा तर रहेंगे एक request के अंदर, एक रहेंगे response के अंदर, कि request में कब-कब data कैसे आ रहा है मेरे पास, उसको मुझे handle करना है, और response के अंदर कि आपक side में कर लेते हैं, कि request के अंदर हमारे पास क्या क्या option है, मैं request के अंदर base URL मांग सकता हूँ, body मांग सकता हूँ, cookie, hostname, IP, तो almost काफी information में ले सकता हूँ, इन में से दो चीज़े जो सबसे जादा हम पढ़ेंगे, वो है एक तो आपका request.params, URL से जब भी कोई data आता है, वो mostly request .params से आता है, उसको params ही बोलते हैं, तो कई बार आपने देखा होगा URL के अंदर होता है question mark, search equals और फिर कोई term, तो वो सारे parameters किस तरह से handle करते हैं, उसको हम समझेंगे request.params में, एक आपको मिलेगा request.body करके, तो request.body में क्या अलग-अलग तरह से data आ सकता है, forms में आ सकता है, तो उसके लिए भी हमें थोड़ा सी activities या configuration बोल लो, कि configuration करनी पड़ती है, और हमारा काम हो जाता है, अब अच्छी बात यह है कि जैसे मैं request.body करता हूँ, तो मुझे instruction देता है, कि आप इस तरह से अपना body parser वगरा use कर सकता है, तो यह documentation थोड़ा सा पुराना है, आजकल securely cookies store करी जाती है, user के browser के अंदर, और कैसे उसको read किया जाता है, लेकिन यहाँ पे एक line लिख रखी है, कि when using a cookie parser middleware, अब cookie parser तो एक NPM का package है, बट यह middleware क्या चीज़ है, इस पे भी थोड़ी सी चर्चा बनती है, तो यह दोनों चीज़े हमें क्या है कि install करनी पड़ेगी, यह cookie parser, और अगर आपको याद हो, तो मैंने कुछ टाइम पहले एक video बनाया था, how to connect backend with frontend, वहाँ पे मैंने course की काफी अच्छी चर्चा करी थी, cross origin resource sharing भी अपने आप में एक बड़ा problem है, जिस तरह से backends handle करते हैं, तो यह दोनों package हमें लगेंगे, और इन दोनों पे हम बा popular है, कुछ जादा ही popular है, इतने अगर weekly downloads है, जो constantly change हो रहे हैं, तो obviously बात है, इसी तरह से आप cookie parser use करते हैं, वो भी मैं आपको बता दूगा, हम यह require syntax नहीं हमें import syntax यूज़ कर रहे हैं, तो एक तो cookie parser लगेगा, एक हमारा जो package हमें लगेगा, वो है course, course क्या करता है, हमें settings करने देता है, जितने भी हमारे cross origin resource sharing है, उसके लिए, यह भी बड़ा easy है, इतना जादा कुछ नहीं है, बस app.use, अब एक चीज़ ध्यान रखेगा, जब भी आप middleware यूज़ कर रहे हैं, most of the time आप app.use के थुरू करते हैं, अभी तक हमें देखा था app.get, app.post, यह सब तो होत हैं, और यह दोनों package install करते हैं, package.json open कर लेते हैं, अपनी ताकी पता रहे हैं, यहाँ सारे packages आ रहे हैं सही से, तो हम install करते हैं, तो npm install, एक तो हमें लगेगा cookie parser, cookie parser, और एक लगेगा course, cross origin resource sharing, अगर course में अभी भी आपको problem है, तो please मेरा एक वीडियो है, इसी channel पे, how to connect your backend with frontend, हो सकता है, आपको backend ने आता हो, हो सकता है, आपको frontend ने आता हो, बट एक overview idea आपको मिल जाएगा, कि किस तरह से course configure होता है, किस तरह से proxies configure होती है, अच्छी knowledge होनी चाहिए, सारे developers को, तो यह दो package हम install कर लेते हैं, और फिर देखेंगे इन दोनों का usage कैसे होता है, ठी section level तरीका यही है, ओके, तो यह तो हमारा काम हो गया, अब दोनों package install कर लिए हैं, तो दोनों को बिला लेते हैं, एक तो बिला लेते हैं, अपना course को, और course बात है, course से ही आएगा, तो यह लिजे course आ गया, और एक हमने cookie parser भी कर रखा है, तो cookie parser को भी ले आते हैं, अब cookie parser अलग अलग तरह से आता है, आप चाहो तो इस तरह से भी import करा लो, कुछ लोग cookie dash parser करते हैं, मैं usually यही prefer करता हूँ, ठीक है, तो यह हो गए हमारे cookie parser और इस सारे, ओके, इतना काम तो हमारे पास हो गया है, कि यह ठीक है, values आ गई है, लेकिनको configure कैसे करना है, यह configure सारे होत use, यह जो use method है, यह सारे के सारे middleware या configurations के लिए use में आता है, तो app.use, अब आप definitions या उसमें देखेंगे, तो simply यहाँ पर course लिखके इस तरह से कर देता है, और majorly इस तरह से configure हो भी जाता है, जादा कोई दिक्कत नहीं है, बट further आप इसको अगर documentation पढ़ेंगे, course का जाके, तो आपको दिखेगा कि ठीक है, major काम तो हमारा हो गया, लेकिन अगर आपको कोई settings वगरा करनी है, तो course के अंदर आप settings कर सकते हैं, जैसे यहाँ पर course के जो option है, वो अपने आप में एक object है, और इसका आप origin define कर सकते हैं, कि ठीक है, मेरा backend है, मैं front end में किस-किस जगे से request accept क कर रहा हूं, और किसे तोड़ना करेंगे, अपना जो front end है, उसी को भी तो बात करने देंगे, वरना कोई भी आएगा, बात कर लेगा हमारे backend से, option success वगरा, यह बहुत सारे हैं, तो जितना आप पढ़ेंगे, उतना आप कर सकते हैं options, मैं आपको कुछ दो-एक options बता देता ह कि कौन-कौन सा origin आप अलाओ कर रहे हो, और अकसर यह origin अलाओ होता है, usually process.env. और यहाँ पे course का origin रखा जाता है, ताकि हर जगे change ना करना पड़ेंगे, तो हम यहाँ पे लिख देते हैं origin, अब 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 विसी बात है, यह define तो करा नहीं है आपने अभी, तो course origin मैं copy करता ह हूं यहाँ पे, environment file में जाके और यहाँ पे define करता हूं, मैंने मेरा mongodb का जो मेरा variable है, उसको enter करके काफी नीचे कर दिया, क्योंकि बार-बार expose होता है, मेरा password मैं नहीं चाता वो हो, तो course origin, आपको दिखेगा, कई लोग इसको ऐसे star रख देते हैं, कि ठीक है, कहीं से भी request चलेगा, obviously बात है, अच्छी बात नहीं है, आपको सिर्फ specifically mention करना चाहिए, आपका URL जहां से आ रहा है, वरसल की app से आ रहा है, कहीं और host की आ है, बट अभी के लिए ठीक है, इतना चला लेंगे हमका, इतनी भी बुरी बात नहीं है, तो अब इसको copy कर लेते हैं, और क्यो credentials क्या क्या allow करने हैं, इस तरह के और भी options आपको मिल जाते हैं, credentials में true कर देता हूँ, ताकि credentials भी allow, by the way आप इन पे click करके देख सकते हैं, और क्या क्या options हैं, क्या क्या use में आ रहा है options, किस तरह से ये काम करता है, ये भी आप देख सकते हैं, ये मैं छोटा सा आपके लिए एक exploration के लिए, वैसे documentation में आपको यहां सारा मिल जाएगा, कि किस तरह से क्या क्या options हैं, हर एक option का क्या role है, white listing के बारे में भी पढ़ेंगे, तो आपको अच्छा knowledge मिलेगा कि किस तरह से क्या है, बागे सब कुछ यहां mention है, आपके इतना भी काम नहीं आएगा, कि क्या क्या चल रही है, URL से भी data आएगा, कुछ लोग JSON में data भीजेंगे directly, कुछ request body में भीजेंगे, form वगरा submit करेंगे, तो कुछ का direct form आएगा, कुछ का JSON में form आएगा, तो उसके लिए कुछ settings लगती है, कुछ best practices भी लगती है, अब JSON का मतलब यह थोड़ना है कि unlimited JSON ही आने दूँगा एक limit बनाऊंगा भाई, इससे ज़्यादा JSON मत दो, server crash थोड़ी ना करना है, best practices, security practices, यही सब होती है, तो एक तो हम लगाते है, app.use, क्यों, configuration करनी है, middleware set करना है, middleware क्या होता है, इस पे भी बात करेंगे अभी, तो हम क्या कर सकते हैं, आज कल directly express के साथ, आप JSON को इस तरह से configure कर सकते हो, कि मैं JSON को accept कर रहा हूँ, मेरे इसके अंदर, अब इसके अंदर भी further, options मिलते हैं आपको, यह पढ़ नहीं पढ़ते है, express पे जाके, एक जो सबसे common option आपको दिखेगा, वो दिखेगा limit का, कि कितनी limit आप accept करना चाहते हो, अब usually देखिए, अपने-पने पे depend करता है, आपके server powers up पे, मैं 16 के भी लिख देता हूँ, आप 20 के भी लिख दीजे, आप 10 के भी लिख दीजे, बट यह options अकसर आपको production grade files में दिखेंगे, अब पहले क्या होता था, express इत्ती आसानी से आपके यह JSON files अगरा नहीं ले पाता था, आपको body parser use करना पड़ता था, अग क्योंकि body parser का जो काम है, express के अंदर, अब जितने version से उसमें by default है, बट कई code base में आपको body parser दिखेगा, मल्टर भी हम use करेंगे, आगे जाके, अभी मैं उस पे बात नहीं करना चारा है, क्योंकि एक separate video रखेंगे, मल्टर से हम file uploading configure करते हैं, क्योंकि JSON कर लिया, सारा data कर लि अब क्या है कि सिर्फ इतना ही नहीं है, ये तो आपने form भरा तब हमने data लिया, अब मुझे एक और configuration करनी है, कि जब मेरे पास URL से data है, वो भी तो चाहिए, अब URL से जब data आता है तब थोड़ा सा issue होता है, थोड़ा सा issue क्या होता है, जैसे आप कभी Google पे search करें कुछ भी, तो आप देखेंगे, URL में जब data जाता है, जैसे मैं search करता हूँ, हितेश, चौधरी, तो आप देखेंगे, URL में जब भी data जा रहा है, तो देखेंगे, कुछ URL उसको हितेश, प्लस चौधरी कर देते हैं, कई जगे आप देखेंगे, कि ये हितेश, percentage, 20 और चौधरी हो जात तो उसके लिए एक configuration करनी पड़ते हैं, तो वापिस से app.use करना पड़ेगा, आपको एक configuration अकसर लोग जो courses वगरा हम बताएंगे न, वो speedly बताते हैं, ये लिख दो, ये लिख दो, बस हो गया, मैं आपको एक एक चीज का reason बता रहा हूँ, कि वो सब क्यों होता है, इसलिए क्या है, इसमें भी कुछ options आप चाहे तो दे सकते हैं, वैसे तो इतना भी कर दोगे, तो भी काम हो जाएगा, as such कोई जरूत नहीं है, लेकिन क्या करते हैं, एक और यहाँ पर keyword देते हैं, जो कि extended, extended में क्या होता है, कि आप objects के अंदर भी objects दे पाते हो, तो और level पे आप nested objects दे सकते हो, बस इतना ही मतलब होता है, वैसे most of the cases में आप extended objects यूज नहीं करने वाले हो, तो यहाँ पर कुछ नहीं लिखोगे, तो भी चलेगा, बद बता देता हूँ, कई code bases में होता है, limit यहाँ पर भी option है, आपके पास कि ठीक है limit, हम वही 16KB की limit यूज कर लेते हैं, अगर जरूत पड़ी, तो बाद में change कर देंगे, आप चाहें तो इसको constant में भी ले सकते हैं, अगर आपको लगे नहीं आर यह limit में सब जगे same रखना चाता हूँ, और मेरा code base बहतर करना चाता हूँ, तो और, देखें, यह code bases और अलग-लग files में चीजों को रखना उसी तर अंदर, मैं express की एक और configuration लिखना चाहता हूँ, जो कि है static, static कुछ नहीं करता, कई बार हम कुछ files, folders store करना चाहते हैं, यह PDF IE मैं मेरे पास store रखना चाहता हूँ, या images IE मैं मेरे ही server में store रखना चाहता हूँ, तो एक public folder बना देते हैं, कि कुछ public assets हैं, कोई भी access कर लो यहा जिसका नाम है, यहां पर public, अब public ही नाम रखना जरूरी नहीं है, यह एक folder का नाम है, मेरे यहां पर देखेंगे, तो एक public नाम से मैंने folder बनाया था, जिसके अंदर temp है, और फिर मैंने git keep रखा था, तो यह इसी काम के लिए रखा था, कि कुछ भी अगर ऐसा asset होगा, जैस का काम सिर्फ इतना सा है, कि मैं मेरे server से, जो user का browser है ना, उसके अंदर की cookies access कर पाऊं, और उसकी cookies set भी कर पाऊं, तो उसकी cookies पे मैं crud operation basically perform कर पाऊं, क्योंकि कुछ तरीके होते हैं, जहां से आप secure cookies user के browser में रख सकते हो, उन secure cookies को सिर्फ server ही read कर सकता है, server ही उसको remove कर सकता ह तो यह बड़ा अच्छा process होता है, और सब जगे production grade app में use है, उसके लिए क्या करना पड़ता है, उसके लिए कुछ नहीं करना पड़ता है, वापिस से app.use क्योंकि configuration है, और उसके बाद हम कर देते हैं सीधा सीधा यहां पे, कि उसके अंदर क्या करो, एक cookie parser, जैसे course था वै अब वापिस मैं आपको लेके चलता हूँ अपने हमारे keyword, पुराने keyword पे जो की है middleware पे, हाँ जी middleware पे हम चर्चा कर रहे थे, तो middleware देखिए क्या है, इतना जादा भी कुछ complex चीज नहीं है, मैं आपको basically एक overview दे रहता हूँ, कुछ diagrams के थुरू, ताकि आपको हमेशा के पता लग जाए कि किस तरह से ये काम होता है, तो हम क्या करते हैं, अपने react वाले folder पे चल लेते हैं, एक diagram बनाना है कहीं पर बना लो, ओके, तो यहाँ पर हम चलते हैं, एक diagram बनाते हैं, यहाँ पर basic सा, ओके, इतना zoom ठीक है, तो अब हमने देखा है कि actually में होता क्या है, process इ request लिखने के बाद actually में होगा क्या, वो response कैसे जाएगा, तो उसका अगर आपको code ध्यानों कुछ इस तरह से लिखा जाता है, तो उसका basic basic overview बता देता हूँ, किस तरह से होता है, क्यों और कहां पे हमारा middleware use होता है, तो सबसे पहले क्या होगा, आपका एक client होगा, वो एक URL ह हिट करा है, suppose करिए Instagram, जो कि हमने पढ़ा भी था, तो Instagram जैसे ही आपने URL हिट करा है, तो उसका process क्या होता है next, उसका next process होता है, कि मैं आपको बताऊंगा, कि अगर आप इस URL पे आते हो, तो क्या करो, तो मैंने एक लिख रखा है, कि मैं आप से क्या करूँगा, एक request, मेर प response.json, या फिर response.send, जो भी आपको response send करना है, वो आप send कर देते हो यहाँ पे, और जैसे suppose करें मुझे हिटेश send करना है, तो यह मैंने एक response send कर दिया, अब यह तो है बड़ा ही straightforward process, कि एक मेर पास URL आया, request आई, और मैंने उसको handle करके भेज दिया है, बट मैं कुछ process करवान चाहता हूँ, क्योंकि URL पर request तो बहुत सारी आएगी, क्या आप उस response को लेने के लिए capable हो या नहीं हो, हो सकता है, आपने login ही नहीं कर रखा हो, तो कुछ ना कुछ बीच में check करना पड़ता है, उस बीच की checking को ही middleware बोलते हैं, हाँ जी, बस इतना ही काम है उसका, तो क्या इसको बोल देते हैं, simple सा कि आप check करो, तो यहाँ पर मैंने लिख दिया, check if user is logged in, तो बस, अब हमारा क्या होगा, अब हमारा जो यह response आप भेज रहे हो, उससे पहले एक checking हो जाएगी, क्योंकि हम अमारी compute power क्यों use करें, compute power use करने से पहले हम क्या करेंगे, simple सा एक checking लगा दे तो ही मैं आपको response बेज रहा हूँ, अब यह checking बहुत तरह के हो सकते हैं, logic बहुत तरह के हो सकते हैं, और जरुरी नहीं कि आप एक ही middleware लगाएं, हो सकता है, आप multiple middleware लगाएं यहाँ पर, तो हो सकता है, एक और checking करना चाहते हो आप, तो कुछ और checking भी हम यहाँ पर लगा सकते हो, तो एक request के बाद इस admin पर जाएगा, फिर इस पर जाएगा, अब इनको लगाने का sequence होता है, वह हम sequence भी आगे देखेंगे, कि जैसे sequence में हम लिखते है code, उसे साब से इसके बाद यह check होता है, अब एक चीज़ और मैं आपको बता दू, यह जो अभी तक हम पढ़ते response तो हमें पता है, request जो भी आया हमारे पास, response हमें पता है, कि जो भी response हम भेजने वाले हैं, यह जो next है ना, यह next क्या होता है, अगर आपने next यूज़ कर लिया, इसका मतलब यह है कि आप middleware के बारे में बात कर रहे हैं, क्योंकि middleware next जो है ना, एक सिर्फ flag होता है, यह सिर् और समझ में आएगा आपको, हम अगले वीडियो में लिखेंगे वाला code, बट मैं आपको थोड़ा सा general information दे रहा हूँ, इसके पास भी next है, यह क्या करेगा simply, आपको बोलेगा कि अच्छा, अपना काम तो हो गया, अब next पास कर दो, तो final जब next यहां पे पास होगा, तो यह थोड़ा सा हम और कुछ बनाना चाहते हैं, उसके बारे में भी आपको थोड़ा सा aware करवाते हैं, अब देखे, एक important चीज जो हमने यहां पे देखी है, कि हमारे पास database का यह इस तरह से हम कर रहे थे हैं, अब देखे, database से जब भी आप बात करेंगे, तो obviously बात है, दो चीज हमें हमेशा ध्यान रखनी थी, कमेंट्स में बताएगा कौन सी दो चीज़े हैं, तो एक तो चीज यह हमेशा इसमें time लगता है, तो असिंक वेट आता ही आता है, इसका कोई इलाज नहीं है, दूसरी चीज हमें try catch लगाना ही पड़ेगा, क्योंकि problem हो सकती है, अब आपके क्योंना हम बार-बार, क्योंकि देख की database से बात करने वाले हैं, user के controller में करेंगे, videos के controller में करेंगे, अताहा बात करेंगे database से तो, तो हर बार इतना syntax लिखना, जबकि एक common चीज है, इतना wrapper हर बार ही लिखना है, तो क्योंना में एक utility file बना लूँ, जो मेरी help कर दे, और इस तो इसको भी हम बना लेते हैं, usually utilities में बना लेते हैं, आप चाहें, तो service में बनाईए, utility में बनाईए, आपके उपर है, इतना कोई खास problem वाली बात नहीं है, तो right click करके एक नई file बनाते हैं, मैं दोनों तरह से आपको सिखाता हूँ, इसके अंदर कैसे होता है, तो इसको ह हमारा method है, arrow function में बना देते हैं, और इसको export कर देते हैं, ये लिजे, export async handler, ये हो गया हमारा मोटा मोटा काम की async handler इस तरह से होता है, अब हम जो async handler use करेंगे, वो वाला use करेंगे हम promises वाला, just a general choice हमने ले ली, but try catch भी तो हो सकता है, हाँ जी, try catch भी हो सकता है, तो मैं आप आपको दोनों बताता हूं किस तरह से होंगे, एक हम comment कर देंगे, बट आपकी knowledge के लिए दोनों, ताकि आप परिशान न रहें कि अरे इतना सारा काम ऐसे भी होता है, क्या ये तो हमने try catch से तो सिखाया नहीं था, usually एक ही पर बात होती है, ठीक है, तो किस तरह से, मैं एक और इसको दो मिनेट के लिए comment कर देता हूं, और यहां पर हम लिख लेते हैं at the end पे, क्योंकि हम वैसे भी इसको comment करने वाले हैं बाद में, तो आप कुछ इस तरह से लिखते हैं, const async handler, ये रहा हमारा async handler, और ये एक function बनेगा, तो ये लिजे एक function और ये आपका function बन गया, अ functions जो की functions को as a parameter भी accept कर सकते हैं, या फिर उसको return कर सकते हैं, तो वो as a variable की तरही treat करते हैं, और कुछ नहीं होते है higher order function, तो हम क्या करते हैं, एक function accept कर लेते हैं, ये लिजे फूंक्शन, हमने अपने parameter में ही function accept कर लिया है, और इस function को हमें execute करना है, तो अब execute यहां पे तो नह यह लिजे, अच्छा इसका थोड़ा सा मैं आपको basic बताऊं कि यह किस तरह से हो रहा है, क्योंकि यह थोड़ा सा line जो है थोड़ा सा confuse कर देती लोगों को, तो मैं आपको step by step बताता हूं, मैंने mostly courses में इसी तरह से बनाया है, तो देखिए हम क्या करते हैं, यह अपना const async handler हम और सबसे basic जो काम करते हैं sync handler में, वो किछ इस तरह से करते हैं, जो अभी तक आपको समझ में आ रहा है, ठीक है, एक आपने लिया basic और काम हो गया, अब इसमें अगर एक function आपको accept करना था, तो यह लिजे, आपने fn लिख दिया या function लिख दिया, इस तरह से काम कर दिया, अब इसी same function को जो आपने लिया है, मैं further down the road, एक और function में pass करना चाहूं अगर तो, तो हाँ बिलकुल कर सकते हो, यह लिजे, यह लिजे, कर दिया आपने, अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है, तो यह लिजे, curly braces लगा के, अब तो समझ में आई रहा होगा, तो हम क्या करत तो यही काम यहाँ पे भी मैं करने की कोशिश कर रहा हूं, जो मैंने आपको steps में करके दिखाया है, वो काम मैं यहाँ पे कर रहा हूं, exactly यहाँ पे, यह लिजे, एक function लिया, उसको further एक और function में pass कर दिया, और उसको async कर दिया, अब इसको मैं comment कर देता हूं, पर जरूरी है, हाँ जी, तो इस async function को जब भी आप run कराते हो, तो actually मैंने अभी आपको बताया था, आपके पास क्या क्या आएगा, जो आपने function pass करा है, उसमें से हम extract कर लेते है, request, response और एक next pass करना जरूरी है, क्योंकि हम sort of middleware भी use कर सकते हैं, हो सकता है कभी, तो यह हमने लि जैसे भी आपको error का response करना है, आप response कर दीजे, usually कुछ इस तरह से होता है, कि response के बाद हम एक status भेज देते हैं, दो तिन तरीके बताता हूं, आपको किस किस तरह से usually काम होता है, इस status भेज दिया आपने, अब status के अंदर आप error code भेज देते हैं, अगर आपके पास user pass कर रहा error code, तो आप सीधा error.code लिख देते हैं, और अगर नहीं pass करा तो, तो 500 pass कर देते हैं, जो भी आपका मन करें, 500, 400, जैसा भी आपको ठीक लगे, उस समय उचित लगे, इसलिए बोलते हैं कि error के अंदर या तो response code आ जाएगा, या फिर हम नहीं आएगा, तो इस तरह से बेज द और फिर आपको जो भी अपना error का message भीजना है, तो मैं एक message craft कर देता हूँ यहाँ पे, और इस error से message उठा लेते हैं, error.message, तो यह हमारा basic code हो गया, तो यह तो हो गया try part, catch, sorry, यह तो हो गया हमारा catch part, try part में क्या करते हैं, कुछ नहीं, async तो बना ही दिया है, तो await करो, औ और जो function आपने लिया है, उसको execute ही तो करना है, वो function हमने लिया, वह अपना request, response और next, अब यह हो सकता है, आपको थोड़ा सा जादा लगे, लेकिन यह काम होता है, हर production grade में आपको यह काम मिलेगा, यह कर कुछ नहीं रहा है, हमने एक wrapper function मना रहा है, जो हम हर जगे use करने वा अब अगर आपके पास promises वाला हो, तब इस code को exactly same code को promises में कैसे convert करेंगे, तो वो भी देख लेते हैं, तो यह हमने इसको uncomment कर लिया, क्योंकि हम यह वाला use करने वाला है, तो इसको कैसे करेंगे, आप देखें, यहाँ पर function लिखिए, या फिर कोई नाम दे दीजे इसको, ज यहाँ पर क्या करता हूँ, async handler directly ही return कर देगा, यहाँ पर तो हम क्या कर रहे थे, कि उसको execute करके try catch से, फिर हम response वगरा कर रहे थे, और execute कर रहे थे, यहाँ पर मैं क्या करूंगा, as it is ही उसको return कर दूँगा promise की format में, तो कैसे इसको करेंगे, पहले return keyword हताते हैं, पहले आप execute कैसे होगा, यहाँ पर भी वही same कहानी, अपना request, response और next आपने लिया, अब इसको इस तरह से handle करने की बजाए, यह लीजे, अब यहाँ पर क्या होगा, आप promise invoke कर दीजे एक manually, और उसको बोलिए कि आपके पास दो option है, promise, जब हमने आपको याद हो, promise JavaScript में create करे थे, तो promise ए catch कर रहे हैं, मतलब fail हो गया है, वहाँ पर तो क्या करेंगे हम, तो कुछ नहीं, एक error ले लेते हैं, और यहाँ पर हम, यह लीजे, next use कर लेते हैं, ताकि जिसको भी आगे और काम करना हो, वो कर पाए अपना काम, यह थोड़ा सा advanced syntax है, मुझे पता है, थोड़ा सा problem करेगा, बट अगर आपकी JavaScript strong है, थोड़ा chat GPT का use करेगा, तो और समझ में आ जाएगा, resolve के अंदर जैसे हम जाएंगे, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, अपना request handler या function, जो भी आपने उसको नाम दिया है, request handler लो, और उसको बस execute कर दो, और सारे parameter ज़रूर पास कर देना, request, response और हमार next, यह हमने कर दिया, अब हो सकता है कि आपको यह वाला syntax नहीं, आपको यह वाला syntax जादा आसान लगे, किसी को यह आसान लगता है, किसी को यह आसान लगता है, लेकिन production grade code में, आपके उपर हमेशा बस नहीं होता है, कि हम तो इसी तरह से जाएंगे, हो सकता है, आपके दू तो ये तो हो गया हमारा काम, कि एक हमने utility function बनाया है, अभी आपको लग रहा होगा क्यों कर रहा है हम इतना फालतो काम, बट यही production grade code का अंतर है, कि इस तरह के काम किये जाते हैं, ठीक है ये जो काम किया मैंने ये extra किया सिर्फ और सिर्फ इसलिए ताकि आपको चीजे समझ मे है, रखेंगे इसको भी यहीं पे, क्योंकि आपको समझने के लिए जादा जरूरी है, बाद में मैं recommend करूँगा आपको कि आप दोनों तरह से try करो, कुछ methods को, अलग-लग files में भी इनको कर लो, वो भी ठीक बात है, तो अभी के लिए हमारा काम हो गया है, कि हमने एक promise invoke किया है, resolve कर लिया है उसको, और यहाँ पे catch ले लिया, reject कर लेना, resolve जैसे भी आपको ठीक लगे, अभी के लिए हमारे पास इतना ही काम है, यह कर दिया, ओके, अभी हम एक और चीज़ पे और थोड़ी सी चर्चा करते हैं, कि देखे, यहाँ पे जब हम error भेज रहे थे, तो obviously बा centralized format में हमें रखना पड़ेगा, कि यहार इतना चीज़े तो हम भेजते ही भेजते हैं हर बार, अब यह सब चीज़े जब आप भेजते हो, इन चीजों का आपको standardized करना है, कि API का error भी में standardized करना चाहता हूं, और API का response भी में standardized करना चाहता हूं, तो थोड़ा सा और हमें code भेजता हूं, फिर में success flag भेजता हूं, फिर में यह लिखता हूं, तो आपको थोड़ी सी आसानी रहेगी इसके अंदर, अब इस बात के लिए हमें थोड़ी सी पढ़ाई करनी पढ़ेगी, पढ़ाई किस बात के लिए आप सर्च करिए बस, node.js API error, तो node.js आपको actually में एक J stack है, बहुत कुछ है, और कफी अलग-अलग तरह की API's, sorry, error files, classes देता है, assertion errors है, testing बगरा में use आती है, range errors है, reference errors, syntax errors, तो काफी तरह के errors को आप handle कर सकते हो, अब इस बात का फायदा उठाते वे, क्योंकि मैंने JavaScript पढ़ी है, मैंने classes भी पढ़े हैं, और मुझे inheritance भी पता है, तो मैं कुछ overwrite करना चाहूंगा, इस methods को, ताकि मेरे पास एक errors जिस तरह से जा रहे हैं, उसको मैं थोड़ा सा और control कर पाऊं, तो यहाँ पे utilities में जाते हैं, और हम पहले सबसे पहले errors को handle करना चाहते हैं, तो मैं इसको लिखता हूँ, यहाँ पे API error, और .js, of course, .js से तो कर इसलिए तो पढ़ा है वह documentation, वरना क्यों ही पढ़ते हैं, और यह हमने class बना ली, अब इस class में मुझे पता है, मेरे पास constructors available है, बट मैं मेरा constructor यहाँ पे बनाना चाहूंगा, ठीक है बना लेते हैं, आपको याद हो, तो javascript मे मैंने काफी चर्चा करी थी, तब कई लोग क तो देगा status code, देना जरूरी है, क्योंकि constructor में ही मांग लिया है, एक मेरे को देगा message कि क्या message मैं pass करूँ, ताकि हर बार मैं construct status code भी pass करूँ और message भी, अगर कोई message नहीं देगा, तो मैं एक safety के लिए बेकार सा message लिख देता हूं, something went wrong, इस message की production grade में बहुत बुराई चलती है क्योंकि ये message कुछ भी नहीं करता है, colon नहीं, equal sign, क्योंकि ये message सबसे ज़ाधा बेकार होता है, ये कोई आपको reference देता है कि actually मैं problem क्या आई, तो इस messages को usually लोग avoid करते हैं, इसलिए यहां लिखा जाता है, और आपको अगर errors भी देनी है, पूरी या multiple errors भी देनी है, तो एक प पर जाके constructor में चीजों को override कर देता हूं, तो देखे, override जब भी करते हैं, आपको पता है, एक तो अपन super call करते ही है, तो ये लिजए super call करा, और super के अंदर हम ये message दे देता है, कि message तो override करना है, अब उसके अलबब आपको जो further और add करने हैं इस constructor में जो की नहीं है, तो आप add कर दो या override कर दो, तो मैं क्या करता हूं, this dot, एक status code को override कर देता हूं, मेरे status code से, तो ये लिजए, जो status code में ने constructor में लिया है, उससे override कर दिया है, आपके कई field होते हैं इसके अंदर, जिसको आप चाहो तो लिख सकते हो, चाहो तो हटा सकते हो, data field को usually null कर दिया जाता है, इ interesting बात यह है कि, सारा ऐसे spoon feeding थोड़ ना होगा, थोड़ा सा, आपको भी दिया जाएगा पढ़ने के लिए, जादा नहीं, थोड़ा सा, और हम message को भी overwrite कर देता है, कि ये रहा हमारा message, इसको भी ले लो please, ये लिजे message ले लिया, और success भी ले लो, this dot success, तो success जो होगी, उसको हम false कर देते हैं, क्योंकि success code नहीं जाएगा, API errors को हम handle कर रहे है, API response को नहीं handle कर रहे है, तो success message हमने false बेज दिया है, अब इसका मतलब ये नहीं कि message जाएगा ही नहीं, message जाएगा, बट उसके साथ जो success flag है, वो automatically अगर कोई detect कर रहा है, तो हमाँ पर false जाएगा, इसके बाद this.errors हमारे पास होते हैं, ये error suggest कर रहा है, बट actually होते errors हैं हमारे पास यहाँ पर, तो हम उस errors को लेके और अपने errors से replace कर देते हैं, लगता है हमने छोटी सी mistake कर दी हाँ यहाँ पर, errors है यहाँ पर, क्योंकि array है यह, तो इसको this.errors को this.errors यह लीजे, ओके तो यह तो हो गया हमारा overwrite, अब इसके बाद क्या करते हैं, छोटा सा code भी लिख लेते हैं, जादा बड़ा नहीं है, बट छोटा सा है, लिख लेते हैं, production grade में लिखा जाता है, इतनी कोई खास आपको जरूत नहीं है, एक छोटा सा if case लिख लेते हैं, कि अगर आपके पास stack है या नहीं है, क लिखा जाता है, तो हम उस stack को भी ले लेते हैं, और फिर क्या होता है, जब हम production में ship करते हैं, तो यह सारी चीजों को हम हटाते भी हैं, इसलिए थोड़ा सा file लिखे जाते हैं, उस पर कभी और बात करेंगे, और अगर stack है, तो stock दे दो, वरना क्या करो, वरना हम क्या करते ह सा code लिखते हैं, error.capture stack trace, हाँ जी, तो इसमें क्या करना होता है, सिर्फ आपको एक तो आपको reference पास करना होता है, यह इसी तरह से लिखा जाता है, documentation में as it is आपको मिल जाएगा, this.constructor, यह लिजे हमने लिख दिया, कुछ नहीं, stack trace के अंदर हमने उसका instance पास कर दिया है, कि या कभी ऐसे, तो आपको और समझ में आ जाएगा, तो हमने किया कुछ नहीं, खुद का आगे जाके थोड़ा सा हमने एक सहूलियत बना लिए, कि हमारे पास API errors आएंगे, अगर तो इसी तरह से आएंगे, तो API error के हमने file एक बना लिए, यह मैं code push भी कर दूँगा, ताकि आ file बना लें, तो आप सोच रहे होंगे कि अच्छा, node.js शायद response के लिए भी भेजता होगा, लेकिन बात यह कि errors तो आपके node में trace हो रहे हैं, लेकिन जो request response का आप काम कर रहे हो, यह core node.js में नहीं कर रहे हो आप, इसके लिए आपने एक framework यूज करा है, जो कि है express, तो express आप को ऐसाच कुछ नहीं देता, लेकिन आप खुद की class बना सकते हो, अभी तो यह extend हो रही है, तो constructor वगरा यूज कर रहे हैं, और उसके super वगरा यूज कर रहे हैं, बट, ओके, यहाँ पर कुछ problem है, शायद हमारा यह वाला variable एक use नहीं हुआ है, errors, ओके, तो एक पर देखते ह यह ऐसे तो नहीं होना चाहिए था, कि हमारे पास यह errors है, और errors use तो कर रहे हैं, इस line को दुबारा ही लिख देते हैं, ओपस, यहाँ पे, यह चोटा सा mistake, अभी दो mistake कर देते हैं, ओके, चलिए, तो वहाँ पे हमारे पास में, अभी तो हम class को extend करके, हम super और यह सब use कर रहे response में इतना जादा काम नहीं है, हमारे पास अभी, क्योंकि इतना जादा कुछ कर भी नहीं रहे, और कोई class extend वगरा हो नहीं रहे, तो बड़े ही basic से बन जाएगी यह class तो, तो इसका नाम लिख देते है, API response, यह लिजए, आपकी एक class बन गई basics ही, इसके अंदर एक constructor define कर दे ताकि जब भी कुछ चाहिएगा, तो हम यही से ले लेंगे सारा का सारा, जब भी आप किसी को भी response बेजेंगे, तो हम इसी class के through ही बेजेंगे, तो at least यह class जब भी बनेगी, तो status code लगेगा यह लगेगा, data भेजना ही होगा user को, हो सकता है, नल रख दें, या फिर data तो जा रख कर देते हैं, चीजों को this.status code मतलब फिल कर देते हैं, तो क्या ही कर रहे है, status code है, और this.data जो है, उसको हम data से फिल कर देते हैं, और क्या है, message है, और success है, this.message, message को message भेज देते हैं, और एक काम करते हैं, यह जो हमारा success आ रहा है, this.success, actually मैं success अभी है नहीं, बट आएगा हमारे पास में, यह लिजे, success, सही लिखा है क्या, लिखा तो सही है, यह लिजे, ओके, तो यह जो success है, उसके अंदर हम क्या भेजेंगे, वो ही अपना status code भी भेज देंगे, अब status code देखे, यह थोड़ा सा एक tricky scene है, status code actually मैं less than 400 ही होना चाहिए, इन status code पे भी बात ह होनी चाहिए, अब यह कर लेते हैं, जादा कुछ है नहीं, API के जितने भी आप servers यह थारे कर पढ़ेंगे, तो server के status codes होते हैं, और यह status code का पता होना actually मैं, overview ठीक ठाक पता होना चाहिए, बस इतना सा ही पता होना चाहिए, यह status code है इसमें informational कोई अगर आप data send कर रहे हो server से, तो उसका status code 100 से 200 के बीच में होता है, अब यह hard and fast rule नहीं है, मैं चाहूँ तो 400 के अंदर भी information भेज सकता हूँ, बढ़ ठीक नहीं रहेगा, यह standard मैं सारे के सारे अपने जो लोगों ने standards बना रखे, best practices बना रखे, उनको मैं avoid करूँगा, इसलिए 500 का error आते, server not respond होता है, client ने कोई गलती करी है, password सही नहीं बेजा, तो हम usually prefer करते हैं उसको 400 से 499 का response बेजे, 400 बेजे, 401 बेजे, usually बड़ी companyों में यह सारे status code कौन सा क्या बेजना है, इसका एक spec sheet मिलती है आपको, memo जिसको बोलते है, तो memo में यह सब आपको दिया जाता है कि इस error code पर ही होता है, अग वो usually आपको API error से ही बेजना चाहिए, तो हम खुद के लिए standard set कर रहे है, कोई ऐसा है नहीं, hard and fast कोई करवा रहा है हमसे, बट हमने set कर दिया है, ओके जी, अभी तक हो गया हमारा काम की ठीक है, आपने इतना सब कर लिया, यह सब हो गया, अभी हमें क्या है कि एक और चीज ह आपके लिए bouncer चल जाए, बट वो बहुत ज़रूरी है, तो मैं आपको इसलिए इन वीडियो को breakdown कर रहा हूँ, अलग-अलग parts में, थाकि आपके पास enough time हो, एक-एक चीज को समझने का, नहीं समझ में आ रहा है, code लो, copy-paste करो, chat GPT पे समझो, एक-एक line पे comment लिखवाओ, तो सारे काम हो गए हमारे पास में, और यहाँ पे हमने discuss करा है majorly utils, utils code discussion, वो ही करा है majorly, utils बोल लीजे, जैसा आपको ठीक लगे, commit कर देते हैं, और इसको भी push कर देते हैं, अब यह जो हमारी पूरी की पूरी चर्चा है, यह सिर्फ और सिर्फ इस बात की है, कि किस तरह से हमने code base लिखा और update करा, जो कि हमें आगे जाके future में help करेगा, यह कोई special काम नहीं कर रहा हूँ, हर production grade में इसी तरह से काम होता है, आपको भी करना ही पड़ेगा, इसलिए बाद में सीखोगे, company में जाके, फिर अपना दिमाग लगाओगे, राते काली करोगे, इस लिखते हैं इतने तो, बट एक ही middleware लिखना चाहता हूँ, ताकि आप उस चीज को समझें, कि कैसे हो रहा है, क्यों हो रहा है, और यह इसी phase पे ही लिखा जाता है, आगे जाके लिखने से समझ में नहीं आएगा, अब आप कहरे होंगे, सर यह लिख तो लिया हमने लेकिन हर चीज की testing, यह console log नहीं है, यह production grade code है, ऐसा नहीं है कि आप जब मर जया है तब test कर सकते हैं, आपको कुछ code लिखना पड़ेगा, कुछ settings करनी पड़ेगी, उसके बाद इनको debug किया जाता है, each process पे, जब हम अपनी APIs लिखना शुरू करेंगे, एक एक controllers लिखेंगे, तब हम उनकी testing कर सकते हैं, इतने setup में अभी testing करने हैं, कोई फायदा नहीं, जैसे जहां testing हो सकती थी, database connection की, मैंने कर दी वहाँ पे, अब इन APIs इन files को use ही नहीं कर रहें, तो testing कहां से करें, यह सिर्फ समझने वाली चीज़े हैं, तो थोड़ा सा matureness के साथ अब आप आगे बढ़ र जाएगा, बट ठीक है, लग गया time, क्या कर सकते हैं, चलिए, मिलते हैं आप से अगले वीडियो के अंदर, हां जी, कैसे हैं आप सभी, स्वागत है आप सभी का, चाय और कोड में, और इस वीडियो का target है, हमारा 333 comments, 3 hours में, हां जी, 3 वाला phase है इस वीडियो के अंदर, तो चलिए, हम continue करते हैं हमारी चाय और back-end वाली series, जाव स्कृट के थरू back-end सीख रहे हैं, ये वाला वीडियो, comparatively काफी आसान रहेगा, देखिए, आसान और क्या tough है, ये सिर्फ और सिर्फ इस बात पर depend करता है, कि आपको कितना percentage familiarity है चीज से, पहली बार पढ़ता है, एकद इंट्रिद्यूस करता है, तो थोड़ा सा difficult लगता, बट इस वीडियो में जादा कुछ खास नहीं है, हम हमारे user model के बारे में चर्चा करेंगे, थोड़ा सा हम हमारे video model के बारे में चर्चा करेंगे, video model के अंदर हम एक special plugin inject करेंगे, जिसका हम आगे जाके use करेंगे, बट क् तक किसी paid course में या कहीं पर भी होते वे नहीं देखी है, तो आपको बहुत ही interesting लगेगा, कि अच्छा इस तरह की production level APIs लिखी जाती है, और इस तरह से database calls होते हैं, अलग level का concept aggregation और बहुत ही standardized है, ये तो करेंगे ही करेंगे, साथ में JWT देखेंगे, ये क्या चीज है, Bcrypt दे पारे में चर्चा करते हैं, comments का ध्यान रखिएगा, बस कि comment का target हमारा पूरा हो जाए, तो मैं आपके साथ पहले तो करते हैं, screen को share, और अब एक एक करके हमारा सारा काम यहां पर हम शुरू करते हैं, कि किस तरह से सब होगा, देखें इसके लिए हमें कुछ files, folders बनाने तो पढ़ेंगे, उसका तो कोई option है नहीं, तो चलते हैं, कहां पे files बनाएंगे, वो सब देखते हैं, हम चलते हैं हमारे models के अंदर, और इस models के अंदर हम नई files बनाएंगे, पहली जो file हम बनाते हैं, उसका नाम रखते हम, user रख लेते हैं, .model.js, अब यह चर्चा में user.js लिखोगे, तो भी वही बात है, बट यह अकसर standard practice है, code base के अंदर, कि अगर आप model लिख ले हो, user.model.js लिख लो, है तो JS file ही, controller लिख ले हो, user.controller.js, तो बाहर से पता लग जाएंगे, अच्छा हैं, इस file में controllers लिखे गए हैं, बाकि असच कोई जरूत नहीं है, आप user. user.js लिखोगे, कोई dot नहीं आ रहा आपको, तब भी आपका काम हो जाएगा, तो एक file तो हमारी हो गए user.js, एक हम video के models के बहरे में भी चर्चा करेंगे, क्यों चर्चा करेंगे वो भी आपको बताते हैं, ये दो ही क्यों pick करें, video.model.js, ओके, तो ये हमारे पास दो model है, अ बहुत कम नजर आ रहे हैं. अरे प्लीज, यहाँ पर आके थोड़ा सा support report दिखाओ, इन stars वगरा को थोड़ा बढ़ाओ, ताकि मुझे पता लगे कितने लोग देख रहे हैं, क्या कर रहे हैं, ना watch में हो, ना stars में हो, कुछ करो, प्लीज इसका. तो, हम यहाँ पर मैंने है, subscription भी है, comments भी है, playlist भी है, likes को वह अलग model बना रखा है, उन पर चर्चा हम करेंगे, लेकिन अभी हमारा पस दो चीज़े हैं, एक हमारा वीडियो model है, और एक हमारा यह user model है, इन दो पे हमें majorly majorly मोटी मोटी चर्चा करनी है, इन दो को इसलिए पिक करा कि यह दोनों पसमें काफी tightly coupled है, user के अंदर हम ID तो लिखते नहीं है, क्योंकि MongoDB जैसे user को save करता है, automatically एक unique ID generate करता है, basin data में save करता है, JSON data में नहीं करता है, थोड़ी सी research करिएगा, और पता लगेगा, बाकी username, email, full name, avatar, इन सब पे कोई खास चर्चा की जरूत नहीं है, यह सब होते हैं, refresh token पे और इन tokens पे हम चर्चा करेंगे, कि यह token यहां क्या कर रहा है, और किस तरह से इनका काम होता है, वो भी हम चर्चा करेंगे, तो अभी के लिए ठीक है, देखी जो avatar और cover image है, यह हम upload करेंगे एक third party service पे, तो third party हमें service क्या करेंगे, एक URL दे देगी, कि यह आपका image का URL और चर्चा कर रहे हैं, तो videos की ID, वो तो अपने आप Mongoose generate कर देगा, video file वो ही third party service यूज़ करेंगे, वो video अपलोड कर लेगी और आपको URL दे देगी, third party service AWS भी हो सकता है, cloud नरी भी हो सकता है, but of course इन videos को images को separate रखा जाता है, thumbnail भी image है, ठीक है, owner यहां पे एक interesting चीज़ है, इसके history track कर रहे हैं, कि user ने कौन-कौन से video देखें, तो history track करते time हम क्या कर रहे हैं, एक watch history नाम से, एक object का हम array बना रहे हैं, और इसके अंदर क्या कर रहे हैं, वीडियो के जितने IDs हैं वो हम push करते जाएंगे, जैसे एक video देखोगे, उस watch history के अंदर हम उसका ID push कर देंगे, उस particular video का, तो इससे हम पूरी history track कर पाएंगे, यह हमारा plan है, यहाँ पे जो videos हैं, videos के अंदर भी एक owner field इसलिए रखना जो रहे हैं, क्योंकि हर video का कोई ना कोई owner तो हो गई, तो जब भी आप history में उसका card दिखा हो गई, या कहीं पे भी card दिखा हो गई, तो यह तो दिखाते हैं हमेशे YouTube पे कि अच्छा video यह है, लेकिन उसके नीचे अच्छा चाय और code ने upload करा है, उसका thumbnail दिखा देते हैं, उसका title दिखा देते हैं, at least 2 information तो दिखाते हैं, हो सकता है और information भी हो, पर at least 2 information तो दिखाते हैं, अगर 2 information retrieve करना आ गया तो 10 भी आही जाएगा, तो इसलिए अ यहाँ पर अभी बनता है safe, तो अपनी branch create करेंगे, git पे या फिर जैसे भी करेंगे, इन दो को हम एक साथ handle करेंगे, तो चलिए पहले इनको handle करते हैं, और उसके बाद देखते हैं कि कैसे कैसे इसमें और हम चीज़ों को change कर सकते हैं, तो user से start करते हैं, ज्यादा ठीक लेते हैं, बरबार बरना, क्या है mongoose.schema और वो सब लिखना पड़ता है, मेरा मन नहीं है वो सब लिखने का, तो directly हम ले लेते हैं, उसके बाद क्या करना है, const और इसको बोल दीजे user schema, अब user schema कहां से आएगा, तो new और लीजे schema, directly आगया, एक method है, जिसके अंदर multiple objects export भी तो करना पड़ेगा, अब export करना तो देखे आपको आता ही है, उमीद करता हूँ, आप comment section में बताएंगे, ये comment section में बताते रहा करो, इससे क्या आपके हाथ चलते रहता है, आपका engagement भी रहता है, revision भी होता रहता है, और थोड़ा सीख जाओगे, ठीक है, ओके, तो थो आने वीडियोज अटेंड करें तो, कि MongoDB में ये किस नाम से सेव होगा, जरा comment section में बताना, मैं नहीं बताऊंगा यहाँ पर, कौन से schema को refer करके user बनाना है, ये लिजे, user schema को refer करके बनाना है, बस इतना ही काम था, ओके, ये काम तो होगे हमारा basic basic कि ठीक है, अब क्या करना है कुछ नहीं करना है, अब आपको यहाँ पर आना है, एक-एक को देखना है, कि क्या-क्या field है, username से start करो, या watch history से start करो, जहां से आपका comment करे, username लिखो, email लिखो, ये सारा IK करके लिखो, refresh token और इन tokens पर हम बात करेंगे, बीचर्चा करेंगे इन पर अच्छे से, बट जितने field है, मेरे पास username, वहां से देखके लिख रहे हैं, और कुछ नहीं कर रहे है, username के अंदर क्या-क्या चाहिए, देखे सबसे पहला तो हम type लिखते ही थे, वो तो आपको पता ही है, string है, और उसके बाद required है, क्या ये field, required कर लेते हैं, कि ठीक है, ये required field है, तो true कर देते हैं इस slower case true हो गया, और trim कर देते हैं, ये trim हमने कर दिया, और क्या चाहिए, और हम एक और field यहां पर रखेंगे, जो कि है index, अब क्या होता है, जितने भी database होते हैं, और especially MongoDB में, तो अगर किसी भी field को आपको searchable बनाना है, बड़े optimized तरीके से, तो उसका index true कर दो, इससे क्या होता है कि obviously बात है थोड़ा expensive हो जाता है, लेकिन इतना भी नहीं, क्योंकि अगर आपको पता है, आप इसको बहुत searching के लिए use करने वाले हो, तो इसका index true कर दो, ताकि ये database की searching में आने लग जाए, वैसे तो अपने आप में index, अपने आप में एक बड़ा interesting topic है, database के अंदर अगर आ बट वो behind the scene है, अभी के लिए सिर्व इतना जान लिजे, जब भी आपको searching field किसी भी field पे enable करनी है, तो उसको index true करना जादा बहतर option होता है, वैसे तो आप बिना उसके भी search कर सकते हो, हो जाता है search, बट ये थोड़ा optimize कर देता है, और कुछ नहीं है, तो username हमारा हो गया है, और उसके बाद करते हैं, copy paste शुरूँ, तो username तो हो गया है, अब क्या चाहिए दूसरा, दूसरा चाहिए email, तो ये लिजे email आ गया, अब email में क्या क्या करना है, type string होना चाहिए, required भी है, unique भी है, lower case भी है, trim भी है, लेकिन email based search directly कर लेंगे, as search कोई जरूत पढ़ेगी नहीं हमें indexing की इस पर, सबको index नहीं करना है, वरना ऐसी bend बचती है न, पूरे performance की, बहुत सो समझ के index रखा जाता है, okay, तो email हो गया, उसके बाद क्या रखना है, full name चाहिए हमें एक और, ये लिजे, full name, full name के अंदर type string है, required है, full name तो unique नहीं होता है, हितेश नाम के बहुत लोग होते हैं, ठीक है, trim रख लेते हैं, lower case भी रखने की जरूत नहीं है, trim रख लेते हैं, और full name पे भी अगर आपको trace करना है, कि आपको किसी को search करना इस basis पे, हमने database design जब किया था, तो उसका index actually में रखा है, हमने आपे, ये database design अपने आप में एक subject है, जैसे system design एक subject है, database design भी एक subject है, तो इस पे कभी और चर्चा करेंगे, अभी के लिए आपको जो जो दे रखा है, उससाब से आप कर लीजे, ओके, next शलते है, avatar या avatar जैसे भी आप बोलना चाहें इसको, तो ये हमारा है avatar, अब इसके अंदर obviously बात है, type तो हमारा string ही है इसका, क्योंकि सिर्फ URL आ रह ये AWS की तरह ही एक service है, जहांपे videos या files, images, जो भी चाहिए आप upload करके, एक URL देता है, freely available है, इसलिए यूज़ कर रहे है, और required है क्या, अभी के लिए मैं required लिखूंगा इसको, क्योंकि required चाहिए, चाहिए मुझे, तो required true कर देता है, ये लिचे required true, ये होगे हमारा avatar, cover image भी ह live string है, बट required true नहीं है, तो इसको हटा देता है, ठीक है, cover image के बगर भी चल जाएगा, ठीक है, ये front end वाली की headache है, उसको कैसे handle करना है, अब उसके बाद एक जो हमारा field है, वो है हमारा watch history, तो watch history जो field है, वो dependent है videos पे, तो हमने इस तरह के लिखना सीखा है, कि किस तरह से लिखे जाते हैं, कोई दिक्कत होनी नहीं चाहिए, वैसे इसमें, watch history, ये लिजे, watch history, अब watch history क्या है, array है सबसे पहली बात तो, क्योंकि multiple values इसमें add करते जाएंगे हम, लेकिन किस तरह की values add करेंगे, अब इतना जादा complex भी नहीं कि मुझे एक और mini schema बना के यहां लिखना पड़े, तो मैं directly एक object बना के लिख सकता हूँ, सबसे पहले तो लिखते हैं हमेशा type, अब type क्या होते हैं, schema, mongoose के schema, please एक types देना, ये types दे देता है, और कौन सा type चाहिए, object ID चाहिए, मिल गया, इसके बाद आपको मैंने रट वाया था, समझाया नहीं था, बढ़ आपको रट ही गया होगा अब तक तो, कि इसके बाद next चीज हमेशा ref लिखते हैं, या reference, reference जो हम लेंगे वो वीडियो का लेंगे, अभी हमने declare नहीं करा है, बट अब हमें पता है, इतने advance तो होई गया है, कि हम आने होले time में लिख देंगे ये वाला, अब हमारे पास में दो field और बच्चे हैं इसके बाद, उन पे भी चर्चा करते हैं, एक field है हमारा ये password, एक field हमारा refresh token, ये created at, updated at, ये तो पता ही आपको, ये तो हम discuss कर चुके हैं काफी detail में, तो इस पे हमें चर्चा करनी पड़ेगी, देखिए, ये है हमारा password field, ठीक है जी, अब password field के अंदर type जो है, इससे आप surprise हो जाएंगे थोड़े से कि इस string क्यों रखा है, clear text में कोई password रखता है क्या बहला, 1234 दिया है तो 1234 database में थोड़ी रखते हैं, क्योंकि चाहें ना चाहें database leak हो जाते हैं कई बार, तो वहाँ पे अगर clear text password ऐसे leak हो रहा है तो अच्छी बात नहीं है, तो एक standard practice ह है कि database के इंदर जब भी password रखो, उसको encrypt करके रखो, पर encrypt ही करके तो नहीं रख सकते हैं, क्योंकि आपका password क्या है, अगर वो आपने 123 लिखा है और वहाँ पे कुछ और बड़ी string है, encrypted string है, तो compare कैसे करेंगे, तो यह एक challenge है हमारे सामने, जिसको हम solve करेंगे, और इसके ब तो हम दे देते हैं यहाँ पर, password is required, जितने भी true field है, आप सब पर दे सकते हैं, आपका मन करें तो, और यह सई से लिख दें तो बहुत यह अच्छा होगा, ठीक है जी, तो एक challenge तो हमारे सामने password वाला है, जिसकी चर्चा हम करेंगे, एक challenge हमारे सामने यह है, कि एक यहाँ पर एक line लिखी है, अगर मैं सही से लिख पाया तो, refresh token, तो यह tokens क्या चीज है, और यह refresh token, access token ही क्या होते हैं, यह सब अलग-अलग होते हैं, क्या, इनके बारे में करते हैं, यह होते हैं किस type के, वही long string है, और कुछ भी नहीं है, और इतना होने के बाद, जैसे इस से बहार आएंगे, तो आपको पता है, second object में आपको एक चीज मिलती है, जिसका नाम है आपके time stamps, और इसको आप true करोगे, तो created add, updated add, आपको मिली जाएगा, तो यह हो गई हमारी पूरी की पूरी चर्चा, कि आपका किस तरह से user scheme है, कोई field अगर कम हो, मैंने छोड़ दिया हो, तो please आप add कर लेना, वैसे तो शायद सभी add कर दिया है, बट अगर कोई कम जादा होता, आप add कर लेना, यह कोई बड़ी बात है नहीं, ओके, तो इतना काम थो हमारे पास हो गया है, इसको minimize कर लेते हैं, कि ठीक है, इतनी तो जानकारी हमारे पास है, और ठीक है, ओके, इसको इतनी चर्चा है नहीं, तो हम एक तो काम करते हैं, मौंगूस को बुला लेते हैं, मौंगूस से schema भी extract कर लेते हैं, यह लीजे, और उसके बाद, विडियो schema, लोवर केस में लिखते हैं, विडियो schema जादा ठीक रहेगा, consistency, विडियो schema, और यह बनेगा, हमारे new keyword याद रख आएगा, नहीं याद है, तो कोई बात नहीं, मैं लिख देता हूँ, export, const, video, capital V के साथ, क्योंकि यह reference गया हुआ है, तो याद रखिएगा, export इस तरह से ही है, और हम कर रहे हैं, मौंगूस, प्लीज एक model बना के देना, model का नाम क्या रखेंगे, विडियो रखेंगे, और कि पर based होगा, तो यह हमारा होगा, विडियो schema पर based, ठीक है, इतना काम तो हो गया, अब आते हैं यहाँ पर, अब सबसे पहले तो क्या काम करते हैं, time stamp लिख लेते हैं, क्योंकि वो थोड़ा सा आसान रहेगा, time, time series नहीं, time stamps चाहिए, time stamps और यह true, चलिए, last वाली field का इंतजा तो हो गया, तो last वाली field जो हमारी थी, यह created at, updated at, यह तो हो गया, बाकी इसमें से देख देके लिखना है, और तो क्या ही करना है, बस इतना ही काम है, जादा कुछ है नहीं, तो चलिए, शुरू करते हैं, करके लिखना यह सारी fields, सबसे पहले हमारे पास है video file, और विडियो code में separate ही रखा जाता है, इसकी type है string, जो string आएगा हमारे पास में, cloudinary URL से, बाद में ले लेंगे, required है क्या, बिल्कुल required है, इसके बगर आगे process नहीं करेंगे, विडियो के उस field में, अगर विडियो ही नहीं है, तो क्या ही कर रहे हम, required और इसको true कर सकते हैं, यहाँ पर आप classy thumbnail, लोग उतना विडियो देखते हैं, और विडियो साइट बना रहे हैं, तो इतना काम तो करेंगे, दोनों चीज़ चाहिए, तो copy paste कर लेते हैं, यह लिजे, thumbnail भी आ गए, उसके अलावा क्या है हमारे पास में, title, description, duration, यह सब भी है, तो इसको भी लिख लेते हैं, actually मैं copy paste कर लेते हैं, और इसको duplicate कर लेते हैं, और यह हमें चाहिए next, title, okay, title हमारा string होगा, title भी required है, इस पूरे का duplication तो लगेगा, title के बाद चाहिए description, आँ जी थोड़ा boring लग रहा होगा आपको, बट काम तो है, करना तो पड़े गई, कोई ना कोई तो करता ही है, और इसके बाद description के बाद, time भी चाहिएगा, यह बड़ा interesting concept रहेगा आपके लिए, duration आपको user नहीं देगा, duration हमारे पास आएगा, number format से, okay, cloudnery URL काफी जगे copy हो गया है, video file तक, thumbnail तक तो ठीक था, title में तो cloudnery से नहीं आएगा, और description भी नहीं आएगा, duration actually में आपको cloudnery से ही मिलेगा, cloudnery जैसे ही कोई file upload कर लेता है, उसके बाद file की information आपको भेजता है, कि यह रहा उसका URL, वहीं से हम URL extract करेंगे, वहीं से यह time भी भेजता है, video के उसमें, कि कितना video का duration है, अगर आप AWS वगरा कहीं पर भी upload करोगे, त तो हम duration निकालेंगे अपने cloudnery से, इसके बाद हमें views चाहिएंगे, views को हम update करते जाएंगे, initially zero रखेंगे हम इसको, लेकिन बाद में update करते जाएंगे, तो views हमारे पास एक object है, जिसका type जो है वो number है obviously, default value देनी पड़ेगी, वरना कुछ ना कुछ views जबरदस्ती तो zero से start करते हैं, difficult होता है, बट आप लोग video share करते हैं, तो views अपने आप आजाते हैं, थोड़ा सा help मिल जाती है, ठीक है, उसके बाद next field है is published, अगर आपको याद हो तो हमने उसमें रखा है, यह is published क्या है, कुछ नहीं, videos publicly available है या नहीं है, एक boolean flag है, तो हम उसको check कर ले अब एक important field, जो है हर video का एक owner होगा, तो एक ही owner होगा, तो इसलिए हम क्या करेंगे वहाँ पर, उसको owner field एड़ कर देते हैं, नाम आप हो सकता है, video uploader रखें, video owner रखें, जो भी रखें, मैंने owner रख दिया यहाँ पर, तो उसके अंदर दो ही चीजे लगेगी, एक तो type, तो schema से पूछना पड़ेगा, schema एक type देना, types, कौन सा type, object ID देना, प्लीज, यह दे दिया, यह लिखते ही हमें पता है, reference लिखना पड़ता है, कहां से ले, reference, आपने तो बोल दिया, object ID एड़ करो, पर कहां से एड़ करूँ, हवा मैं से थोड़ना एड़ करूँगा, तो हमने इ एक तो जब हम यहां पर आएंगे न, video models, या फिर user models भी लिखेंगे, तो क्योंकि यह जो watch history है, यह अकेला field हमारे इस project को बड़ा ही complex बनाता है, और बड़ा ही next level बनाता है, उसके लिए हमें कुछ basic MongoDB Query तो हम लिखेंगे, उसमें तो कोई दिकत है, insert, many, update, many, यह वो, save, य लेकिन एक special package का हम यूज करेंगे, जिसका नाम है mongoose-aggregate, please, लिखें इसको, aggregate, हाँ जी, mongoose-aggregate-paginate version 2, यह जो mongoose का एक package है, यह आपको allow करता है, aggregation queries लिखने के लिए, लिखेंगे, mongoDB में आपने जो भी आस तक पढ़ा है, जो सब करा है, वहाँ पर आपको basic-basic सिख जाता है कि insert many, update many, यह सब, लेकिन जो true power है mongoDB की, जो production में लोग use करते हैं, वो actually में इससे ही आती है, जो कि यह page यह सबी, aggregation queries, aggregation frameworks अगर आप पढ़ेंगे, तो अपने आप में mongoose के अंदर एक बहुत बड़ा topic है, जिस पर अपने आप में crash course, videos यह सब बन सकते हैं, तो mongo कि अंदर अगर आप aggregation pipeline का framework देखेंगे, तो यह अपने आप में है, अपने आप में बहुत interesting चीज़ है, और आपको काफी चीज़े मिलती है कि complex queries, सिर्फ insert many नहीं, आपको इस तरह के orders, aggregation यह मिल जाते हैं, तो हम इसको use करना चाहते हैं, तो हम इसको copy करते हैं यहां से, औ अगरा को use करेंगे यहां पर, इसको हम paste करते हैं और यहां पर लिख देते हैं, अब हार पास यह में available होगा, mongos aggregate paginate, इसको use कैसे करना है, हम इस file के अंदर ही use करेंगे अभी इसको, अगर जरुत पड़ी तो आगे भी करेंगे, बट यह plugin की तरह inject होता है, और कुछ खास हो कि यही दो phase हैं, अभी हम जो लिखेंगे, इसको minimize कर लेते हैं, आप export कर रहें उससे पहले actually में, आपको यहां पर इसको use करना पड़ता है, तो हम यह जो video schema है न, video schema के साथ आप बहुत सारे methods, हम कुछ methods अभी पढ़ेंगे भी इस video के अंदर, आप जाएए mongoose के अंदर, त से just पहले कुछ करो, post, मतलब just data save हो है, उसके बाद कुछ करो, तो इस तरह है कि middlewares हम भी लिखना सीखेंगे, लेकिन एक जो चीज mongoose आपको देता है, यह सारे आपको middlewares allow करता है, कि कुछ delete हो तो यह कर दो, कुछ यह हो तो यह कर दो, इसके लाबाए एक option आपको और दे सकते हैं, जो की aggregation queries है, regular queries नहीं, insert one वो तो लिखी सकते हो, उसमें तो कोई दिक्कत ही नहीं है, बट यही जो चीज है na mongos का aggregation pipeline, यही हमारे पूरे project को एकदम advanced level पे लेके जाएगा, कि अच्छा इस level का भी हम काम कर सकते हैं, ठीक है, तो हम करेंगे, तो यह हमें चाहिए, अब ही हम चलते हैं वापिस user पे, क्योंकि हमने कुछ चर्चा इहां पे अधूरी छोड़ दिये, जिन चर्चाओं को करना काफी बेहद जरूरी है, तो उन चर्चाओं के लिए हम कुछ plugins और plugins तो क्या, packages वगरा के बारे हम पढ़ते हैं के करके, तो पहले तो हम आते हैं node.js की library पे package बना हुआ है, और Bcrypt.js क्या है, optimized है, JavaScript with zero dependency, और compatible with Bcrypt. तो Bcrypt.js ही आपको दिखेगा, most of the places पे Bcrypt.js या फिर Bcrypt.js या फिर Bcrypt.js होता हुआ, अब देखें, या आपके उपर है कि आप Core Bcrypt.js करना चाहते हैं, Bcrypt.js यूज़ करना चाहते हैं, almost-almost सब दोनों difference बता देता हूँ, जादा तर लोग इसको avoid करते हैं, एक को avoid करते हैं, और दूसरों करते हैं, सब के अपने अपने reason हैं, बट आप एक बार इसका working functionality देखेंगे, तो वही NPM install Bcrypt है, उसके बाद दोनों के अंदर almost same काम होता है, generation वगरा, इसी तरह से आपको Bcrypt.js भी देखोगे almost same है, वही configuration path वगरा सब, उसके बाद वही hash वगरा सब सेम काम होता है, अब आपके उपर है, आप कौन सा वला use करना चाहते हैं, हम क्या करेंगे, हम इस package में जो हमने use करा है, वो Bcrypt use करा है, core Bcrypt, तो एक तो हो गई बात इसकी, तो Bcrypt हम लेके आएंगे, और व Bcrypt क्या करता है, simple एक library है, it helps you to hash your password, तो जो हमारी password आली problem थी कि clear text password नहीं रखना है, और password हमारे encrypt हो रहे हैं, तो वापस से decrypt भी करने पड़ेंगे, compare भी करने पड़ेंगे, काफी कुछ सरकस होता है password को लेके, तो उसके लिए हमारी ये Bcrypt library है, दूसरा है हमने एक बात क करना पड़ेगा, JSON Web Token, और ये हमारी एक cryptography पे based है, दोनों के दोने, Bcrypt B और JSON B की जो क्या करते हैं, tokens बनाते हैं, अब tokens इस तरह से बनता है, tokens देखने के लिए सबसे अच्छा है, website पे चल जाओ, JWT.io, इस तरह के tokens आपको मिलेंगे, जो कि clearly normal human readable नहीं है, ये बनाए जाते हैं, cryptographic algorithm को use करते हैं, इसमें तीन parts होते हैं, एक तो आपके headers होते हैं, जो automatically inject होते हैं, कि कौन सी algorithm होगी, क्या होगी इस तरह से, ये काम होता है, हमारा जो main role है, वो है हमारा इस payload से, payload fancy name है data के लिए, जो भी data भेजना चाते हो, इसमें अपने आप encrypt हो जाता है, आप user का ID भेजना चाते हो, email भेजना चाते हो, payload में inject हो जाता है, उसके बाद एक verification signature भी लगता है, जो अच्छी cryptographic algorithm और एक important चीज़ यहां पे होती है, जो है secret, ये secret ही है, जो हर token को unique बनाता है, वरना तो कोई भी decrypt कर ले, algorithm सबको पता है, public में available है, आपका सारा ये payload का data मिल तो ये दो libraries हमें लगेगी, एक तो JSON Web Token और एक Bcrypt, तो ये हर project में लगती ही लगती है, JSON Web Token, ओके जी, दोनों libraries आ गई है हमारे पास में, use कैसे करता है, वो भी हम देखेंगी, obvious ही बात है, तो चलते हैं next हमारी कारवाई पे, next कारवाई कुछ इस तरह से है, कि user file में जाई और सबसे पहले इनको ले के आजाईए, तो JWT आजाएगा हमारे पास में, JSON Web Token से, और Bcrypt तो Bcrypt से ही आएगा, no suggestions, ओके कोई बात नहीं, ये लीजिए, ओके दोनों तो आ गए हमारे पास में, पर अब बात ये है कि ये सब कुछ encrypt वगरा कैसे करोगे, देखें, direct encryption करना possible ह है नहीं, तो हमें क्या करना पड़ता है, हमें help लेनी पड़ती है, Mongoose के कुछ hooks की, middleware पे जैसे क्लिक करेंगे, तो आपको यहाँ पे मिल जाएंगे hooks, उनमें से एक hook है, ये pre-hook, ये pre-hook क्या करता है, ये pre-hook है middleware है, execute one after another, which each individual care, तो मतलब मोटी-मोटी बात ही है, कि जै जैसे ही आपका data save होने जा रहा होगा, जस्ट उससे पहले, किसी भी user ने अगर कोई call लिखा है, या फिर कोई controller लिखा है, कि मेरा येवला data save कर दो, उससे जस्ट पहले अगर आप इस hook को चाहो, तो run करवा सकते हो, उसमें कुछ भी code डाल के आप execute करा सकते हो, कि आप मैं न इस hook को लिखते कैसे हैं, जादतर ये hook आपको इस model files में ही मिलेंगे, professional code में भी, तो ये user schema लो, जैसे हमने plugin लगाया था, वैसे आप देखेंगे कि आपके पास ये prehooks भी है, यहाँ पे available, यह रहा मेरा prehook, अब prehook होता क्या है, कुछ भी नहीं, इस तरह से एक method है, बस आपको जो भी code execute कराना है, यहाँ पे आप लिखते हो, ठीक है, यह रहा हमारा prehook, अब इसके अंदर क्या मिलता है, सबसे पहले तो जैसे हमने देखा था न, app.listen, app.on.error, यह कुछ उसी तरह के hooks होता है, तो कौन सा event आप use करना चाहते हो, अब देखें, events आपको यहाँ पर मिलते हैं, middleware पर जाओगे, कौन-कौन से events पर करा सकते हो, validate पर, save पर, remove पर, update one, delete one, तो जो भी आपको functionality करनी है, मेरे पास अभी जो functionality है, कि जब भी data save हो रहा हो, उससे पहले मुझे कुछ काम कराना है, उससे पहले मुझे password अपना encrypt कराना है, उसके बाद मिलता है आप को callback, तो आप चाहो तो directly callback यहां लिख सकते हो, लेकिन एक चीज का ध्यान रखना है, कि जब भी इस pre के अंदर आप callback लिखते हो, तो please ऐसे मत लिखेगा, क्योंकि काफी problem होती है, क्योंकि अगर आपने JavaScript पढ़ी हो, तो arrow function के अंदर अपने पास this का reference नहीं होता, context नहीं बहुत ज़रूरी है, क्योंकि save event किस पे चल रहा है, इस user पे, तो user के अंदर ही जो सब इतना सारा आपने लिखा है, यह पूरा का पूरा, जहां गया हमारा, यह इतना सारा जो लिखा है, user name, email, इन सब का access भी तो लगेगा, हवा में थोड़ना code चला ना, क्योंकि इन values को त CPU processing होती है, तो इन function को आप अक्सर देखेंगे, इसलिए इन function को async लिखा जाता है, कि time लगता है, अब लगता है, तो लगता है, क्या कर सकते है, और मैंने आपको पढ़ाया था एक error request response और next, क्योंकि middleware है, तो middleware के flag का नाम है, कि next का access तो होना ही होना चाहिए, अगर next यहा अब करना क्या है, अब मुझे क्या करना है यहाँ पे, कि जब भी मेरा password या पूरा field save हो रहा हूँ, उसमेंसे एक password field को लो, encrypt करके save कर दो, ठीक है, कर तो दूँगा, बहुत यासान है, क्या करो, this.password, यह लिज़े password field का access है, क्योंकि आपने function यूज करा है, तो this को पता है सारे field, हुक उसी को बोलते है, ठीक है, अब इसको encrypt करना है, तो कैसे encrypt करेंगे, यह लिज़े, encrypt करने के लिए आपका यह जो bcrypt है, यह encrypt कर देगा, इसके पास एक method होता है, .hash, तो यह hash कर देता है, अब hash करने के लिए इसको चाहिए होता है, कुछ नहीं, एक तो दो चाहिए कि क्या hash करना है, तो यह लो जी, this.password, इसको hash कर दो, फिर ही पूछता है किते rounds लगाओ, मतलब क्या होता है, salts होता है, rounds होता है, कि algorithm के अंदर अलग-अलग fees होता है, जादा नहीं जाएंगे, यहाँ पे एक number देना होता है, तो number 8 rounds भी दे सकते हो, 10 rounds भी दे सकते हो कई हो में default भी होता है, कई लोग default यूज़ करते हैं, तो मोटी-मोटी बात ही है, कि salts या hash round देते हैं, ठीक है, उसने encrypt कर दिया, encrypt करने के बाद आप क्या करो, सबसे end में next, यह लीचे, अब हमने introduce कर दी एक problem, problem क्या, जब भी यह data save होगा, हर बार password को यह save करेगा, अब ब यह वापिस से change कर देगा password, तो यह password तो change करता ही जाएगा, क्योंकि इसकी पास password का access है ना, वो सारे field का access तो ही, तो हमें क्या करना है, कुछ इस तरह से करना पड़ेगा, कि यह जब password field में आपको भेजूं, password field का modification जब भेजूं, तब ही इस code को आपको run करना है, अगर उस field में कोई password में modification है ही नहीं, तो प्लीज इसको run मत करो, हर बार password encrypt नहीं कराना, जब password field भेजूं तब ही encrypt करना है, password field का भेजूंगा, first time भेजूंगा, क्योंकि तब password save करा रहा हूं, या फिर मैं password update करना चाहूं, new password set करना चाहूं, तब भेजूंगा, तो जब मैं भेजूं if this dot is modified, आपको यह मिलता है, हाँ पे available होता है, कि this कोई भी field modified है नहीं, कैसे चेक करते है, modified, और is modified field के अंदर आप pass कर दो, यह अपना password, यह string में ही pass करना पड़ता है, यह ज़रूरी है string, यह syntax है, अब क्या है, यह तो चेक कर रहा है कि modified हुआ है क्या, हाँ जी तो दो तरीक है मेरे पास, या तो मैं सारा code यहां पे लाके रख दूँ, कि ठीक है, modified हुआ है, तब ही password change करो, otherwise return कर दो, या फिर दूसरा option एक यह है, कि मैं इसको negative check कर लूँ, कि अच्छा, आप देोगे कि modified हुआ है, कि मैं पूछ रहा हूँ, अगर modified नहीं हुआ है, तो क्या करो, तो आ यहां पे मैंने negative check कर लिया, कि अगर modified नहीं हुआ है, यह field modified ही नहीं हुआ है, तो हटो यहां से, फिर क्या pre लगाना है, और अगर modified हुआ है, यह field तो फिर यहां पे इसको change करो, और उसके बाद हम next call करेंगे, तो कफी interesting logic है, बट यह logic हमें क्या help करेगा, password encrypt कर देगा हमारा password encrypt कर दिया आपके पास, अब यह जो bcrypt है यह behind the scene बहुत सारे काम करता है, तो इसने password save कर दिया, लेकिन अब हमें क्या करना पड़ेगा, अब हमें कुछ methods यहां पे डालने पड़ेंगे, ताकि हम directly इस user को जब भी import करा हैं, उससे पूछ लें, क्या password सही है नहीं है, क्यों आपको क्या दिखेगा, कि actually मैं आप कुछ methods भी बना सकते हो, जिस तरह से middleware बना सकते हो, वैसे mongoose आपको एक option देता है, कि आप इसके अंदर methods inject कर सकते हो, हाँ जी, जैसे कुछ method आपको directly मिलते हैं, जैसे आप यह model लोग है, तो update one, delete one, यह methods आपको मिलते हैं यहां इसी त नाम है method, methods, और इस methods के अंदर आप जितने चाहे methods आप add कर दो, dot लगाओ, और obviously बाते हो, वो property अगर नहीं होगी तो add हो जाएगी, तो मैं एक property add कर देता हूँ, is password correct, और यह क्या property है, हमने देखा था, javascript जब हमने पढ़ रहे थे, कि इसके अंदर method आप add कर दो, यह लिज पड़ेगा, और यहां में मेरा logic लिख दूँगा, कि किस तरह से password चेक होता है, ओके, ठीक है, अब कैसे password चेक करेंगे, हाँ जी, password चेक करना भी तो आना चाहिए, तो यह जो bcrypt library है, यह hash करती है, तो यह password आपकी check भी कर सकती है, हाँ जी, यह बड़ी interesting चीज है इसकी, तो bcrypt से ही poll दो, कि आप यह काम करो, मुझे check करके बता दो, यह true or false value देता है, तो इसके पास एक method है compare, तो आप चाहो तो compare कर सकते हो, अब compare method जैसे आप use करोगे ना, तो देखो एक तो यह बोलता है, कि मुझे data दो string में, तो user जो भेज रहा है मुझे, जब भी login करेगा, तो तो string में भेजेगा, वो क्यो encrypt करके भेजेगा, और दूसरी जो चीज यह मांगता है, बोलता है, encrypted password देदो, तो मैं दोनों को compare कर दूँगा, क्योंकि मैंने ही तो encrypt करा है, मुझे पता है, किते rounds मैंने लगा है, क्या मेरे secrets हैं, यह सब मैं आपके use कर लूँगा, ठीक है ज store होने के बाद भी पहले भी वैसे इस तरह से यहां पे भी methods के पास भी access होता है, तो this.password, तो this.password तो encrypted वाला और यह, पर वापिस से वही बात, cryptography है, computation power use होती है, तो time लगता है, मतलब await करना पड़ेगा, अब await कर लिया, अब क्या करो, इसको सीधा ही return कर दो, तो return में क्य होगा, यह जो compare है, यह आपको return करता है true and false, अगर आप इस पर hover करके देखोगे, तो यह क्या भेजता है, the data to be encrypted और यह सा, तो return value जो आती है, promise either to be result, okay, basically यह बात है, कि आपको result जो है, यह सारे वही बता रहा है, लेकिन यह return देखे, यहां पर return आगे true, अगर load hash from your db password true है, तो true मिल जाएगा, वरना false, तो basically मोटी मोटी बात यह है, कि आपको true और false में बता देता है, कि यह match हुआ यह नहीं हुआ, ठीक है, अब यहां तक तो मुझे आगई कहानी समझ में, कि ठीक है, आप यह काम तो कर दोगे, अपना password वाला कहानी तो clear हो गई, पर sir, यह JWT तो अ इस word को, यह interviews में भी पूछा जाता है, कि JWT हमारा ना एक bearer token है, अब bearer token से मतलब क्या है, bearer token से मतलब है, जो उसको bear करता है, वो सही मान लेते हैं, यानि कि यह token जिसके भी पास है, जो भी मुझे भेजेगा, मैं उसको data भेज दूँगा, एक चावी की तरह है, तो चावी इसका तो ध्यान रखना पड़ता है, तो tokens हम बनाएंगे, अब यह इस तरह के tokens ना, क्योंकि हमने वो library जो use करी है, JWT token, वो हमें यह tokens बना के दे रहती है, लेकिन उसको 2-3 चीजे, 2-3 कुछ variables वगरा यह सब लगता है, तो उनके बारे में भी हम चर्चा कर लेते हैं, कि का सारा मिल जाएगा, कि किस तरह से use करना है, क्या होता है, कैसे क्या, वैसे कुछ सादा खास difficult है नहीं, बड़ा easy process है इनको use करने का, common libraries है, बहुत easily, यहाँ पर आपको देख जाएगा यह, JWT.sign, तो बस sign करना है, उसके बाद आपको एक private key देनी पड़ती है इसको, और algorithm default ही use कर लेंगे, और कुछ option भी दे सकते हो, आपकी कब expiry होगी, इसकी जैसे यहाँ पर दे रखा है, इनोंने की बहुती बड़ा सा complex logic लेख रखा है, बड़ बेसिकली बात है कि 30 seconds का expiry की, इसके बाद यह token expire हो जाएगा, हम इसको validate नहीं कर पाएगे, और sign method यूज करना प तो एक लिख लेते हैं, access token, secret, तो access token secret, आपको कुछ इस तरह से दिखेंगे कि किसी ने 123 लिख दिया है, किसी ने क्या लिख दिया है, बट आपको कई जगे मिलेगा कि लोगबाग बड़ा ही complex string generate करते हैं और फिर लिखते हैं, production grade packages में तो कुछ इस तरह के complex strings ही लिखे जाते हैं, तो देखें, यह रहे हमारे कुछ इस तरह के strings, हाँ जी, अब यह generate करने के लिए बहुत सारी algorithms है, sha256 उस कर सकते हो, और भी बहुत सारी है, किसी से भी long list लगवालो या खुद ही random लिख दो तो इस तरह के tokens यूस किये जाते हैं, तो पहली चीज तो यह हो गई हमारा access token secret, हाँ जी, बड़ा ही secret है, और बड़ा ही long है, तो strong है, और एक इस तरह से लिखा जाता है, access token expiry, तो access token expiry का syntax है, वो बढ़ा interesting है, आप directly one day लिख सकते हो, तो इस तरह के और syntax आपको देखने हो, तो documentation पढ़ना पढ़ेगा, कोई और रस्ता है नहीं, तो इस तरह से लिखा जाता है, अच्छा हम एक और चीज़ पर बात करेंगे, तो पहले ही हम उसको लिख लेते हैं या पर, ताकि बार बार दा आना पड़े, चर्चा तो हम करेंगे उस पर, एक और concept हम discuss करेंगे, वो है refresh token, refresh, जादा लिख दिया क्या, refresh, underscore token, underscore secret, इसके अंदर भी हम कुछ long string रख लिखता हूं, आपका मन करें, 123 लिख देना, आपका मन करें, चाय और code लिख देना, वो भी ठीक ही है, अभी तो काम चल जाएगा, बट क्योंकि production level बाते कर रहे थे, तो सोचा, ये भी बता दे, और एक होगा हमारा refresh token का expiry, अच्छा, अब कई लोग सोच रहे होंगे, कि य all caps में, ऐसे underscore वगरा, नहीं नहीं, ऐसा कोई जरूरी नहीं है, बट ये standard practice है, किसी तरह से लिखी जाती है, अभी जो refresh token है, इसका expiry थोड़ा सा जादा होता है, आपका जो main token होता है, access token, वो हमेशा कम duration होता है, कई बार एक दिन, कई बार दो घंटे, और जो refresh token है, वो इनके बारे में भी हम देखेंगे, अभी नहीं, थोड़ा सा बाद में, बट अभी के लिए देखो, दो तरह के हम tokens use करेंगे, बट सर, दो तरह के token तो use करेंगे, पर आपने तो ये दूसरा token यहाँ पर लिखा ही नहीं है, यहाँ पर तो सिर्फ हमारे पास में जो user है, वहा हमारे जो access token होगा वो हमारे पास database में store नहीं होगा लेकिन जो refresh token है वो database में store करेंगे ऐसे ही यह work करता है तो इसके बारे में भी हम चर्चा करेंगे अभी के लिए मैं क्या करता हूँ इसको करते है copy यहां से यहां तक sample file में आपको देता है क्योंकि sample file ही तो देख रहे हो आप यह लिजए हमने आपको दे दिया access token और दोनों को change कर देते है था कि आप अपना token use करिए चाई और चाई और code और जो secret token है इसको भी मैं change कर देता हूँ आप अपना secret token use करिए ठीक है यहां पर लिख देते है चाई और backend ओके जी चलिए दोनों save हो गए अब चलते है वापस से user model पे तो हमने pre भी सीख लिया method भी सीख लिया ठीक है काफी कुछ सीख गए हम क्या इस तरह से मैं access token generate करने का भी method यूज़ कर सकता हूँ यह आगे जाके आपकी life बहुत easy बनाएगा तो हाँ जी same यही तरीका है exactly यह का यह तरीका है आपको जितने method चाहिए उत्ते आप अपने schema में inject कर सकते हो अच्छी practice है करना भी चाहिए तो हम वापिस से आते हैं user schema इसको बोलते हैं कि आपका जो यह methods object है इसके अंदर मैं और कुछ भी add करना चाहता हूँ methods है यह method नहीं है याद रखेगा इसको एक देता हूँ कि आप क्या करो एक method लिखो है यहाँ पर generate access token यह लिजे generate access token यह क्या होगा वही same function लिखना पड़ेगा async की जरूत है नहीं क्योंकि यह काफी fast हो जाता है अगर लिख भी दोगे तो कोई ऐसी दिक्कत वाली बात नहीं है यह तो हो गया हमारा generate access token क्या इसी तरह से refresh token भी generate किया जा सकता है हाँ जी इसी तरह से exactly same करेंगे हम यह लिजे refresh token तो दो method हमने यहाँ पर inject कर दी हमारे methods के अंदर कि इस तरह से तो आप generate करोगे access token इस तरह से refresh token दोनों में अंतर क्या है दोनों ही JWT tokens है दोनों में कोई difference नहीं है usage का अंतर है एक को किस तरह से use करेंगे एक को किस तरह से चलिए एक एक करके बात करते हैं यहाँ पर भी ठीक है अब कैसे generate करना है देखिए JWT जो है हमने जो import करा है अभी जस्ट हमने पड़ा इसके पास एक sign method है जो कि आपका generate कर देता है token अब sign के अंदर देखिए payload लगेगा object चाहिए buffer चाहिए secret की चाहिए और options है signing option यह वो फलाना बहुत सारा होता है अब मैं क्या करता हूँ basically सबसे पहले तो इसको दूँगा मेरा payload कि क्या क्या information मैं चाहता हूँ क्या आप रखो एक information तो आप रखो underscore id यह underscore id कहां से मिलेगी क्योंकि यह जो method है यह already हमारा database में चीज़े save है और इनका प्यास उसन सबका access है इसके अंदर इसलिए तो function लिखते है arrow function नहीं लिखते है तो id जो है वो हम underscore id यह हमें मिल जाएगी mongodb से एक तो यह हमें store कराऊंगा आपका मन करें तो सिर्फ id store करा लो क्योंकि बाकी तो database query करके हम सब कुछ ले सकते हैं बट मैं ठीक है थोड़ा जादा payload हम लिखेंगे इस.email से email का access भी मिल जाएगा मैं username और full name भी रखना चाहूंगा आपके उपर है आप जितना चाहें पेलोड लिखें उत्ता हो जाता है काम बट आप चाहें तो सब कुछ access भी कर सकते हैं ऐसे भी एक username मिल जाए तो बाकी सब तो मिली जाता है इस.username और एक और रख लेते हैं फुल नेम भी रख लेते हैं चलिए फुल नेम फुल नेम है हमारा दिस.full नेम ओके यह हमारा फुल नेम ठीक है जी फुल नेम एक बार चेक कर लेते हैं इसी तरह से लिखा है कि हमने यूसर नेम फुल नेम ठीक है तो हमारे पास यह फुल नेम है वैल्यूज अक्सस है ठीक है एक बार और देखेंगे हम किस तरह से हम यह चीजों को लिख रहे हैं क्या-क्या कर रहे हैं इस.full नेम को मैं यहाँ पर चेंज कर देता हूं या तो यहाँ चेंज करो या वहाँ सेम होना चाहिए, यह आपको बस ध्यान होना चाहिए, कि यह जो है, यह मेरे इस पेलोड का नाम है की है, यह जो चीज है वो डेटाबेस से आ रही है, तो इसलिए बस यह है, तो इसलिए मैंने यहां पर भी चेंज कर दें ताकि consistency रहा है, ओके ठीक है, यह सब चीजे तो आप dot access token, तो यहां पर आते हैं, और इसको copy कर लेते हैं, access token का secret, यह लीजे, पहला काम तो हो गया, और दूसरा क्या होता है, इसको एक object लगता है, हाँ जी, expiry object के अंदर जाता है, यह syntax एक ही बार पढ़ना पढ़ता है, उसके बात यात रहता है, यह देखिए, expires in, इसने suggest कर यही exact हमारा है, वापिस से हम जाता है, process.env. और यहां पर चाहिए, expiry, तो access token के expiry यह रही, copy करिए, और यहां पर लिख दीजे, तो यह बस इतना ही काम था, और generate हो गया, अब यह method क्या करता है, कि जैसे आप access token generate हो जाता है, GWT का, उसको return कर देता है, तो चाहो तो variable में hold क return करो, या फिर आप directly देखतो return, इस process में time नहीं लगता है, यहां पर encryption algorithm ऐसी कुछ खास नहीं है, basic ही है, बट हो सकता है कई बार इसमें time हो यह सब हो, तो आप देख लीजेगा, मैंने तो अभी तक देखा है, वहां पर async लगाने की जरूत नहीं पड़ी है, बट हो सकता है आपका use case अलगो, पर आपको पता है आप कैसे handle करना इसको, तो यह सारा काम हो गया, इसी तरह से आपका token generate होता है, अब आपको थोड़ा सा surprise होगा, कि आपका जो refresh token है वो भी इसी तरह से generate होता है, exactly यह का यह code हम लेंगे, copy करेंगे और paste कर देंगे, अच्छा दोनों सेमी क आप कर रहे हैं, तो दो बार क्यों कर रहे हैं, आपका जो refresh token होता है इसमें information कम होती है, refresh token क्योंकि यह बार-बार refresh होता रहता है, तो हम इसके अंदर सिर्फ और सिर्फ ID रखते हैं, कैसे use करते हैं, usage हम बाद में बताएंगे, अपन डिसकस करेंगे इसको आराम से, अभी के token यह रही, हमारी 10 days में expire होता है, अच्छा, इसका working क्या है, usage क्या है, यह अभी मैंने discuss नहीं करा, क्योंकि अभी basic method था, इसलिए मैंने आपको बता दिया, एक proper video में, diagram के थुरू में आपको बताऊंगा, किस तरह से refresh token work करते हैं, क्या इनका use case है, कैसे क्या है, तो अभी हमन क्या है, हमारे सिर्फ और सिर्फ इस video में हमने दो models बनाये, एक हमारा user model, और एक हमने बनाया हमारा video model, video model में हमने थोड़ा सा देखा है, कि aggregation pipelines आगे आने वाली है, तो उसके बारे में हम चर्चा करेंगे, और detail में उसको discuss करेंगे, अभी हमारे पास यह user model है, एक सिर्फ, और user model के अंदर हमने perfectly इसके अंदर लिखा है, वैसे तो और भी methods इसमें लिखे जा सकते थे, बट I think अगर जरूत पड़ेगी तो लिख लेंगे आगे, बट इतना ही काम है, अभी के लिए हमारे पास इतना ही है, तो काफी काम हो गया है हमारे पास में, almost वापिस हैं, हम तक कि आपको सारा code मिल जाए, तो add user and video model, तो ये दो काम हमने किया है, तो इनको commit कर देते हैं, और इसको push भी कर देते हैं, ओके जी, ये हो गया हमारा सारा chase push, ताकि आपको सारा source code मिल जाए, अब सबसे जरूरी और important बात ये है कि please, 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 humble request है, comment target पूरा कर दीजेगा, वीडिय बहुत ही production level पर है, एक एक line में तोड़ तोड़ के समझा रहा हूँ, जो आपने आज तक किसी course में, कहीं पर भी, मुझे पता है आपने बहुत Udemy courses ये वो courses लिए हैं, बट इतना depth में, इतना प्यार से, इतना अच्छे से रुख के को ही नहीं समझाता है, तो please, थोड़ा स अब हमें सीखना है कि इनके controllers कैसे लिखेंगे, routes कैसे लिखेंगे, database से query कैसे किरेंगे, schema structure बन गया है, अब next target है कि चीजों को database में enter कैसे कराया जाए, उस पर भी चर्चा करेंगे, ठीक है, चलिए मिलते हैं आप से एगले वीडियो के अंदर, और तब तक के लिए share, comment वग नहाँ पे हमारी चल रही है back end की series, और काफी आप लोग को पसंद भी आ रही है, अच्छा लग रहा है, तो थोड़ा सा वक्त मिला, दिवाली के काम का, जो परसनल जो दिवाली के काम चलते रहते हैं, तो सोचा एक चोटा सा topic भी पढ़ा देते हैं, और आप सभी से दिवा अराम से जाके घरवालों के साथ enjoy करिए, वीडियो यहीं रहेगा, बाद में देख लीजिएगा, comment चोड़ते जाएगा बस, तो चलिए, इस वीडियो के अंदर थोड़ा सा एक चोटा सा topic यह, जादा कुछ बड़ा नहीं है इसके अंदर, बट थोड़ा interesting है, जो कि यह file upload, अब file upload ना, जादा तर जो काम होता है, in fact, जादा क्या 90% काम जो होता है, वो back-end engineers का ही होता है, और एक बार आपको file upload समझ में आगया, इसके बाद, PDF upload हो, image upload हो, video upload हो, चाहे कोई सा भी upload हो, आप सारा काम कर पाएंगे, front end जो होता है, उसके पास actually है file upload का जादा option होता नहीं वो सिर्फ एक form बना सकता है, एक file को browse करवा सकता है, और आपको उसका link दे सकता है, बस that's it, submit करते time, इससे जादा उसके पास कुछ authority होती नहीं है, इसलिए अब सर लोग आपको कहते वे मिलेंगे कि सर हमें file upload नहीं समझा, क्योंकि उन्होंने जादा तर front end पे deal किया होता है और file handling का काम front end का है ही नहीं, file handling का सारा का सारा काम है back end engineers के पास, अब जो हम अभी तक का जो tech stack यूज़ कर रहे हैं, जो कि express वगरा है, इनके पास भी file uploading capabilities direct नहीं होती है, तो काफी कुछ आपको configure करना पड़ता है, और उसके बाद एक सबसे राज की बाद आपको बदाता जादा तर file handling ना खुद के server पे नहीं की जाती है, especially आज की rate में, जो भी production grade चीज़े चल रही है, वहाँ पे file handling खुद के server पे नहीं की जाती है, या तो इसकी specialized services है, third party service वहाँ से किया जाता है, या फिर एक common term आप सुनेंगे, AWS पे upload कर दो, तो उसका भी तरीका सेम होता है, third बड़ा project बना रहे हैं, कितनी बड़ी आप calculation कर रहे हैं, कितनी बड़ी files handle कर रहे हैं, क्या उसका rate है calculation का, उन सब पे depend करता है ये चीज़ें, तो मैं आपको कुछ international grade की सारी चीज़े बताता हूं, जो की production में 100% use होती है, कुछ एक नई चीज़े भी आपको बताता हूं, उ उनके बहुत जादा market demand है, professionally use होती है, production में use होती है, एक बार ये basic समझ में आ गया, उसके बाद आप चाहे AWS पे जाओ, image को लेओ, PDF को लेओ, किसी को भी लेओ, सब समझ में आ जाएगा, अब देखिए, किस तरह से handle करना है, ये बड़ा ही professional एक मामला है, देखिए हर जो पर endpoint है ना, वहाँ पर files नहीं आने वाली, हो सकता है, register में आए, login में कभी नहीं आएगी, क्योंकि कोई भी image के साथ login नहीं करता है, तो ये एक सही तरीका नहीं है, कि आप सारा का सारा code आप उस controller के अंदर लिखो, बेटर ये रहता है, कि file upload और ये चीज़ है ना, इसको ए image के अंदर भी use कर लेंगे, same ही हम video के लिए भी use कर लेंगे, same ही हम pdf के लिए उस कर लेंगे, तो बड़ा reusable code है, और depend करता है कौन से endpoint में, सारे endpoints में काम नहीं आता है, इसलिए इसको separate रखते हैं हम जादा तर, और जहां पर भी ज़रूत है, वहां पर ऐजे middleware inject कर देते है middleware को याद करने का बड़ा सही सा तरीका एक में देखा है, कई memes वगरा में भी आपको देखेगा, कि यह उसी तरह कहोता है, जाने से पहले मुझसे मिलके जाना, हाँ बस वही middleware होता है, कि आप कोई काम करने जा रहे है, तो उससे पहले बोला कि वह काम करने से पहले मुझस थोड़ा सा मैंने यहाँ पे कुछ configuration change करी अपने VS Code की, ताकि आपको चीज़े और असानी से और और easily दिख पाए, तो जब मैं आप कोई भी फाइल ओपन करता हूँ, तो आपको थोड़ा सा और zoomed in दिख रहा होगा, क्योंकि मुझे पता लगा analytics से, कि काफी लोग mobile पे इसका और left side के panel का भी, ताकि आपको देखने में आसानी रहे, ठीक है, तो चलिए, सबसे पहले तो हम बात करते हैं कि कौन-कौन सी services और क्या-क्या हम use करने वाले हैं, ताकि वो एक मामला तो हमारा clear हो, कि क्या-क्या आने वाला है, क्या-क्या use होगा, तो देखे, सबसे पह obviously, बट कई ऐसी organization है, जो इसी के ऊपर सारे videos भी रखती है, PDF files भी रखती है, और सब कुछ यहीं से handle करती है, अगर आप देखेंगे थोड़ा से scroll करके, तो हाँ बड़ी-बड़ी company के आपको नाम दिखेंगे, Puma जैसी company, Atlassian भी behind the scene, इसको काफी use करती है, और भी आप company के न plans है, उन plans में आपको AWS manage करने के लिए भी options आपको देदेते हैं, तो काफी बड़ी-बड़ी company यूज करती है, अगर आप pricing में जाएंगे, यह कोई sponsor नहीं है, चैनल के, बस use करते हैं, सभी service हमने सोचा इसलिए बना देते हैं, तो आप देखेंगे, हम यह वाला version यूज करें हैं, जैसे खुद आप अपना S3 का bucket manage कर लो, जो कि AWS पर ही होता है, तो यह सारे के सारे आपको काम मिल जाते हैं यहाँ पर, हम तो free वाला use करने वाले हैं, अब सिर्फ cloud नरी नहीं है, कि जो ही कि हमारे काम Agus पर तो account बनाना ही है, login करना ही है, वो तो हम करेंगी, बट आपक कुछ लोगों ने, मेरा जो पुराना स्टार्ट अप था, वहाँ पे कुछ courses वगरा देखे होंगे, तो वहाँ मैंने Express File Upload यूज करा है, मल्टर और Express File Upload almost same ही है, इस वाले वीडियो में हम मल्टर यूज करेंगे, ज्यादा तर मल्टर ही यूज हो रहा है आजकल इंडस् यह है File Express File Upload, तो इसमें भी आपको option मिल जाता है कि ठीक है, इंस्टॉल तो Express File Upload इंस्टॉलिशन तब हमें आता ही है, उसके लाब आपको कुछ भी upload करना है, तो इस तरह से upload का आपको option मिल जाता है, app.post upload और यह सारा का सारा files वगरा मिल जाती है, तो इसको भी हम पढ़ जो जरूरत की चीज़ें बस वो लेंगे और अपना काम करेंगे, उसके अलावा जो हमारा यह project हम बना रहे थे VS Code का, इसमें कुछ आप लोगों ने comment section में, बढ़ा है अच्छा लगा मुझे, कि minor से mistakes जो थी वह आपने point out करी, मैंने उनको fix भी कर दिया है, आप चाहें तो आप भी fix कर ली जगा, बट मुझे लगता है आप मेंसे काफी ने तो already fix कर दी होगी, जैसे हमने API error के अंदर यहाँ पर एक this comma message लिख दिया था गलती से this dot message की जगे, API error के अंदर ही हमने यहाँ पर stack की spelling में mistake करी थी, तो मैंने यह सारी errors fix कर दिया, आप भी चाहें तो की देख सकते हैं, बड़ा easy तरीका है, क्योंकि मैं सारे commits manage रख रहा हूँ publicly, तो आप जैसे ही किसी भी commit पे click करेंगे, तो आपको पता लग जाएगा कि अच्छा, यहाँ पर stack वाली spelling mistake थी, तो यह यहाँ पर सही कर दिया, green वाले मतलब मैंने add करें, red वाले मतलब यह मैंने remove कर दिया, तो बड़ा easy है, जादा कुछ नहीं बस वो spelling mistake और यहाँ पर एक minor bug था, इस पर click करके देखेंगे, तो कुछ नहीं यहाँ पर this comma message था, हमें ने this dot message कर दिया, तो इतना जादा कुछ बड़ी चीज है नहीं, यह चोटा सा मामला है, बट अच्छा लगा देखके कि आप लोग बड़ी ध्यान से series को देख रहे हैं, पूरी चीजे manage कर रहे हैं, किस तरह से एक एक चीज दो में समझा पा रहा हूँ, आपको वो आप समझ रहे हैं, अच्छी बात है, होना भी चाहिए, तो चलिए, अब एक एक करके हम आते हैं, पहले अपने cloud नरी पे चलते ह साइन अप option आपको पता ही है, साइन अप कर लीजेगा, जिससे आपका मन करें उसी से, देखिए, निंटेंडो से लेके लिवाइस तक सब यहीं पर ही है, मैं अभी login कर लेता हूँ, क्योंकि मेरा तो already account है, इस पे, एक demo account में रखता ही हूँ, सारे tutorials के लिए, यह demo account ही है मेर तो इस पे हम login कर लेते हैं, और आपको mostly option यहीं मिल जाते हैं, इसलिए cloudinary सबको पसंद है, कि जादा थर options आपको यहीं की मिल जाते हैं, तो जैसे ही आप आएंगे dashboard पे, node.js already selected है, आपका कुछ और हो तो आप उस से देख लिजेगा, सबसे पहले तो है NPM install cloudinary, ठीक है जी, copy कर लेते हैं, back आते हैं, और यहां पे हम इसको install कर लेते हैं, एक बार LS करके देख लें, हाँ जी, सारा मामला ठीक है, तो यह लिजे, NPM install cloudinary, अब cloudinary भी install किया ही है, तो हम मल्टर पे भी आई जाते हैं, क्योंकि मल्टर भी काम तो करना ही है, तो लगे हाथ यह भी अगर install हो अब देगे, cloudinary का जो second step है, वो क्या है, कि मुझे import करना है v2 as a cloudinary, और उसके बाद मुझे कुछ configurations यहां पे set करनी है, और configurations में क्या है, इसका, आपका cloud का name है, मेरे cloud का name है, चाय और code, आपका कुछ random users होंगे, settings में जाके change हो जाता है, यह भी, कुछ खास नहीं, API की और secret में मिलेगा, अब obviously बात है, cloud name API की secret यह तो बड़ा sensitive मामला है, sensitive मामला सारा कहां जाता है, अपने environment variables में, तो बस इसको configure कर देंगे, और उसके बाद यहां पे अगर आप देखेंगे, तो कोई भी चीज़ upload करने के लिए, simple सा दे रखा है, cloudinary.v2.uploader.upload, और फिर आप इसको द समझना आपको बहुत जरूरी है, कि किस तरह से हम यह सारा का सारा काम करेंगे, तो, okay, तो सबसे पहली चीज़, हम क्या करेंगे, strategy समझना बहुत जरूरी है, किस तरह से हमारा काम हो रहा है, हम क्या करेंगे, user से file upload करवाएंगे, multer के through ही file upload होती है, direct cloudinary नहीं होता है, cloudinary त तो, cloudinary से हम file कैसे लेके जाएंगे, यह cloudinary AWS क्या होती है, आप से file लेती है, और यह अपने server पे upload कर लेती है, चाहे वो cloudinary हो, चाहे AWS हो, हम क्या करने वाले है, multer का use करते वे, हम उस file को लेंगे user से, और अपने local server पे temporary उस file को रख देंगे, उसके बाद क्या करेंगे, उसके हाँ जी, बिलकुल आप करा सकते हैं, लेकिन आप देखेंगे, production grade settings में, temporarily file user से लेके, खुद के server पे रखी जाती है, ताकि at least हमारे server पे एक बार file आ गई है, तो हम उसको वापिस से re-attempt कर पाएं, अगर ऐसा case है तो, ताकि उसको re-upload का एक chances वहाँ पे बनें, और यह नरी का function call करा कि आप upload कर सकते हो, but, अकसर production grade में आपको two step settings मिलेगी, ताकि आप production grade settings में आ कहीं job पे जाओ, तो आप भी इस तरह से काम करो, जैसा actually में industry में काम होता है, but मैं आपको options बता दूँगा, दोनों ही कैसे करते हैं, बड़ा easy है, बड़ा ही basic है, एक बार आप code होता तो और अच्छा रहता, dark mode है क्या settings में कहीं, चले ठीक है, dark mode को बाद में देखेंगे, अभी हमें क्या करना है, कि सबसे पहले तो हम यहां से code को copy कर लेते हैं, ताकि हमारी files के पास चले हम, हाँ जी, काफी अच्छा लग रहा है dark mode में आके, तो ठीक है, अब क्या है कि cloudinary आपको कैसे रखना है, as a utility रखना है, as a service रखना है, कई लोग service folder बना के रखते हैं, हम utility में रख लेते हैं, utility में हमारे पास में और भी काफी चीज़ है, यह cloudinary नाम से utility बना लेते हैं, आपका मन करें तो file upload नाम से बना दीजे, cloudinary.js, अब cloudinary.service बनाना है, यह जो भी आप ठीक है, यह हमारा cloudinary हो गया, अब cloudinary फाइल है ना, इसमें हमारा simple सा goal यह है, कि files मेरे पास आएगी file system के तुरू, यानि कि server पे already upload हो गई है, कैसे upload हुई, अभी नहीं पता मुझे, बट यह कोई भी service यूज़ करेगा, तो मुझे क्या करेगा, एक local file का path देगा, local file से मेरा म अगर successfully file upload हो गई है, तो अब मेरे server पे उसकी जरूत है नहीं, तो उसको हम server से remove कर देगे, तो काफी file handling हम पढ़ेंगे यहां पर, तो पढ़ लेते हैं जी, तो सबसे पहले तो क्या करते हैं, हम cloudinary से लेके आते हैं, तो हम क्या करते हैं, यह v2 हमें लाने के लिए बोलता है, आप documentation में भी देखेंगे, और इसको ले आते हैं हम from cloudinary, यह देखेंगे, अब आपको भी exact काम ही बताएगा, यहां पर चलते हैं, तो यह वाली कहान इसने कहा, कि cloudinary में से आप यह v2 ले आओ, cloudinary.v2, तो यह v2 हमने extract कर लिया, इसके अंदर से जो method है, uploader.upload यह method हमें use करन लेकिन, एक interesting चीज क्या है, आपको काफी जाके दिखेगी, कि यह v2 ना इस तरह से लिखता वस जादा अच्छा नहीं लगता, इसको आप as करके और अपना नाम दे सकते हैं custom, तो मैं इसको नाम देता हूँ cloudinary, अब आपके उपर है, नाम देना चाओ नहीं देना चाओ, ए node.js के अंदर क्या है, आपको file system मिलता है, node.js और इसकी fs, इस library को import नहीं करना पड़ता है, यह node.js के साथ आपकी by default आती है, जहां चाहिए आप यूज कर सकते हैं, अब यह आपको क्या help करता है, file को read, write, remove, जो भी आपको काम करना हो, यह सारे के सारे आपके काम कराता है, sync में, async में, जैसे भी आप चाहें, open directories, open path, तो पूरा का पूरा file system जब आपको manage करना होता है, तब हम a file system का use करता है, ज्यादा कुछ difficult है नहीं, किसी file की permission change करनी है, किसी file को open करना है, किसी file को read करना है data, तो उसके लिए हमारा सारा का सारा काम होता है, अब mainly हमें क्या चाहि होता है, तो हमारे पास में easily file का path मिल जाएगा, वो हम देख लेंगे, और that's it, अब एक जो यहाँ पर सबसे important change आएगी, वो आती है, हम search कर लेता है, unlink, तो यह वाला जो है unlink path, यह क्या करता है, इसको हम देखते हैं, तो यह क्या करता है, if path refers to a symbolic link, then the link is removed without affecting the files or directory, कुलमला क के बात यह है, हमारे जो file system होता है, वो काम कैसे करता है, उसमें file है linked और unlinked होती है, जब आप कोई भी file delete कर देते हो, तो file system से unlinked हो जाती है, file मही रखी रहती है, यह basic operating system का one-on-one है, तो यही काम है, और इसलिए मैं कहता हूँ, जितना आप operating system और यह general आपको knowledge होगी computer systems के पारे में, documentation पढ़ना उत्ता असान होता है, क्योंकि अगर आप search करेंगे delete कैसे करूँ, तो आप कुछ है delete का यहाँ पे कुछ मिलेगा नहीं, unlinking का मिलेगा, जितनी file system की libraries है, वो इसी terminologies में बात करती है, बट क्योंकि अब आप चाय और code पायो, तो यह terminology आपको भी मिली र लिए है, और सबसे पहले तो क्या करते हैं, अपने वापिस से ब्राउजर पर चलते हैं, और इसने मुझे एक यहाँ पर option दिया था, यह अपने configuration का, इसको हम copy करते हैं, और इसको यहाँ पे पेस्ट करते हैं पहले तो, अब देखिए first वाली line तो as a cloud नरी हमने import करी लिए, चर्चा भी कर लिए, इसको हटा देते हैं, ठीक है जी, यह वाली भी हटा देते हैं, अब क्या है हमारे पास में यहाँ पे, कि cloud नरी का नाम की API secret यह सब यहाँ पर रखावा है, और यह क्या है, जितने भी secrets हैं या जो भी सब हैं, इसको मुझे दूसरे नाम से अपने environment वे cloudinary, हाँ जी, ठीक है, cloud name, तो यह तो हो गया हमारा name, और दूसरा हो जाएगा, cloudinary का API key होगी, तो यह लिजए API key, और इसके बाद क्या चाहिए, secret भी है, अब क्या करते हैं, एक एक करके उन सब को यहाँ ले आते हैं, यह equals, यह भी equals, और यह भी equal, अब मैं क्या करता हूँ, ताकि आप भी जब अपने sample वाली file दें, तो आपको पता रहे हैं, हाँ samples में, यहाँ पर अपने अपने inject कर ले ना, इतना तो करी लोगे, और हम क्या करते हैं, यहाँ से एक एक variables को उठा के लेके आते हैं, इसको करते हैं, cut, ठीक है जी, और इसको paste कर देता है, यहाँ पर, यह लिजे चाय और code, यह गया, cut होके, तो as it is, बस मैंने copy paste करा है, जादा कुछ नहीं किया है, ओके, तो चलिए, और real world में भी ऐसा ही होता है, अब यह चीज़े यहाँ पर आ गई है, तो इसको save कर लेना, server restart करना पड़ेगा, environment variable में छेट चाड़ की है, तो वो ज़रूरी ही है, याद रखिएगा, और अब हम क्या करेंगे, एके करके यहाँ पर लेके आते हैं सबको, तो process.env. अब dot के बाद तो, यह रा cloud नरी cloud name, ठीक है जी, तो यह cloud name आ गया है, और इसी तरह से अपना, इसको copy करते हैं, और इसको paste करते हैं, और एके करके नाम change कर देते हैं, और third वाला भी, यह copy, और इसको paste, ठीक है जी, तो अब professionally हमारा code एकदम optimize हो गया है, कि अब सारी चीज़ environment variable में है, और properly cloud नरी का configuration भी हो गया है, यह configuration ही है, जो आपको file upload वगरा करने की permission देगी, वरना तो उसको कैसे पता कि कौन सा account, कौन सा login कर रहा है, क्या username है, क्या है, त वैसे तो अगर आप चाहें, तो directly बस इतना सा code लिखके भी काम अपना चला सकते हैं, in fact चली जाएगा, बट मुझे थोड़ा सा और यहाँ पर काम करना है, वैसे तो इससे भी बस आप फाइल का यहाँ पर link दे दीजे, एक method बना दीजे, उस method में जो parameter देगा, वो बस हम as it यहाँ पास करेंगे, actually मैं करने भी वाले यही हैं, आप भी देखेंगे एक मिनिट के अंदर, बट मैं इसको properly थोड़ा सा organize करना चाहता हूं, कि एक method बना लेते हैं, उस method के अंदर आप मेरे को parameter में वो local file का path दोगे, मैं उसको upload कर दूँगा, अगर successfully upload हो गया, तो फिर file को unlink कर दूँगा, बस इतना सा काम है, अभी जो file वाला मामला है यह database जितना ही पेचीदा है, इसमें problems होती है, और जहां भी ऐसी गुंजाईश है कि problem हो सकती है, तो try catch लगाओ न, इसी दिन के लिए तो बनाया है, उसको और किस दिन के लिए बनाया है, तो हम लेते हैं अब यहाँ पे आप मुझे एक parameter पास करोगे, जिसका नाम होगा local file path, अब इस parameter का नाम आपको जो रखना रखिये, इसमें कोई खास बात है नहीं, मुझे तो बस एक parameter चीए कि यह URL इसको पास कर दे, जो method इसको use करेगा, वो मुझे पास करेगा, जैसे से मागे बढ़ेंग है, हम दोनों case में कैसे handle करते हैं, उस situation को देखते हैं, अब सबसे पहले तो हम आते हैं यहाँ पे conditional लगाते हैं, चेक तो करना पड़ेगा ना कि local path है या नहीं है, तो यह local file path अगर नहीं है, exclamatory लगाया है, तो क्या करना पड़ेगा, कि अगर file path है ही नहीं, तो सिधा का सि file on cloudinary, अब upload कैसे करते हैं, upload करने के लिए मुझे पता है, कि यह जो cloudinary है, इसके पास एक uploader है, और यह upload कर देता है, ठीक है, यही तो पड़ाता अभी, यही method अपने यहाँ पे देखा था, यह रा cloudinary uploader.upload, ठीक है जी, अब इसको चाहिए यहाँ पे URL, जो भी URL दे दोगे आप वो उसको पास कर देगा, यह देखे, यहाँ पे तोने Olympic flag भला दे रखा है, हम यह ना दे के अपना local file path दे देते हैं, ठीक है जी, तो हमने यह parameter, parenthesis यहाँ पे लगाया, और simply बोल दिया कि यह लो जी local file path, अब सिर्फ local file path नहीं, आप इसके अंदर और भी options दे सकते हैं, अगर आप upload को और पढ़ना चाहें, कि upload के अंदर क्या-क्या fields और दे सकते हैं, तो आप उसका public ID भी, name भी दे सकते हैं, और भी बहुत सारी चीज़े दे सकते हैं, कि resource type कैसा है, कोई PNG अप्लोड कर रहा है, कोई video अप्लोड कर रहा है, तो अलग-लग तरह के आपको options मिल ज ही होता है, chunk size भी दे सकते हैं, callback भी मिलता है, बहुत सारी चीज़े मिलती है, एक जो option आपको मिलता है, वो है resource type, कि कौन सा resource अप्लोड कर रहा हो, अब इसमें आपको कई options दिखेंगे, कि आप image ले लीजे, raw ले लीजे, videos ले ले लीजे, हम क्या करते हैं, इसको auto करते हैं, अब क्या है, प्लोड हो गई है, तो अब क्या करें? तो file has been uploaded successfully, तो सबसे पहले तो console log करा लेते हैं, कि successfully upload हो गई है, आपका मन करें तो मत कराइए, मेरा तो मन है कि हम file upload करा लेते हैं, अब फाइल का आपको अगर source वगरा चाहिए, तो आप क्या कर सकते हो, हम क्या कर सकते है, अभी तो हमने सिर्फ इसको अप्लोड करवाया, लेकिन, अब मैं क्या कर सकता हूँ, अब मैं क्या कर सकता हूँ, आपको मैं recommend करूँगा यहाँ पे, कि आप console, यह जो response आया है, इसको आप print करा के देखी, क्या क्या information मिलती है, नहीं print कराना है, तो website पे जाईए cloud ने रीगे, और पता करिए क्या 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 करते हैं, और क्या क्या option हो सकते हैं, और इसमें से क्या है, यहाँ अगर आप response के साथ अगर पूरा ही print करान चाते हैं, तो करवा लीजे, वैसे dot लगाते हैं, आपको मिल जाएगा कि क्या bytes है, format, height, data, original file path, यह वो बहुत सारी चीज़ मिल जाती है, हमें जो चाहिए वहाँ पे वो चाहिए सिर्फ एक इसका option URL, तो upload होने के बात जो URL है, पब्लिक URL है, वो आपक करा दिया, बट user को भी तो कुछ return करना पड़ेगा, हमने अपना खेल तो खेल लिया है, तो हम क्या करते हैं, पूरा का पूरा यह response है, यही user को वापिस भेज देते हैं, उसको जो data चीएगा, उसमें से ले लेगा, अच्छा तो भी रहेगा कि सिर्फ अगर URL ही लें, बट चलेगा इतना भी, अब दूसरी चीज़ है, error, यहां तक तो आगया अपना, यह लीजे, response हो गया है, अब अगर, देखे, code जो हमारा था, वो तो इत्ती लाइन का था, तीन लाइन का था, इस जादा कुछ था नहीं, अब अगर file successfully upload नहीं हुई है, तो भी हमारे पास एक case बनता है catch का, और अगर यहां पे local file path के अंदर भी कुछ mistake हुई है, तो भी हमारे पास बनता है, लेकिन, अगर कोई भी इस method को use कर रहा है cloudnery को, तो इतना मुझे पता है, कि वो file मेरे server पे तो है, क्योंकि local file path तो आ चुका है, अब वो upload नहीं हुआ है, तो problem तो है, तो हमें क्या करना चाहिए, for a safe cleaning purpose, उस file को अपने server से तो हटा देना चाहिए, वरना बहुत सारी malicious file या फिर जो corrupted file से वो रह जाएगी server पे, तो इसी के लिए हमने पढ़ा है, कि FS के अंदर हमारे पास एक unlink का option है, तो इस unlink के के अंदर क्या कर सकते हो, आप direct भी use कर सकते हो, और एक unlink sync कर सकते हो, तो यह होना ही चाहिए काम, और उसके बाद ही हम आगे process करेंगे, तो synchronous way हम इसको कर देते हैं, और इसको एक local file दे देते हैं, यह हमारी strategy है, कि हम इस तरह से काम करना चाहते हैं, तो यह वाला code करेगा क्या, यह करता कुछ नहीं है, यह सिर्फ करेगा, remove the locally saved temporary file as the upload operation got failed, तो यह comment मैंने आपके लिए लिख दिया है, ताकि आपको पता रहे हैं, और इस case में भी return तो करना ही चाहिए हमें कुछ, ताकि method actually में properly अपना return हुए, तो यह हमने एक छोटा सा यहां पर code लिख दिया है, अब यह वाला चीज तो आपको समझ में आगी है, कि हमने क कैसे किया, इसके जरूती नहीं बस temporary लेते, ऐसे अकसर programmer करते हैं कि temporary code यहां पर लेके रख लेते और अपना method रख लेते हैं, और इसके बाद हम क्या करते हैं, इसको export कर लेते हैं हमारा जो method रही है, कि upload on cloud nary, अब देखे बड़ी आसानी से हमने एक method बता दिया, और यह method आ अब देखा, file upload इतना भी difficult नहीं था, आप चाहे video हो, चाहे audio हो, चाहे PDF हो, चाहे images हो, आप upload करवा सकते हो, at least cloud nary पे तो, इसका हम practical example भी देखेंगे, अभी नहीं देख सकते, हो सकता है, इसमें bug हो, 100% मानता हूं मैं इसके अंदर bug होगा, वो हम resolve करेंगे, जब actually मैं user का first model जब हम registration करेंगे, क्योंकि देखे, यह हमारा basic preparation हो गया न, इसके बाद तो हम धड़ाद़ controllers लिखेंगे, models हमारे तयार है, तो controllers लिखना है, register लिखेंगे, login लिखेंगे, log out लिखेंगे, file uploading भी लिखेंगे, सारा काम लिखेंगे, बट अभी के लिए आपको यह समझ में आ ग label, ठीक है, अब क्या करना है, कि मुझे एक middleware बनाना है, अच्छा middleware अभी तक हमने एक भी नहीं बनाया है, बस मैंने आपको एक थोड़ थोड़ा idea दिया है कि middleware किस तरह से बनते हैं, तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, multer का use करके middleware ही क्यों, direct नहीं लिख सकता, बिलकुल आ मैं multer को inject कर दूँगा, registration form में जरूत होगी, तो इसको inject कर देंगे महाँ पर, login वाले में जरूत नहीं है, तो वहाँ नहीं करेंगे, तो अपने लिए एक अच्छी utility बन जाएगी, अब यह utility से नहीं है जादा, क्योंकि cloudnery तो utility है, उसको कई जगे use करोगा as a method, यह एक middleware configure भी करना पड़ता है, वो भी हम सीखेंगे, अभी के लिए हम focus करते हैं कि middleware को लिखना कैसे है, basic multer की functionality कैसे लिखते है, तो middleware अभी बनाते है, usage भी हम देखेंगे, चिंता मत कीज उसकी भी, इतना आपको समझाए, अच्छे से समझ में आए, आगे भी समझ में आएगा तो एक नई फाइल बनाते हैं इसके अंदर, middleware के अंदर, right click और new file, इसका नाम हम दे देते हैं, multer, अब क्योंकि middleware है तो आपको कई बार दिखेगा कि कुछ लोग milter.middleware.js use करते हैं, जैसे हमारा model थे, multer.model.js या multer.controller.js as such को इसका फरक पढ़ता नहीं, आप see that .js लि तो multer को import करा लेते हैं, ये लिजे, multer आ गया है, अब multer कैसे काम करता है, ये तो पता ही नहीं है, बिल्कुल साही बात है नहीं पता है, ऐसे हवा में थोड़ी पता लग जाएगा, तो हम चलते हैं multer के पास, और multer से बोलते हैं कि आप अपना documentation, अब ये documentation है ना, ये तो read करना ही पड़ेगा, क्योंकि और कोई आपके पास जादा option है नहीं, multer किस तरह से काम करता है, अगर आपको upload single file करनी है, तो इस तरह से single file upload करते हैं, तो हम देख रहे हैं कि जब भी हम यहाँ पे इस तरह से बनाएंगे, तो upload.single ये अवतार, ये कहां से आया हमारे पास में ये upload, सारी configuration, multer से आ रही है, तो इसी तरह से multer use किया जाता है, कि एक बार आप multer import करा लो, उसके बाद कौन सी destination है वो उसको बता दो, और उसके बाद आप यहाँ पे बीच में इसको रख पा रहे हैं, अभी तक हमने देखा था कि slash instagram था, उसके बाद ये एक function हम लिखते थ और ये जो बीच में काम हो रहा है न, इसी को middleware कहते हैं, हाँ जी, तो आपके पास एक profile पर request आई, और आपने यहाँ पे सीधे ही वो upload करवा दी, middleware की तरह, और हमने फिर ये method लिख दिया, तो ये exact एक perfect example है, documentation पढ़ने का, कि क्यो हम उसको middleware में लिख रहे हैं, तो ये सार कहानी भी clear हो गई, लेकिन अब मैं उसको save कैसे कर रहा हूँ, ये कहानी तो आपने बता ही नी, तो save कराने के लिए यहाँ पे इसने upload की तो कहानी बता दी, बट आप save कैसे करते हैं, तो यहाँ पे आपको एक options का पूरा एक set मिल रहा है, कि आपको कहा destination चाहिए, the folder to which file has been saved, अच्छा, तो ठीक है, destination पढ़ना पड़ेगा, यानि कि आप disk storage देते हो, बट अपने पास एक memory storage भी है यहाँ पर, ये क्या करता है, a buffer of entire file, तो पूरी की पूरी file को आप चाहो तो temporary memory में भी store कर सकते हो, और disk में भी, ओविसी बात है, memory में store करोगे, memory भर जाएगी, file अगर बड़ी आ गई, videos आ गए, तो problem हो जाएगी, better यह है कि disk में store करा लें, तो अपन disk वाला ही पढ़ेंगे, तो हम इसको क्या करते हैं, अगर आप ऐसे search करने जाओगे ना, तो थोड़ा सा confuse हो सकते हो, वैसे तो नहीं है, directly हमें मिल गया है, हमें काम यही करना है, exactly यह का ही है, तो storage, multer, disk storage, destination हमें देना है, फिर एक CB है, callback, short use होता है, काफी जगे आपको मिले गा है, documentation में, इसके अंदर first parameter null ही देना है, आपको और पढ़ना होते हैं, आप पढ़ सकते हैं कि क्यों, क्या, कैसे, यह आप पढ़ी आराम से, और इसके बाद हमें file का name दे देते हैं हम यह आपे, और उसके बाद अगर कुछ dash वगरा लगाने, कुछ suffix, आपको लगाना है, file name change करना है, तो आप कर लीजे, और यह आपका हो गया काम इतना सा कि आपका यह पूरा का पूरा upload storage बन गया है, तो इसी को copy कर लेते हैं, और देखते हैं कैसे काम करेगा यह, तो यह लीज है, अब वापिस से बता रहा हूं, हम disk storage यूज़ कर रहे हैं, हम यहाँ पे जो दूसरा वाला storage है, वो यूज़ नहीं कर रहे हैं, और वैसी बात है, memory storage भी कर सकते हो, कई लोग करते हैं, बट अब आपको पता है, दोनों यूज़ कर सकते हो, पढ़िएगा, चैट गवीट यह मल्टर के पास ही होता है, रिक्वेस्ट तो ही आपके पास, जो यूज़र से रिक्वेस्ट आ रही है, एक file access आपको और मिल जाता है, जिसके अंदर आपको सारी files मिल जाती है, रिक्वेस्ट के अंदर तो आपके body में जो भी आएगा JSON data, वो मिली जाता है, अगर file भी आ option मिल जाए, ताकि मैं file का use कर पाऊं, cb कुछ निए, callback है, वो ही अपना parenthesis लगा के जो करते हैं, वही basic वही वाला काम है, ठीक है, अब यहाँ पे इसने बुला कि यह जो callback है, इसका first parameter तो null है, और भी parameter से आप चाहिए, तो इसके अंदर और और भी study कर सकते हो, callback को आप files और रखोगे, तो मैं जहाँ पे अपनी सारी files रखूँगा, पहल तो मैं इसको double quotes में convert करता हूँ, वो रखूँगा same directory के अंदर, एक आपके पास है public, और इसके अंदर है temp, और इसलिए आपको याद हो, तो मैंने इस file के अंदर एक git keep नाम से रखवाया था, क्योंकि मैं स सारी files यहीं रखने वाला था, तो अब आपको समझ में आ गया, इसका meaning क्या है, तो मैं सारी files public folder के अंदर रखूँगा, ताकि easily उसका access मिल जाए मुझे, ओके तो यह हमारा public folder है, ठीक है जी, इतना काम तो हो गया है, अब दूसरा option है, यहाँ पे file name, अब आपको file name change करना है unique रखना है, हर एक file name किस तरह से रखना है, वो आपके उपर है, इसको और advance किया जा सकता है, आप कई बार देखेंगे कि file का name unique IDs से रखा जाता है, nano IDs use की जाती है, मतलब सिर्फ numbers और characters के string, अभी के लिए मैं इतना जादा तो नहीं जाओंगा कि आपको unique suffix भी मिले कि file name के ब importance है, क्या महत्व है इन सब चीजों का, उसके बाद आते हम हमारे callback पे, callback null है, file का जो field name है, इस file के अंदर आपको काफी चीज़े मिलती है, मैं recommend करूंगा आप इस file को console log करके देखेगा, काफी options आपको मिलेंगे, या documentation read करिएगा, तो file के अंदर आप dot करेंगे, तो देख यूजर के हो सकता हितेश नाम की 5 file आजाए, और राइट हो जाएगी, बट क्योंकि operation ना इतना tiny amount के लिए अपने पास रहेगा server पे, थोड़ देर के लिए वो रहेगी file, फिर cloud नरी से हम उसको upload कर देंगे, और फिर delete कर देंगे file को, बट अच्छा option तो यह रहेगा, कि यह पर add करें, तो यह छुट-छुटी चीज़े आप note down करिएगा, जब पूरा project हो जाए तो आप इसमे minor tweaks और minus functionality अपडेट कर सकते हैं, ठीक है, ठीक है जी, यह तो हो गया, अब क्या करना है, यह जो पूरा मल्टर वाला अपना कहानी है, इसको हमें export भी करना चाहिए, क्योंक इसको export कर देते हैं, तो export, const, upload, और upload के अंदर हमारा मल्टर, इसको मैं क्या करता हूँ, यह लीजे, यह as it is हमें यह आप रख लेते हैं, और क्योंकि हम ES6 यूज़ कर रहे हैं, तो actually मैं आपको इसकी जरूत नहीं है, दोनों अगर same ही है, यह सब तो जास्कृत में पढ़ा अब configuration से फायदा क्या हुआ, जैसे आपके पास मल्टर अब आ गया है, तो अब मैं क्या कर सकता हूँ, इन examples को जब मैं अपने routes लिखूँगा, routes तो नहीं, controllers और routes दोने लिखेंगे, तो देखें, यह तो रहा मेरा controller, कि क्या होना चाहिए, यह रहा मेरा route इस route पे, अगर मैं expect कर रहा हूँ, कि उस route में कोई files आएगी, तो मैं उस route के अंदर जाके, सिर्फ यह जैसे upload.single लिखा है, वैसे मैं मेरा storage method call कराऊंगा, और यहाँ पे storage लिख दूँगा इसको, तो अपने पास वो file वहाँ पे मिल जाएगी उस तरह से, उस नाम से, अब उसको access कैसे करना है file को, और उसको कैसे देना है, वो सब हम देखेंगे, बट सबसे important बात है कि अब मेरा इस तरह से configured है, कि यहाँ पे मेरे को file name मिल जाएगा, यह जो storage है ना, इस function से मैं जब भी कराता हूँ, तो देखिए, आपको callback के अंदर क्या वापिस मिला है, file.original name, तो जो local path वाली हमार मिर पास local path आना चीए, वो मिर पास आ जाएगा, print भी करके देखेंगे, console log भी करके देखेंगे, discussion भी करेंगे उस पे, बड़ा ही अच्छा method है, बट इतनी ही कहानी है, अब मुझे लगता है कि हम शायद 95% तयार हो चुके कि हमने configuration कराया, अब एक आपको interesting चीज़ बताते ह तो हमने देखे, एक single controller नहीं लिखा है, हमारे पास एक single route नहीं है अभी तक, हमारी index file ये app file देखेंगे, तो उसमें क्या है, कुछ भी नहीं है अभी तक, तो इतना सारा काम हमने क्या करा है, सिर्फ setup, यह है production grade setup, जब भी आपको production grade कोई काम होगा, industry level standard होगा, high companyों में आप क करेंगे, इतना ही time लगता है, सब कुछ setup करने में की, files भी इस तरह से handle होगी, videos भी handle होगे, अधिक तर लोग, जाधा तर controllers में जल्दी करते हैं भागने की, नहीं पहले controller लिखके दिखाओ, user को एक register करके, MongoDB पे बस data ले जाओ, तो user को confidence आ जाएगा, कि देखो सारा काम हो ग burner cases जो उनको सोचने पड़ते हैं, यह सोचने के ही पैसे मिलते हैं, समझे, तो अभी तक हमारा हुआ है configuration setting, तो congratulations, दिवाली पे हमने अपना configuration complete कर लिया है, अब आराम से दिवाली के बाद हम इस चीज़ पे discussion कर सकते हैं, कि कैसे यह सारा का सारा काम अब usage में लिया जाएगा, middleware भी एक दो लिख दिये, और भी लिखेंगे, middleware से और भी आएगे, बट अभी नहीं, अब हम I think 95% ready है कि हम आमारे controllers और route पहला user register कर सकते हैं, अब पहला user जब register करेंगे, obviously बात है, front end तो है नहीं, तो कैसे handle करते हैं, back end engineers, postman वगरा को use करते हैं, आपने देखा होगा कि किस तरह से चीजे होती है, किस तरह से होती है, और अब कैसे करनी चाहिए, तो professionally स्वागत है आप सभी का, हम यहाँ पे सारा professionally code लिखते हैं, तो बस आज के वीडियो में हम इतना ही करेंगे, आपको file upload की अब जानकारी हो गई है, आप किसी भी तरह का file handle कर सकते हैं, cloud नरी सभी को, और मिलते हैं आप से आगले वीडियो में, हाँ जी, कैसे हैं आप सभी, स्वागत है आप सभी का, चाय और code में, हमारा एक अलगी YouTube चैनल, जहांपे आप और हम बहुत सारा development सीखने की कोशिश करते हैं, चाय के चुस्कियों पर, तो काफी दिन बाद हमारी मुलाका कोर्स है, HTTP सेग्मेंट का, ये वीडियो आप चाहें तो front end में भी देख सकते हैं, चाहें तो back end में भी, usually जब मैं back end पढ़ाता हूँ, तो इसी point पे इस particular topic को मैं introduce करता हूँ, बट अगर आप back end की series नहीं भी देख रहे हैं, तब भी ये वीडियो आप देख लीजेगा, as a separate crash course क्योंकि काफी important यहाँ पे चीजें discuss होती है, आपको कुछ समझ में आता है कि अच्छा इस तरह से चीजें होती है, इस तरह से overview आता है, तो काफी interesting topic है, हमारा HTTP का crash course काफी आपको भी help करेगा, और आपको एक broad overview देगा कि चीजें कहां कैसे interact होती है, उन सब को समझने के ल दबा दो और शुरू करते हैं आज का विडियो, आज हम जानेंगे हमारे HTTP के बारे में, बड़ा ही अच्छा रहेगा, आपको भी बहुत मज़ा आएगा इस विडियो के अंदर, क्योंकि बड़ा ही basic होता है और बड़े अच्छे से easy होता है, इसलिए समझ में आ जाता है, तो चलिए, आपके लिए मैंने कुछ notes बनाए, बाइदे वे, ये notes मैंने मेरे LinkedIn पे भी share करे हैं, तो अगर आपको चाहिए exact notes, तो मेरे LinkedIn पे जाएगा, search कर लिजएगा, हिते शौदरी, आज कल तो काफी easily available हो जाते हैं, लास्ट चार-पास साल से तो, तो search कर लिजएगा और तो सवाल आपके मंद में यह आएगा, sir, HTTP की क्यों? हम तो HTTPS के बारे में बात करनी चाहिए, क्योंकि आज कल तो सब जगे वोई available है, देखे, HTTP और HTTPS में protocol का difference है सिर्फ, technology जो use होती है, जैसे communication होता है, जो जो rules है, उन में majorly कोई खास difference है नहीं, अंतर सिर्फ इतना होता ह है कि HTTP में जो data है, वो mostly clear text में जाता है, आपने ABC भेजा है, तो वहाँ पे ABC ही पहुँचता है, और जो हमारा HTTPS लग जाता है, इसके अंदर कुछ नहीं होता है, हमारे पास एक और layer आ जाती है, वो layer का का काम सिर्फ इतना होता है कि data को encrypt कर दें, कि आप जो भेज रहे हैं, उसको एक key लगा के उसके साथ exhaust operations वगरा perform कर दें, और वो data नॉर्मली readable ना हो, और वो data जाके server पे readable हो जाए, या server से जो आ रहा है, वो हमारे client पे readable हो जाए, in between वो data readable ना रहे, बस यही एक major difference है, और इसलिए HTTP S बोला जाता है, बट आप जितनी books पढ़ोगे, research paper पढ़ोगे वहाँ पर actually में जब भी protocol के discussion होता है, वहाँ आज भी हम HTTP बोलते हैं, क्योंकि convenient है, इतने सारे paper अल्रेडी लिग दी है, research वोगरा हो चुका है, तो इसलिए उसको HTTP बोलते हैं, simple है hyper text transfer protocol, तो जब आपको text send करना है, अब text बहुत सारे के formats में होता है, बहुत तरह का data होता है, तो उस text को कैसे transfer किया जाएगा सिर्फ और सिर्फ इसके बारे में चर्चा है, अब देखें, internet पे सबसे बड़ा काम यही है, कि text को या किसी भी चीज़ को transfer कैसे किया जाए, बहुत सारे variables हैं, बहुत सारे options हैं, optimize तरीके से हम transfer करना चाहते हैं, तो हम कोई ऐसे data structure का use नहीं क operating system उस data को रखेगा भी, process करेगा, तो आपकी OS के भी knowledge यहाँ पे आती है, तो यहाँ पे actually में आपकी practical guide start होती है, कि DSA, operating system, cryptography, in fact, जो भी आप कुछ सीखने वाले हैं, उसी के बारे में, अब जो major हमारा काम रहेगा यहाँ पे, हमारे पास दो चीज़े रहेगी, एक हमारा ह यह server, mobile app मान लिजे, और एक हमारे पास में यह server, इसको server आप मान लिजे, यह इससे बात करना चाहता है, इसी को बोलते है हमारा client और इसको बोलते हमारा server, यही है बस client-server model, यह किस तरह से बात करेंगे, कैसे कैसे काम करेंगे, इन ही सब के बारे में हम detailed discussion करने वाले हैं, त अब आपको overview मिल चुका है, उमीद करता हूँ, तो चली आगे चलते हैं, तो अब सबसे पहले तो हम बात करते हैं, हाँ, HTTP के अगर बात कर रहे हैं, तो सबसे पहले आपको यह 2-3 words सुनने को मिलेंगे, इन words का भी आप ध्यान रखेगा, मैं अक्सर discuss करता हूँ, एक आपको मिलेगा URL, एक आपको मिलेगा URI, और एक आपको मिलेगा URN, इन में खास कोई चिंता करने आली बात नहीं है, URL है Uniform Resource Locator, कि कहां पर location है, उसका identifier क्या है, उसका name क्या है, यह सब fancy नाम है, सिर्फ आप इसको URL बोलिए, URN बोलिए, इसमें इतना जादा कोई difference नहीं आता है मोटी मोटी बात यह है, कि हमें उसका address चाहिए, कि मैं कहां पर बात करूँ, मुझे वो location तो दो, अब location में जरूरी नहीं है, कि हमेशा जो आपके पास URL है, वो HTTP आए, आपने जैसे Mongo वाले में देखा था, हमार पास HTTP नहीं था, वहाँ पे SRN, SRV, ऐसे करके भी protocols थे, तो हर चीज़ का अलग-अलग protocol होता है, communication करने का, HTTP उन में से सिर्फ एक है, तो सब के अलग-अलग नाम होते हैं, इसलिए इनका जादा accurate technical name, जो है, हम URL या URI कह देते हैं, कि हमें उस identifier का resource का नाम बता दो, कि uniquely के identify होता है, इसलिए technical jargons, बड़ी corporate houses में, fang bank company'ों में, आपको ये URL URI, URN, इन से लोग जादा बात करते हैं, compare to कि मुझे URL दे दो, या फिर मुझे उसका address दे दो, तो जादा बस technical बात है, इतना कुछ खास है नहीं, अब सब से पहले आते हैं, हम headers के पास, देखिए जैसे आप HTTP request भेज रहे हो, तो साथ में कुछ information भेजनी पड़ती है, जै HTTP headers भी metadata ही है, और ये metadata होता कैसा है, key value pair, simply, जैसे अगर आप देखना चाहें, तो कुछ इस तरह से कि name क्या है, name, colon, hitesh, तो ये जो value है, मार पास में ये key है, और ये value है, अब ये key value है, HTTP headers के अंदर इतना जादा open रखी गई है, कि ये सबसे अच्छा काम है कि open रखी गई है, अब क्या है कि कुछ तो headers हैं, जो कि already defined है कि ये आएगा, तो मैं ये expect करता हूँ, लेकिन ऐसा नहीं है कि यही है, आप चाहे तो खुद के headers भी बना सकते हैं, कोई आपको महाँ पर मना नहीं कर रहा है, और headers आपके request में भी आपको मिलेंगे, और response में मिलेंगे, जब आप request भेजते हैं, तो depend करता है कहां से कैसे request जा रही है, तो उसके बारे में भी काफी information जाती है, कि आपने programmatically request भेजी है, कोई tool यूज करा है, जैसे postman हो गया, thunder client हो गया, तो भी एक अलग request headers जाते हैं, और अगर आपके browser ने भेजिए, तो भी अलग request headers जाते हैं, और इसी तरह स response भी होता है, server कैसा response आपके लिए कर रहा है, हो सकता है server ने आपको okay भेजा हो, हो सकता है server ने बुला कि 404 not found, काफी बार आपने देखा होगा यह error, तो depend करता है क्या values आई है, तो इसी तरह से अपने पास request में भी headers होते हैं, और response में भी headers होते हैं, headers है क्या, metadata, तो यह सारी बहुत काम होते हैं, और बहुत तरह से काम में लिया जाता है, headers को caching के लिए काम में लिया जाता है, यह देखने के लिए कि यह request अभी तो आई थी, तो इसका हम कोई cash database में से कुछ उठा लें, values अगर मिल जाए तो, authentication के लिए आप देखोगे, बहुत जगे यूज होता है, authentication के आपके headers होते हैं, कि bearer token है, क्या session cookies है, क्या session की values है, क्या cookie है, क्या refresh token है, क्या authentication के लिए भी कई mechanism काम में लिया जाते हैं, उसके लावा state management के लिए भी काम में लिया जाते हैं, state management से मतलब है, user की state क्या है, क्या वो एक guest user है, क्या वो logged in user है, क्या उसने already कुछ cart में रख र पहले exact तो मुझे याद नहीं है बट फिर मैं 2012 लिख दिया है बट उससे पहले सारे headers में एक्स प्रिफिक्स रखना जरूरी होता था तो जैसे आपने suppose कर ये name भेजा है तो x-name रखना जरूरी होता था लेकिन ये क्या है कि ये भी x जो है almost deprecated हो गया है यूज करो के तो कोई मना नहीं करता है कोई error नहीं आती है बट mostly अब आपको errors आपके जो headers है उसमें x नहीं देखने को मिलता है 2012, 2013, 2012 के आसपास लगबग मान लो कि ये चीज़े deprecate हो गई बट हाँ पुराना code base अगर कोई है या किसीने change नहीं करा है इसा होता है बहुत सारा तो वहाँ पर आपको ये चीज़ देखने को मिलेगी तो घबराने के कोई बात नहीं है सिर्फ ए convention ही मान लो error तब भी नहीं आती थी बट पहले ये चलता था अब जो headers है ना उनकी category तो नहीं बनाई भी officially बट हाँ मैं नहीं बना रखी है कई लोगों ने और भी बना रखी है तो उसके अंदर हम क्या करते हैं किस तरह के headers होते हैं उसके बारे में हम देख लेते हैं तो सबसे पहले तो आपके पास है request headers इन सब में वो category आती है जो की client से जो भी data आ रहा है उसको हम request header बोल लेते हैं आपके पास response headers भी है जो की server से जो भी data आएगा वो response headers है ये बड़ा important है इनका standardization होना बहुत ज़रूरी है suppose करिए एक जो server है वो तो okay के लिए आपको code भेज रहा है 200 एक जो server है वो आपको okay के लिए code भेज रहा है 400 तो obviously बात है ये तो standard practice नहीं भी और standard code भी नहीं हुआ है तो कुछ convention है जो हम लेते हैं वैसे तो आपको कोई मना नहीं कर रहा है आप 400 code भेज के भी या 404 code भेज के भी data भेज सकते हो बढ़ अची बात नहीं है standard practice नहीं है तो बना ही कुछ नहीं है बढ़ है standard practice नहीं है उसके लावा आपके representation headers भी होता है जो आपको ये बताते हैं कि data आपका किस encoding में है क्या किस compression में है कई आगे जाके आप कुछ ऐसी applications handle करोगे especially mobile apps में आप handle करोगे जहाँ पे data आपका कई compressed format में आता है जी zip में आता है तो उसको extract करना पड़ता है पहले और फिर उसको representation करना पड़ता है graph chart अगर आप use करेंगे कभी आगे जाके कुछ applications बनाएंगे तो वहाँ पे इस तरह के काम होते हैं अब जो applications हैं जैसे zero-da हो गया या फिर आपका razor पे हो गया वहाँ पे graph chart का बहुत काम होता है तो उस तरह में data जादा तर हम compressed format में भेजते हैं क्योंकि network की एक limit है कि इतना ही data भेज सकती है वरना lag आने लगते हैं तो उस case में हम representation headers का use करके और उसके encoding क्या है उसका compression क्या है यह सब देख लेते हैं अभी सब इन सब के बारे में जान लो information इतना हम काम में नहीं लेंगे बट knowledge तो होनी चाहिए न ऐसे discussion चाहिए और code पे तो होते हैं क्योंकि यहाँ पे जल्दी बाजी नहीं है मेरे को कि इंग्लिश में कई बार इसको payload बोलते हैं पे लोड कुछ भी नहीं है बस एक data है जो भी आपको data भेजना है जैसे आपको किसी की underscore id भेजनी है या फिर normally आपको किसी का id भेजना है या फिर आपको email भेजना है तो colon लगा के data बस भर दीजे और बस वही payload होता है कुछ नहीं fancy नाम है अच्छा इतने ही type के headers होते हैं क्या नहीं नहीं सबके अलगले categorization है आप depend करता है कौन सी book पढ़ रहे हो कौन से youtuber से पढ़ रहे हो इस तरह के आपको कई और भी लेंगे जैसे कुछ लोग बोलेंगे कि नहीं security के भी headers होते हैं तो हाँ जी बहुत तरह के headers होते हैं बात यह metadata है कही तरह का हो सकता है तो इतना है जेसन का data accept करता हूं बट ऐसा नहीं है आपको और भी formats होते हैं जो accept आप कर सकते हैं जैसे text slash html तो हाँ html का data भी directly आप send कर सकते हो बट आज की date में most common apis ही बनती है तो इसलिए आपको यह word सबसे जादा दिखेगा बट ऐसा नहीं है कि यह है यह कुछ standardized headers हैं तो यह आपको मिलेंगे तो application json आपको सबसे जादा मिलेगा इसके लाव आपको एक user agent नाम का भी metadata मिलता है या फिर headers मिलते हैं यह सिर्फ यह बताता है कि कौन सी application से request आई है postman से आई है या फिर कोई आपके browser ने request भेजी है तो browser कौन सा था कौन सा engine support कर रहा था gecko engine का browser था या फिर कोई safari था या कौन से operating systems है तो काफी user agent के अंदर आपको काफी information मिल जाती है user की तभी तो आप देखते हैं कि कुछ applications या कुछ websites को आप visit करते हैं तो automatically आपको एक pop-up दे देती है कि आप हमारी app use करिये वो सब user agent से निकाला जाता है कि हमारे browser से आ रहा है हमारी app भी है तो अगर mobile browser से data आ रहा है तो obviously बात है user को चलो suggest कर देते हैं कि हमारी app download कर लो तो यह सारा काम हैं से होता है उसके बाद authorization यह सबसे commonly used है अगर आप front end में काम कर रहे हैं तो authorization headers हमें भेजने ही होता है सबसे जो common आप यहाँ पर देखोगे वो देखोगे कुछ इस तरह से कि आपके पास लिखा होता है bearer और फिर यहाँ पर एक long line होती है code की यह कुछ नहीं होता bearer token जब हम भेजते हैं JWT style में JWT tokens तो इसी तरह से भेजते हैं कि पहले keyword लगा जाता है bearer उसके बाद एक space और उसके बाद JWT token यह हम करेंगे भी आगे तो authorization tokens आपको इस तरह से भेज जाता है content type images भेज रहे हो PDF भेज रहे हो क्या भेज रहे हो वो सब उसी में देखा जाता है cookies तो cookies है कुछ नहीं key value pairs है further down cookies इस तरह से अपने पास एक further object है जहाँ पर और values है कि यह वाला unique code है इतने time तक ही cookie रहेगी इतने time तक हम user को login रखेंगे तो यह सब information cookies में भेजी जाती है cookies के बारे में भी हम पढ़ेंगे और भी देखेंगे detail cash control है कि data कब expire कर दूँ अगर data network में रहना चाहरा है तो 3600 seconds बाद इसको expire करूँ क्या करूँ तो cash control भी हम कर लेते हैं server से यह तो है आपके basic उसके लावा कुछ headers है जो आपको production grade apps में तो दिखेंगे कई standard company में बट कई बार नहीं भी काम में लेते हैं एक तो आपके course के headers हैं और कुछ security के headers हैं अभी headers अपने आप में कुछ नहीं करते हैं यह सिर्फ आपकी internal policies होती है company की कि हम क्या-क्या origins allow करने वाले हैं मतलब कहा कहा से request आ सकती है अपनी application पे आप हमारी website allow कर रहे हैं हमारी app allow कर रहे हैं ऐसे directly allow नहीं कर रहे हैं जिसे twitter पर आपने देखा होगा आजकल scraping वगरा allow नहीं है तो हाँ उन्होंने वो सब origins वगरा यह सब course allow, disallow इस तरह से कर रहा है कि कौन-कौन से credentials allow है, कौन-कौन से methods allow है, हम get allow करते हैं, post allow नहीं करते हैं security policies भी होती है कि accesses protection, security policies यह सिर्फ header information है इनसे क्या होगा वो कुछ नहीं होता है, automatic कुछ नहीं होता है, आपको ही define करना पड़ता है आपको ही वहाँ पर code लिखना पड़ता है, कि अच्छा यह allow कर रखा है मैंने मेरी application में, यह metadata है इसलिए मैं यह काम कर दूँ, automatic कुछ नहीं होता है, ठेक है तो यह तो हो गए आपका basic इसके बारे में, आप थोड़ा सा हम methods के बारे में भी देख लेते हैं कि किस तरह से हमारे जो HTTP के methods होते हैं, वो use आते हैं तो हमारे HTTP के अंदर कुछ basic methods हैं, आपने कभी अगर postman या फिर कोई thunder client गलती से खोल लिया होगा drop down के अंदर जहाँ पर get लिखा होता है, तो एक बहुत ही long list open हो जाती है तो HTTP के अंदर काफी methods आपके लिए available होते हैं, जो आप काम में ले सकते हैं कुछ common methods हैं, उनको हम बारे में बात करेंगे अब methods कुछ नहीं है, यह सरफ आपको यह बताते हैं कि क्या-क्या operations मैं perform कर रहा हूँ जैसे अगर मेरे को एक data send करना है और मैं चाहता हूँ database में नहीं entry हो जाए तो obviously बात एक specific method है उस काम के लिए अगर मैं request कर रहा हूँ server से और बोल रहा हूँ कि मुझे यह data वापिस भेज़ दो तो भी एक specific operation है, read operation अगर मैं चाहता हूँ यह data है, पूरा data update नहीं करना है, कुछ part ही update करना है तो अलग operation है, मैं चाहता हूँ यह पूरा ही data update कर दो तो एक अलग operation है, तो हर तरह के operations आपके पास available होते हैं कुछ most commonly used होते हैं, कुछ नहीं भी use होते हैं इतने ज़ादा कुछ के बारे में कभी discuss ही नहीं होता है, चाह paid course हो, चाह free course हो, वो आप खुदी सीखते हो eventually तो most commonly जो आप देखोगे, आपके पास get आता है, post आता है, put आता है, और delete आता है यही mostly operation होते हैं, कभी कभार अगर पढ़ लिया हो तो patch भी होता है, यही most common है, यही आपको पता होने चाहिए बट फिर भी मैंने लिख दिया है, तो हम discuss कर लेंगे, चोटा-चोटा पढ़ लेंगे उनके बारे में, ठीक है कि नहीं, ठीक है तो most common है get, यह काम में आता है retrieve resource, अब resource आपको कैसे लेना है, वो आप पे depend करता है, get के अंदर कुछ नहीं है मैंने आपको एक request बेजी कि मुझे सारे users दे दो, या फिर मुझे इस email वाला user दे दो, तो mostly retrieve करना होता है एक resource, या लेना होता है resource, उसी के बारे में हम discussion करता है उसके बाद हमारे पास एक option होता है head, या बहुत ही कम जगे आप काम में use होता हो, देखोगे, इसके अंदर कोई body message नहीं होता, सिर्फ आपके पास headers वापिस आते है अब कई बार हमें देखना होता है user agent क्या है, या फिर आपका cash control कितना है, तो उस cases में कई बार इस तरह के endpoints बनाये जाते हैं, कि सिर्फ head ही भेजो, मैं आपको response में head ही भेजूँगा, या फिर response ही भेजूँगा, body नहीं आईगी आईगी आपके पास में, तो उस तरह से य क्या get available है, क्या क्या चीज़े available है वहाँ पे तो मुझे बता दो, usually बहुत कम देखने को मिलेगा, और automatic कुछ नहीं होता है, आपको ये endpoints बनाने होते हैं, तो हम get भी हम बना के देखेंगे, delete, put, post, यह सब हम बना के देखेंगे अपने controllers में, automatic कुछ नहीं होता है, इसके लि है, दो, तिन, तो कौन-कौन सी proxy से request जा रही है, कौन-कौन सी proxy से होते वे request आ रही है, उनके बारे में अगर हमें debugging करना है, कि मुझे response timely नहीं मिल रहा है, जादा time लग रहा है, hopping बहुत जादा हो रही है, networking के concepts हैं ये सारे, तो उस case में हम trace को use कर लेते हैं, आप कमी देखो ये दो आपको काफी बार दिखेंगे, put क्या करता है, replace करता है resources को, मतलब editing तो नहीं बोल सकते है, बढ़ हाँ, आपका कोई email id से, वहाँ पर resource रखा है, मैं चाहता हूँ, पूरा ही object replace हो जाए, तो उस cases में जाहतार put use करते हैं, patch के अंदर हम क्या करते हैं, सिर्फ उस resource का particular part हम edit करते हैं, कि बाकी resource तो as it is, रहने दो, ये particular चीजे हैं, जो मैं change करना चाहता हूँ, तो कई बार देखेंगे, put use होता है, कई बार patch, situation करता है, डिपेंड करता है, post सबसे common आपको देखेगा, जितना common get है, उससे भी जादा ही कहूंगा, common हमारा post है, कुछ नहीं करता है, resource के साथ interact करता है, mostly आपकी values को add करता है, या user add कर दो, या product add कर दो, नहीं category add कर दो, तो ये कुछ method है, क्या इतने ही method होते हैं, नहीं जी, और भी बहुत कहानी है, और भी कुछ methods हो सकते हैं, सबसे easy काम यह है कि postman अच्छा एक tool है, आप चाहें तो thunder client यूज कर लेना, आपक नहीं, चलें, आगे चलते हैं, इसके बाद आपके status code, ये बड़ा ही एक standardized approach है status code का, ये कई बार interviews में भी पूछा जाता है, but as अगर आप अच्छे developer बन रहे हो back end developer, तो आपको status code का basic overview तो पता ही होना चाहिए, exact रटने की कोई जरूत नहीं होती है, कि मुझे ये यादी करन या 199 यूज कर लो, तो इस तरह से range आपके पास available है, तो ये 1 वाली जो range है, ये जादा तर information के लिए यूज की जाती है, कि सिर्फ मुझे कुछ information पास करने है user को, 2 वाली जो range है, हम success के लिए यूज करते हैं, कि आपने जो data भेजा, वो successfully मेरे को receive हो गया है, plus जो आप operation करना चाते थे, वो successfully complete हो गया है, जो भी आप करना चाते थे, 3 जो आपका पूरा जो line-up है, ये use होता है, redirection के लिए, कि जो भी आप resource देखना चाहरे थे, वो remove हो गया है, कहीं और move हो गया है, temporarily हुआ है, permanent हुआ है, वो different करता है, अलग-अलग situation पर, बढ़ हाँ, redirection के लिए use ह होता है, कि आप जो URL देख रहे हो, या फिर आप जो method access करने कोशिश कर रहे हो, वो remove हो गया है, यहां से, और कहीं और चला गया है, 4 वालत जो है, वो ज्यादातर client error के लिए use होता है, जैसे suppose करिए client ने, एक client ने login करने कोशिश करी, या फिर कोई operation करने की कोशिश कर रहा है अपना token नहीं भेजा, या password सही नहीं भेजा, तो मुटी मुटी बात ही, client से information सही से नहीं आई है, तो अगर client का कोई error है, तो हम जादातर 400 error के साथ ही उसको return करते हैं, कि suppose करि आपने password गलत भेजा है, या image का size गलत भेज दिया है, image का resolution गलत है, तो यह सारी चीज़ अगर client की तरफ से कुछ mistake आ रही है, तो हम जादातर 4 वाला use करते है, 401, 404 भी आपने कई बार देखा होगा, तो इस तरह से use होता है, 500 errors जादातर server errors में use की जाती है, suppose करिए client ने तो सईसे image भेज दी, हमने API कॉल करा और image upload करने कोश्च करी, network break हो गया, network में traffic जादा है, congestion जादा ह और image upload नहीं हो पाई, किसी current से, तो हमारी गलती है, client ने तो सईसे भेज दी ती, तो इस case में 500 error भेज देते हैं, 500 जो भी हो, 501, 503, जो भी आपने decide कर रखा है company के अंदर, तो आप कह देते हो कि ठीक है, client server की तरफ error आईए, please retry कर लीजे इसको, कुछ मैंने common लिख रखे ह को अपने आप एक response तो भेज दूँ कि आर processing हो रहा है data, आप थोड़ा सा इंतजार कर लो, 200 आपके mostly okay के लिए use होता है, बहुत है standard है, 201 successfully resource अगर create हो गया है, जो भी आप add करना चाहते थे database में, 202 के अंदर कि आपको सिर्फ मुझे यह नहीं भेजना है कि यह को यह create हो गया बट क्या standards हैं, यह mostly standards है, आपकी company अगर अलग ही use करती है, तो कोई दिक्कत नहीं है, अलग ही use करिये, 400 आपको bad request के लिए, 401 आपकी unauthorized request के लिए कि आप authorized ही नहीं उस काम को करने के लिए, login तो हो, बट authorized नहीं उस काम को करने के लिए, 402 mostly payment related request के लिए use की जाती है, 404 तो आ 500 internal server error भी आपने कई बार देखी होगी, AWS वगरा down हो जाते हैं कई बार, तो उस तरह के outage के अंदर आपने 500 type की error देखी होगी, 500, 505, 504 तरह की gateway time out, तो इस तरह की error सा आपने देखी होगी, तो यही basic है, तो यह जो पूरा है, यह आपको एक पूरा basic मैंने आपको overview दे दिया है, कि किस तरह से HTTP आपके काम होते हैं, अब यह जो सारी चीज है ना, यह standardization है, कि किस तरह से standard approach की जाती है, अब इसका back end से कहा relation है, कहा नहीं है, यह तो अपने आपने एक चर्चा का विशह है, बट मैं मानता हूँ, कि जब आप controllers लिखने जा रहे हैं, उससे पहले आपको यह थोड़ा से एक idea overview होना चाहिए, और आपको एक दिन निकालना चाहिए, इन सब के बारे में और जितना आप resource ले पाओ, और जितना information ले पाओ, उतना आपके लिए अच्छा रहेगा, यही एक difference है, कि एक अच्छे programmer और एक average programmer में जो difference बनता है, अब यहां पे हमने इतनी चीज़े देखिए, तो obvious सी बात है, यही जो चीज़े आपको आगे जाके समझ में आएगी, और आपके curiosity बढ़ाती है, कि अच्छा network lag भी कोई चीज हमने आज पड़ी है, या फिर आप किस तरह से data structure को optimize कर दो, ताकि user को processing का weight कम करना पड़े, तो वहां data structure, operating system का भी आप का जरनी पे निकलते हैं, अबर ठीक है, उमीद करता हूँ आपको यह वीडियो काफी अच्छा लगा होगा, अगर नोट्स चाहिए हो तो मेरे LinkedIn पे मैंने already share कर रहे हैं, और मैंने WhatsApp मेरा जो group है, वहां पे भी मैं share कर देता हूँ, इस तरह के notes वगरा कि यह रा link आप चाहे तो यूज कर सकते हैं, तो उमीद करता हूँ, अच्छा वीडियो रहा होगा, हमारी journey continue है अभी भी, और next वीडियो में अब हम आगे चलेंगे हमारी backend की journey के लिए, और comments का target पूरा कर दीजेगा, likes का target पूरा कर दीजेगा, चैनल को subscribe नहीं करा है तो subscribe कर दीजेगा, दोस्तों मे हमारे ambassador बन जाओ, और share कर दो, जाद अच्छा रहेगा, ठीक है, आपका भी भला, हमारा भी थोड़ा सा भला, चलिया, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो के अंदर, और तब तक के लिए, चाय पीते रहिए, code लिखते रहिए हां जी, कैसे हैं आप सभी, स्वागते हैं आप सभी का, चाय और code में, और continue करते हैं हमारी backend की series, अब हमारी backend की series के अंदर, कुछ important points, सबसे पहले तो इस वीडियो का target है, 250 comments और 1500 likes, तो please complete करा दीजेगा, सबसे पहले तो यह first, और second सबसे important बात ये, कि इस वीडियो से एक वीडियो आया है, HTTP Crash Course, वो वीडियो भी हमारे backend के, जो पूरी series चल रही, उसका part है, और अलग से भी देखा जा सकता है, वैसे, इसलिए उस वीडियो का thumbnail थोड़ा लग है, वहां पे numbering वगरा मैंने कुछ नहीं करी, ताकि वो लोग, कोई भी जो आये, वो आराम से उसक कुछ लोग ये भी कह रहेते हैं, सुर बहुत दिनों से वीडियो नहीं आई, अरे अभी तो आई थी, HTTP का Crash Course भी तो वीडियो यह है, वो कुछ special थोड़ी ना है, चलिए, ये सब तो हो गई हमारी बाते हैं, अब हम स्टार्ट करते हैं हमारी backend की journey को, actually में अब हमारी जो यह से जो portion स्टार्ट हो रहा है, वो हो रहा है कि किस तरह से हम controllers लिखते हैं, जितने जादा आप controller लिखेंगे, उतना जादा आपकी logic building की exercise होती है, आपने अक्सर सुना होगा कई लोग गाना गाते रहते हैं, तो logic build नी हो रहा क्या करूँ, तो logic बनाने की practice करो, अब logic बनाने की steps होते हैं, कि आपके पास एक बड़ी problem है, उसको आप छोटे-छोटे phases में बाटिए, और एक problem के बारे में सोचिए, और फिर उसको solve कीजे, next problem के बारे में सोचिए, और next solve करिए, अब ये कई लोगों को lead code के question करने से समझ में आ जाती है, click हो जाती है, कई लोगों को data structures करते दौरान भी click हो जाती है, और जादतर लोगों को इस तरह के real world projects बनाते हैं, अक्सर मैंने देखा है कि 70-80% लोगों को तब ही ये सब click होता है, जब वो real world के projects बनाते हैं, बाकि आपको basics click हो जाता है, बट actually में real world experience तो इसी तरह से मिलता है, तो यहाँ पे आपकी practice होगी कि कि किस तरह से real world experience होता है, किस तरह से logic building होती है, यह भी आपको बताऊंगा, इस video में हम सिर्फ एक काम करेंगे, register करेंगे user को, और register करते दौरान आप खुद देखेंगे, कि सिर्फ register कर देना ये problem है, बट इसके कितने sub part बनते हैं, आप खुद देख के हरान परिशान हो जाए होगा, और स्वागत है आपका, आप शुरू कर रहे हमारे controller, इसके बाद से जो videos हैं, वो सिर्फ logic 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 logic, क्योंकि basic setup हो चुका है, back end में जितना कुछ possible है, industry level, production grade में, सब आपको आता है, अब सिर्फ सीखिए कि किस तरह से controllers लिखे जाते हैं, login कैसे होता है, register कैसे होता है, video कैस अपलोड होंगे, listing कैसे होती है, queries कैसे लिखे जाती है, हमारा जो aggregate framework है, वो कैसे काम करता है, इसके बाद सर्फ वो इस सारा speed में चलेगा अपकाम, तो चलिए, screen share करते हैं पहले तो आपके साथ, आ गए है हमारी screen पे, यह हमारा basic काम है, ठीक है जी, तो अब क्या करना है, ध सभी को पता ही होगा कि किस तरह की files और क्या क्या हम बनाते हैं, तो user.controller, और obviously बात है .js, अब यह question तो नहीं आना चाहिए, कि सरी .controller यह कौन से extension है, क्योंकि इस तरह के काम तो आपने काफी कर लिए हैं, अभी भी अगर यह question कर रहे हैं, यानि कि series starting से नहीं देखी, और द पता है कि हमने एक helper file लिख रखी है, अगर आपको भी पता हो तो यह async handler हमने एक helper file लिखी थी, कि इसके अंदर आपके request, response वगरा सब आ जाते हैं, हमारे पास में request handler के, और हम उसको promises से handle कर लेते हैं, तो in case अगर कहीं problem आये कुछ आये, तो उसका एक wrapper हमने बना के रख दिय है, अच्छी practice है, चाहो तो बना लो, चाहो तो मत बनाओ, तो इस तरह से रख देते हैं, इसका सिर्फ फायदा इतना है कि हर चीज को हमें promises में नहीं डालना पड़ेगा, हर चीज को हमें try catch में नहीं डालना पड़ेगा, बाकी है सच कुछ, जादा अती advantage भी नहीं है, बट यह आगया है हमार पास में, अब मुझे create करना एक method, तो obviously बात है, यह method हमार पास हो गया, यह लिजे, और यह method का काम इतना सा है कि सिर्फ यह register करेगा user को, register user, अब register user किस तरह से काम करेगा, यह god से देखिएगा, क्योंकि यह वाला syntax, almost आप सभी जगे repeat करने वाले हैं, async handler जो हमने बनाया था, जो कि हमारा एक तरह से higher order function है, जो कि accept करता है एक function को, तो यह लिजे, async handler, तो यह use हो गया async handler, अब इस async handler के अंदर मैं वापिस से एक async method लिखूँगा यहाँ पर, यह मेरा async, और method के अंदर हमें पता है request और response हमारे पास available होता है, यह हमने starting में जब code करा था, basic backend तब हमने देखा था कि हम express के थुरू लिखते हैं, तो हमारे पास request response होता है, वैसे तो चार चीज़े होती है, अगर आपने series अच्छे से देखी है, तो चार चीज़ें आप comment section में बता पाऊगे, ठीक है जी, इतना काम हो गया, अब क्या करना है, अब हमें क्या करना है, कि सीधा ही response दे देना है, तो response.status, तो ये लिजे status, और response का status हम दे देते हैं, 200, और दे देते हैं, एक json response, ये लिजे json response, और json के अंदर मैं लिख देता हूँ, message, जिसका मैंने दे दिया, okay, तो आप सोच रहोंगे, अरे ये तो register user का था, यहाँ पे तो हमे इतने में काम कर दिया, हाँ जी, हमने इतने में काम कर दिया, क्योंकि अभी हमारा काम इतने से हो पा रहा है, है ना, तो हमने एक json response, जैसे हम send कर रहे थे, html, हमने सिर्फ यहाँ पे json response send कर दिया है, ठीक है जी, एक काम तो हो गया, अब चलते हैं, हमारे पास, sing handler को stop कर रहते हैं, यह वाला controller का हमारा काम हो चुका है, middleware की भी जरूत नहीं, models की भी जरूत नहीं, और utils की भी जरूत नहीं, next step हमारा जो है, वो है routes create करना, देखिए method तो बना दिया, बट एक जो major काम है node.js का, कि method run कब हो, किसी URL जब hit होगा, तब run होना चीए, तो उस URL को सारे के सारे जो routes हैं, उसी के लिए हम एक separate folder बनाते हैं, यह routes नाम से, और सारे के सारे जितने routes होंगे, वो हम जादा तर इसी में रखते हैं, तो new file एक बना लेते हैं हम यहाँ पे, और मैं जितने भी user के routes होंगे, वो मैं यहाँ पर रखूँगा, तो user.routes.js of course, अब user के routes आप 1000 बार तो जादा होगा है, बट काफी बार repeat होगा आपके पास, तो सबसे पहले क्या करो, एक router import कराओ, तो यह लिजे router हम ले आए, router express के थुरू यह आएगा, और वैसी बात है, और कोई दे भी नहीं सकता है, दूसरी चीज के आएगे हमारे पास में, इस router से, जैसे आप express स आप बना रहे थे, router से, हम router बनाएंगे, अब वैसे variable का नाम है, आप कुछ भी रख सकते हैं, यह लिजे router बना लिया, कैसे बनाया, जैसे express की आप बनाते थे, यह लिजे, और इसको आप कर दीजे export, तो यह लिजे export, default, router, ठीक है जी, तीन लाइन का code, कुछ जादा दिक्क ठीक है, इसमें कोई जादा दिक्कत वाली बात थी नहीं, बड़ा ही basic था, router लिया, और router को export कर दिया, ठीक है जी, अब हमने कहा है कि चीजों को segregate कर दिया, ताकि manageable रहे, अभी जैसे जैसे आप देखेंगे, code जैसे से बड़ा होगा ना, आपको लगेगा, हाँ, अच्छा user को export करना भी हमारी ही जिम्मेदारी बनती है, अब कैसे export करना यह आपके उपर है, मैं इसको क्या करता हूँ, basic में ही export कर लेते हैं, तो यह लिजे export कर देते हैं, एक object यहां से, और जिसके अंदर डाल देते हैं, यह register user, ठीक है जी, अब यह भी export हो गया है, router भी export हो गया है ठीक है जी, इतना काम दो गया, अब इन सब को import कहा करेंगे, देखे आप चाहें तो इनको index में भी कर सकते थे, बट index क्या है, usually हम इसी तरह से clean रखते हैं, कि जहां पे हमारे पस environment variables, यह सब config हो गया है, और उसके अलावा, बस basically listen हो रहा है और कुछ काम हो नहीं रहा है, यह यह जो app है हमारे पास में, यह अभी तक almost empty है, थोड़े बहुत configurations है, बट यह सारी चीज़े आप import करते हो, mostly, most of the production grade settings में यहाँ पे, तो हम क्या करेंगे, जैसे हमारा यह export हो रहा है, cookie parser वगरा, यह सारे middleware हम पहले ही लिखते हैं, उसके बाद, सबसे पहले तो हम यहाँ प configuration files में दिखेगा, कि routes इसी तरह से import किये जाते हैं, ठीक है, routes import, यह segregation किया जाता है files का, तो हम क्या करते हैं, import करते हैं हमारा user route, actually मैं, user route ही बोल लेते हैं इसको, और तो क्या ही बोलें इसको, ठीक है, user router, ठीक है जी, user router और आएगा कहां से, हमें जाना है, routes के अंदर, हाँ जी यह रहा, थोड़ा सा color changes, इसलिए confusion हो गया, routes के अंदर, और user.routes.js, .js लगा दे ना, क्योंकि मुझे काफी बार debugging में issue हुई है already, तो यह .js हम लगा रहे हैं यहाँ ठीक है, यह तो हो गया आपका import statement, but usage इस तरह से नहीं होगा, अब कुछ URL इस तरह से बना दूगा, जहाँ भी मेरी application run हो रही है, localhost, 8000, slash, register user, तो वहाँ पर मैं method call करा दूगा, register user, नहीं, ऐसे नहीं होता है, हम actually में जब routes declare करते हैं, तो कुछ अच्छी practices follow करते हैं, routes declaration, सबसे पहले तो, देखिए आपने कई बार देखा होगा, हम यहाँ प router नहीं export कर रहे थे, वहाँ पर हम बोल रहे थे, वापे से सुनिएगा, important है, यह संना जरूरी है, हम यहाँ पर लिख रहे थे, app.get और अपना काम हो रहा था, वो इसलिए हो रहा था, क्योंकि app के थुरू आप यहीं routes लिख रहे थे, यहीं पर आप controllers लिख रहे थे, लेकिन आप यहाँ पर simply routes और सारे routers लिख सकते हो, जैसे suppose करिए, मैंने क्या लिखा, कि मेरा है slash user, तो slash user मैंने लिख दिया, slash users कर लेते हैं, और यहाँ पर आपको कौन सा router activate करवाना है, मुझे यहाँ पर यह user router जो मैं यहाँ लेकि आ रहा हूँ, यहाँ पर activate कर आ रहा हूँ, मैं control आपको pass करता हूँ, अब मुझे बताइए, यहाँ पर क्या काम करना है, किस route पर user को लेके जाना है, तो मैंने कहा, कि देखे router मैं आपको एक route बताता हूँ, किस तरह से लिखते हैं, router dot route, और यहाँ पर आप route लिखते हो अपना, तो मैंने लिखा मालीजे slash register, अब slash register त head, यह सारे method जो हमने discuss करे थे, इसी तरह से एक method है मारे पास में post, अब यह post method पर कौन सा वाला आपके पास method है, जो run होना चाहिए, बड़ा easy है, register user, तो मैं यहाँ पर लिखने ही कोईश करता हूँ, शयाद auto import हो जाए, register user, यह लिजे auto import हो गया, बढ़ ध्यान रखेगा, end म .js लगाना जरूरी है, वरना files error दे रही है, इसका configuration में आपको बता दूँगा, यह भी हो जाता है, पर अब इससे हुआ क्या फाइदा, अच्छा, confusion तो यह हो गया, कि slash register पर आना है मुझे, या फिर, यह जो app.js carry slash user, यह यहाँ पर जाना है, actually में क्या है, मामला कुछ इस त तरह से बनेगा, http colon slash slash, localhost, और आपने दिया colon 8000, जो भी आप app run कर रहे थे, जिस भी port पे, अब आपने लिखा slash users, जैसे slash users पे गए, अब उसने कहा कि देखे, अब control में देता हूँ, यहाँ पे, slash users पे, तो यहाँ पे अगर आपने सही से route लिखा है, कि मुझे slash register पे जाना ह अब suppose करिए वही पे login लिखना होगा, तो आपको बार-बार import नहीं करना पड़ेगा, यह एक बार आपने दे दिया, अब मुझे suppose करिए एक बार login method बनाना है, तो मैं कुछ नहीं करूँगा, यहाँ पे एक change करूँगा बस, और इसको बोलूँगा login, और यहाँ पे method प्रोल पास हो गया आपका, कहाँ पे, user.routes पे, तो user के बाद जितने भी methods लिखे जाएंगे, वो सारे यहाँ लिखे जाएंगे, तो file थोड़ी सी clumsy नहीं होती है, standard practice है, सबी लोग use करते हैं, अच्छा आप एक standard practice, यह तो चलो समझ में आ गया कि आपने slash users कहा, लेकिन हमारा version 1 है, API का, हो सकता आगे जाके version 2 बनाएं, उसमें कुछ changes आएं, और वहाँ पे जाके slash users, तो हमारी API कुछ इस तरह से start होती है, slash API slash v1 slash users, आपको लग रहा होगा भी, काफी जादा बढ़ा है, बट यह standard practice है, सारे industry grade में यही use होता है, इसी तरह से, तो API slash v1 slash users, और उस के बाद आप लिखोगे कि आपको कौन सा route actually में call करना है, तो यह मेरा call हो गया, register, हम आगे जाके इसकी practice भी देखेंगे, postman वगरा में किस तरह से होता है, अभी सिर्फ आपको समझाने के लिए मैं यहाँ पर रख देता हूँ, इसको comment करके कि ठीक है, इस तरह का हम route यहाँ run हो, तो क्या होगा, मैं जाओंगा slash api slash v1 slash users पे, और यहाँ पर जाने के बाद user router activate हो जाएगा, ठीक है जी, तो यहाँ पर आ जाओंगा, यहाँ पर आने के बाद मुझे पता है कि उसके आगे slash register लगाँगा, तो यह register method कॉल हो जाएगा, यह register method पे जैसे ही मैं जाता हूँ इसकी definition पे है, तो मुझे पता है, इसकी definition यहाँ से आ रही है, तो यह क्या करेगा, जैसे इस method के पास जाओंगा, तो higher order function के अंदर एक function call हो रहा है, वो बाद में बात करेंगे, अभी already कर चुके हैं काफी तो, तो एक response मिल जाना चीए मुझे message 200 okay, अगर सारा ठीक चीज ठी है तो, और काफी लोगों को thank you बोलना चाहूंगा, क्योंकि उन्होंने काफी bugs मेरे fix करवाए, मैंने already जो git है, उसके अंदर सारे bugs fix कर दिया है, सारे से तो जादा कुछ है नहीं, actually मैं, कुछ चोटे मोटे typos थे, जैसे की बता देता हूँ, यह भी मैं आपको क्या क्या typos थ है, तो वो भी ठीक कर देते हैं, यह लिजए stack, तो यह stack की mistake थी, दो-तीन जगेती हैं पर, मैंने fix कर दी थी, एक अभी भी रह गई थी, तो यह सारे errors अब हम देखेंगे, कि अच्छा ठीक है, काफी errors हमार पास हैं, तो अब हम उन errors को देखेंगे, और resolve भी करेंगे, debugging ही main का है actually मैं, अब इसको run कैसे करना है, ठीक है, जी run करने का भी देख लेते हैं, package.json में जाके, कि हमने बना रखी है कोई file, dev नाम की, जो की node 1 के थुरू हमारी files को run करती है, तो run कर देते हैं, npm run, dev, तो यहाँ पर run हो रहा है, अब इसने बोला app crashed, तो obviously बात है, कहां-कहां error आ post, अच्छा जी, हमने शायद यहाँ पर कुछ syntax mistake करी है, उसको भी ठीक कर देते हैं, कि किस तरह से हमारे पास में यह जो syntax की mistake आ रही है, post के अंदर register user है, okay, इसका भी एक second दीजे, इसको भी देख के fix कर देते हैं, हां जी, आगे वापिस, और यह वाला error solve करने में तो time लग तो देखे, real world जो programming होती है, वो इसी तरह से होती है, ऐसा नहीं है कि चीजे एकी बार में चल जाती है, debugging process है, patiently बैट के देखना पड़ता है, कहां-कहा errors आ रही है, तो मैं आपको पूरी इसकी journey बताता हूँ कि कैसे-कैसे हमने इसको solve करा, और क्या actually में problem थी, तो चली इसके सब दिखाए दे रहा है कि router.post requires a callback function, तो कहीं न कहीं हो सकता है, import की mistake है, क्योंकि इसको as a function नहीं मिल रहा है, तो जब तक आप analyze नहीं करोगी, कि actually मैं हो के आ रहा है, तब तक उसकी जड़ तक आप पहुँच नहीं पाऊगे, आँख बंद करके नहीं कि ये कर देते हैं, तो problem ये है कि हमें expected है एक callback function और function नहीं मिल रहा है, ठीक है, तो सबसे पहले तो app.js में आके देखा मैंने कि ठीक है, ये सारा काम हो रहा है, तो हाँ यहाँ पे तो ठीक था, ये import statement ठीक है क्या, ये import statement तब ही हो सकता है, इस तरह का mancha नाम तब ही दे सकते हो, जब export default हो रहा है यहाँ पे, ठीक है, यहाँ तक भी मामला ठीक है, ये जो register user मेंने method बनाया है, क्या ये properly import हो रहा है, तो ये इस तरह का import में तब ही ले सकता हूँ, जब export default ना हो, तो यहाँ पे देखते हैं, हाँ जी यहाँ पे भी export इसी तरह से कर रहा है, तो मैं import इसी तरह से करूँग properly method मिल रहा है, ठीक है, इतना काम भी ठीक है, फिर वापे से एक step back जाते हैं, user controller में जाते हैं, क्या आपने import वगरा तो ठीक, export तो ठीक कर रहा है, यहाँ पे भी मैंने properly method बना रहा है, और ये async भी है, properly एक method है, तो ठीक है, यहाँ पे भी काम हो रहा है, अब इस तरह के functions ब question करते हो, तो मुझे लगा वैसे तो unnecessary था, honestly बताऊं तो, फिर भी सोचा किया, एक return keyword यहाँ लगा की देख लेते हैं, कि function यहाँ पे end हो ही जाए, तो शायद उसको इस तरह से काम हो जाए, save किया, post when node man था, तो automatically reload हुआ, यहाँ पे भी काम नहीं वा, अब इससे और back कैसे ज export ठीक है, कि हाँ यहाँ पे भी export ठीक है, बट जैसे यहाँ पे देखा, तो यह actually में हमारा higher order function properly बना ही नहीं था, आप में से शायद किसी ने notice भी नहीं करा होगा, इतना जादा समझाने में और यह सब लिखने में हम व्यस्त हो गए, बट अच्छी बात है, एक error हमें debug करने साथ में मौका मिला, तो हमने क्या देखा, कि async handler तो आपने बनाया है, accept किया है एक method, बट यह method वापिस return भी तो करो, यह पूरा का पूरा ही तो return करना है, खुदी को थोड़ना execute करना है, तब ही तो higher order function हुआ, जो और भी definitions होती है वैसे तो, बट यहाँ पे हमारा role क्या था कि मैं as a function उसको accept करूँ और return भी as a function कर दूँ, और तो promise return करना पड़ेगा न, तो यहाँ पे हम उसको करतो रहे थे सारा काम, बट return करना भूल गया, तो यहाँ पे actually में जब return लिखा, जैसे इसको save करा, तो अब हमारा MongoDB server connected, और server is running at port, तो यहाँ पे मामला हुआ save, अब actually मे जब जाके यहाँ देखा, तो actually में इस return keyword की जरूत नहीं थी, तो हमने just खुद की existence चेक करने के लिए कि ठीक है करते हैं न, save करके देखा, तो देखे, इस return की जरूत थी नहीं, ओके, तो अब हमारा काम हो गया है, इसी तरह से अगर आपके पास भी errors हों, कुछ इस तरह के ह हों, तो घबराइए मत, शान्ती से बैठिए, देखिए, क्या पता, आपने Atlas में कुछ mistake कर रखी हो, आपने वहाँ पर security का concept मैंने बताया था, तो आपने सारे IPs अलाओ नहीं कर रखे हो, शायद आपका user password ठीक ना हो, अगर password ठीक है, तो क्या उसमें कोई special character तो नहीं है कही कई कई बार दिक्कत करता है, इस तरह से आईए, एक-एक file के अंदर हो सकता है, आपका कुछ declaration रह गया हो, जैसे suppose करिए, आपने यहाँ पे कोई एक file app.js के अंदर कुछ miss कर दिया हो, या फिर हो सकता है, आपने इस index के अंदर इस app को import ही नहीं कर आओ, कई reason हो सकते हैं, आप जिस URL पे जाने की कोशिश कर रहे थे, http localhost 8000 slash api slash v1 slash users, काफी बढ़ा है, और finally slash register, तो यहाँ पे जैसे आएंगे, तो यहाँ पे आया, slash users पे तो इसने का देखिए, slash users पे जैसे कोई भी आता है न, मैं handle नहीं करता हूँ, मैं user router को pass on कर देता हूँ, user router कहां से आया, ठ आपन, तो यहाँ पे method call हुआ, तो आप technical है, slash register पे जाओगे, तो आपको एक response मिल जाना चीए, 200 और JSON मिल जाना चीए, okay, अच्छा, अब इसको check कैसे करेंगे, कि यह सारा काम आपको मिला भी है या नहीं मिला है, इसके लिए पहले तो हमें खोलना पड़ेगा हमारा browser, इन स Thunder Client की, तो Thunder Client क्या है, एक VS Code का ही plugin है, जिसको आप सीधा install करके काम में ले सकते हो, लीजे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, अच्छे से चलता है, अच्छा color scheme, themes, अब कुछ मिलता है, तो अगर आपको यह चाहिए, तो काफी famous है, एक दो बार मेरे इसके founder रंगा से भी ब बात नहीं है, बर ठीक है, सबको एक दिन पैसे ता बना नहीं है, देखे, और दूसरा एक popular option, जो मैं यहाँ पे use करूँगा, वो है Postman, अच्छा, आप Postman क्यों use कर रहे हैं, देखे, Postman ना industry standard है, आप कहीं पे भी जाएंगे, किसी startup में काम करेंगे, बड़ी company में काम Postman इतना common एक tool है, एक software है, जिसकी knowledge almost आप सभी को होनी चाहिए, तो जितना ज़्यादा Postman के साथ आप friendly रहेंगे, उतना आपके लिए फायदा है, तो Postman को simply download कर लिजे, Postman download करके search करेंगे, तो सबके लिए available है, Windows, Mac, Linux, जो भी आप use करते हैं, मेरे पास already installed है Postman, आप चाहें तो account भी बना सकते हैं, चाहें तो बिन account के भी use कर सकते हैं, मैं with account यूज करता हूँ, free है, totally free है, उसके साथ, वैसे तो Postman का भी VS Code plugin आता है, बट मैं इसको as a standalone app यूज करता हूँ, तो हम Postman को open कर लेते हैं, और Postman जादा zoom नहीं हो पाता, तो अगर आप videos छोटे उसमें लेना, वीडियो का, तो यहां पर क्या करना है, हमें कुछ नहीं, जैसे आपका यह पूरा open हो जाए, collections में जाईएगा, किस तरह से collections वगरा करते हैं, वो भी हम देखेंगे, collections में जाईएगा, और उसके बाद सीधा यहां पर जो main है, इसको plus को click कर दीजेगा, अभी हम सीख रहा हूँ, वो मैं आपको code editor में बता दूँगा, कुछ नहीं, वो ही लिख रहा है, साथ-साथ लिख लिजे, http, colon, slash, localhost, उसके बाद मैंने दिया, colon, 8000, क्योंकि मेरी application 8000 पर रहन हो रही है, आपकी जहार रहन हो रही है, आप वहां देख लिजेगा, कोई तरीका है क्या postman को zoom करने का, थोड़ा तो zoom हो जाता है, देखते हैं, और zoom हो सकता है क्या, मैं देखूंगा, इसके बाद settings का कुछ option की postman और zoom in हो पाए तो, थोड़ा और zoom in हो तो actually मैं mobile screen पर जो भी देख रहे हैं, उनको थोड़ा अच्छे से दिख जाएगा, और तो क्या ही है बस, ठीक है अब इतना ही हो सकता है, और तो कुछ नहीं कर सकते हैं, तो ठीक है जी, slash API, slash v1, slash users, और यहाँ पर मुझे route हिट करना है, register, register user नहीं, register user आपके method का नाम है, route का नाम जो है, वो slash register है, verify करना हो, तो फिर से आजाईए आप अपने code पे, और देखिए route क्या आपने define करा है, तो आते हैं वापिस से postman पे, तो यह, अब देखिए आप क्या करेंगे, यहाँ पर common mistake, कि आपने सीधा करेंगे send और मिलेगा error, कि देखिए यह error आगया, अब यह error जानना भी ज़रूरी है, कि क्यों आया है, और यह cannot get वाला यह method क्यों है, और क्यों यह error है, code base पे चलते हैं व पता है, आपको हर एक situation के लिए उसको तयार करना पड़ता है, तो हमने accidentally get request भेज दीते हैं, अगर आपको get भी handle करना है, तो आगे वो भी बताएंगे, कैसे handle करते हैं, बट अभी के लिए drop down करिए, और आगर आपको याद हो, जिन्हों ने भी HTTP का पुराना crash course लिया और कह र पता होना चाहिए, चाहिए और code, save किया, अब save करते हैं, मेरा server restart हुआ, यह होना जरूरी है, वरना जो changes आपने लिए हैं, वो effect में नहीं आएंगे, यहाँ पर आते हैं, और इसको करते हैं send, अब देखिए send होते ही क्या हुआ, चाहिए और code तो message आगया, but important यह था कि यह information भी आती है, कि कितने time में आपका server handshake कर रहा है, कितने time में response कर रहा है, कितना data आपको send कर रहा है, उसके अंदर headers कितने आ रहे हैं, क्या headers आ रहे हैं, इन सब के बारे में detail हम पढ़ेंगे आ रहा है, body आपकी कितने size क्या आ रही है, message देखिए मेरे को 200 आया है, यह 200 ओके क्या है, याद है, crash course के अंदर हाँ जी वही है, अगर इसकी जगे आपको मैंने बताया था कि यह स तो यहां पर सेंड करोगे, तो internal server error, तो जितने errors मैंने आपको वहां पढ़ा है, message code, अब आपको लग रहा होगा, हाँ, अब हमारे काम आ रहे हैं, सब कुछ ही है, और इसके लावा आप चाहें तो और parameters वगरा है, वो हम detail में और भी देखेंगे, अभी के लिए क्या है, थो 4K में, HD में, देखिए videos, और तो क्या ही कर सकते हैं, वर at least अभी हमने बना लिया है कि किस तरह से values होती है, तो अभी आपको पता है कि किस तरह से सब चीजों को assemble करना है, अब assembly हो गई है, अब क्या करेंगे, अब हम चलेंगे next video के अंदर, और यह जो code है इसको हम हटाएंग और code हटाने के बाद क्या करेंगे, हम properly एक user को register करने ही कोशिश करेंगे, उससे data लेंगे, पूरा नाम, email, photos, cover, photos, जितना कुछ हो दे सकता है, वो हमें देगा, हम उसको देखेंगे किस तरह से हम उसको servers पे लेते हैं, सारा data accept करते हैं, और उसको हमारे database में add करते हैं, अगर all setup configured, ठीक है, सारा काम हो चुका है, तो इसको कर देते हैं commit, और इसको कर देते हैं push, ताकि आपको सारा source code मिल जाए, और by the way, अगर source code ले ही रहे हो github से, तो एक star भी छोड़ते जाओ, इसमें का दिक्कत वाली बात है, तो ठीक है, तो चली, आप भी हमने इस video के अंदर का काफी कुछ information हमार पास आ गई है, थोड़ा postman के अंदर और detail में जाना बाकि है, क्योंकि ये postman वाली चीजें, जितना internal detail server errors, ये standard companyों में सारे काम होते हैं, आप tutorials वगरा में, या paid courses वगरा में, या जहां पे भी सीख रहे हैं, वहां पे इतना detail में बात होना possible ही नहीं है, य थोड़ा अचकल sharing में कमी आ रही है, थोड़ा ऐसा मत करिए, interest हमारा भी चला जाएगा, तो please share करिए थोड़ा सा video और comment छोड़ते जाएए, और मिलते हैं आप से अगले वीडियो के अंदर 2 hours के अंदर, हाँ जी, 2 hours के अंदर, अगर 200 comment होते हैं, तो तो target अच्छी होगा, वरना थोड़ा सा motivation लो होगा, ठीक है, तो चलिए, next आगे चलते हैं, हमारी कहानी को लेके चलते हैं, backend की कहानी, तो backend की कहानी काफी दूर हमारी पहुँच गई है, हमने अपना first controller भी लिखा जो successfully execute भी हुआ, अगर आपकी memory को थोड़ा सा jog करें वापस से, तो हमने इस तरह का एक controller लिखा था, जो जादा काम नहीं करता था, बट एक response देता था, थोड़ी सी debugging के बाद हमने वो response भी देख लिया था, कि किस तरह से वो response आपको मिल जाता है, और कुछ खास नहीं था, बस वो response हमें postman के दर मिल जाता, अफ़कोर्स छोटी सी debugging भी लगी, बट आपको भी पता लगा किस process क्या रहा, thought process क्या रही debugging के पीछे और वहीं सबसे important चीज़ है, तो ये तो सब हमारा काम हो गया है, अब चलते हमारे next target की तरफ, जो कि हमारी logic building exercise, आपने कई लोगों को logic building exercise में, sir कुछ assignment दे दो, pattern print करा दूँ, star print करवा दूँ, तो हमें logic मिल जाएगा, logic building के लिए na, matureness आनी जरूरी है, matureness तब आती है, जब आप एक real world project बनाते हैं, जिसको कुछ लोग use करेंगे, तो वो feedback देते हैं, उनकी कुछ essential requirement होती है, कि login चाहिए, register चाहिए, तो इस तरह कि जब आप चीजें build करते हैं, real world softwares build करते हैं, तो obviously बात है, आपकी logic building eventually अच्छी हो जाती है, ये नहीं कह रहा हूँ, कि जब भी pattern print करते हैं, या वो lead code problem solve करते हैं, तब अच्छी नहीं होते हैं, उनसे भी अच्छी code practices सीखते हो, लेकिन मुझे ये लगता है, personal belief है, कि real world software से आपको और जादा logic building exercise में help मिलती है, आप एक बड़ी problem को छोटी problems में divide करना सीखते हो, जो कि सबसे essential part है, और फिर problem को one by one, one by one take down करते हैं, तो यही हम इस video के अंदर भी करेंगे, in fact आगे जाके कई videos में यही काम होगा logic building exercise, जिसको business logic building भी बोलते हैं, अब बोलो कुछ भी क्या ही फरक पड़ता है उससे, तो थोड़ा सा छोटा रखेंगे इस video को, ताकि मैं आपको time दूँगा absorb करने के लिए, कि एक हमने portion लिखा है, वो portion कितना काम कर रहा है, कैसे काम कर रहा है, उन सब को देखेंगे, और obviously बात है debugging तो लगने ही वाली है, उसमें कोई दो रहा ह ही ने, तो चलिए, चलते हैं हमारी screen पे, तो आ गए हम, छोटे हो गए यहां पे, एकदम bottom में, ताकि आपको code दिखेंगे पूरा, यहाला setup मुझे काफी अच्छा लगता है, जहां पर मैं गायब हो जाता हूं, और पूरा screen पे हमारे पास source code है, और अच्छे से दिखाई भ नहीं है, क्योंकि इसके steps काफी है, अब यही चीज है, जो आपको logic building exercise में help करती है, logic building का मतलब है, आपको एक problem दी गई है, जैसे यहां पर एक problem है, register करना user को, तो यह तो है problem, अब इसको छोट-छोटे steps में हम कैसे break करते हैं, और फिर उसको solve करते हैं, यह चीज अगर आप स लिखना शुरू करते हैं, ठीक, register user करना है, तो यह करना है, यह करना है, नहीं नहीं, पहले उनको breakdown किया जाता है, मैंने भी जब coding स्टार्ट करी थी, तो मैं बहुत comments लिखता था, कि मुझे अच्छा यह step करना है, इसके बाद यह step करना है, आज भी मैं प्रैक्टिस फॉलो करेंगे, pause करिएगा video आराम से, और आराम से comment section में steps लिखिए, तीन steps, 4 step, 5 step, आपके जितने दिमाग में आते हैं, बखायदा video को pause करिए, और लिखिए, यह step आपके लिए बहुत ज़्यादा जूरी है, अगर शिद्दत से video देखी रहे हैं, तो यह मैं सोचो, सिर्फ मैं comment क complete कर रहे हो, किया video pause, नहीं किया, अरे आप लोग बानते ही नहीं बात, तो क्या करें, आप जिन्होंने मान लिए उनके लिए thank you, उनको थोड़ा सा सीखने को मिल गया है, जो लोग नहीं कर रहे हैं, pause, एकदम मस्ट, सोफे पर पसर के एकदम देख रहे हैं video, तो ठीक है, को हमार पास तो front end ही नहीं है, हमें तो react में बनाना पड़ेगा, javascript में बनाना पड़ेगा, नहीं नहीं, ऐसा नहीं है, postman के थरूँ आप data ले सकते हो, postman से हमने already get request, post request करके देखी है, तो वहां से हमें user का detail लेना पड़ेगा, अब user का detail कौन कौन सा लोंगा, ये depend करेगा क क्योंकि वह मैं programmatically add करूँगा, password भी चाहिए, refresh token भी नहीं चाहिए, वह भी मैं programmatically add करूँगा, लेकिन अभी सिर्फ इतना काम है, कि ठीक है, मुझे इस तरह से handle करना है कि किस तरह से refresh token होगा, ये सब होगा, तो user एक बार register होगा, तब तो refresh token की जरूत नहीं होगी, तब मु user ने कहीं empty तो नहीं भेज दिया है username, या फिर email तो empty नहीं भेज दिया है, email correct format में है या नहीं है, या जितने भी और possible validation है, front end पे भी लगता है, back end पे लगना जादा बेटर होता है, क्योंकि हो सकता है front end से किसी current से miss हो गया हो, तो back end पे miss ना हो, तो हमने next step चीए कि validation, और at least एक validation हम यहां देखेंगे, कि सब कुछ empty तो नहीं है, तो हम यहां चेक करेंगे not empty, आप और भी चेक कर सकते हो, एक बार एक चेक करना आ गया, तो बाकी भी आई जाएंगे, ठीक है, तो हमने user detail ले ली, उसके बाद validation चेक कर लिया, उसके बाद मुझे चेक करना पड़ेगा check if user already exists, तो कहीं already account नहीं बना वा उसका, कहीं दुबारा से तो register नहीं कर रहा, तो यह तो चेक करना है पड़ेगा, वरना उसको message कैसे दूँगा, कि आपका account already exist करता है, कैसे चेक करूँगा, यह interesting कहानी है, सबसे easy तो है कि email से चेक कर लो, कि email उसका unique है क्या, username से भी check कर सकत है, आप जो application बना रहे हो, वो Instagram टाइप किये, जहाँ पर username जादा important है, तो दोनों से चेक कर लेंगे, कि ठीक है किस तरह से होता है, तो हम यहाँ पर अपने लिए note भी लिख लेते हैं, कि चेक करना है हमें username से भी, और email से भी, आप चाहो तो एक से भी कर सकते हो, ऐसी कोई image, ठीक है, avatar जिसमें required है, तो हमें check करना पड़ेगा कि avatar है या नहीं, ठीक है, तो सबसे पहले तो check for images, और उसके बाद हमारा next step होगा, check for avatar, because यह compulsory है, ठीक है, तो compulsory वाली check कर लेंगे, और cover image है तो भी ठीक है, नहीं है तो भी ठीक है, बट यह तो check करना पड़ेगा, ठीक यही तो करना पड़ेगा, cloudnery पे image भेजोगे, अल्रेड़ी उसके लिए एक utility बना रखी है, तो हम जब utility में देखते हैं, वो cloudnery तो आपको वापिस से एक response मिल जाता है, यहाँ पे, response मिल जाता है, उस response में से हमें URL निकालना पड़ेगा, हाँ जी, यह तो करना पड़ेग जो भी आपने cloudnery पे upload किया है, तो उसका आप एक reference ले लो, वापिस से आपको return के अंदर URL ही मिलता है, तो वो URL हमें मिल जाए, उसको भी console log करके देख लेंगे, कि URL कैसा मिल रहा है, क्या हो रहा है, ठीक है जी, तो cloudnery पे upload हो गया, अब cloudnery पे successfully हमें चेक करना पड़ेगा कि अवतार upload हुआ है या नहीं, क्योंकि बाकी दूसरा उसने दिया नहीं दिया कोई बात नहीं, बट यहां पे भी हमें एक बार और अवतार चेक करना पड़ेगा, कि पहले तो user ने दिया, तो user ने दिया, तो हमारे मल्टर ने उसको upload किया नहीं किया साइसे, और उसके बा object बनाना पड़ेगा, तो सबसे पहले create user object, यह object क्यों बनाना पड़ेगा, क्योंकि MongoDB में जब मैं data भेजूंगा, तो noSQL databases है, तो इसमें objects ही जातर बनाये जाते हैं और upload किये जाते हैं, तो वो object बनाने के बाद मैं करूंगा एक creation call, तो create entry in db, तो मुझे db calls भी पढ़ने प गया है, तो obviously बात है, user create हो गया, तो user जब भी इस तरह से create होता है, तो उसके साथ obviously बात है, आपने email दिया है, password भी दिया है, तो जो response आपको मिलता है, तो जितना जो create हुआ है, वो as it is response में मिल जाता है, तो password भी मिल जाएगा, हाला कि password encrypted है हमारा, हमने already इसके लिए take care कर ल हमारे जो refresh token है, refresh token field from response, ठीक है जी, response में से आपने ये दोनों field हटा दिये, ठीक है जी, इतना काम भी हो गया, उसके बाद क्या करना है, कि ये जो response है, इसको check करो, कि आपने चलिए field वगरा तो हटा दिये, ये सारा काम एकी साथ हो जाता है, बढ़ चेक करो, response आया है या नह नहीं हुआ है successfully, check for user creation, की null response हाया है, कि actually में user create हो गया है, अगर हो गया है create, तो return करना पड़ेगा, हमें response, तो response return कर देंगे, कैसे properly return करेंगे, वो भी हम देखेंगे, अगर नहीं हुआ है तो error भेज दो, तो देखा, ये है actually में logic building, जब हमने पूरे steps को एक बार step by step, step by step हमन क्या क्या करना है, सिर्फ आख बन करके लिखने नहीं लग गये code, हमने एक बार step by step देखा है, अच्छा है, user से detail आएगी, उसको detail को लूँगा, फिर validate करूँगा, उसके बाद देखूँगा, उसमें already account तो नहीं बनावा, अगर account नहीं बनावा, तो फिर account बनाने की attempt लेते attempt लेते time हम देखेंगे अब कि उसके पास images है या नहीं है, avatar image compulsory है, अब image को हम cloudnery पे upload करके देखते हैं, अगर हो सकता है, इस step में images आई हो, बट cloudnery पे नहीं जारी, तो भी आगे proceed नहीं कर सकते हैं, तो cloudnery पे image गई है और avatar properly upload हुआ है, उसके बाद हम एक user object बनाएंगे, कि जिसके अंदर सारी information details है हमारे पास में, उसके बाद हम यहाँ पे password जो भी, क्योंकि हमने यह देखा है कि जैसे आप entry करते हो MongoDB में, तो जो भी कुछ बना है वो as it is सारा response में आ जाता है, तो हम नहीं चाहते है user को जब response हम भेजे तो उसके अंदर password और refresh token भी भेजे, refresh token तो हला कि empty field होगा, लेकिन फिर भी मैं नहीं चाहता यह field वहाँ पे जाए, और जो password field है चाहे encrypted है बर फिर भी मैं नहीं चाहता कि user को password भीजा जाए, आपको भी हो सकता है ऐसे 2-3 field और हो, उसके बाद हमें check करना है user successfully create हुआ है या नहीं हुआ है, और अगर हो गया है तो return क algorithm है, यही algorithm है, अब जैसे array में search करने के लिए steps वहाँ पे दिये जाते हैं, उन steps को एक बार आप समझ गए तो उसके लिए code लिखना काफी आसान होता है, उसी तरह से यह हमारी algorithm design हो गई है, यह logic के लिए इस तरह के algorithm होगी हमेशा आप से कोई merge sort ही थोड़ना पूछेगा, हर company के अपनी proprietary algorithms है, आजकल तो AIML इतना चल गया है, तो हर कोई algorithms वगरा के बारे हम बात करता है, तो अगर आपको steps follow करने आते हैं, वो steps ही algorithm है, इतना कोई falto होगा नहीं है, ओके जी, तो समझ में आ गया, आप चलते हैं आगे, सबसे पहले step है हमारा कि get user details from front end, तो user details कैसे ली details मिल जाती है, जब भी body से आती है, अब जरूरी नहीं है कि हमेशा data request.body से आए, हो सकता URL से भी आए, किसी form से भी आए, form से data आ रहा है, या फिर direct JSON से data आ रहा है, तो आपको request.body में मिल जाएगा, URL से आ रहा है, उसको हम बात में देखेंगे, आगे जाके, अब क्या है, ये full name भेजो, यहाँ पर हम देख लेते हैं, model को open करके, कि आप मुझे क्या क्या भेजोगे, username भेजोगे, full name भेजोगे, तो ये सारी चीज़े आप मेरे को भेजने वाले एक एक करके लिख लेते हैं, email मुझे आप भेजोगे, उसके अलावा आप मुझे username भेजोगे, और password भे लेते हैं, तो यहाँ पर console log कर लेते हैं, और इन सब को भी print कर लेते हैं, एक दो कोई print कर लेते हैं, बाकी को हम देख लेंगे, क्योंकि एक बार समझ में आगया कि अच्छा data इस तरह से आता है, तो बाकी भी आई रहे होंगे, तो email को ले लेते हैं हम, यहाँ पर email करा के देख लेते हैं, बाकी आप अपनी तरफ से print करा लेना, तो अभी हमारे पास console में यह data आ जाना चाहिए, अब data को टेस्टिंग कैसे करें, टेस्टिंग करते रहिएगा साथ साथ में, तो हम यहाँ पर open करते हैं postman को, postman प्लीज open हो जाओ, इस postman को भी हम properly configure करेंगे, लेकिन अभी नहीं करेंगे, अब देखेंगे postman का वैसे मैंने font-one सारा set कर दिया है, कोई दिक्के तित्ति वाली बात नहीं है, आपको दिखेगा हम post request send कर रहे हैं, same URL के उपर, और मेरा server यहाँ पर run हो रहा है भी, तो server ping करेगा, post request को handle कर रहे हैं, अब आप देखेंगे none, बट आप form data भी भेज सकते हो, तो form data आपके पास यहाँ पर available है, text और file, इसके लावा आप x form data भी भेज सकते हो, जो की URL encoded है, लेकिन यहाँ पर क्या है आपने पास, file भेजने की option नहीं है, बस और कुछ भी दिये, बागी तो सब ठीक है, यहाँ पर आप click करके देख सकत करने का मतलब होता है, कि आप यहाँ पर सीधा JSON code कर दो, text को drop down में से select करके JSON select कर लो, यह raw सीधा JSON भेज रहाँ है, और यह आप accept कर लो, अब देखिए, चीजे तो मैं काफी expect कर रहा हूँ आपके की मिल जाए, लेकिन एक जो सबसे जरूरी कर रहा हूँ, हाँ double quotes में रहा हूँ, तो हो सकता है password की value में empty भेज दूँ, तो यह भी काम हो सकता है, तो एक बार इसको send करके देखते है, register same वाला URL है उसी पर send करते है, response में हमें कुछ नहीं मिलेगा, कि हमने send करा, इसने request send करी, और यहाँ पर मेरे पास email print हो गया, अब वो इसलिए अटकावा है य आपका server अभी थोड़ा सा busy है, अब इसको रोके कैसे, यह तो कुछ, डइनी रखका option, बढ़ ठीक है, हमें यह तो पता लग गया, at least, अरे please को stop कर दो ना कैसे तो, नहीं कर पा रहे, ठीक है, कई बार इसलिए मैं बोलता हूँ, कि बीच बीच में जब आप testing करते हैं, जब मेरे पास data आ रहा है, ठीक है, यह काम तो हो गया, तो first step तो हमारा हो गया है, कि get user details from front end, but problem क्या आई, कि email तो आपके पास आ गया, लेकिन आप password प्रिंट कराओगे, तो क्या आएगा, empty string, तो check करना तो ज़रूरी है, तो check validation भी करेंगे, लेकिन उस से पहले, एक और हमें काम करना पड़ेगा, ज़्यादा बड़ा काम नहीं है, छोटा सा काम है, हमने यहाँ पे file handling का कुछ भी नहीं कर रखा अभी तक, अगर आप directly handle करना चाहोगे, तो आप files handle नहीं कर सकते, सिर्फ और सिर्फ data handle कर सकते, जितना भी JSON में आएगा, पर file handling भी करनी है, तो कैसे करेंग ज़्यादा कुछ होता नहीं, इतना drama, सिर्फ आप मल्टर का storage यहाँ पर option provide करते हो, और जहाँ जहाँ आपको मल्टर का middleware और यह सब use करना है, अब आप directly use कर सकते हो, ठीक है, अब directly कैसे use करेंगे, यह जो upload है, पहले तो इसको import कराते हम, सबसे पहले कहा import कराएंगे, हमार यह upload, और upload, suggestion तो नहीं मिल रहा, ठीक है जी, तो हम जाते है एक directory back, और जाते है middleware में, और middleware के मंदर एक ही middleware है, middleware.js, ठीक है, यह upload हमारे पास में आ चुका है, अब इस upload को use कैसे करना है, यह सबसे important बात है, middleware का, अगर आपको याद हो, तो मैंने एक चीज बताई थी, middle where का मतलब है, जो beach में execute होता है, मतलब जाते हुए मुझसे मिल के जाना, अब आपने देखा कि register route पे, अगर कोई भी request कर रहा है, तो यह method execute हो जाता है, लेकिन मैं चाहता हूँ, method तो execute हो जाता है, बट जाते हुए मुझसे मिल के जाना, तो उस method को execute करने से पहले, मैं कोई middle where यहाँ पे लेना चाहता हूँ, तो क्या करना है, सिर्फ यहाँ पे register से पहले middleware लगा देना है, अब यहाँ पे इसको ले लते हैं, नई line में, थाकि easy रहे थोड़ा सा, अब यहाँ पे आते हैं, तो क्या करना है अब आपको, यह जो upload है, यह आपको काफी option देता है, यह क् लगा सकता है, क्योंकि array तो एक ही field में multiple files लेता है, तो क्या करो, यहाँ पे use करो fields, अब यह fields क्या करता है, यह accept करता है array, तो यहाँ पे भी आपको देख रहा होगा, read only multi field, और यह square bracket, मतलब array accept करता है, अगर documentation पढ़ोगे, तो वहाँ पे भी आपको मिल जाएगा, returns middleware that process multiple file associated with given form field, ठीक है, इतना ही documentation चाहिए था, तो हम क्या करते हैं यहाँ पे, एक array बनाते हैं, और next line पे आते हैं, सबसे पहले तो यह end में एक comma लगा दो, ताकि error देना बन करें, अब यहाँ पे क्या है, मैं दो file accept कर रहा हूँ, एक avatar, एक cover image, तो मेरे दो objects आएंगे, यह लीजे प नाम से आप जानोगे, मैं इसको जानोगा avatar नाम से, तो आपका जो front end का field बनेगा, जब आप react या किसी में design करोगे, तो भी उसका नाम avatar, यह communication होना ज़रूरी है, front end और back end engineers के बीच में, अब दूसरी चीज, max count, कि कितनी files accept करोगे, मैं एक ही file accept करूँगा, इसलिए one link देता हो गए, तो difficult लगेगा भी नहीं, ठीक है, second, हम जो है, वो cover image लेंगे, तो इसको मैं cover image बोल देता हूँ, कितनी files accept करना चाहोगे, आपको 2-3 covers लेने तो 2-3 ले लो, मुझे क्या फरक पढ़ता है, यह max count हो गया, हम एक ही लेंगे, तो ठीक है, अब आपको inject करना आ गया, किस syntax होते हैं इसके अंदर, बट यही most common है, industry standard है, अब क्या होगा इससे, अब आप images भेज पाओगे, ठीक है, अब images की बात हो गई, हाँ, practice हम images की ऐसे भेजा है, क्या हुआ है, वो सब करेंगे, और हो सकता है हमारे मल्टर के अंदर कुछ उठा मठा mistake हो, तो वो भी हमें resolve करना पड़ा, बट syntax यही है, अब आ जाते हैं यहाँ पर, अब चलते हैं एक-एक step पर, user की details आ गई, अब करना है validation, अब validation कैसे करोगे, एक-एक field को check करना है, कि वो empty तो नहीं है, अब यहाँ पर देखें किस तरह का code लिख रहे हैं, यह आपके उपर है, कुछ खराब और कुछ बुरा, कुछ अच्छा नहीं है, अब देखें, सबसे पहले तो क्या है, if full name, equal equals, यह triple equals, empty है, तो यहाँ पर हमें एक error return करना चाहिए, ठीक है, तो error किस तरह से return करेंगे, throw, और हम क्या करेंगे, error कुछ इस तरह से define कर देंगे, new, और अगर आपको याद हो, तो हमने API error नाम होगी, तो इसको भी ले ले लेते हैं, API error वाली file तो चाहिएगी, यह है हमारी API error, एक बार file के अंदर जाके देख लेते हैं, किस नाम से export कर रहे हैं, API error, copy कर लेते हैं, और API error, और कहां से आ रही है यह file, यह हमने बनाई है, एक directory back, utils के अंदर, API error.js, ओके, तो यहाँ पर अब क्या कर सकते हैं, इसके थूरू, अब हम API error का एक response दे सकते हैं, और response बड़ा easy है बताना, API error, और API error क्या-क्या expect करता है, अगर याद नहीं है, तो file के अंदर जाओ, और देख लो, majorly तो मुझे status code चाहिएगा, और message दे दो तो जाद अच्छा है, वरना यह something went wrong चला जा लेकिन problem क्या है, यह तो check हुआ एक, सारे check करने, तो किते सारे ifls होंगे, अब देखिए सारे ifls अगर आप एक एक करके check कर रहें, तो भी ठीक है, कोई बात नहीं, beginners इसी तरह से करते हैं, और इसमें कोई बुरा ही नहीं है, कुछ बुरा मान्याली बात नहीं है, लेकिन उठाया, और इसको हटाते हैं, अब मैं क्या करता हूँ, इफ ब्लॉक के अंदर गौर से देखेगा, मैंने एक array स्टार्ट करा, अब इस array के अंदर में सारा data यहां पर pass on कर देता हूँ, यह हो गया मेरा full name, और pass कर दिया email, और pass कर दिया username, और pass कर दिया password, अब क्योंकि यह array है, array पर बहुत सारे method होते हैं, तो आप सोच रहे होंगे dot map लगा दे, हाँ, आप map भी लगा सकते हैं, बट एक method होता है हमारे पास में sum, अगर आपने पड़ा हो तो यह काफी अच्छा है, आपके पास एक interesting method है, dot sum, आप चाहे तो इसकी definition भी देख सकते हैं, कि यह function acceptss up to three argument, और predicts each element until the predicate returns value, तो कुल मिला के बात यह है कि आप इसके उपर check कर सकते हो, condition लगा के, और यह true or false return कर देता है, अब मैं क्या करता हूँ, sum को, यह लीजे sum, अब इसके अंदर callback मिलेगा, यह लीजे callback लगा दिया, okay, और हर एक field जो आपके पास है, उसको field ही बोल लेते ह आपका मन करें, superman बोलिए, कोई दिक्कत नहीं है, और यहाँ पर क्या कर सकते हो आप, इसके बाद curly braces के जरूत नहीं है, हम directly return कर देंगे, वरना curly braces explicit return लगाना पड़ेगा, कोई दिक्कत नहीं है, वो भी कर सकते हैं, अब field अगर है, तो optional लगाना पड़ेगा, अगर वो field है तो आप उसको trim कर दीजे, तो यह लीजे, trim हो गया, अगर trim करने के बाद भी, वो empty है, तो automatically क्या होगा, true return हो जाएगा, तो यह सब के उपर चलेगा, और एक भी field ने अगर true return करा, तो मतलब वो field खा ली था, तो हाँ, काम वही कर रहे हैं, अगर आपको लगता है, नहीं मैं उस code में जादा comfortable हो, जहाँ एक एक चीज को check कर रहे हो, तो भी ठीक है, बट अगर आपको थोड़ी JavaScript की practice हो गई है, आप some method से familiar हो, तो इस तरह का भी code लिख सकते हो, जहाँ पे हमने क्या कर रहा है, अगर आपको map चाहिए, तो map से भी कर सकते हो, बट map का problem यह है, कि उसको हमें return क्या कर रहे है, और सब पे return है, final return क्या आ रहा है, वो सब हमें check करना पड़ेगा, यहाँ पे हमने सब को एक साथ check कर लिया और हमें value मिल गई है, ठीक है, थोड़ा सा advanced code है, बट इस तरह के code थोड़ थोड़े introduce करना भी ज़रूरी है, ताकि आप और कुछ नहीं भी त required, तो यह लिजे, validation वाला काम हो गया, अब इसके बाद भी हो सकता, validation चेक करना चाहते हूं, कि empty तो हमने चेक कर लिया, बट मैं चाहता हूं, email की या फॉर्मेटिंग भी चेक करूं, तो आप उस तरह से भी लगा सकते हो, एक simple सा if condition लगाना पड़ेगा, कि हमारा जो email field है, at the rate symbol है या नहीं, तो string का कौन सा method है, जो यह चेक कर सकता है, कि उसके अंदर include है या नहीं है, वो at the rate field यह आप देख सकते हो, यह आपके उपर है, validation आप जितने चाहे लिख सकते हो, अकसर production level code में एक validation की separate files होती है, उनके अंदर से methods call कर लेते हैं, कि email method और यह सारे methods call कर ले नहीं करता, इसके लिए सबसे पहले तो आपको एक import करना पड़ेगा, ठीक है जी, import भी कर लेते हैं, तो import करना पड़ेगा मेरे को, एक user को, यह user कहां से आएगा, इसके बारे में बताते हैं आपको अभी, तो पहले मैं जाता हूँ एक directory back, और models के अंदर हमारे पास एक file है user model.js, अगर आपको याद हो, तो user model को हमने export भी किया था, सबसे end में, यह जो user है, यह आपके database से direct contact कर सकता है, क्यों कर सकता है, क्यों कर सकता है, क्योंकि यह mongoose के through बना है, mongoose ने यह model create करा है, और यह जो user है, आप कई जगे काम में लोगे, अब मैंने export default तो किया नहीं है तो obviously बात है, direct import नहीं कर सकता है, इसी तरह से import करना पड़ेगा, तो यह user जैसे ही आ गया ना, अब आपको कुछ नहीं करना है, अब यह user ही आपके बहाफ पे call करेगा, mongoDB को, जितनी बार भी आपको चाहिए, उतनी बार यह call कर सकता है, तो method बड़ा ही simple है, goal यह है कि user है म अब मुझे database से पूछना है, कि आप मुझे find करके बताओ, ऐसा एक user, जो की इस email को match करता है, जो भी user ने दिया है, या फिर इस user name को match करता है, जो भी आपने दिया है, तो हम क्या कर सकते है, user dot, इसके पास एक method है, find one, find one क्या करता है, पहला जो भी सबसे पहले find होगा user, वो return कर देगा, find भी use कर सकते हो, almost same ही होता है, यहाँ पे आप पास कर दीजा, आपकी query, तो यहाँ पे आपको अक्सर लोग पास करते होगे दिखेंगे, कि यह लिजे user name पास कर दिया, या फिर आपको दिखेगा कि email पास कर दिया, ठीक है, दोनों में कोई बुरा ही नहीं है, आप दूसरा choose करो, तो यहाँ पे हम एक छोटा सा, एक interesting चीज़ सीख सकते हैं, जिसको बोलते हैं हमारे operators, तो dollar sign यूज़ करके आप काफी operator यूज़ कर सकते हो, and, comment, or, अकसर courses में इती जल्दी introduce नहीं होता है, बट चाहे और code पे हो, introduce तो करेंगे, तो यह और parameter आप यूज कर सकते हो, कैसे यूज़ करते हैं, simply एक colon लगाओ, और इसके बाद आप एक array start कर दो, और उसके बाद आपको जितनी value चेक करनी है, वो सारी चेक कर दो, object के अंदर, यह first object हो गया, यह second object हो गया, third, fourth, fifth, concept तो सीखी गए, तो अब हम यहाँ पे क्या लिख देता है, username लिख द इसको first document मिला है, जो match करता है, इस username का है, इस email को तो आपको मिल जाएगा, अब इसके reference को हम क्या करते हैं, एक variable में hold कर लेते हैं, अब इसको बोलते है, existed user, यह लिजे, variable में hold कर दिया, अब इससे फाइदा क्या हुआ, कि अगर आपको existed user है, तो मुझे आगे proceed ही नहीं करना है, तो चेक कर लेते हैं, कि existing user है या नहीं है, तो existed user अगर है, तो बस throw कर दो, error, तो आप देखिए कितना असान लग रहा है, API error क्या फटाक से कर रहे हो, वरना क्या होता, res.sendError यह वो 50 नाटक आप करते हैं, बट क्योंकि हमारे पास में यह error file हमने helper file बना रखी है, तो अ अब आपको शायद ऐसास हो रहा है, कि हाँ, थोड़ा काम तो असान हो रहा है इसके अंदर, कि आप API error का सीधा एक object बना लेते हो यहीं से, और as it is बस उसके अंदर दो value डाली, और properly error पास हो जाता है, अगर मुझे status code भी अगर नहीं करना हो, तो मैं default status code भी ढाल सकता हो, त थोड़ी महनत करी, और काम असान हो गया, तो यहां पर हम जो error use करेंगे, 409 use कर लेते हैं, ताकि user का error है, अच्छा जिनोंने मेरा वो जो crash course नहीं देखा HTTP वाला, वो यहां पर confuse होंगे, 409 नहीं, 408 क्यों नहीं, 406 क्यों नहीं, तो उनको confuse होने दीजे, आपने follow किया है, आ email भी check करूँगा, आपके उपर है, कैसा आप logic बनाना चाहते हैं, ओके जी, कहां तक काम हो गया हमारा, हमने user भी check कर लिया, ठीक है, अब हमें check करना है, images और avatar वाली images चेक करनी पड़ेगी, अच्छा, images को अभी तक हमने एक बार भी handle नहीं करा है, एक बार आप सीख लेंग एक middleware add कर दिया है, तो ये middleware भी आपको कुछ access देता है, middleware करता कुछ नहीं है, request के अंदर और fields add करता है, जातर cases में यही करता है, तो जैसे आपके पास request.body by default express ने दे दिया है, मल्टर हमें क्या देता है, request.files का access देता है, अब हमेरे पास क्योंकि multiple files हैं, तो इसलिए files का access हो सकता है नहीं हो, तो इसलिए इसको optionally chain करना जादा बेटर रहता है, ये अच्छी practice है, अब इसके बाद क्या है, मुझे चाहिए avatar, ठीक है, क्योंकि हमने file को बोला ही avatar है, इसलिए मैं उसका नाम avatar ले रहा हूं, कुछ और बोला होता तो, कुछ और करते हैं, अब avatar के पा काफी कुछ in-depth होता है backend के अंदर, बट हमें चाहिए उसकी first property, first property क्यों चाहिए, क्योंकि first property के अंदर एक object मिलता है, उसको अगर आप optionally लोगे, क्योंकि हो सकता है नहीं भी मिले, तो आप यहाँ पर dot path लिख सकते हो, इससे क्या होगा, आपको जो भी उसका पूरा proper path है, वो आपको मिल जाएगा, बस यही main कहानी है, तो मल्टर ने already ओ फाइल ली है, जैसे ही submit करा, उस फाइल को लिया आया है, अपने server पे, कैसे लेकर आया है, क्योंकि हमने बोला है मल्टर को, कि आप यह destination लो, और यहाँ पर आपका जो पूरा path है, वहाँ पर आप आप फाइल मिला तो, कि हमें यहाँ पर request.files है, इसको भी एक बार console log करके देखना चाहिए, ताकि और हमारी curiosity क्यों और हो, कि क्या-क्या चीज़े हमारे पास आ रहे है, जितना ज़्यादा console log करोगे, एक-एक subject को study करोगे, उतना आपके लिए benefit है, मेरे लिए नहीं, तो देखिए कि आ अगर आप में curiosity होगे, आप बिल्कुल करोगे, बट इतनी spoon feeding possible नहीं है, ओके जी, तो हमारे पास यह file आ गई है, तो अब हम क्या करता है, इसका reference हम store करके रख लेते हैं, तो इसको बोल देते हम, avatar और local path, local path क्योंकि यह अभी हमारे server पे है, यह cloud नरी पे नहीं गया है, ठीक करते हैं, comments करते हैं, तो मुझे लगता है कि ठीक है, चलो, मज़ा आ रहा है, बढ़ने में और पढ़ने में, तो कर लेते हैं, अब यह चीज़े अगर आपको समझ में आ गई है, तो cover image का भी local path आप ले सकते हैं, उसमें कुछ ज़ादा हमारी चर्चा की ज़रूत नहीं है, तो request.files, और हो सकता है, मिले नहीं मिले, तो optionally decrypt करना ज़ादा ठीक है, मतलब decrypt तो नहीं, chaining करना ज़ादा ठीक रहेगा, और इसके बाद हम ले लेते हैं cover image, क्योंकि यही नाम दिया है हमने, और इसकी जो first property है, वहां से हमें optionally हो सकता है, मिल जाए, एक path, तो हम यह path तो आगे हमारे पास में दो local path, अब यह local path actually में होंगे नहीं होंगे, इसकी कोई guarantee नहीं है, हो भी सकते हैं, नहीं भी हो सकते हैं, बट हमें क्या है कि एक path तो चाहिए चाहिए कि हमारे पास avatar वाली image तो होनी चाहिए, क्योंकि यह हमने यहां पर लिखा है कि upload तो करो images को, व अगर avatar local path का नहीं है, तो exclamatory से चेक कर लेते हैं, तो avatar local path अगर नहीं है, तो क्या करो, error throw कर दो और क्या ही करोगे, तो throw new API error, और error हम देंगे 400, और बोलेंगे avatar तो लगेगा ही लगेगा, जैसे subscribe लगेगा ही लगेगा इस channel पर, कर दीजे फट आफट, avatar file is required, ओके जी, तो य image कि हमारे को इतनी compulsory जरूत नहीं है, है तो भी ठीक है, नहीं है, तो भी चलेगा, अब दोनों को upload करना है cloudinary पे, यह next हमारा algorithm का step है, तो upload them to cloudinary, अब क्या है, अगर आप यहीं पेस के साथ जूचते, तो आपको पूरा का पूरा cloudinary का method अभी लिखना पड़ता, क्योंकि हमा हमार पास already configuration भी हो रखा है, और यह upload on cloudinary method भी है आपके पास, जिसको आपने export भी कर रखा है, याद रखेगा, export default नहीं कर रखा है, बट export कर रखा है, ठीक है, इसको भी ले आते हैं, तो एकी line में हमारा काम हो जाएगा, देखा, किता आसान हो जाता है preparation से, और इसको बोलते हैं, यह तो मैं पक्का गलत करूँगा, इससे बेटर है, copy paste कर लेता हूँ, यह upload on cloudinary, और यह आएगा हमारे पास में, जो हमने utils बना रखा है, उसके अंदर cloudinary.js से, ठीक है जी, अब आपके पास क्योंकि method available है, और अब आपको शायद समझ में आ रहा होगा, कि मैंने local file path क्यों लिखा है, क्योंकि local file path ही तो हमारे पास में available, वो मैं as it is इसको दे दूँगा, और यह क्या करेगा, यह कुछ नहीं, cloudinary.uploader.upload, जो हमने देखा ही था method, उसमें local file path दे देगा, और मुझे response मिल जाएगा, और response के अंदर यह response URL हम प्रिंट भी करा रहे हैं अब आपने शायद notice करा होगा कि failure के case में तो हम delete करा रहे हैं file को, बट success के case में हम file को delete नहीं करा रहे हैं, हमें करा नहीं है, लेकिन मैं पहले एक बार बताना चाहता हूँ कि हमारे server पे वो image कहां पे है, और cloudinary पे भी same image upload होगे, उसके बाद हम वापिस से code को modify करेंगे, और cloudinary पे upload करने के लिए क्या करना पड़ेगा, कुछ नहीं, बस एक method यूज करो और करा दो upload, ठीक है, तो method क्या है हमारा, upload on cloudinary, इसको चाहिए एक local path, तो पहले दे देते है, avatar local path, अब यह जो step है अप्लोड करने का, यह 100% बात है, time लगाएगा, assume करो video अप्लोड कर रहे हो, हो यहां पे जब यह method start करा था, तब हमने यहां पे async लगाया था, क्योंकि देखिए, माना की async handler है हमारे पास में, और वो promise return कर रहा है, बट कई बर हमें optionally, intentionally चीजों को wait करवाना है, हमें नहीं चाहते कि चीज़े आगे बढ़े, तो यहां पे तो मैं compulsory चाहता हूँ कि ची अपलोड करा है, तो cover image भी अपलोड करानी पड़ेगी, तो वही same काम अपना upload on cloud नरी, और यह cover image का हम local path दे देते हैं, अब यह भी await होगा, क्योंकि next इसको upload करवाएंगे, तो time लग सकता है, आपको लगता है चीज़े fractions of second में हो जाते है, बट servers पे time लगता है, और user को वो intim image, यह cover image, यह लिजे, ओके, तो अभी हमारे पास situation यह है, देखते हैं, algorithm में आगे क्या है, कि ठीक है, आपने cloud नरी पे भी चेक कर लिया है, अब क्या है कि एक बार यह वापिस अवतार चेक कर लो कि properly गया है कि नहीं गया है, क्योंकि अवतार required field है, अगर नहीं होगा तो database फटेगा, फटका फटेगा वापे, तो इसको चेक कर लेते हैं एक बार और, तो यहाँ पे इसको चेक करते हैं, अगर अवतार नहीं है, तो यहीं कि यहीं error दे दो, मामला खतम करो, इसको copy paste कर लेते हैं, अब आप कहेंगे sir, copy paste करना तो बुरी बात है, किसने बोला आपको कौन बोलता है ऐसी चीज़ आपको, ठीक है, तो यह हो गया हमारे पास में अवतार का काम, ठीक है, अब हमारे पास next step क्या है, अब next step है कि भाई देखो, अगर सारा काम ठीक से हो गया है अवतार अवतार, तो एक object बनाओ, और database में entry मार दो, आच्छा जी, इतना असान है, देखे, database में entry करने के लिए, एक ही चीज़ है, हमारे पास में जो database से बात कर रहा है, अगर आपको याद हो तो, यह user है, यही बात कर रहा है database से, और कुछ है भी नहीं, और most of the time हम देखेंगे कि हम इसी से ले रहे हैं कि यही बात कर रहा है, और कोई कर भी नहीं रहा है, तो यह लीजे, user, अब हमारे पास एक method है, dot create, यह create कर देता है, method है, और लेता क्या है, object लेता है, अब object में आपको जो-जो field पास करने हैं, वो आप पास कर दीजे, अब देखें, मैं पास कर रहा हूँ, full name, ठीक है जी, दूसरा आपको पास करना है, अवतार, पर अवतार क करके देखेंगे, response.url करके, वैसे आप पढ़ोगे cloudinary के docs, तो आपको देख जाएगा, object में क्या-क्या return आता है, बट मैंने recommend करा था, कि आप पूरा का पूरा response यहाँ पे, इस point पे print करवा के देखेंगा, जो आपको देखना भी चाहिए, तो हम आते हैं यहाँ पे, आप म देखो गए न, तो आपको काफी चीज़े मिल जाएगी, देखें, access mode है, bytes है, color, context, created at, format, height, metadata, original file मुझे तो चाहिए, जो URL चाहिए, अच्छी चीज़ है, VS Code सचेस कर देता है काफी चीज़े, तो ठीक है, अब तार हो गया, अब उसके बाद cover image भी चाहिएगी, तो cover image भी ल कि cover image properly upload हुई है या नहीं है, और यहाँ पे भी चेक नहीं करा, compulsory कि cover image का local path आया है, हो सकता है, user ने दिया ही नहीं हो, अगर user ने दिया ही नहीं है, पक्का code फटेगा वापस से, तो हमें क्या है, यहाँ पे उसका take care करना पड़ेगा, कि cover image है या नहीं है, यहाँ तो 100% validation है कि अवतार है ही है, क्योंकि यहाँ चेक हो गया है, लेकिन cover image हो सकता है, हो सकता है, नहीं हो, अगर है तो उसमें से URL निकाल लो, बट अगर नहीं है, तो क्या करो, empty रहने दोसको, क्योंकि compulsory तो है नहीं, model के अंदर, required तो है नहीं, तो इस तरह से safety measures और यह चेक, यही आप को competitive programming सिखाती है, कि इस तरह के corner cases का ध्यान रखो, तो कुछ लोग यह चीजें, production में सीख जाते हैं, real world application में, कुछ लोग lead code में सीख जाते हैं, जहां भी सीखो, अच्छी बात है, और क्या क्या चाहिए, email field चाहिए, और चाहिए password भी user ने जो दिया है, as it is pass कर देते हैं, औ तो मैं यहाँ पे to lower case, यह method एक लगा देता हूँ, क्योंकि string ही है, तो अब मेरे पास एक proper object बन गया है, जिसमें जितने fields मुझे चाहिए, वो सारे हैं, तो ठीक है, चेक कर लेते हैं, एक बार username है, हाँ जी, email भी है, full name भी है, avatar भी है, cover image भी है, watch stream मुझे चाहिए नहीं, क् पासवर्ड हमने भेज दिया है, string का है, password required है, refresh token, by default मैं चाहता हूँ, empty हो, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, time stamp अपने आप मिल जाएगा इसको, और save करते time, automatically password को encrypt कर दिया जाएगा, अच्छा, password को encrypt करते time, देखी है, हमने क्या mistake कर रखी है, कि password तो encrypt कर रहे हैं, बट य तो obviously बात है क्या होगा, उसमें लगेगा time, तो अच्छा हुआ है, यह हमें दिख गया, वरना क्या होता, वापिस आते है, इसको debug करते है, और तो क्या ही करते है, ठीक है, तो await हो गया है, तो यह और कुछ तो नहीं इस तरह हैगा, ठीक है, एक काम तो हो गया, तो यह बन ग एरर मिल सकता है, ठीक है, दूसरा डेटाबेस हमेशा दूसरे कॉंटिनेंट में होता है, तो अगर एरर मिला तो कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि हमार ने अलरड़ी एक फाइल बना रखी, जिसका नाम असिंक हैंडलर है, तो प्रॉमिसेज है, अगर एरर रसीव हुआ हमें तो एक कैच हैंडल कर लेगा, तो हमें चिंता की जरूत नहीं है, लेकिन जो टाइम लगेगा उसका क्या करें, तो उसके लिए ही तो असिंक मेथड बनाया है, तो अवेट करवाओ उसको, और उसके बाद जो भी अपने पास आ रहा है, उसको एक यूजर नाम की वेरेबल क रेफरेंस में उसको स्टोर कर लेते हैं, ठीक है जी, अब हमें चेक करना है, क्या चेक करना है, देखते हैं, यूजर क्रेट हो गया, और एंट्री भी होगी डेटाबेस में, अब उसके बाद क्या करो, पासवर्ट फील्ड वगरा ये सब हटाना पड़ेगा, ठीक है, ये भी हटा लेंगे, लेकिन सही में वो यूजर बना है नहीं बना है, या फिर हमारे पास में empty return हो गया है, तो यहाँ पर इस पॉइंट पर दो तीन option है मेरे पास, कि मैं check कर सकता हूँ, कि directly कि user empty तो नहीं है, नल तो नहीं है, बट उससे भी better option क्या रहता है, हाला कि थोड़ा सा database calls जादा हो रही है, बट full proof idea है, कि आप क्या करो, इस user को लो, और क्या करो, कि एक find करने ही कुश्च करो, find by id, find by id भी एक method होता है, जहाँ पर आप id पास कर सकते हो, अब क्या होता है, अगर यह user successfully create हुआ है, तो सिर्फ आपने जो data दिया है, वो ही सारा data create नहीं होता, mongod अपने आप हर एक document के साथ, document तो नहीं, हर एक entry के साथ, एक underscore id नाम का field add कर देता है, तो जो आपके पास यह user मिलेगा न, return में, तो find by id यूज करके, जैसे आपके पास user है न, उसके अंदर fields होंगे, तो जैसे dot email field होगा, वैसे automatically एक field add होता है, underscore id, जो हम देखेंगे भी, तो इसके थुरू आप एक user find गरने ही कोशिश करो, अगर यह user आपको मिल गया न, तो तो मतलब user create हुआ था, अगर नहीं मिला, तो ओविस ही बात है, कोई दिक्कत नहीं है, नहीं मिला तो ठीक है, error देंगे, इसको भी await करना पड़ेगा, तो यह full proof तरीका है, हाला कि database call extra है, इसका फाइदा पता है, अब इसका फाइदा है क्योंकि हमने एक API call करके ID से पूछ के वहां से लिया है, हम यह password और refresh token field हटा सकते हैं, आप चाहो तो हटा तो इससे भी सकते हो इस user से, object ही तो है, उसको undefined कर दो तो हट जाएगा, पट यहाँ पर फाइदा यह है कि इसके सा इसके अंदर पास किया जाता है, पहले मैं इसको एंटर कर देता हूं थाकि नहीं लाइन में आ जाए, इसके अंदर पास होता है एक string, यह थोड़ा से weird syntax है बट आपको आदत हो जाएगी इसकी, यहाँ पर हम यह नहीं लिखते हैं कि क्या क्या चाहिए, हम यह लिखते हैं क क्या क्या नहीं चाहिए, क्योंकि by default सारे selected होते हैं, तो एक minus sign लगा के लिख दो password, की password नहीं चाहिए, negative जिसके आगे वो नहीं चाहिए, फिर दो एक space, हाँ जी यह string में ही है, और negative लगा के refresh token, अब मुझे लगता है मैंने spelling गलस लिखिए refresh token की, तो मैं यहाँ से copy कर देता ह अब यह weird मुझे इसलिए लगता है क्योंकि string के अंदर आपको space देके यह सब लिखना पड़ता है, first field, second field, object होता तो और अच्छा लगता, array होता तो और जादा अच्छा लगता, बट ठीक है, जो है syntax है, क्या ही कर सकते हैं, तो अब क्या है, मिर पास सारा response आया है, user का मिर पास hopefully आया है created user, बट उसमें दो field select होके नहीं आएंगे, अगर आपको और कोई field इस तरह से मना करना है, तो आप उसका नाम लिख दीजे, और आगे minus sign लगा दीजे, space लगा के देते हो, अब मैं check कर सकता हूं, अब मैं properly check कर सकता हूं, कि actually मैं user आया है या नहीं आया, तो अ सरवर नहीं कर पाया कुछ, तो वो ही अपना classic error, something went wrong, बट ये error नहीं देंगे, हम लिखेंगे, something went wrong while registering the user, और registering a user, जैसा भी आप चाओ, ठीक है, तो ये होगे हमारे सारी checking, ठीक है जी, हमने ये काम भी कर लिया, कि remove password और refresh token field भी कर लिये, check भी कर लिये, user creation का, अगर user properly बन ग अब response किस तरह से craft करते हैं, उसमें भी क्या होगा, हमें help लगेगी इस API response की, क्योंकि हम नहीं चाहते कैसे भी response जाए, हम चाहते properly structured organized response ही जाए हर बार, तो उसके लिए API response तो लगेगा, अब देखे API response हमने यहाँ पे ले लिया है, लेकिन एक सबसे interesting बात कि आपने API response तो लि लीजे export, यह तो आपको आता ही है, इसमें कोई बड़ी बात तो ही नहीं, API response आपने export कर लिया, space दे देते हैं, आपकी मर्नों तो दीजेगा नहीं, तो कोई बात नहीं, अब इसको हम import करा लेते हैं, ठीकर जी, तो इसको import करा लेते हैं, देखे, debugging न एक बहुत बड़ा part है अगर आप सोच रहे हैं कि सर यह ध्यान से क्यों नहीं लगा उस टाइम, हर programmer ऐसी mistake करता है, और जैसे इसे चीजे यूज आती है, उसी time पर fix होते हैं, तो जितना आप code लिखने में time नहीं बिताते हैं, उससे जादा debugging में आप time बिताते हैं, इस बात को जितना जल्दी मान उतना जल्दी अच्छा है सब के लिए, तो यह API response हमारे पास आ गया है, अब मैं चाहता हूँ, response return करू, properly API response के साथ में, तो कैसे कैसे return करना पड़ेगा, कि मैं चाहता हूँ, यह created user है, इसको पूरे को हम भेज दें, data के साथ, क्योंकि API response में allowed है, यह data भेजना, तो यह data हम as करते हैं, यह लिजे, अब हम क्या करते हैं सीधा से यहाँ पर, return करते हैं, एक response को, और उसके साथ हम start करते हैं, सबसे पहले तो status, यह नहीं, status, response के अंदर status भेजेंगे हम 201 का, कि ठीक है जी, आपका सारा काम अच्छे से हो गया है, उसके बाद क्या कर सकते हैं, एक .json response हम जाएगा, उसका हमारा architecture defined है, आप चाहें तो यहाँ पर भी बेज सकते थे कि ठीक है, यहाँ पर मैं एक created user इस तरह से भेज देता, तो भी काम हो जाता है, आपका सारा काम, बट मैं चाहता हूँ, एक organized तरीके से काम हो, तो यहाँ पर मैंने क्या कर रखा है, कि API response भेजने के अब इस object को बनाते time, क्या क्या चीज़े देनी पड़ेगी, status code देना पड़ेगा सबसे पहले, तो status code हम दे देते हैं, वापिस से 200, हम चाहें तो यहाँ पर भी दे सकते थे, बट actually में यह ज़ादा better तरीका है status code, क्योंकि आपने देखा होगा postman में जैसे आपके पास response आत data यह लिजे, created user, और उसके बाद next step क्या है, message optional है, बट ठीक है बेज़ देते हैं, message string में हम बेज़ देते हैं, user registered successfully, successfully यह लिजे, तो काफी errors तो हमने handle कर लिए, काफी हमार पास आ भी गई है, तो अब हम देखेंगे कि किस तरह से यह हो गया पूरा, तो अब देखेंगे, अ हमने इस पूरे की testing नहीं करी है, बट at least हमने जो algorithm था, वो हमने पूरा successfully कर दिया है, जो जो आपने step by step चीज़े बोले, already video के अंदर मैंने आपको काफी चीज़े explore करी है, यहापे, कुछ methods नहीं बताया है, JavaScript किस तरह से लिखी जाती है, कुछ आपको response request करना सिखाया, database के calls हमने देख लिए कि अच्छा, find one, create, यह सब भी देखा, तो मैं इस video को चाहूँगा कि हम इतना ही रखें, क्योंकि काफी कुछ है यहाँ, digest करने के लिए और आपके सीखने के लिए अभी बहुत कुछ है, अभी तक हमने इस पूरे के पूरी चीज़ को हमने run करके नहीं दे हो सकता है, इसमें काफी कुछ bugs भी हो, बट अभी मैं चाहूँगा कि अभी के लिए काफी काम हो गया है, और इसके लिए एक हम यहाँ पे पूरा का पूरा इसको कर देते हैं, अब हमने सिर्फ user controller में नहीं हमने काफी कुछ और fixes भी करें, तो हम उसी तरह से अपना commit message लिख होंगे, उसमें कुछ नहीं है, controller ठीक है, तो इसको मैं commit करके push कर देता हूँ, ताकि आपके पास यह सारा का सारा code base आपके पास available हो जाए, तो यह लिजे, अभी available है, हाला कि अभी हमारे code base में हो सकता है, errors है, हो सकता है, क्या होगी ही, वो तो होती ही हमेशा, उसमें क्या सो अभी files भी, जो मैं handle करी लूँगा, अब मुझे सारी चीज़े connect हो रही है, बस यही तो चाहिए, कि आप subscribe कर दें, comment कर दें, और आपको समझ में आ जाए, बस इतना ही तो काम है, चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तो बढ़ी testing भी करते हैं, इसकी देखते हैं क्या क्य problems है, कहां कहां हमारे issues है, bugs क्या क्या है, कैसे इसको करना है, तो मिलते हैं आप से next वीडियो में और testing करते हैं इसकी, चलिए तब तक चाहे पीज़े और code देखिए हां जी, कैसे हैं आप सभी, स्वागत है आप सभी का, चाय और code में, उमीद है चाय आपकी तयार है, क्योंकि code हमारा एक दम तयार है, तयार तो last वीडियो में हो गया था, बट अब देखना यह है कि चाय कितनी उबली है, सही से तयार हो गई या नहीं हो गई, मतलब कि code जो वो inexperienced है, या कुछ जादा ही over confident है, जो नीचे आ जाएगा भी, तो देखे, code जितनी बार आप लिखेंगे हमेशा expect करिए कि नहीं चलने वाला, उसको थोड़ा सा debug लगती है, यह real world expectation है, हां अगर आप कोई चोटा मोटा code लिखने हैं, कोई pattern print कराना है, चोटा मोटा कुछ जैसे tree invert कराना, यह सब कराना है, तो यह बड़े common सी चीज़ें होती है, यह almost first time पे होई जाती है, बट जब real world application लगाते हैं, तो इतने सारे parameter आपने देखा, सिर्फ register user करा, और इतनी सारी चीज़ें थी algorithm में, algorithm मतलब क्या है, sets ही तो है, कुछ steps ही तो है, जो आपको करने है, शायद वो अभी तक algorithm को जानते हैं, या शायद computer science को ही नहीं समझना चाह रहे हैं, खेर, उस बारे में कभी और बात करेंगे, कभी और चर्चा करेंगे, सबसे पहली बात तो यह, कि इस video का हमारा target है, 335 comments, किती देर में, 3 hours में, तो देखते हैं, यह achieve कर पाते हैं और नहीं सबसे एक अच्छी चीज यह थी, comment section में, एक बड़ी ही, प्यारी सी mistake मेरी यहाँ पे find करी, हाला कि वो mistake मुझे effect नहीं कर रही है, पता नहीं क्यों, करनी तो चाहिए थी, बट somehow कोई reason है, शायद, शायद vs code का configuration है, यहाँ पे comment section में बताया है, कि sir, मेरा जो .env config है, आपने . .env लिख दिया है, चल रहा है, मेरा नहीं चल रहा था, मैंने यहाँ पे आके जैसे .add करा, क्योंकि file actually में .env है, तब मेरा काम हो गया था, तो यह बड़ा ही अच्छी बात है, कि आपने notice करा, और आपने देखा, देखिए, मेरा तो यहाँ पे भी चल रहा है, और मैं इसक कर रहे हैं, speed में बस बताओ, सर ने क्या क्या code लिखा है, या मैं गिठफ से बस चाप देता हूँ, तो ठीक है, चापो और तो क्या ही कह सकते हैं, आपको आपके बारे में कोई comments है यह नहीं, अच्छा यह सारा तो काम हो गया था, अब हमें करनी थी testing कि हमने यह controllers वगरा सार रहते हैं, चल भी रहा था, कोई दिक्कत थी भी नहीं, लेकिन, actually मैं professional level पे जब आओगे न, तो इस तरह से postman को use नहीं करोगे, postman को भी use करने का छोटा सा जादा तो नहीं, छोटा सा एक तरीका होता है, वो तरीका actually मैं आपको front end के साथ भी share करना पड़ता है, जिन लोग हम professionally भी जान लेते हैं, क्योंकि काफी कुछ basic तो सीखी गए हैं, और बाकी का भी सीख लेते हैं, तो वो काम भी हम करेंगे, लेकिन पहले देख लेते हैं हमारा code चल रहा है या नहीं चल रहा, एक बार code चल रहा है, वो सारा काम हमारा solve हो जाए debugging का, फिर हम postman का भी properly एक दे चाहिए form data, अच्छा form data चाहिए, ये xcode encoded form नहीं चाहिए, क्योंकि इसके अंदर आप file type नहीं आता है, हमें चाहिए actually में यहाँ पे form data, form data जैसे ही करोगे न यहाँ पे तो आपको देखिए content type भी एक tick mark होता है, आप चाहो तो इसको भी enable कर सकते हो, ताकि आप कौन सा content भे नहीं है, वो हम note कर लेते हैं, तो keys हम यहाँ से देख लेते हैं, full name, avatar, cover image, email, password, username, कफी है, ठीक है, चली add करते है, first value है हमारी वो full name है, अब यहाँ पे इसको क्यों use कर रहे हैं sir, हम तो चाहें तो यहाँ पे raw के अंदर जाके JSON भी use कर सकते हैं, अभी तक हमने जितने tutorial देख बेजने का, software के अंदर, तो इसलिए ऐसा नहीं कि रटा मारना है, कि raw ही भेजते हैं हमेशा, data के according है, अगर files भेजनी है, तो अलग option यूज़ करना पड़ेगा, सिर्फ data भेजना है, email, password वगरा, files नहीं भेजनी, तो यह raw option यूज़ कर सकते हैं, तो हम जाते हैं, form data के अंद तो full name है हमारी first key, और full name के अंदर मैं डाल देता हूँ, मेरा नाम, या फिर channel के नाम डालते हैं, हाँ जी, चाय और code लेते हैं सबसे पहले, चाय और code, next जाते हैं, make sure करना कि यहाँ पर tick mark लगाओ, कि tick mark नहीं है तो data नहीं जाएगा, tick mark चाहिए हमें यहाँ पर, उसके अला चाहिए चाहिए, चाहिए चाहिए तो लगा भी सकते हो, और क्या option है हमारे पास है, full name हो गया, email हो गया, password हो गया, username भी लगेगा, ठीक है जी, username और वैसी बात है, चाहिए और code, username है, अब हमारे पास चाहिए अवतार और cover image, ठीक है जी, यह भी देते हैं, तो पहले तो आत अब यहां पे जो text है, इसको आपको drop down select करके file select करना पड़ेगा, और यहां पे फिर आप file select कर सकते हो, तो एक file select कर लेते हैं, desktop पे avatar में मैं यह वाली photo यूज़ कर लेता हूँ, और उसके बाद एक cover image भी चाहिए, cover image, ध्यान से देखिएगा, cover image आप कैसे accept कर रहे हैं, तो उसी तरह से cover image दीजेगा, अगर आपके cover image यहां पे text ही show करता है, तो एक बार यहां पे add करके next column पे click कर देना, उसके बाद आपको यह options दिखने लग जाता है, यहां पे भी file add कर देते हैं, और file select करते हैं, यह तो उस हमने send करा, obviously बात है, error आगया, error है, user with email और username already exist, हाँ जी, अच्छा, user और यह exist करता है, करना तो नहीं चाहिए, चलिए, देख लेते हैं एक बार कि exist करता है या नहीं करता है, उसको भी देख लेते हैं, यह रहा हमारा browser, और मैंने already यहां पे MongoDB open कर रखा है, और Cloudinary भी open कर र user है ही नहीं, तो इसने कैसे बोल दिया, कि user वगरा सब already exist करता है, यह इसने इसलिए बोल दिया, क्योंकि हमने कहीं न कहीं कुछ code के अंदर गडबड करी है, क्या करी है, देख लेते हैं, एक बार चेक करते हैं, पूरा हम top से कि किस तरह से हो रहे हैं, तो हमारे पास, ठीक ह find one user, अच्छा, देखिए, सबसे पहला, जो common मुझे सबसे पहले find हुआ, line number 28 के अंदर, कि देखिए, database दूसरे continent में था, हमने जब भी database से बात करी, cloudnery से बात करी, await use करा, लेकिन इस database से बात करते time तो await use ही नहीं करा, तो प्रॉबलम है, तो यहां पे await लगा है, यह सबसे कर रहा था, तो आपने देखा कि कई बार कितने विचितर तरह की error होती है, जो आपको यह भी नहीं बताएगी कि await missing था, बट आपको ही step by step, शान्ती से देखके यह सब figure out करना होता है, ठीक है, दूसरे step पे चलता है, कि वापिस से data भीज के देखते है, send किया, अब इसने का sending request, काफी time लग रहा है, अब देखते हैं, next क्या error आई हमारे पास में, validation error, user validation required full name, path full name is required, ठीक है जी, full name required है, हमने दिया भी है full name, लेकिन हमने full name का जो n है वो lower case में रख दिया, आपको याद हो तो हमने यह check भी किया था और change भी किया था, कि full name का जो n है वो capital होना चाहिए, तो यहाँ पर एक छोटा सा issue है, तो इस तरह के issues front end में भी आ सकते हैं, तो आपको check करने पड़ेंगे, यह लिजे, full name अब हो सकता है, शायद साहिए हो, send करके देखते हैं, वाप इससे देखते हैं, क्या-क्या errors आएगी इस बार से, यह ऐसे ही चलता है debugging वगरा, यह मैं चाय और code हमने send तो किया है, full name, बट यहाँ पर पहुँच नहीं रहा है, ओके, path full name is required, full name required तो है, और हम accept भी कर रहे हैं, कि full name आना तो चाहिए, हमारी दो images upload हो गई है, यह चीज तो हमने देख ली, कि ठीक है, दो बार हमने request भेजी, तो दो बार image हमारी पहुँच गई है, हमारी cover image और यह, तो हम इस image को तो actually में delete कर देते हैं, क्योंकि हमारा object जब database में save हो रहा है, तब problem आ रही है, तो यह uploading का काम भी तब तक नहीं होना चाहिए, तो एक बार इसको delete कर देते हैं, यह भी delete कर देते हैं, और हमारे URL पे भी चलते हैं, कि वहाँ पे इसको refresh करके दे देख लेते हैं, कोई result नहीं है, cloudnery के आप यहाँ पे media explorer में जाके देख सकते हैं, images upload हो रही है, नहीं हो रही है, उमीद है होई रही होगी, हाँ जी जितनी बार हमने करा, उतनी बार images आ गई है, तो इनको भी हम हटाते जाएंगे, हाँ जी, testing इसी तरह से होती है, कोई और option नहीं है आपके पास, और debugging भी इसी तरह से होती है, कहाँ कहाँ आपने mistake छोड़ दी, क्या-क्या issues रह गए हमारे, तो वो सब चेक करने ही पड़ेंगे, ओके, तो अभी हमारे पास में एक option जो है, सबसे ज़्यादा आ रहा है, कि हमारे पास full name की value नहीं पहुँच रही है, तो हमारे को लगता है कि शायद postman में कुछ ना कुछ गड़बढ है, full name जानना तो चाहिए, ठेक है, एक बार हम इसको यहाँ से delete ही कर देते हैं, दुबारा से लिखते है full name, देखते हैं क्या-क्या issues है हमारे पास में, full name और value है हमारे पास में, चाय और code, एक बार और send करक देखते हैं, उसके बाद हम pause करके देखेंगे square arm से, कि full name के अंदर issue क्या आ रहे है, चलिए एक बार और करके देख लेते हैं, हाँ जी इसी को यह debugging बोलते हैं, कि आप एक एक चीज को रुक रुक के step by step options देखो, हाँ जी, शायद कुछ issue था, तो इस तरह से आप भी एक और step समझ गया, कि कई बार हमारी values properly नहीं जा रही होती है, जो name set हो गया होता है, वो change नहीं हो रहा, तो delete करके देखेंगे, तो अब हमारे पास next जो है, तो जो मैं आपको बताना चाह रहा था, कि हमेशा user के साथ automatically एक underscore ID लग जाता है, तो देखें, underscore ID लग गया है, username आ गया है, email आ गया है, full name आ गया है, और avatar हमारे पास में आ गया है, with.png extension, तो ठीक है, cover image भी आ गया है, watch history empty array है, created at, updated at field हमारे पास आई जाते हैं, और message भी आ गया है, user created successfully, और हमारे पास JSON response भी आया है, 201 created, ठीक है, अब चल के देखते हैं, कि और क्या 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 हमारे पास में काम हो र आती, अब इन दोनों file का नाम एकदम same है, जो user से हमने लिया, वो का वो रखा है, लेकिन हमने ये देखा, कि जब हमारे पास ये जो response आया है, तो file का नाम अलग है, in fact image upload slash और ये कुछ file का नाम आया है, बिलकुर एकदम unique, ये automatically cloudnery ने हमारे लिए किया है, हमने कुछ नहीं किया उसके अंदर, ये cloudnery इसी तरह से work करता है, तो हमने देखा हमारे पास इसको तो refresh करना पड़ेगा, तब ही data show होगा, उत्ते MongoDB को भी refresh कर लेते हैं, ताकि यहाँ पे भी study कर लें, थोड़ा सा, ओके, ये लिजे, तो हमारे पास में ये image upload हो गई, ये image भी upload हो गई, और इनका जो public URL है, वो हमें response.url से मिल गया है cloudnery के अंदर, और यहाँ पे हमारे पास में वो save हो गया है, तो आप चाहें तो इस avatar के image को आप copy कर सकते हैं, exact value को, तो जो value आई है हमारे पास में, इसको पूरा value तो यहाँ पे show नहीं हो रहा है, response में मेरे show हो रहा है, तो response से ले और आप देखेंगे, यह public URL है आपके पास में, तो इसको आप जैसे देखेंगे, तो आप almost जैसे भी एक image upload होती है, तो आप इसको front end में show कराना बहुती easy है, क्योंकि URL मिल गया है, इसी तरह से videos का भी URL मिल जाता है cloudnery पे, और इसलिए world की बहुती बड़ी recommended service है, बहुत company यूज करती है, created at, updated at, यह सब हमें मिल गया है, तो इसके बारे में, कुछ चर्चा हैं जरूरी है, देखेंगे, यह जो underscore ID है, यह automatically सबके इंदर आपको मिलेगा, अब यह light mode है, कुछ करतो मैं सकता नहीं, तो थोड़ देर bear कर लो, और उमीद है, यहां पे भी dark mode होना तो च दिकत है, नहीं, अवतार और cover image भी आ चुक है, यह array है, अब इसके अंदर कोई data हमने डाला नहीं, ठीक है, password हम देख सकते है, encrypt हो चुका है हमारा password, और already जो हमारी bcrypt library है, उसने सारा काम कर दिया, तो हमें कोई दिकत वाली बात नहीं है, उसने एकदम सेव कर दिया सारा, created at, updated at, क्योंकि timestamps थे, तो यहां पे हमें वो options मिल गए है, ठीक है, तो इतना काम तो हो गया है, यह भी हमें समझ में आ गया, अब चलते हैं वापिस से code पे, ठीक है, यह भी समझ में आ गया है कि files हमारे पास हो रही है, तो अब हमारे पास में actually में time आ गया है कि Cloudinary पे जाए और files को unlink कर दें, ताकि अगली बार जब भी इस तरह के uploading हो, तो हमारा काम हो जाए, console log हमने URL का करके देखा है, uploaded file का, तो यहां पे देखे, file is uploaded, यह सारा हमारे पास में data आ रहा है, अब मैं इस console log को हटाऊंगा, obvious ही बात है, क्योंकि काम हो चुका इसका, file upload हो गये successfully, तो remove क कर दीज़े, file को, जैसे same error में किया था, fs. यहां पे सीधा, unlink synchronously, क्योंकि इसके बाद ही मैं आगे move करना चाहूंगा, और synchronous नहीं कि background में remove होती रहे, नहीं, इसको यही unlink करना चाहूंगा, मैं इसलिए synchronously कर रहा हूं, और इसको pass कर दीज़े, local file का path, जो कि हमने आ दिया तो अब उमीद है कि future में जब file upload होगी, तो automatically, अगर successfully upload होगई है, तो भी remove हो जाएगी, और अगर error आया है, तो भी remove हो जाएगी, तो यह हमने सिर्फ testing purpose के लिए रखा था, testing हो चुकी है, अच्छी बात है, इसको हम यहां से delete मार देते हैं अभी के लिए, ताकि क्योंकि इन Cloudinary के अंदर जो यह response आ रहा है, सिर्फ URL नहीं, आपको पूरा का पूरा response console log करके देखना चाहिए, कि किस तरह से Cloudinary का response आ रहा है, ताकि आप उस data को study कर पाओ, दूसरी चीज, आपको सबसे पहले यहां पे console log करना चाहिए request.body को, ताकि आप देख पाओ किस format में आता है, कै दूसरी चीज, आपको यहां पे देखनी चाहिए, कि यह जो next है हमारे पास में, request.files है, इसको भी आप print करा के देखो, कि किस तरह से request.files का पूरा object आता है, क्या-क्या वो चीजे देता है, तो इन सब चीजों को actually मैं आपको print करवाना चाहिए, एक दो print में आपको करके द दिखाऊंगा, सारे तो नहीं कर सकता, तो मैं यहां पे आपको दिखाता हूँ, request.files, console.table करना चाहिए, देखते हैं, चलिए, तो इसको भी एक बार करके देखते हैं, क्या-क्या हमारे पास response आता है, अब क्योंकि files automatically delete हो जाएगी, तो उसको हम delete करवा लेंगे, तो एक बा और नरी से एक साथ हम delete कर देंगे, क्योंकि वहाँ पर वैसे ही file का नाम सब का change हो रहा है, तो कोई दिक्कत वाली बात है नहीं, अब आते है हमारे postman पे, वापिस से data send करते हैं, क्योंकि मुझे देखना है कि response क्या आता है request.files का, वो बहुत जरूरी है, देखना आपका, तो send करते हैं, और वैसी बात है, वापिस से उमीद है, success ही आएगा, अगर कोई वापिस से bug तो नहीं आ गया है, ठीक है, success ही आया, important है कि मुझे print देखना था, क्या आया है, तो यहीं पर print मिलेगा, तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि जब आप request.files करते हो, तो यह object आपक पूरा print हो रहा है, अवतार का, तो अवतार के अंदर देखिए, field name है, original file name है, encoding है, meme type destination, file name, path हमारे को मिल रहा है, जो हम actually मिले रहे है, अगर आपने देखा हो यहाँ पे, तो यह जो path है, यही में लिए सबसे important है, यह array है, और array के अंदर आपके objects आ रहे हैं, यह first object है, second भी आपका cover image जो है, वो भी array है, और उसके अंदर भी आपके values और data आ रहे है, यह important हो गया, तो इस तरह से सारी चीज़े आप print करके देखिए, मैं तो आपको सारी नहीं दिखा सकता, वरना 2 गंटे, 3 गंटे यहीं बैठे रहेंगे, बट इन चीज़ों को print करके देखिए, क्य refresh token field नहीं है, source code हमें पता है, कौन सी file या कौन सा place, exact line है जो इसके लिए responsible है, अब हमें काम करते हैं, एक और data भेज के देखते हैं, पहले उसको clean कर लेते हैं वापिस से, refresh करके, users, refresh कहां से होगा, यहां से, इस data को वापिस से delete करेंगे हम, और एक और बार चेक करेंगे, एक cover image send नहीं करें, तो क्या हो, क्योंकि हो सकता है, user ने सिर्फ अपनी profile या avatar send करा है, cover image send नहीं करेंगे, तो उसको भी test कर लेते हैं लगे हाथ, तो इसको हम एक बार क्या करते हैं, बड़ा easy है यह करना, कि cover image जो है, उसको बस uncheck कर दो, तो वो नहीं जाएगा साथ में, इसको कर यह interesting काम है, इस तरह के errors मैंने काफी देखे हैं, और actually मैं काफी handle भी करें, जब जब यह question mark होता है न, तो काफी chances हैं कि इस तरह के errors आप भी face करें, क्योंकि क्या होता है, कई बार अब इसको गौर से देखे न, तो actually मैं हम यहाँ पर छोटी सी mistake तो करी रहे हैं, mistake क्या है चल होगे, उतना अच्छा रहेगा, अब यहाँ पर क्या है मामला, कि देखे, request.files अगर है, तो हम expect कर रहे हैं कि उसके अदर avatar होगा ही होगा, और उस avatar array होगा, और उस array के अंदर से first property आप निकाल लिए और उसके अंदर से path निकालो, अब मुझे यह भी तो नहीं पता कि यह avatar होगा या नहीं होगा, यह cover image होगी है या नहीं होगी, अब देखे, यहाँ पर तो तुरंत मैंने चेक कर लिया कि यह जो value है, यह extract हुई है या नहीं हुई है, अगर नहीं हुई है तो error दे दो, but cover image में ऐसा कुछ नहीं करा, हाला कि cloudnery handle कर लेता है, but जब मैं इस तरह का cover image बना रहा हूँ, तो यहाँ पर गैरंटी नहीं है कि cover image बन गया है, अगर cover image मानलो undefined है, तो undefined में से optionally भी URL कैसे निकालोगे, तो इन situations इस तरह कि अगर आपके पास भी situation आया है, कि जहाँ इस तरह कि optional chaining कर रहे हो, या optional finding कर रहे हो, और immediately अगर आपने चेक नहीं करा कि व वो value आपके पास आया है नहीं है, जैसे कि यहाँ पर मैं करता हूँ, cover image local path एक variable बना लेता हूँ, वरना scope का issue आएगा, और इसको कर देता हूँ comment, और हम इसको classic तरीके से चेक कर लेते हैं, क्योंकि इसके साथ हम यह वाला चेक नहीं कर रहे हैं, कि अगर यह है नहीं है तो throw कर दो error, हम इसको classic तरीके से चेक कर लेते हैं, तो if else condition लगाते हैं, सबसे पहले तो request.files हमारे पास आई है या नहीं आई है, ठीक है एक check तो यह हो गया, अब उसके बाद चेक करना पड़ेगा, properly array आया है या नहीं आया, तो हम क्या है कि एक array बना लेते हैं, तो हम बोल ल argument भी तो पास करना पड़ेगा, तो किस चीज़ को चेक कर रहा हूँ, properly array है या नहीं है, request.files.coverimage, तो यह cover image का अब मुझे पता लगेगा, properly array है या नहीं है, और अगर वो array है, तो उस array की length 0 से जाधा है या नहीं, अब प्रोपर्टीज तो है कि नहीं उसमें कुछ, तो हम क कर सकते हैं, अब चेक कर सकता हूँ, finally, request.files.coverimage, यह properly array, अच्छा, ampersand लगाना भूल गए, यह लीजे, request.file.coverimage, अगर इसकी array है तो length भी होगी property, और इसकी length अगर 0 से जाधा है, तब मुझे, actually मैं value मिलेगी, वैसे तो अगर हम अवतार का भी local path इस तरह से चेक कर लें तो कोई बुराई तो है नहीं, बढ़ ठीक है, तो cover image, local path जो है, तब हम set करेंगे इस तरह से, request.files, अब मुझे कोई optional चेक करने की जरूत नहीं है, मुझे पता है आप cover image है ही है, अब इसके 0 element में से, आप path निकाल लो, यह classic तरीक है, चेक करने के, हमने थोड़ा सा advance करने की को इनको हम actually में check नहीं करने है, तो हमार पास, और भी options हो सकते हैं कि जैसे avatar image अगर undefined है, तो यह upload वाला कामी मत करो, तो यहाँ पर direct null set कर दो, बलब आपके तरीक है, किस तरह से आप algorithm design करते हो अपनी, but I think अभी इससे काम हो जाना चाहिए, देखते हैं, नहीं होगा तो फिर power image अब हमारे पास पर empty है, तो बस वही एक reason था, अब आपको पता लग गया किस तरह से experience developer कुछ नहीं होते हैं, बस उन्होंने वो errors life में कई बार जेली है, तो इसलिए easily काम कर देते हैं, तो अब हमारी undefined error भी आपने देख लिए, और काफी हमने errors भी resolve कर दिए, 2-3 cases भी हम किया है, इतना हमें detail में in-depth बार-बार पढ़ने की जरूत नहीं है, क्योंकि अब जब हम login करेंगे, हम और किसी concept पर discussion करेंगे, बट इस तरह से अगर जब भी video लेने हैं, या कुछ भी upload करना है, तो अब ज़्यादा चरशाहत नहीं होगी, सिर्फ यह design करेंगे कि क्या-क्य करना है, और सीधा बस करना चुरू कर देंगे, एक बार summarize कर देता हूँ वापिस से, यहाँ पर हमने request.body से extract किये सारे के सारे data points, यहाँ पर हमने check करा कि वो सारे के सारे points कहीं empty string तो नहीं पास कर दी किसी ने, उसके बाद हमने check करा कि already user exist तो नहीं करता, इस email या फिर इस username स अगर करता है तो error दे दो, नहीं करता तो आगे बढ़ते हैं, फिर हमने यह local path निकाला, अवतार का और upload करने ही कोशिश करेंगे, और इसी के साथ साथ हमें यहाँ पे एक bug मिला, तो हमने उसको resolve कर दिया, कि ठीक है, इस तरह से काम नहीं हो रहा, तो ठीक है, हमने इस तरह स अपलोड कर दो, अवेट करना ही करना जरूरी है, आपने देखा कई बार अवेट का भी error आ जाता है, भी हमने एक bug fix किया था, तो आपके पास avatar और cover image आ गया है, अच्छी बात यह कि अगर cover image आपको नहीं मिल रहे हैं यहाँ पे local path, तो cloudnery आपको error नहीं दे रहा, बस empty string return क पासवर्ड और refresh token हटा दो जो receive value है, अगर user नहीं create हुआ तो error दे दो, हो गया है तो error, सब कर दो, अब हमने यह सारी चीज़े चेक भी कर ली है, हमारे यहाँ पे database में जाके, कि properly actually में database में चीज़े जा रहे हैं और इसी तरह से आपकी real world applications भी बनती है, आपका database भी cloud में है, बस अब करना क्या है, इन सब को wrap करके पूरा जो backend है, जैसे हमने host करा था, जो digital ocean वगरा है और environment variable set करे थे, बस वही सब करना है, और तो क्या ही है, अब एक और interesting चीज़, cloud नरी पे अभी हमारे पास में files है, अब मैं यहाँ से delete नहीं करूंगा file जो हमने testing वगरा करी थी, क्य क्योंकि बाकी काम तो ठीक हो गया हमारा, बट यह post में इनना properly configured नहीं है, यह अगर वापिस से request भेजनी पड़ी तो दिक्कत आ जाएगी, क्योंकि सारे fields अगरा सब set करने पड़ेंगे, तो इसके लिए आप देखेंगे कि क्या होता है, कि हमारे पास में यहाँ पे एक left side मे collections हैं, इसी को बोलते हैं collection share करना, तो collection पे click करिए और एक नया collection मना लीजे, blank collection बोल देते हैं इसको हम, और इस collection का नाम हम change कर देते हैं, इसका रख देते हैं, YouTube चाय, क्योंकि ठीक है, चाय तो लानी थी, तो हम YouTube चाय ले आते हैं, अब इसके अंदर क्या है, कि हम request add करते collection मिल जाता है, क्योंकि ये collection अभी empty है, अब add request जैसी करते हैं, तो आपको दिखेगा, ये तो exact same है, तो ये कौन सी request है, ये हमारी जो सारी request है, एक एक करके हम save करते जाएंगे, अभी इसका नाम new request है सिर्फ, बट हम इनको folders वगरा में भी arrange करते जाएंगे, तो इसका नाम मै आपका अलग हो सकता है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, URL मैंने डाला और इसको मैंने save करा, अब जैसे मैं इसको save करूंगा, अब मेरे को क्या ये register यहां पर हमेशा दिखेगा, और ये save दिखेगा, अब इसको आप right click यहां पर करके, और आप इसको further भी rename कर सकते हो, और duplicate भी और further अंदर folders वगरा भी बना सकते हो कि किस तरह से, तो अभी मेरे पास ये collection है, ये सिर्फ इस तरह से, आगे आप चाहेंगे तो इसको मैं save as करके, और इसको further और भी define कर सकता हूं कि इसको further किस जगे रखना है, क्या करना है, तो देखेगे एक काम और कर सकते हैं, इसको मैं और अब ये user इस तरह से लिखने की जरूत नहीं है, register, तो ये folder create कर दो user नाम से, और ये register उसके अंदर हम save कर देते हैं, अब actually मैं हमारे पास दो हो गए, इस बाहरवाले की अब जरूत नहीं है, इसको हम कर देते हैं delete, ओके ये लीजे delete, तो अब हमारे पास यहाँ पे folder बन सकते हैं, add folder ये option है आपके पास में, तो इस तरह से बना सकते हैं, अभी हम users API पे काम कर रहे हैं, तो मैंने users नाम का folder बनाया है, उसमें get request रेजिस्टर, बट रेजिस्टर तो get request थी नहीं, वो तो post थी, कुछ नहीं करना है, आपको यहाँ से post करना है, और इसको save करना है, त लेकि इस URL के अंदर, http localhost 8000 slash API slash v1 और ये slash, ये तो common ही चीज़े हैं, जितनी भार भी आप use करोगे, ये तो करना ही करना पड़ेगा, तो हम क्या करते हैं, कि ये जो v1 तक है ना, इसको हम copy कर लेते हैं, और अब जाहिए आप environment के अंदर, अब इस environment के अंदर, आप देखोग तो एक नए environment यहां पर create करते हैं, इस environment का नाम है हमारा, YouTube-Chai, अब जरूर नहीं के same नाम रखो, आपका जो मन करें नाम रखो, YouTube-Chai या YouTube-Chai जो भी आपको नाम रखना है, मैं same ही नाम रखता हूँ अपने collection और variables का, environment variables का, ताकि सारे variables एक साथ आजाए, अब variable और इसका ना अब हमारे पास में variable add हो गया है, अब variable तो आपके पास हो गया है, इसको save कर दीजे, आपके पास variable हो गया, अब इस collection के अंदर ना आप इस variable को use कर सकते हो, कि किस तरह से इसको use किया जा सकता है, environment में जाके और इसको हम, हम, इसको set करते है, actually में, हाँ, यह no environment, हम इस environment को, मतलब इस variable को share करना चाहते हैं, YouTube चाहे के अंदर, तो अब इनकी linking हो गया आपस में, तो अब आप इसको use कर सकते हो, तो हाँ, यह environment यहाँ पर देना जरूरी है, यह थोड़े से UI change होते रहते हैं इनके, अब जाईए collection में, और YouTube चाहे के पास, आपके पास available है, यह variable, तो हम जाते हैं, रजिस्टर के उपर, अब मैं क्या कर सकता हूँ, कि इस रजिस्टर का जो वीवन वाला पार्ट है, यहां तक मैं सब हटा के, और दो curly braces रख सकता हूँ, दो curly braces रगाते हैं, मेरे पास यह server option आ गया है, यह लीजे तो मैं server को यहाँ पर select कर देता हूँ, तो इस server आ गया, उसके बाद आपने slash users, slash register, तो common चीज मैंने डाल दी है वहाँ पर, अब मैं इसके पास request भेज सकता हूँ, और easily काम, तो देखे, collection भी properly बन रहा है, और इस तरह से register, login, जितने भी होगे, मेरा पूरा collection create हो रहा है, यह आप front end के साथ भी share करते हो professionally, यह काम बहुत important है, please time stamp डाल दीजेगा, जब से यह start हुआ था, क्योंकि यह बहुत important है, professionally इसी तरह से code होता है, जातर courses या कहीं पर भी आपको यह सब चीजे नहीं सिखाई जाती है, तो इसको save कर दीजे, अब मैं क्या करता हूँ, इस post request को बि at least मैं यह देख पा रहा हूँ कि जहां मुझे request भेजनी थी, वहां मेरी request handle हो रही है, यही सबसे अची बात है, अब मैं आता हूँ यहाँ पर body के अंदर, और start करते हैं अपना form data, इसको थोड़ा सा lower कर लेते हैं, और एक एक करके सारे forms add करते हैं, तो यह रहा मेरा full name, full name की बाद email, और email है मेरा one at the rate gmail.com, उसके बाद है password, और password है मेरे पास में 12345678, और क्या चाहिए, देखना पड़ेगा, और क्या चाहिए, full name है, email है, पासवर्ड है, username नहीं है, username 1, username पे कोई limit हमने लगा ही नहीं, कितना character होना चाहिए, वो होना चाहिए, वो आप लगा सकते हो अपने real world application में और ये भी real world ही है, बट हमने कोई check नहीं लगा रखा बस, उसके बाद चाहिए avatar, avatar हमें जो मिलेगा वो चाहिए file, file select कर लेते हैं और ये hc, ठीक है, अच्छी photo है, ओके, और एक चाहिए हमें cover image, और ये भी cover image हमें चाहिए file type की, तो cover image के अंदर ये एक पु अमीद है कि ये files वगरा सब जाएगी और वहाँ पर upload हो जाएगी, तो एक बार send करके देखते हैं, request send कर रहे हैं, ओके, थोड़ सा time लग रहा है, बट हाँ चलिए, सब कुछ upload हो गया, save हो गया, interestingly ये भी check करना है कि यहाँ पर कुछ public में रह तो नहीं रहा, ठीक है, कुछ data होने चाहिए, ये लिजी, दो data है आपके पास में, अब इससे फाइदा क्या हो गया, कि मैं इसको save कर सकता हूँ, अब मैंने इसको इस state में save कर दिया है, अब इससे फाइदा क्या होगा मेरे पास, कि जब भी आपको इस तरह का register API आपको check करनी है, आपको सिर्फ यहाँ प cookies, refresh tokens, वगरा, बहुत सारी चीज़े maintain होती रहती है, तो आप चाहें तो एक-एक करके इस तरह से भी कर सकते हो, कोई मनाई नहीं है उसके अंदर भी, but interestingly क्या है, इसी तरह से professionally किया जाता है, तो आप जिस भी company में जाओगे, जहाँ पर भी काम करोगे, तो यह सब common चीज़े हैं, कि हमारे environment variables आपको पता होने चीए, यहाँ पर कैसे लिखे जाते हैं, कैसे set किये जाते हैं, collections में उनको bind कैसे किया जाता है, ताकि वो available हो वहाँ पर, global तो सभी जगे available होते हैं, but particularly उसी environment के, क्योंकि multiple projects पर आप काम करोगे, और यहाँ पर आपके सारे fields इस तरह से होते ह है, तो वो भी save रह जाता है, बस आप values चेंज करो और fire करो अपनी API और test करके देख लो, तो यह जादा easier और cleaner approach है, किस तरह से आप अपने postman को handle करते हो, यह सारा काम होता है, तो उमीर करता हूँ आपको यह सारी चीज़े समझ में आयोगी, अच्छा, अब अच्छी बात क् मेरे को दुबार से test करना है, कि यह user दुबार से तो create नहीं हो जाएगा, तो कुछ भी नहीं, दुबार से send बटन पे click कर दो, अब यहाँ पर error आ गई, user with email और user name already exists, तो एक और testing हो गई कि भाई, प्रॉपरली दुबारा तो create नहीं हो रहा user, तो यह सारी चीज़े ना, do you, किस तरह से हम देखने हैं, और आपको यह भी शाद पता लगया होगा, जावा स्क्रिप्ट ही है सब कुछ, वो basic foundation जितना strong होगा, उतना अच्छे से error पढ़ पाएंगे, उतना अच्छे से हम काम कर पाएंगे, तो यह सारा काम है, तो बस comment का target पूरा कर दीजेगा, और अगर series आपको अच्छी लग रही है, इतनी मेनत आप कर रहे हैं, मुझसे भी करवा रहे हैं, तो LinkedIn पर share थोट से कम आ रहे हैं, tags भी काफी कमा रहे हैं, तो LinkedIn पर यहां पर share करो, और कहीं पर भी कोई दिखे का, कोई real दिखे कुछ भी दिखे, तो वहां पर भी चाय और code को link करके आजाए करो, अच्छी बात है न, अच्छा रिसोर्स तो शेर होना ही चाहिए, प्रोफेशनली आपको इतना पढ़ा रहे हैं, प्रोफेशनल ग्रेड के लिए आपको तयार कर रहे हैं, क्योंकि अब इंडिया के यूथ भी हमें चाहिए, कि प्रोफेशनली तयार हो, कब और ये भी एक काम तो है, तो इसको भी सारा का सारा पुश करते हैं, ये सब तो नहीं पुश करना, ये अभी भी है कि हमारे पास में टेम्प के अंदर देख लेते हैं, हाँ ये तो है, ये तो नहीं चाहिए हमें, ये डिलीट, ये शायद पुराने हमारी जो ऑप्शन से उ अगले code में देख लेंगे, अब जाते हैं यहाँ पर, हाँ यह सब तो हमें push करना ही है, अब यहाँ पर, register controller, fix all register controller bugs, ठीक है, तो हमने register controller के सारे bugs भी fix कर दिये हैं, commit कर देते हैं, और इसको push भी कर देते हैं, source code आपको सारा मिली जाता है, ठीक है, तो अच्छा भा, भूले नहीं हैं, ताकि आपको source code भी सारा मिल जाए, ठीक है, चलिए, काफी अच्छा लगा आपसे मिलके, और अपने friends तक पहुंचा दो series, channel को share करो यार, थोड़ा, तब मज़ा आएगा, और तब speed बढ़ेगी, चलि मिलते हैं आपसे एकले वीडियो में,